Hey guys, welcome to our GST Amendment as well as Free Transition Batch for CA Intermediate May 2024 students. जैसे कि आप सब जानते हैं, CA Intermediate के अंदर November 2023 was the last attempt जिसके अंदर Old Slabers के इसाब से एक्जाम हुए और इस बार May 2024 के अंदर New Slabers applicable होने वाला है पूरी तरह से. इस New Slabers के अंदर Taxation एक ऐसा पेपर है जिसमें काफी सारे चेंजिस आए. मैं अलड़ी हमारे YouTube चैनल पे एक पूरी डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूँ जिसके अंदर मैंने Taxation के से लेबस में क्या-क्या चेंजिस आए, content में क्या-क्या चेंजिस आए, उस सब के बारे मे डिसकेशन करी थी, लगबाग 18-19 मिनट की वीडियो थी वो, आप नहीं तक अगर नहीं देखी, तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां पर मैंने अच्छे से चेंजिस क्या-क्या हैं, वो बता रखे हैं. इस वीडियो के अंदर उन चेंजिस की एक एक करके शुरू करेंगे, और आपको अमेंडमेंट्स भी यहां पर कवर अप करने के लिए मिलेंगी, और सारे के सारे नए टॉपिक्स भी कवर अप करने के लिए मिलेंगे. तो पहले तो मैं एक बार जल्दी से आपको ग्लिम्स दिखा दूँ, कि वो जो ट्रांजिशन वाली जो वीडियो मैंने डिसकस करी थी, उसके अंदर ये डॉक्यमेंट यूज करा था, मैंने आपको उसके अंदर चेंजे से बताया थे, पहली बात तो इंकम टेक्स और जीए स्ट की वेटे चेंज हो गई है, इंकम टेक्स की बात करें तो कोई टॉपिक्स कुछ नए अड़ ठीक है जी, तो GST के अंदर मैंने आपको बताया था, जो हमारी usual amendments आती हैं वो तो आएंगी आएंगी, November 2023 के लिए अगर मैं बात करूँ, तो आप लोगों ने जो amendments cover up कर रखी थी, वो 30th April तक की cover कर रखी थी, और अब May 2024 के अंदर अगर आप बात करना चाते हो, तो वहाँ पर 31st October तक की amendments आएंगी, तो पहली चीज तो आपको क्या करनी है, 1st May से लेकर 31st October तक की amendments डिसकस करनी है, जो इस वीडियो के अंदर डिसकस करेंगी है, इन टोटल अगर मैं बात करूँ, यह हमारे जो amendments notes है, इन टोटल हमारे पास 25 amendments ने जो cover up करनी है, तो इस वीडियो के अ इंदर मैं सबसे पहले तो amendments cover करूँगा, साथ साथ यह attempt बाकी attempt से थोड़ा सा different इसलिए है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ना सिर्फ वो amendments हमें cover up करनी है, बलकि कुछ नए chapter और topic all together आगे हैं GST के syllabus में, हमारे इन टोटल 6 topic हैं cover cover करने के लिए, पहले intra और interstate supply, place or supply का concept, इसको मै एक साथ एकी topic मान के चलता हूँ, फिर 95 ECO की applicability और TCS और TDS का topic इसको भी मैं एकी topic मान के चलता हूँ, और 5 और 6 e-way bill और accounts and records, totally new content हमारा इस बार के लिए, यहाँ पर हमें cover up करना है, तो इसलिए इस बार जो मैंने video का नाम रखा है, ना सिर्फ amendment video रखा है, बलकि free transition video भी transition के लिए अलग से students से पैसे चार्ज कर रहे हैं, वो students तो November 23 में clear नहीं कर पाए, उन्होंने अपने attempt skip किया, एक तो पहली पार इटेंशन में है, उपर से उनको full full fast track batch या पूरे-पूरे course buy करने पढ़ रहे हैं, इसलिए हमने decide किया, कि हम पूरा का पूरा जो transition के new topic है, वो free of cost YouTube की through आपको provide करेंगे, तो इस वीडियो में discussion किस चीज की होने वाली है, पहले तो मैं यह बता दू, यहाँ पर हम जो discussion करेंगे, सबसे पहले तो मैं आपके साथ discuss करूँगा amendments, हमारी लगबग लगबग इस वीडियो के अंदर आप मान के चलो, चार साढ़े चार घंटे क मैंने आपको बताए, इस वीडियो में, आपको मैं बता दू, YouTube के अंदर बारा घंटे से उपर की वीडियो नहीं डेल सकती, इसलिए यह जो पहला पार्ट होगा, हमारा transition as well as amendment का, इसके अंदर मैं सिर्फ topic number 3 और topic number 4 को ही cover up कर पाऊँगा, तो basically पहले लगबग 4-4 घंटे तक आपकी amendments होंगी, उसके बाद जो आपका है, वो ये वाला जो topic है, ECO वाला topic और साथ साथ TDS और TCS वाला topic, along with questions की practice, वो मैं आपके साथ discuss करूँगा, तो ये वाले या पहले में होगा, जो बाकी बचे वे topic हैं, आपकी ये चारो topic, इनका मैं transition video, GST transition video, part number 2 लाओंगा, जो अलग video आएगी, तो टोटल तीन video हैं, जो हमें करनी है, एक ये GST वाली video, जिसके अंदर amendment as well as कुछ transition वाले topics, एक GST की transition video number 2 और एक income tax की अलग से transition video आएगी, उन तीन videos के थूँ आपका सारा content cover हो जाएगा, GST का अगर video number 2 में सारा content cover नहीं हुआ, तो GST की भी transition के अंदर video numbers भी बना दीगा, sir, हम ये जो amendments को cover करेंगे, इसके notes और transition के notes कहां से मिलेंगे, तो मैंने एक single booklet बना दी है, इस booklet के अंदर पहले आपको, पहले तो मैंने जान बूच के ये वाला topic डाल दी है, कि ये जो guidance वाली मैंने पूरी booklet बनाई की आपको changes क्या क्या हैं, ये मैंने booklet के अ जाल दी है, फिर उसके बाद आपको यहां पर changes मिलेंगे, GST की जो भी amendments है, और फिर जो GST के new topics हैं, उनके जो notes हैं, वो भी इसी booklet के अंदर मिलेंगे, along with the questions, तो as such आपको attention लेने वाली बिल्कुल भी जुरत नहीं है, आपके सारे के सारे notes आपको ये booklet के अंदर provide के सर ये जो booklet है, ये हम कहां से ले सकते हैं, आप ये booklet या तो आप हमारी ये booklet हमारे telegram channel से download कर सकते हैं, यहां पे मैंने सारे link भी बता दी है, link आपको description में मिल जाएंगे, मैं ये सारी की सारी जो booklet अपनी, ये हमारे telegram channel पर डाल दूँगा, telegram channel का नाम है CA Inter Knowledge Portal, साथ साथ जो हम एंड्रोइट एप है CA Knowledge Portal एंड्रोइड के उपर जाकर आप Play Store के अंदर ये एप डाउनलोड करेंगे CA Knowledge Portal आप के अंदर Free Study Middle section के अंदर भी ये पूरी की पूरी बुकलेट अप्लोड हो जाएगी और जब भी Income Tax का Transition वीडियो आएगा Income Tax केमेंडमेंट वीडियो आएगी उस आपसा जो बच्चे जिन्होंने हमसे लिए लिए लास्ट टाइम उनके WhatsApp ग्रोस पे भी ये जो बुकलेट है अमेंडमेंट कम Transition बुकलेट उसे शेर कर दिया जाएगा चीक है इस वीडियो के अंदर मैं कुछ छोटी-छोटी चीज़ा आपको बताना चाहता हूँ बिफोर तो इस्टाराट वे अमेंटमेंट वीडियो देखेंगय तो आपर वीडियो के अंदर पहले मैंने eighty table बणा रखtechn juste के अंदर मैंने 25 पैजिस की 25 समराइईट फ़ॉर्म में दे रखla ये जो पहले तीन presentation ए मैंमेंडमेंडमेंट booklet के ये आपने last day revise करने के लिए last day revise करने के लिए आपके आस पूरा time नहीं होगा पूरी booklet पढ़ने के लिए तो ये last day revision के लिए है हमारी आगे आप आओगे इस booklet के अंदर तो आपको detail में सारे provisions मिलेंगे और we have made sure that अगर आपने revise नहीं भी कर रखा तो existing provision पहले हम revise कराएंगे फिर उसके बाद जो amendment आई है उसको discuss करेंगे तो हर provision के अंदर आप देखोगे तो पहले existing provision discussed है और उसके साथ साथ ही new provision भी discussed है जहां-जहां मुझे illustrations incorporate करने हैं तो वह भी मैंने incorporate कर दी है और तो और जो extra topics हैं उन से related जो amendments आई हैं उनको भी मैंने cover up कर दिया है साथ की साथ ही चीक है जी आप सबसे मेरे को एक रिक्वेस्ट है कि अगर हमारी तरफ से इतने effort आ रहे हैं इतनी मेहनत करके आपके लिए सारा content हम record कर रहे हैं तो आप सबसे एक simple से request है अगर आपको इस content से value addition मिलती है तो YouTube बाबा को खुश करने के लिए आप इस वीडियो को like जरूर कर द कि जुरत ना पड़े साथ साथ एक दो चीजिए मेरा बता दूँ आपको अगर किसी प्रकार कोगी डाउट है तो यह मेरा WhatsApp नंबर है आप इस WhatsApp नंबर पर डाउट पूछ सकते हैं अगर आपको हमारी classes या कोई और क्वेरी है तो आप इस नंबर पर call कर सकते हैं यह हमारे office क अंदर जो सीमा में उनका नंबर है वो सारी admin related queries लेंगी doubt related queries आप इस नंबर पर share करेंगे और यह मेरी Instagram ID है आप Instagram ID पर भी मुझसे doubt share कर सकते हैं या कोई भी और topic जिसके बारे में आप जानना चाहते है WhatsApp और Instagram के थुरू Instagram के थुरू आप मुझसे connect कर सकते हैं So these were certain things which I wanted to tell you. अच्छा आगे बढ़ने से पहले में एक दो चीज़े और बता दूँ आपको हमारी ये जो news labels है और जो amendments है इनको corporate करते हुए updated marathon revisions भी हमारे channel क्यों पर आएंगे? As I said February 1st week के अंदर मैं expect कर रहो हमारे marathons आने लग जाएंगे पहले मैं GST के marathon upload करूँगा उसके बाद it will be followed by income tax के marathon और हमाईशा की तरह बिलकुल detail में हमारी discussion होएगी उसको करने के बाद आपको कोई fast track batch वगरा cover करने की जुरूत नहीं है उसी के अंदर सारा कुछ cover होगा A to QZ साथ साथ जो test series है हर बार की तरह इस बार भी होएगी और उस test series का schedule जो है मैं आपके साथ share कर दूँगा वो test series हमारी February end से या February mid से हम expect कर रहे हैं start करेंगे और इस बार मैं taxation के test आम तोर पे ना मैं लगबग 6 test लेता हूँ इस बार मैं सोच रहा हूँ कि मैं 10 से 11 test इंकम टेक्स और GST के मिला के तो इस test series की announcement भी अगले कुछ दिनों के अंदर आपको मिल जाएगी हमारे साथ आप Instagram, Telegram और YouTube पे connect रह सकते हैं जहाँ पर आपको इधारे डिटेल मिल जाएगी इसके लब और क्या मुझे बताना था notes तो आपको सारे मैंने A to Z provide करी दिए I don't think और कोई डाउट होगा, so without wasting time let's proceed further and let's start with our amendments as well as transition topic, start करते हैं पहली amendment से, पहली amendment जो हमारी वो है supply वाले chapter से और इस amendment को समझने के लिए पहले एक बार supply वाला concept आपको थोड़ा सा revise कराऊ, अगर आपको याद हो हमारा supply का जो पूरा को पूरा concept है, वो कौन से section के अंदर है, section number 7 7 के अंदर, 7 के अंदर basically 3 subsection होते हैं, 7 1, 7 2, 7 subsection 1A, 7 1 का क्या होता है, 7 1 का काम होता है, ये बताना supply में include क्या क्या होता है, और इसके अंदर अगर आपको यादो 3 clauses हुआ करते थे, 7 1 A, फिर 7 1 B, और last में 7 1 C, जिसको आप schedule number 1 के साथ बढ़ते थे, those transactions which are treated as supply, even if there is no consideration, 7 subsection 2 क काम होता था, क्या ये बताना कौन कौन सी चीज़े supply की definition से excluded है, और 7 1 A बताता था, कि अगर 7 1, 7 2 के साब से वो supply बन गई है, तो 7 subsection 1 A का काम होता था, ये बताना, वो supply of goods है, या supply of services है, 7 subsection 1 A, schedule number 2 के साथ बढ़ा जाता था, चीक है, हम इनकी बात नहीं करने वाले, हमारी बात चलने वाली है, 7 subsection 2 selected, 7 2 के अंदर अगर आत करा हूँ, तो 7 2 A हुआ करता है, 7 2 A में क्या है, कुछ इसको हम refer कर देते हैं, schedule number 3 के अंदर, और हम बोलते हैं, जो भी schedule 3 की activities हैं, उनको हम ना तो supply of goods मानेंगे, ना ही supply of services मानेंगे, in short, schedule number 3 के अंदर, जो भी activities होती है, वो क्योंकि वो supply के दाएरे से भार होती है, तो obvious ही बात है, उन पे GST का levy ही नहीं आता, levy नहीं आता, तो collection की बात ही नहीं करते हैं, that's simple as that, schedule 3 के activities को supply नहीं माना जाता, schedule 3 के अंदर, अपने आप में 8 activities हैं, although हमारे CA intermediate के slivers में, 8 activities नहीं पढ़ते हैं, हम 6 activities हमारे slivers के अंदर ह पाकी 2 activities, CA final के अंदर आपको पढ़ाई जाती है, इन शे activities के अंदर मैं बात करने वाला हूँ, एक entry की जिसके अंदर actionable claims का जिकर आता है, उस entry के अंदर amendment आई है, actionable claims अगर मैं याद दिला हूँ आपको, actionable claims की definition, GST Act में देनी रख्यों, उन्होंने एक तरह से Transfer of Property Act से borrow करी है, Transfer of Property Act से, actionable claims की definition को मैंने आपको class में याद करने के लिए नहीं बोला था, बट मैंने read कर आई थी, actionable claims, basically दो चीज़े actionable claims के दायरे के अंदर आती है, पहली चीज़ तो, अगर आपका right है किसी भी movable asset या movable property के अंदर, चाहे वो right actual right हो, चाहे वो आपका right contingent right हो, और दूसरी च कि आप अपने debtor से जो पैसा recover करोगे, उस right of recovery को actionable claim बोलते हैं, similarly, lottery का example लिया था, वहाँ पर आपका right होता है, future asset में, although वो contingent right होता है, तो lottery भी actionable claim के दायरे में आ जाता है, insurance policy में, आपका right होता है, उस some assured को recover करने का, although वो right contingent होता है, उसे भी actionable claim की definition में cover कर लेते हैं, तो actionable claim GST के अंदर हमारी goods की definition में covered हैं, तो technically speaking actionable claims are goods, but actionable claim को हमने schedule number 3 में mention कर रखा है, that all actionable claims are excluded from the definition of supply, but 3 actionable claim ऐसे हैं, जिनको हमने supply में include कर रखा है, basically, simple वाश में बोलू, तो schedule 3 ने 3 actionable claim को भाहर कर रखा है, और क्योंकि schedule 3 ने उन 3 actionable claim को भाहर कर रखा है, तो automatically वो supply की definition में cover हो जाते हैं subject to other conditions, course and furtherance of business, consideration, अगर बाकी conditions हैं, तो इन 3 actionable claim को हम supply से बाहर नहीं करेंगे, कौन-कों से 3 थे, एक था betting, दूसरा हमारा क्या था gambling, और तीसरा हमारा क्या है lottery, सिर्फ betting, gambling and lottery तीन actionable claim हैं, जिनको हम supply के दायरे में रखते हैं, और आपको knowledge claim मैंने बता रखा है, इनके उपर भी जो rate है GST का, वो highest rate applicable होता है 28, rate हमारे slayvers में नहीं है, बट मैंने आपको से knowledge के लिए बता रखा था, highest rate applicable कर रखा है, अब यहाँ पर इस entry में आईए amendment, amendment क्या जल्दी से देखते हैं, पहले मैंने यहाँ पर समझा दिया, what is the existing provision, only 3 actionable claims were excluded from schedule 3, which means only these 3 actionable claims could be covered under supply, अब इन 3 की हमने total 6 actionable claim कर दी हैं, जिने supply में cover किया जा सकता है, यह 3 तो ही है, 3 और आ गए है extra, अच्छा इन 3 को extra करने के लिए एक तरीका तो कि यह था, कि हम जो entry दी है हमारी schedule 3 की उसमे other than betting, gambling and lottery के बाद उन 3 को लिख देते हैं, but वो other than इतनी लंबी list बन जाती, इसलिए नहोंने entry क्या करी bear act में, schedule 3 में लिख दिया, सारे actionable claim supply से बाहर है, other than specified actionable claim, एक नया word बना दिया, specified actionable claim, और specified actionable claim word को define कर दिया, specified actionable claim में वो 3 तो आएंगे आएंगे, betting, gambling, lottery, जो पहले भी schedule 3 से बाहर थे, जो पहले भी supply में आते थे, अब भी आएंगे, और अगले 3 कौन आ गए, जो specified actionable claim है, पहल है, online money gaming, so ये तीन वो नए actionable claim है, जिनको schedule 3 से बाहर कर रखा है, schedule 3 से बाहर होने का मतलब, अब ये supply से exclude नहीं किये जाएंगे, ये supply में cover किये जा सकते हैं, subject to the other conditions of supply की consideration होनी चाहिए, और course and furtherance होना चाहिए, अगर ये सारा कुछ है, तो अब इन तीन को, casino, horse racing और online money gaming को भी हम supply में cover कर सकते हैं, अब जो नई entries आई है, casino और horse racing, I don't think इसका मतलब मुझे समझाना पड़ेगा आपको, horse racing का जिकर तो आपका income tax में भी आता है, 115 double B के अंदर, winning from horse races, 30% पे taxable होती है, महां तो owning from, business of owning and maintaining resources के बारे में भी पढ़ते हैं, तो महां पर अच्छे से आपको समझा रखा है, किस तरह से horse races के अंदर bet लगाई जाती है, फिर अगर वो घोड़ा जीत जाता है, तो आपको पैसे मिलते हैं, तो वो जो horse racing का business है, जो बंदा वो business conduct कर रहा है, वो 28% का GST में cover हो जाएगा, चिकर जी, क्योंकि वो actionable claim तो है, जब आप उसके अंदर पैसा लगाते ह आपका एक future, जो price money है, उसमें right आ जाता है, तो वो technically actionable claim है, बट अब वो actionable claim GST के दायरे से बाहर नहीं होगा, चिकर जी, अब इसके अंदर, यहाँ पर एक नई चीज आई है, online money gaming, online money gaming को भी हमने schedule 3 से बाहर कर दिया, online money gaming पे भी GST लगाया जा सकता है, और इसे भी specified actionable claim की category मे दखा गया, अब यह online money gaming क्या है, तो online money gaming की जो definition है, again आपको रटा नहीं मारने की जुरत, आप से exam में यह नहीं पूछा जाएगा, online money gaming के definition बताओ, एक बर definition को read करते हैं, दो word मिलेंगे आपको GST के अंदर, एक है online gaming और एक है online money gaming, online game का मतलब तो बहुत ही असान है, कोई भी गेम जो internet या कोई भी electronic network पे खेली जाती है, उसे online game बोलते हैं, और online money gaming भी कहीं नहीं online game का बाट है, तो आप लोग अपने mobile phone पे जो अलग अलग तरह की games खेलते हो, मैंने तो दो एक game खेल रखी हैं आज तक, मैंने और कोई game कभी download ही नहीं करके देखी phone में, अपने एक तो server server खेल रखी हैं मैंने और एक temple run, उसके अलावा मुझे भाई कोई game पता ही नहीं है, हाँ, बीच में औरों को खेलते देखी हैं, मैंने candy crush खेल रहे होते हैं, कुछ लोग बैठ के, तो मुझे तो दो तिन games ही पता हैं, बट आपको मेरे से जादा games पता होएंगी, वो सारी online gaming की category में आ जाएंगी, क्योंकि वो internet या electronic network तुरू खेली जा रही है, ठीक है जी, अब हमने, please take care, specified actionable claim में online game को ने डाला, online money gaming को डाला है, तो online gaming की definition तो मैंने आपको ऐसी पढ़ा दी, असली में हमें definition को उसी पढ़नी है, online money gaming की, आई ज़रा पढ़ते है, online money gaming means an online game in which the players pay or deposit money या money की worth, in expectation of winning money and money's worth, यानि एक ऐसी online game जिसके अंदर तुम पैसा या पैसे जैसा कुछ लगा रहे हो, मतलब आपने देखा होगा न, money load करके फिर उनका wallet होता है most of the games का, उस wallet से पैसे लगाते हो, तो money या money worth लगा रहे हो, और आपकी expectation है कि आप उस game को हेलके, और money या money's worth क जीतेंगे, and हो सकता है उसका outcome skill पर based हो, हो सकता है उस game का outcome chance पर based हो, या थोड़ा सा skill थोड़ा सा chance पर based हो, देखो ये definition इसलिए important है, जितने भी हमारे देश में ये games चल रही है, dream 11 और ये जो adda something something, हाँ जी sorry, तो मैं ये कहा रहा था कि हमारी जितनी भी games and dream 11 है, या जो adda something something, एक और app है, एक fair play नाम की भी app है, इन सब को न, आपको पता है हमारे देश के अंदर betting, gambling वगरा तो most of the states के अंदर band है, फिर भी ये कैसे चलती है, इन, एक supreme court की judgment है, मैंने अपनी income tax के lecture में आपको शाधे extra knowledge के समय बताया भी होगा, वो कहता है कि betting and gambling में सिर्छ वही games आती थी, क्योंकि ये सारी apps कहाती है, कि यहां पर हम सिर्फ pure luck पर नहीं चलते, हमारे यह skill involved होती है, जब एक इंसान dream 11 के इंदर team बनाता है, तो उसे दिमाग लगाना पड़ता है, उसे past data analyze करना पड़ता है, प्लेयर का, तो वहाँ पर skill involved है, तो accordingly ये उस band से, betting and gambling वाले जो band होत जाती है, अब tax लगाते समय हम ना इस controversy कोई खतम करना चाहते थे, क्योंकि अगर हम इस definition में सिर्फ ये लग देते हैं, कि those games which involve luck, तो कल को ये अपने आपको online money gaming से भी भार करा जाती, और हमने जो पूरा provision में amendment करी है, पहले उसे specified actionable claim बोला है, फिर उसे supply बोला है, फिर उसे 28 20% के tax rate में रखा है, वो सारा fail हो जाता, इसलिए हमने online money game की definition में clear cut लिख दिया, कि वो game जिसमें आप पैसा लगा रहे हो, in response कि तुम खुद कोई पैसा या money's worth जीतो, चाहे वो skill पे based है, या chance पे based है, या दोनों के combination पे based है, दोने ही cases में हम उसे क्या करेंगे, online money gaming की category में जो आपकी कोई भी game हो, जिसके अंदर किसी भी तरह से पैसा लगाया जा सकता है, और वो online खेली जा रही है, वो online money gaming में आ जाएगा, फिर से मैं इस चीज़ को pinpoint करना चाहूंगा, कि हमारे schedule 3 में specified actionable claim में, हमने online gaming को, online gaming को specified actionable claim नहीं बोला, online money gaming को बोला है, यानि सिर्फ वही games जहाँ पर कोई नहीं कोई पैसा involved होता है, सिर्फ उनी गेम्स को याप cover कर रहे हो, अचा, online money gaming के definition के अंदर आपको एक word मिलेगा, virtual digital asset, virtual digital asset क्या है, simple बाशना बोलू, आपको बता होगा, बहुत सारी games के अंदर, crypto currencies के थ्रूँ payment की जाती हो, और payment भी आप जो जीतते हो, वो crypto currencies में मिलती है, तो उसको define करने के लिए virtual digital asset को बोल रखा है, तो बहुत सारी games पैसा लेती है, कुछ लोग game में credits use करते है, कुछ games में cryptos use होती है, whatever is the kind of game, वो online money gaming category में आ जाएगी, तो पहली amendment तो बहुत ही simple थी, कि अब सर तीन नए तरह के actionable claim में, जेने supply बोल दिया गया है, अब इन तीन में भी ना, सबसे important तो आपको समझ में आई गया होगा, online money gaming वाली amendment सबसे important है, क्योंकि इसके उपर सरकार 28% का GST rate लगाना चाहती थी और बहुत समय से इस पे बाते भी चल रही थी, चीक है, अब second amendment के अंदर मैंने क्या cover किया है, पूरे GST law में अलग-अलग के अंदर amendment की गई, इस online money gaming को लेकर, और कुछ जगहों पे तो specified actionable claim सी लिखा हुआ है word, तो जो भी सारी amendments है, इस पहली वाली amendments are related, उनको मैंने amendment number 2 बना दिया है, अगर आप जो हमारी वीडियो देख रहे हैं, उन्होंने May 2024 का हमारा GST का batch लिगा था, तो amendment number 1 तो मैंने class में discuss क फिर मैं आपके हार discuss करूँगा, तो में 24 वाले बच्चे भी इस second वाली amendment cover करेंगी, क्योंकि class में मैंने हर जगा online money gaming का जो जिकर था, उसे cover up नहीं किया था, चलिए एक बार discuss करते हैं, कहां कहां पे changes आए, सबसे बहला चेप्टर चेंज आया time of supply वाले chapter में, time of supply के अंदर आपको पता है, time of supply के दो section होते है, section number 12 होता है, section number 13 होता है, 12 deal करता है time of supply of goods, on the other hand, section 13 deal करता है time of supply of services, actionable claim जो हमारे है, basically online money gaming है, वो service तो है नहीं हो तो goods है, तो basically हम कौन से section की बात कर रहे हैं, section 12 की, section 12 के अंदर, 12, 2 के अंदर, बात चलती है for those goods in which tax is payable under forward charge, और reverse charge के लिए 12, 3 होता है, specified actionable claim में कोई reverse charge notified नहीं है, तो यहाँ पर 12, 2 की बात चलेगी, 12, 2 के अंदर आपको याद दिलाऊं, तो हमारा originally जो provision at 12, 2 के अंदर वो ये है, कि time of supply in case of forward charge of goods, will be date of invoice, या फिर last date of invoice as per section 31, या फिर जो payment वाली date है, whichever is earliest, but 12, 2 के साथ साथ एक notification पड़ी जाती है, जिसका नाम है notification 66 by 2017, जो कि ये जो payment वाली चीज है, इसको irrelevant कर देती है, और ये date irrelevant हो जाती है, ये एक तरह से बेकार हो जाती है, तो ले देकर 12, 2 के अंदर provision हमारा बन जाता है, कि in case of forward charge of goods, आपका time of supply है, date of invoice, या last date of invoice as per 31, last date of invoice as per section 31 क्या होती है, अगर आपकी goods की supply में movement involved है, तो from the date of removal, और अगर movement involved नहीं है, तो उस case में जिस दिर भी आप सामने वाले को constructive delivery दे रहे हो, that is section 31 की last date, इन दोनों की earlier dates पे time of supply trigger करता है, और क्यों, क्योंकि 66 by 2017 payment को irrelevant कर देता है, इसलिए हमने class में पढ़ा था कि अगर goods के case में advances receive कर लेते हो, मैंने advance receive कर लिया किसी से, तो goods के case मे advance पे time of supply trigger नहीं होता, जबकि services के case में, 13-2 में advances पे भी time of supply trigger होता है, now with this background knowledge in mind, अब amendment क्या आई है, amendment ये आई है, that हमारे जो specified actionable claim है, यानि कि जो 6 actionable claim अभी हमने उपर पड़े, betting, gambling और lottery, इसके लाबा casinos, horse racing, और online money gaming, इन 6 के 6 specified actionable claim के अंदर, 66 by 2017 वाली notification को हमने inapplicable कर दिया, हमने वो notification से बाहर कर दिया, उस notification से बाहर आने का impact क्या हुआ, उस notification ने कहीं ना कहीं हमारी payment वाली चीज़ को irrelevant कर रखा था, तो जैसी ये notification inapplicable हुई ही, तो अब 12-2 का जो original provision था, 12-2 का original provision क्या था, date of invoice, last date of invoice as per 31, या जो date of payment, whichever is earliest, ये original provision था ना, जिसके अंदर payment की date को irrelevant किय या था, 66 वाली notification ने, अब जैसी 66 वाली notification ही relevant हुई, inapplicable हुई, तो अब हमारा provision, specified actionable claim में फिर से वही हो गया, earliest of 3, यानि specified actionable claim के अंदर time of supply determined किया जाएगा, last date of invoice as per section 31, date of invoice, या फिर date of payment, whichever is earliest, और इसका मतलब indirectly ये हुआ, ये specified actionable claim के अंदर, अगर मैं supplier हूँ, और मैं आपसे advance ले ले लेता हूँ, तो advance के समय ही मुझे GST pay करना पड़ेगा, बाकी सारे goods के case में advances पे GST में time of supply trigger नहीं होता, मगर specified actionable claim में एक लौते ऐसे goods बन गए हैं, जिन पे advances पे भी आपको tax pay करना पड़ेगा, advances पे भी time of supply trigger हो जाएगा, क्योंकि notification 66 by 2017, जो सारे goods के advances को बचा के रख तो specified actionable claim के advances पे भी time of supply trigger होगा, 12-2 का जो original provision है, वह ही applicable होगा, अब ध्यान दीजेगा, यहाँ पर time of supply के अंदर, जो इन्होंने amendment करी है, वो सिर्फ online money gaming के ले नहीं करी, सारे के सारे specified actionable claim के ले करी है, तो साथ-साथ betting, gambling, casino, horse racing, वो भी इस provision के अंदर cover हो गए है, next जो amendment की गई, वो की गई registration वाले chapter के अंदर, in fact यहाँ पर दो amendment की गई इस provision को ले कर, पहली चीज, section 24 आपको याद होगा, section 24 का का काम क्या होता है, कि अगर आपकी aggregate turnover, threshold limit को cross नहीं भी कर रही, 10-20 या 40 लग से जादा नहीं भी है, तो भी section 24 कुछ ऐसे cases बताता है, जब आपको mandatory registration लेनी लेगी, 24 के अंदर बहुत सारी entries होती है, interest rate supply selected entry होती है, फिर इसके लावा बात करें, तो reverse charge में का applyable हो, तो वो entry आ जाती है, ECOs related entries होती है, वहाँ पर अगर आपको याद हो, NRTP, CTP, जो हमने concept पढ़ते हैं, वो सब 24 के अंदर होते है, mandatory registration के अंदर, अब एक नई entry और डाल online money gaming जो है, वो आप सब को बता है, goods के definition में cover हो गया है, तो online money gaming वाले अगर हम काम कर रहे हैं, और हम इंडिया के बाहर हैं, और हमारे recipient इंडिया के अंदर है, तो वहाँ पर हमें mandatory registration लेनी पड़ेगी, ऐसा क्यों किया है, तो online money gaming वाली जितनी भी apps हैं, most of the apps जो है, ये चाइ रह जाती, तुमने money gaming को, online money gaming को कही ना कहीं goods के definition में cover कर दिया, actionable claim है, और साथ साथ उस actionable claim को schedule 3 से भी भाहर कर दिया, बट जब अगर आपका supplier इंडिया के बाहर हो, तो वो तो सिधा बोलेगा ना, भाही मुझे तो registration लेनी की जुरत ही नहीं है, बात ही खतम, तो हमने कहा, अ online money gaming का जिकर है, यहाँ पर specified actionable claim में बाकी सारे actionable claim का जिकर नहीं है, तो please take care, time of supply वाली जो amendment थी, वो सारे specified actionable claim के लिए थी, जबकि यह 24 वाली जो amendment आई है, यह सिर्फ और सिर्फ online money gaming वाले actionable claim के लिए है, इसी से related दूसरी amendment क्या है, procedure के अंदर, अगर आपको याद हो, हम registration के हमारा 25 लगता है, section 25 के साथ साथ rule 8, 9, 10, तिनों rule एक साथ चलते हैं, अगर मैं आपको थोड़ा बहुत भी procedure याद दिला हूँ, पूरा procedure फिर से नहीं हम discuss करने वाले तो पूरा procedure याद दिला हूँ, तो जिस भी person को registration लेनी होती है, वो अपनी application file करता है, GSTREG01 के अंदर, य application file करनी होती है, इस application के अंदर दो part होती है, part number A, और दूसरा होता है, part number B, चीक है जी, part number A, बहुत ही simple होता है, part number A के अंदर basically, सिर्फ और सिर्फ दो detail देनी होती है, पहली detail देनी होती है, आपको अपना pan, चीक है जी, और दूसरी चीज, आपको बतानी होती है, वो state या union territory जिसके अंदर आप रेस्टेशन लेना चाहते हो, पहले email ID और phone number भी बताना होता था, लास्ट attempt के अंदर amendment आई थी अगर आपको याद हो, email ID और phone number अब देना जरूरी नहीं है, आपके pan के अंदर ही, जो CBT database के अंदर email ID और phone number होगा, उसके उपर OTP आ जाएगा, उससे आपका pan भी validate हो जाएगा एक तरह से, और वो email ID और phone number जो आपने CBT यो दे रखा था, same to same हमारा GST portal भी फैच कर लेगा, तो ये दो detail हैं जो part A में होती थी, इसके बाद part B होता था, फिर part B के बाद अधार authentication applicable है नहीं है, वो सारी क्या कानी चलती थी, यहाँ पर अब amendment के आई, उन् हमने उनको mandatory liable किया, मगर उनकी registration लेने के लिए उनका procedure अलग कर दिया है, उनको अपनी application में pan code करने की जुरत नहीं, उनको state या union territory बताने की जुरत नहीं, और इसके logic बड़ा ही simple है, जो इंसान इंडिया के बाहर वैटके, इंडिया के recipients को online money gaming वाल actionable claim दे रहा है, क्या उस person क span होगा, most probably नहीं, क्योंकि वो इंडिया के बाहर वाला है, secondly, क्या वो state और union territory बता सकता है, नहीं, क्योंकि as I said, वो तो इंडिया के बाहर है, तो वो इंडिया की कोई state या union territory तो बता नहीं सकता, तो वो दोनों particulars जो हमने part A के अंदर mandatory होते हैं, वो इन applicable कर दिया, अगर वो person, जो registration linear आ रहा है, वो online money gaming वाले actionable claim from outside India to a person in India देता है, दो amendment registration के अंदर, और दोनों की दोनों amendment में, please take care, यह सारे specified actionable claim को cover नहीं कर रही, सिर्फ online money gaming वाले actionable claim को cover कर रही है, time of supply, सारे specified actionable claim को cover करता था, फिर अगली amendment जो आई है, वो documentation chapter के अंदर आई है, इस से लेड़, documentation chapter को या invoice वो invoice होता है, जिसके उपर वो सारे particulars होते हैं, जो section 31 के अंदर दे रखे हैं, जो particulars invoice के उपर होते हैं, section 31 ने उसको आगे refer कर रखा है कि इसको rule number 46 को, so rule number 46 हमें सारे particulars बताता है, इसके अंदर supplier का name address GSTN, इसके लावा आपको rate of tax, amount of tax, taxable supply की value, और invoice की value, taxes पे बलेंडर reverse charge और forward charge, इसके अलावा कुछ cases के अंदर payment वाले QR code को भी mention करना होता है, वो सारे particulars rule number 46 के अंदर है, one of the particular जो rule 46 के अंदर है, आपको recipient की कौन सी detail देनी है, अगर आपको याद दे लाओ, recipient आगर आपका registered है, recipient registered होने का मतलब B2B invoices हैं, तो फिर तो आपको recipient का नाम, उसका address और उसका GSTIN तीनों चीज़े देनी पड़ती है, name, address and GSTIN of the recipient तीनों चीज़े mention करनी है, on the other hand, अगर हमारा recipient unregistered है, basically B2C वाली case है, तो उस case में recipient की detail देनी की जुरत नहीं होती, अगर हमारे invoice की value 50,000 या उससे कम है, अगर 50,000 अगर exactly भी है, उस case में नहीं, 50,000 से अगर कम है, तो हमें recipient की कोई भी detail नहीं देनी, in other words, अगर हमारी value 50,000 या उससे ज़ादा है, उस case के अंदर हमें उसका name और address देना पड़ता है, और address में भी मैं आपको बोलूंगा, सिर्फ state code ही हमें ज़रूरत होती है, पूरा complete address ना हो तो भी चली जाता है, तो B2C supply के अंदर value of supply determine करत on the other hand, अगर value 50,000 से कम है, तो recipient की कोई भी detail बिताने की जुरत नहीं है, name address कुछ भी पूछने की जुरत नहीं है, अब last attempt में amendment आई थी, ऐसे दो cases notify किये गए थे, जहाँ पर B2C supply के case में भी value 50,000 से कम है, तो भी आपको recipient के state का code पता करना पड़ेगा, complete address ना भी हो, उसका ना काम ना भी हो चल जाएगा, recipient का state code चाहिए होगा, और दो ऐसे cases को last time लाया गया था, पहले तो यह याद कर लेते हैं, last time किन दो cases को लाया गया था, पहला case था, अगर taxable services कोई भी supplier, ECO, electronic commerce operator की तुरू दे रहे है, और दूसरा case था, अगर OIDAR service, online information database access and retrieval service, यह although हमारे C intermediate के slay इसका reference हड़ जगा कही नहीं आई जाता है, तो OIDAR services अगर कोई supply कर रहा है, या ECO की तुरू supply कर रहा है, तो वहाँ पर अगर value 50,000 यह उससे कम भी हो, तो उस case के अंदर भी particulars mention करने क्या होते हैं, mandatory होते हैं, और सारे particulars नहीं लेकने recipient के, mainly हमें क्या चाहिए, recipient की state code जहाँ पर value अगर 50,000 यह उससे कम है, invoice value 50,000 यह उससे कम है, तो भी हमें recipient का नाम नहीं, recipient का address नहीं, recipient का state code लिखना पड़ेगा, और वो तीसरा case क्या है, supply of online money gaming, online money gaming, although a actionable claim है, बट उस particular case के अंदर भी हमारा क्या होगा, कि वहाँ पर भी 50,000 सी value कम है, या 50,000 सी value जादा है, recipient का state code तो mention करना हमें mandatory ही रहेगा, छोटी सी amendment है, दो exception पिछली बार आई थी, एक exception इस बार आ गई, वो भी सिर्फ exception से वितनी है, कि recipient का state code capture करना mandatory है, irrespective of the invoice value, ठीक है, तो यह primarily चार amendments बोल लूँगा, मैं, दो registration के अंदर आई, एक time of supply के अंदर आई, और एक invoicing के अंदर पहली वाली amendment से connected है, क्योंकि पहली वाली amendment के अंदर online money gaming जो लाया गया है actionable claim के अंदर, उसके उपर बहुँ जादा importance है, online money gaming को लेकर और भी बहुत सारी amendments है, जो cover up की गई है syllabus में, बट क्योंकि वो CA intermediate के अंदर covered नहीं है, CA final के syllabus में cover होती है, इसलिए उन amendments को मैंने cover नहीं कि है, एक सिर्फ जिकर कर दिया मैंने, वो क्या है अगर आपको यादो, valuation वाले chapter में आपको यादोगा section number 15 पढ़ते हैं value of supply निकालने के लिए, हमारे syllabus में तो 151, 152 और 153 है, 151 कहता है कि अगर दो condition satisfy होती है, transaction दो underrated person के बीच में हो रही है, and price is the sole consideration, तो उन दोनों condition के satisfy होते ह value of supply is equal to the transaction value, और transaction value के अंदर 152 की additions होती है, और 153 में discount less होता है, बस इतना ही हमारे syllabus में है, 154 और 155 जो valuation के case को CGST rules में refer करते हैं, वो हमारे CA intermediate syllabus में नहीं है, वो CA final के syllabus में है, अब 155 याद दिलाऊं, 155 में कुछ cases को notify किया जाता है, कि जिनकी valuation हमेशा ही CGST rules के हिसाब से होए यह जो online money gaming वाले actionable claim है, इसको भी 155 में cover किया गया है, यानि online money gaming के अंदर valuation करने के लिए आपको एक special rule बना के दिया गया, एक special method दिया गया CGST rules के अंदर, बट क्योंकि 155 और valuation वाले CGST rules हमारे syllabus में नहीं है, इसका सिर्फ मैंने जिकर करके छोड़ दिया है, यह हमारे syllabus के पा specified actionable claim में, registration में section 24 में आपको mandatory registration लेनी है, अगर online money gaming वाला supplier outside इंडिया है, recipient इंडिया के अंदर है, irrespective of aggregate turnover registration लेनी है, ऐसे same person को registration लेते समय अपनी part A के अंदर अपना pen देने की जुरत नहीं है, अपना state या unit territory देने की जुरत नहीं है, और आखरी चीज, अगर इनकी invoice value 50,000 से कम भी है, तो भी इनको अपने invoice के ऊपर recipient का state code capture करना ही करना है, तो दोनों amendment का आपस में connected थी, now let's come to amendment number 3, next हमारी दोनों amendments है, amendment number 3 और 4 वो भी कहीं है, supply वाले chapter से related है, तो और ये दोनों amendment भी circular related है, CBIC के दो circular है, जो हमारे syllabus में applicable किये गए आई से दुवारा, और ये दोनों circular भी अगर आप November 23 तक आपने prepare कर रखी है, आपके तो relevant हैं, आपको तो सारी amendments कवर करनी है, जिन बच्चों ने May 24 वाला batch अटेंड किया है, उनके लिए भी ये दोनों amendments applicable है, amendment number 3 और amendment number 4, क्योंकि ये दोनों circular मैंने अपनी study metal में cover नहीं करे थे, reason being तब तक ICI इन्हें हमारे syllabus के लि दूसरा है mix supply का, composite और mix supply का concept आता ही तब है, जब आपको कोई दो supplies, दो या दो से जास supplies को आप आपस में bundle करते हो, bundle करने का मतलब जब एक goods के साथ दूसरा goods मिला दी है आपने, service के साथ service मिला दी, या goods plus service, या इनका कोई भी तरह का combination अगर आप एक साथ देते हो, उसे बोलत bundle की taxability को पता करने के लिए, या तो उस bundle को हम composite की category में डालते हैं, या फिर उस bundle को हम mix की category में डालते हैं, composite की definition क्या होती है, अगर various elements हैं, जो goods plus goods, goods plus service, या service plus service वाले, अगर वो एक दूसरे के साथ naturally bundled है in the ordinary course of business, पहली बात तो naturally bundled होने चाहिए, and one of them should be a principal supply, naturally bundled and one of them should be a principal supply, उस case में जो bundle है, उस bundle को composite की category में डाल दिया जाता है, जैसे उस bundle को composite की category में डाला जाता है, वहाँ पर section 8 के हिसाब से principal supply rule लग जाता है, और पूरे bundle की taxability ऐसे की जाती है, as if it is the supply of principal supply, principal supply की taxability को ध्यान में रखते हुए, पूरे bundle की taxability कर दी जाती है, example के दौर पे, अगर आ airlines के थ्रू जा रहे हो, और उस airlines के अंदर आपको साथ में entertainment की service भी मिल रही है, खाने भी ने की service भी मिल रही है, तो वहाँ पर principal supply transportation की है, तो जो passenger transport service थ्रू एरलाइन का provision है, वो पूरे ticket price पे लगेगा, all those ticket price के अंदर आपको काफी सारी चीज़ों का एक साथ bundle मिला है, mix supply कब लगती है, अगर वो जो चीज़े bundle की गई है, पहली बात वो composite की category में नहीं आ रही, composite की category में कब नहीं आएंगी, या तो वो naturally bundle नहीं है, या उसके अंदर कोई भी principal element नहीं दिख रहा है, सारे equally important ही है, तो वो composite से बाहर हो गई, और दूसरी बात, अगर उसके अंदर single price है, तब जाकर वो mix की category में आता है, composite से बाहर हो और single price हो, वो mix की category में आता है, और mix के अंदर section 8 बोलता है, जिसका भी highest rate है, वो highest rate का ही taxability पूरे के पूरे bundle पे लग जाएगी, यहाँ पर हम mix supply की बात नहीं कर रहे हैं, तो इसको मैं या detail में discuss नहीं करता, composite की बात करते हैं composite में आम तोर पे section 8 लगता है, बट अगर आपको यादो, composite supply में भी दो ऐसी composite supply हैं, जिनको schedule 2 ने cover कर रखा है, और उनको उसने जबरदस्ती supply of service बोल रखा है, यानि वहाँ पर principal element देखने की बिज़ुरत नहीं है, उन्हें तो supply of service ही बोलेंगे, कौन कौन सी थी वो, सबसे अगर हमारी composite supply works contract है, works contract के अंदर goods plus service involved होते हैं, और हम किसी immovable property की construction, repair, renovation वगरा कर रहे होते हैं, वहाँ पर principal element देखने की जुदत नहीं है, उसे हमेशा supply of service बोला जाएगा, और दूसरा होता है, supply of food and beverage by way of service या as a part of service, उसको भी food and beverage को goods नहीं माना जाएगा, हम उसे service जैसे हमारे जो restaurant के अंदर हम खाना वगरा खाते हैं, वो supply of service की category में आता है, catering का जो contract होता है, उसे supply of service की category में डाला जाता है, अब जो circular है वो इस से related है, supply of food and beverage as a part of service या by way of service, जहाँ पर cooked food आ जाता है, कही नहीं महाँ पर service का element involved हो जाता है, और schedule to के हिसाब से हम उसे supply of service बोलेंगे, अब problem कहाँ पर आई, circular लाना क्यों पड़ा, आप सबको पता है, movie theaters के अंदर main काम क्या होता है, movie theaters के अंदर, movie theaters के अंदर main काम होता है, exhibition of movie, जो हम movie का ticket price पे करते हैं, basically हमें PVR, cinemas वगरा क्या देते हैं, exhibition service देते हैं, यह जो exhibition service होती है, इसको तो कोई doubt ही निया, service माना जाता है, और इसके उपर 12% या फिर 18% का GST rate लगता है, अगर ticket price 1500 रुबे तक हो, knowledge के लिए बता रहू, rate हमारे slaves में नहीं है, अगर ticket का price 1500 रुबे तक हो, तो 12% का GST होता है, और 1500 से जादा हो, तो 18% का GST rate होता है, और अब आपको पता होगा, इनी movie theaters के अंदर, क्या खाना भी होता है या नहीं होता, yes, food and beverage भी होते है, in fact, अगर आप कभी PVR की balance sheet खोल के देखो न, आपके slaves के part नहीं, I agree, बट वैसे knowledge के लिए कभी, आप share market में interest रखते हो, PVR के share को analyze करो, तो PVR की balance sheet के, P&L के अंदर, major revenue movie exhibition से नहीं आती, major revenue आती है food and beverage बेज के, कोई भी theater, सि उसका तो 50-30% उसको producer को देना होता है, वो कमाता है food and beverage से, तो CBIC से पूछा गया, यह जो food and beverage movie theater में मिलता है, इसको क्या करना है, क्या इसको movie theater service, यानि exhibition of movie मान कर 12 या 18% का rate लगा दे, या फिर जो restaurant, या फिर इसको अलग से restaurant service माने, and just for knowledge बता रहा हूँ, restaurant की उपर 5% का GST rate ह होता है, GST rate flavors में नहीं होते है, फिर भी मैं इसलिए बता देता हूँ, ताकि आपको समझ में आजए controversy आ क्यों रही है, है तो दोनों ही service, movie exhibition भी service है, restaurant को भी schedule 2 ने service ही बोल रखा है, तो controversy यह नहीं है कि service बोले या goods, वो तो हमें पता है service ही बोलेंगे, controversy यह है कि अगर movie theater के अंदर जाकर हम खाना खाते हैं, movie theater के अंदर जाकर हम popcorn, cold ring वगरा खरीदते हैं, तो उस case के अंदर उसे exhibition of movie service माना जाएगा, या उसे restaurant service माना जाएगा, क्योंकि exhibition of movie के उपर rate अलग है, उसकी taxability अलग है, और restaurant services का rate अलग है, ठीका जी, अब CBIC ने क्या बोला, CBIC ने पहले त जो भी बोलना चाहते हो, हो सकता है, वो movie theater के अंदर जो outlet है, जो खाना दे रहा है, जो खाना बेच रहा है, वो owned by the same company है, जो movie theater कर रही है, for example, movie theater PVR का है, तो हो सकता है, अंदर वो outlet भी PVR का हो, और कुछ movie theater में क्या होता है, movie theater तो किसी ex company का होता है, मगर वो outlet जो food and beverage बेच है, वो किसी और company का होता है, outsource कर रखा होता है, तो पहली बात उन्होंने बोला, दोनों cases हो सकते हैं, जरूरी नहीं वो outlet जो food and beverage बेच रहा है, वो movie theater वाला ही हो, वो outsource भी हो सकता है, और दूसरी बात, दो तरह से system चलता है, कुछ cases में, अगर आपने ticket का price पे कर दिया, उस ticket के price में food and beverage included होता है, जितने भी premium tickets होती है, recliner type की, या PVR के अंदर PVR gold होता है, directors cut होता है, वहाँ पर वो आपसे 1500 रुपे, 2000 रुपे ले ले लेते हैं, फिर आपका खाना unlimited कर देते हैं अंदर, तो कई बार ticket के price के अंदर खाना पीना included होता है, और कई बार ticket का price अलग होता ह और खाना पीना, लोगों के लिए optional होता है, भाई तुम्हें अगर खरीदना है, तो महाँ पर pay करके खरीद लेना, तुम्हारे ticket के अंदर included नहीं है, तो उन्होंने बोला इससे पहले, कि हम इसकी taxability में comment करें, हमें इसको दो parts में divide करना पड़ेगा, taxability दो अलग cases में अलग अबर टू के अंदर हम supply of service बोलते हैं, फिर मैंने आपको इशु बता दिया कि इशु यह है कि cinema operator फूड भी देते हैं, यहाँ पर दो तरह के system होते हैं, जो stall है, kiosk है, जो restaurant है, वो cinema owner खुदी own कर सकता है, याई पी वी आरी अंदर खाना दे रहा है, या किसी third person को, किसी outside व mall of India, इंडिया का सबसे बड़ा mall Noida के अंदर है, उस mall के अंदर जो PVR है ना, उस PVR के अंदर मैं आपको बताऊं, वहाँ पर केवेंटर्स का outlet है, केवेंटर्स आप सबने सुन रखो, milkshake बेचने की एक अपनी अलग entity है, milkshake बेचने वाली company है, केवेंटर्स में PVR के premises में customer को अलग से pay करना पड़े, अब जड़ा taxability पढ़ो, background तो दे दिया सारा, taxability क्या बोली, खुद सोचके देखो, अगर हमारा जो food and beverage है, वो ticket के price में bundled है, bundled का मतलब एक ही ticket के price के अंदर movie exhibition की service भी मिलेगी और उसी में खाना included होगा, तो वो क्या बन जाएगा, वो composite supply बन ज जाएगी, जहाँ पर एक supply है हमारी movie exhibition की, और दूसरी restaurant, जो अपने आप में भी एक bundle supply है, बट अभी के लिए उस restaurant वाली को हमने supply of service बोल रखा है, तो एक तरफ restaurant वाली supply है, और एक तरफ movie exhibition है, इन दोनों को हमने bundle कर दिया, और they are naturally bundled, क्योंकि एक साथ हमने bundle कर रखा है, तो उस case के अंदर जैसी ये composite supply बन जाएगा, CBIC ने बोला, वहाँ पर हम principal supply देखेंगे, और principal supply किस की है, exhibition of cinema, तो in short, जो exhibition of cinema का rate है, 12 या 18%, वही rate apply कर जाएगा, पूरे की पूरे ticket price पे, उस ticket के अंदर जो food included है, उस food की अपने आप में कोई taxability नहीं है, उस food को restaurant service नहीं बोलेंग movie exhibition के अंदर ही cover हो जाएगा, and that will be the principal supply, और उसी की taxability पूरे bundle पे apply करेगी, मगर ये कब apply हो रहा है, अगर food is bundled with a ticket, if they are clubbed together, and such bundled supply satisfies the test of composite supply, then the entire bundle will attract the rate, which is applicable on exhibition of cinema, और दूसा scenario उसने क्या बोला, अगर हमारी movie exhibition अलग है, और food and beverage independent है, independent का मतलब हमने उसको ticket price में include नहीं किया, customer की मर्जी है, उसे food and beverage लेना होगा, तो वहाँ पर ले लेगा, अलग से price पे करके, तो वहाँ पर दो अलग-अलग supply बन जाएंगी, movie exhibition पे movie exhibition वाला rate लगेगा, और जो food and beverage है, उसे restaurant service मानके, उसे, मानेंगे उसे भी service ही, मगर उसे restaurant service मानके, उसे restaurant service का 5% ला rate अपलाई कर देंगे, तो CBS has clarified that food and beverage is taxable as a restaurant service, यानि कि separately, as long as the food and beverage are supplied by way or as a part of service, यानि मैं वहाँ पर भी cooked food की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे भी अगर आप over the counter कोई packaged food ले ले लेते हो, तो वहाँ पे कोई service involved नहीं है, तो वो तो goods माना जाएगा, यह च food and beverage as a part of service, या by way of service, यानि cooked food कहीं न कहीं restaurant service की category में आता है, जो packaged food होता है, chips खरीद लिए, cold drink की bottle खरीद लिए, वो goods की category में आता है, तो हमने का पहली बात तो उसे restaurant service मानेंगे, अगर वो जो food आप सिनमा में ले रहे हो, वो cooked food है, यानि it is a food by way of service, या as a part of service, and secondly, जो food की service है वो movie exhibition से independent है, यानि सामने वाले के पास option है, उसके ticket price में include नहीं है, यहाँ पर independent मानेंगे, जबकि अगर एक साथ club कर दिया, तो उसे composite supply मान के movie exhibition की taxability apply कर देगे, पहले वाले सिनारियो को simple भाशा में लिख लो, उसने जो independent, independent बोला है न, where supply is independent, independent का मतलब क्या है, तो लिख ल ticket price doesn't include the price of food and beverage, customer has option to avail food and beverage separately, उसके पास option है, लेना most of the tickets जो होती है, वो ऐसी होती है, सिर्फ कुछ tickets होती है, gold वाली, pvr cut वाली, जहाँ पर वो food and beverage, उस ticket price में include कर लेते हैं, यहाँ पर taxability क्या होई, जो money, जो price pay की है, हमने, price paid for movie exhibition, price which is paid for movie exhibition, इसके उपर हम movie exhibition वाली taxability लगा देंगे, बेसिकली 12 यहाँ फिर 18 परसेंट, सिर्फ नॉलेज के बता रहूं, रेट तो आपको, law में तो आप, exam में तो यह लिख दोगे, it will be treated separately from the restaurant service, restaurant service की taxability अलग होईगी, movie exhibition की अलग होईगी, वहाँ पर taxability पर comment करने की जुएत नहीं, यह सिर्फ knowledge के लिए बता रहूं, कि वहाँ पर 12 यह 18 परसेंट का rate लग जाएगा, on the other hand, price जो आपने pay किया है, price paid for food and beverage जो आपने किया है, वहाँ पे restaurant service वाला rate लग जाएगा, और restaurant service की उपर rate क्या होता है, knowledge के लिए आप लिख लो, restaurant service की उपर rate होता है, 5%, on the other hand, अगर हमारा scenario number 2 बन रहा है, scenario number 2 मतलब यह वाला case बन रहा है अगर, तो उस case में, entire consideration, entire consideration paid, जिसके अंदर ticket भी है और जिसके अंदर food and beverage भी है, entire consideration paid will be subjected to, will be subjected to 12% या फिर 18%, again I am telling you, rates are not part of our syllabus, I am just writing this, यह extra noting इसले करा रहा हूँ, ताकि आप समझ सको, exam में तो आपको सिर्व इतना लिख के आना है, कि अगर bundled है, तो principal supply rule के हिसाब से, section 8 के हिसाब से, हम क्या कर रहे हैं, movie exhibition की taxability को apply कर रहे है, you don't have to commit movie exhibition की taxability क्या है, just for understanding आपको बता रहा हूँ, 12 या ठा रहा हूँ, चीक है जी, are we clear, बहुत ही simple clarification है, but मेरे साब से पूछी जा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है, food and beverage का topic अपने आप में वैसे ही क्या है, एक disputed topic और exam के लिए relevant होता है, चलिए आगे बढ़ते हैं, next is अमारी amendment number 4, amendment number 4, फिर से क्या है, एक circular है, और बहुत ही असान circular है, चीक है जी, circular क्या है, circular है directors related, so director के उपर तो पहले से ही एक circular है, I agree, पहले से ही एक circular है director के उपर, और अब उसको further clarify करने के लिए बता रखा है, अगर आपको याद हो, मैं आपको नव चार्ट ही दिखा देता हूँ, जिन्वच्चों के उस चार्ट बुक है, पुराने वाली, पुराने वाली चार्ट बुक ही खोल रखी है मैंने, आपको chapter number 2 के अंदर, जहांपर employer employee की बाते कर रखी हैं, employer employee की taxability के अंदर ही, आपको director की taxability भी मिलेगी, this is on, या, chapter number 2 के अंदर ही दूसरा तिसरा, यह employer employee taxability का चार्ट है न, इसी के अंदर मैंने director की services का discussion गर रखा था, हमारा पुराना एक CVIC का सर्क्रोरा जो कहता है कि director दो परकार के होते हैं, एक होते हैं executive director, एक होते हैं non executive director, executive director वो ले तो वो director जो company के ना सिर्फ director न है, बलकि employee भी है, और non executive director वो होते हैं, जो company के director है in legal purpose के लिए, मगर उनको employee का employee नहीं बना रखा, director को हमने company का employee नहीं बना रखा, उनके और company के बीच में कोई भी employer, employee agreement नहीं है, अब जो non executive director है basically independent director जो होते हैं आपको इसी category में आते हैं जो non executive director है वो जो services दे रहे हैं और बदले में companies उनको पैसे मिल रहे हैं वहाँ पर schedule 3 नहीं लगेगा schedule 3 इसले ही नहीं लगेगा schedule 3 में entry है any services by the employee to the employer in the course of in relation to employment क्योंकि non executive director में employer employee agreement है ही नहीं तो वहाँ पर schedule 3 नहीं लगेगा schedule 3 नहीं लगेगा तो non executive director की जो services है उन्हें supply मानेंगे और अगर आपको याद हो यहाँ पर notification number 13 by 2017 basically जो reverse charge वाली notification है उसने director की services को reverse charge में cover कर रखा था तो basically अगर मैं एक director रहू non executive director रहू मैं X limited को services देता हूँ और 25 लाग रुपे लेता हूँ तो उस 25 लाग रुपे के उपर मेरेको tax pay नहीं करना tax pay करेगी reverse charge में company यह बात चल रही है non executive director की बात करें executive director की तो executive director थो employee होते है मगर यहाँ पर भी CBIC ने बोला था आप check करो वो जो employee director है उसने जो पैसे ले रहा है क्या वो for services within the scope of employment के लिए दे रहा है या for services beyond the scope of employment है अगर for services within the scope of employment है तो वो schedule number 3 में cover हो जाएगा और schedule 3 में cover होते ही वो supply से बाहर हो जाएगा on the other hand अगर उसे पैसे मिल रहे है for services beyond the employment contract कुछ employment contract के scope से beyond कर दिया है तो वहाँ पर schedule number 3 नहीं लगेगा schedule number 3 नहीं लगेगा तो उसे supply मान लेंगे और supply मानने के बाद वहाँ पर भी notification 13 by 2017 के हिसाब से RCA माजाएगा अब यहाँ पर चेक करने के लिए कि executive director के इसमें जो पैसे आ रहे है वो within the scope of employment है या within the scope of employment नहीं है वहाँ पर CBIC circular ने बोला था चेक करो company income tax purpose के लिए कौन से section में TDS काट रही है अगर company 192 के अंदर TDS काट रही है इसका मतलब वो उस पैसे को salary treat कर रही है और वो पैसा जो है वो in the course of employment वाली services के लिए है और अगर company 194J वाली में TDS काट रही है 194J के अंदर उन payments में TDS काटा जाता है जिनकों हम salary treat नहीं कर रहे तो इसका मतलब जो executive director है उसे पैसे मिल रहे है for services beyond the employment contract और वहाँ पर schedule number 3 नहीं लगेगा RCM में cover हो जाएंगे So this is something which we already know मैंने आपको revise करा दिया अब clarification कहां पर आई clarification पहली बात तो इस case को deal करने के लिए कौन से वाले case को deal करने के लिए चाहां पर हमें reverse charge के अंदर tax लग रहा है मैंने yellow पर yellow color कर दिया दिखी नहीं रहोगा तो मेरो कोई और color करता हूँ अरे भाई color हो जा ये वाले case को deal करने के लिए इस case के अंदर अब हमारा पहली बात तो फिर से एक बार मेरे साल बोल लो reverse charge आता कब है डिरेक्टर के case में या तो हमारा डिरेक्टर non executive हो या डिरेक्टर executive डिरेक्टर है बट जो उसको services उसने दी हैं वो beyond the employment contract वाली services है दोने case में reverse charge आता है अगर उस डिरेक्टर ने personal capacity में कोई service दी है not as a director क्या उसको भी reverse charge में cover करेंगे या नहीं सर्फ personal capacity का मतलब क्या हुआ for example अगर आपने not as a director but personal capacity में renting की service दी है you are also a director let's say a non executive director you are a non executive director of this particular company और आपने apart from director services उस company को rent पे घर दे दी घर भी नहीं बोलूँगा rent पे दुकान दे दी office rent पे दे दी आपने तो जो आपने renting की service दी अपनी company को you are a director of that company but that is your renting in the personal capacity you are not renting that service as the director director के लिए जो services render करी है उसको तो non executive की case में हमने reverse charge में वैसे ही cover कर लिया है so अगर तुम director के beyond जा रहे हो beyond director तुम as a non executive director कुछ service दे रहे हो in the personal capacity तो क्या उस पे भी reverse charge लगेगा या फिर ये जो reverse charge की entry है ये सिर्फ उनी services को deal करती है जो एक non executive director in the capacity of a director देता है this is the question before CBIC CBIC ने clarify किया कि अगर एक non executive director है और वो कुछ पैसे तो लेता है for services in the capacity of a director और कुछ services in personal capacity देता है for example renting तो RCM है तो दोनों की दोनों supply RCM इस वाले case में लगेगा इस वाले case में RCM नहीं लगेगा और RCM नहीं लगेगा तो क्या लगेगा forward charge लगेगा तो non executive director जो भी company को service दे रहा है tax दोनों case में लगेगा supply दोनों cases में है फर्क बस यह कर दिया CBIC के नए circular ने that only the services which are given by the non executive director in the capacity of director उसके director वाले contract के अंदर जो services दी है non executive director ने सिर्फ उनी को reverse charge में cover कर रहे हैं जो उसने personal capacity में services दी है उन पे ये reverse charge की entry applicable नहीं होगी उन पे क्या लगेगा forward charge ही लगेगा और ये circular वैसे तो कहीं न कहीं non executive director वाले case को deal कर रहे है बट अगर आप executive director वाले को भी ध्यान से सुनो अब अगर executive director के case को भी ध्यान से सुनो तो उस case में भी अगर तुमने director की capacity में कोई काम किया है basically within the scope of employment ही करा होगा अगर तुम executive director हो director वाले काम ही कर रहे है तो within the scope of employment वाले काम किया होगा वहाँ तो schedule 3 लग जाएगा आपका GST नहीं होगा और अगर अब बताओ आपने beyond the employment contract जो भी काम करा है beyond the employment contract जो भी काम करा है इस circular के हिसाब से आप director की capacity में service नहीं दे रहे हो आप किस capacity में दे रहे हो personal capacity में दे रहे हो तो यहाँ पर भी GST तो लगेगा बट reverse charge नहीं आएगा क्या आएगा forward charge आएगा so this is important दोनों जगा ये एक नई चीज आगी है director वाली taxability में वो क्या आगई है कि अगर director से service मिल रही है executive director है तो schedule 3 so not a supply non executive director है तो supply बनेगी RCM लगेगा कोई दिक्कत नहीं है हमने circular दिया for those services which the director is giving to the company but not in the capacity of director but in personal capacity उसके उपर जो tax लगेगा वो reverse charge में लगेगा वो forward charge में तो यहां पर भी अगर मैं बात करूँ अगर हम beyond the employment contract जा रहे हैं तो इसका मतलब हम services personal capacity में दे रहे होगे क्योंकि अगर director की capacity में दे रहे होते तो within the employment contract ही आ जाते तो beyond the employment contract अगर हम जा रहे हैं तो वहाँ पर please take care CBIC ने clarify किया है पर reverse charge नहीं आएगा उस entry के अंदर हम सारी services को cover नहीं कर रहे है जो director अपने company को दे रहे है हम सिर्फ उनी services को cover कर रहे है जो director के capacity में दे रहे हैं अगर beyond the employment contract beyond the directorship आप personal capacity में कोई services देते हो company को चोटी से clarification है बट इसकी implication समझने के लिए मैंने तीन illustration मनाई है आईए जारा है पहले वो illustration देख ले फिर हमें तसल्ली हो जाएगी कि हाँ भाई हमें समझ में आया है नी मैं read भी आपको बाद में कराऊंगा कि उन्होंने बोला क्या है पहले एक बाद illustration देखते है राम is a non-executive director of x limited राम कौन से तरह का director है non-executive non-executive का मंदब क्या हुआ कोई भी employer employee arrangement नहीं है जैसी non-executive director की बात कर ली schedule 3 का तो पंगाई खतम हो गया अब जो भी हमने services दी company को वो taxable हो गई अभी तक हमने जब तक यह circular नहीं सुना था हम यह सिधा बोलते थे RCM लग जाएगा राम ने जो भी services दी company को RCM लग जाएगा बात खतम हो जाएगा बट अब हमें दिमाग लगाना पड़ेगा इस circular के बात राम ने जो as a non-executive director दी services company को क्या वो as a director दी या personal capacity में दी अगर as a director दी तो reverse charge लगेगा notification 13 by 2017 बट अगर as a director नहीं दी अपनी personal capacity में दी है तो वहाँ पर as per the CBIC circular हम RCM नहीं लगाएगे जड़ पढ़ते हैं उसने 10 लाग रुपे लिए as remuneration for the services to the company in the capacity of director और उसने office को rent कर रखा है उस company को renting of office कर रखा है जिसके लिए company उसको 25 लाग रुपे देती है वो कहने है taxability बताओ दोनों transactions की अब दोनों transactions को अलग लग लेके चलना है पहले बात करते हैं इन 10 लाग की services की ये जो 10 लाग वाली services है ये किसले मिले है 10 लाग रुपे क्योंकि as a director मैंने company को service दी है और क्योंकि इंदी capacity of director दी है तो वहाँ पर reverse charge आए गई आएगा schedule 3 कोई चक्कर ही नहीं है क्योंकि वो तो आपने starting में बोल दिया director कौन सा है non-exemptive director ठीका जी मगर amendment कहां से CBI सा circular किस पर apply होगा ये 25 लाग ये जो 25 लाग है renting of commercial property just for reference commercial property में कोई exemption नहीं होती कोई भी reverse charge नहीं होता तभी मैंने जान बूच के न residential dwelling का पहला example नहीं बनाया commercial property का बनाया है अपने आप में commercial property की कोई अलग से entry नहीं है it is purely forward charge वाला और 18% पर कोई भी exemption नहीं है तो commercial property अगर director company को दे रहा है तो इस circular के आने से पहले अमबान के चलते थे director ने service company को दी है तो reverse charge लगेगा बट इस circular ने clarify कर दिया बेशक ये services राम ने non executive director ने company को दी है मगर वो उसने अपनी personal capacity में दी है not as a director दी है तो यहाँ पर reverse charge नहीं लगेगा accordingly यहाँ पर क्या लगेगा तो यहाँ पर 35 लाख रुपे जो company से मिले उसको दो parts में डिवाइड कर देंगे 10 लाख रुपे की जो services है वो as a director दी है उस पर reverse charge आएगा मगर 25 लाख का जो पैसा आपको मिला है वो as a director service नहीं दी renting वाली उस पर क्या आएगा forward charge आएगा और अगर question आप से यहाँ पर edit layer पूछ ले वो कहें aggregate turnover कितनी अराम की तो आपको याद होगा aggregate turnover में सारी outward supplies आती है forward charge में जिस पर tax pay कर रहे हो वो भी aggregate turnover में आती है वो दिक्कत चलिए यह illustration बढ़ ली let's go to illustration number two same question सब कुछ same बस मैंने एक question में change कर दिया इस बार जो हमारा ssc है taxpayer रहाम उसको non executive की जगा क्या बना दिया executive director बना दिया executive director का उन तब क्या है उसके और company के बीच में क्या है employer employee arrangement है अब ज़रा ध्यान से देखिए क्या होगा 10,00,00,00 रुपे जो उसको company से मिले है वो क्यों मिले है because उसने director की तरह services दी है और director की तरह दी है तो वहाँ पर employer employee contract आ जाएगा employment contract वाला case हो गया और जैसी employment contract वाला case हो गया 10,00,00 के उपर schedule number three लग जाएगा services by the employee to the employer in the course of employment accordingly उस पर तो GST आएगा ही निकी बाती हो गया क्योंकि इस बार मैंने non executive case नहीं लिया किसका लिया है executive director case लिया है तो as a director जो मैंने services दी वो employment contract में cover हो गई employment contract में cover होते ही in the course of employment हो गया schedule three लग गया और GST से बाहर हो गया on the other end बात करूँ 25 लाग की 25 लाग आपको क्यों मिले है क्योंकि आपने renting की service दी है अब सोचके देखो तुमारा जो employment contract है as a executive director क्यों उसमें renting का जिकर होगा obviously not तो renting जो है वो beyond the scope of employment है वहाँ पर in the course of employment वाली का भानी तो ही नहीं तो वहाँ पर schedule number 3 नहीं लगा schedule number 3 नहीं लगा तो वहाँ पर GST applicable हो गया और पहले हम बोलते थे जैसी तुम beyond the employment contract जा रहे हो तुम कहां पर आ जोगे पहले हम क्या बोलते थे मैंने अभी आपको flow chart दिखाया जैसी हम beyond the employment contract जाते थे मैं आपको कहता है अब यहां पर reverse charge नहीं आएगा क्योंकि you are giving those services not in the capacity of director tax तो लगेगा मगर किसमें लगेगा forward charge में लगेगा तो आप द्यान से देखो दोनों ही illustrations के अंदर impact आया है illustration number 1 में आप non executive director हो illustration number 2 के अंदर आप executive director हो but circular का impact दोनों पर ही आया है circular ने बोला कोई भी director अपनी company को service दे रहा है और वो personal capacity में दे रहा है तो उस पे tax forward charge में लगेगा executive director इंदी capacity of director दे रहा है तो tax नहीं लगता non executive director इंदी capacity of director देता है तो reverse charge लगेगा बट दोनों ही director इंदी personal capacity company को service देंगे तो वहाँ पर cbse the role के हसाब से tax लगेगा और forward charge लगेगा are we clear यहाँ पर ठीक है जी चलिए एक बार third point पढ़ लेते हैं इसके अंदर कुछ और extra के रख है मैंने अगर मैं एक बार chart आपको साफसुत्रा यहाँ पर दिखाऊं आपको जो updated charts है उसके अंदर cover कराई दिया होगा बट still आप अपने यहाँ पर एक साफसुत्रा chart बनाना चाहते हैं अगर साफसुत्रा chart बनाना चाहते हैं या उसी chart के अंदर change करना चाहते हैं उसमें थोड़ा प्रॉब्लम आएगी आप यहाँ पर लिख लिजिए डारेक्टर डारेक्टर को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं पहला कौन सा हो गया executive director अगीन आप सहीं चार्ट्स के अंदर यह cover होगा चार्ट बुक जो हमारी है non executive director ठीक है जी दोनों को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं यहां लिखता हूँ within the scope of employment within the scope of employment फिर beyond the employment contract और अगर मैं director वाले employment contract के beyond जा रहा हूँ तो मेरी services personal capacity वाली होईँगी basically यहाँ पर लेख लोग दिस मीन्स services in personal capacity वाला case आगया यह ठीक है और non executive को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लो पहला case कि यहाँ पर बना लो services in the capacity of director और दूसरा services in personal capacity जो employment जो भी हमारा employment contract तो नहीं होगा जो भी हमारा non executive contract है उसके beyond मैंने कोई personal capacity में दी यहाँ पर अगर आपने as a director service दी तो schedule number three लग जाएगा और आंसर आ जाएगा नॉटा सप्लाई और यहाँ पर अगर ऐसा हुआ तो यहाँ पर supply तो है supply क्यों है क्योंकि schedule number three तो apply नहीं कर रहा बट यहाँ पर क्या लगेगा सीधा reverse charge लगेगा on the other hand अगर इन दोनों cases के अंदर बात करूं में दोनों cases के अंदर अगर बात करूं में personal capacity के अंदर है तो it is treated as supply चाहे executive director हो यह नुए इस treated as supply GST applicable यह तो मैं पहले भी पता था बस नई चीज क्या आई है it is clarified that RCM won't apply यहाँ पर RCM apply नहीं करेगा वो कह रहें notification 13 by 2017 में हमारा objective नहीं है कि RCM apply करें RCM apply नहीं करेगा तो अगली चीज़ हमारी क्या है director will pay tax under director will pay tax under forward charge this is an important amendment I am expecting इसकी उपर question पूछा जा सकता है यह वैसे भी आपको पता है director वाला जो question है वो one of the favorite questions of examiner है पहले भी circular था अब उस पुराने circular के अंदर एक कई नई layer डाल दी कि reverse charge वाला जो case है वो तभी लगेगा अगर एक capacity of director के अंदर आप service दे रहे हो personal capacity वाले case के अंदर हम यहाँ पर reverse charge apply नहीं करेंगे वीडियो को pause करके एक बार note down कर लीजिए फिर आ जाईए एक तीसरी illustration बनाईए जो की और भी अच्छी है जड़ा इसको पढ़ते आईए what would the change in answer if Ram rents the residential house उपर वाला question same to same रखा director का नाम Ram है आप non executive director मान लीजिए 10 लाग रुपे company से मिल रहे है director के लिए और 25 लाग रुपे इस बार rent के लिए बस question में change क्या किया commercial space की जगा commercial office space की जगा मैंने residential house का case ले लिया और company है एक्स लिमिटेड एक्स लिमिटेड यह जो घर उसने राम से अपने डिरेक्टर से रेंट पे लिया उसको अपने बाकी employees को RFA perquisite के लिए यूज करती है और मान के चलते हैं वो जो company है वो registered है इससे फरक क्या पड़ गया फरक यह पड़ गया देखो जो as a director service दी राम ने और बदले में company से 10 लाग रोपे मिले उसकी taxability तो same to same रहेगी क्या रहेगी executive director हो तो GST नहीं आएगा non executive director हो तो उस case के अंदर क्या आ जाएगा आपका reverse charge लग जाएगा company pay कर देगी यहां पर कोई change नहीं आया बट अगला फरक क्या आया इस बार राम ने जो service दी रेंटिंग की वो company को और 25 लाग मिले अभी मैंने आपको बताया यहां पर कि वो जो personal capacity वाली service है उस पे reverse charge नहीं आएगा क्या आएगा forward आएगा यानि जो director वाली reverse charge entry है वो नहीं लगेगी बट circular यह थोड़ा कह रहा है कोई और reverse charge की entry नहीं लग सकती है अब मैंने जान बूच के यहां पर case क्या बनाया और और वाला बनाया अगर मैं आपको provision याद कर रहा हूं renting of residential dwelling का पहले एक बड़ चार्ट दिखा देता हूं renting of residential dwelling का भी असानी से याद आ जाएगा immovable property का अलगसी चार्ट है हमारे पास यह देखिए यह हमारा renting of building वाला चार्ट है इसके अंदर मैं आपको याद दिलाओ renting of commercial building के case में तो forward charge ही है पहले मैंने commercial building का लिया था अब renting of residential building for residential purpose अगर unregistered person होता तो exempt हो जाता registered person होता recipient और वो अपने खुद के purpose के लिए वो store partner होता और personal purpose के लिए ले रहा होता तो भी exempt हो जाता बट अगर मेरा recipient registered है और वो अपने employees के लिए as a perquisite के लिए ले रहा है तो renting of residential dwelling for use as residence और वहां पर reverse charge applicable होता है यह entry मैंने यहां पर लगवा दी तो क्या अब final answer यहां पर reverse charge लगेगा यह नहीं लगेगा येस इस case में 25 लाग पर reverse charge लगेगा सर अभी तो आपने circular में बोला reverse charge नहीं लगेगा अरे भाई मैंने यहां पर इस circular में यह बोला कि डिरेक्टर वाली entry यहां पर नहीं लगेगी reverse charge की बट कोई reverse charge के अंदर notification 13 माई 2017 में और भी बहुत सारी entries हैं उनमें से कोई entry लग रही हो उनको निरोकूंगा मैं तो यहां पर मैंने ध्यान दो 25 लाग इसले नहीं बोला कि तुम डिरेक्टर हो 25 लाग इसले बोला क्योंकि तुमारी service कौन सी है renting of residential dwelling for user residence where the recipient is registered and the recipient is using not for personal purpose recipient ने आगे अपने employees को RFA की तरह दे रखा है तो उस case के अंदर वो वाली entry जो residential dwelling वाली है वो अपलाई हो जाएगी और final answer फिर से क्या आ जाएगा reverse charge वाला तो इस chart के अंदर ना एक और चीज लिखना चाहो तो लिख सकते हो मैंने जब आपको बोला ना RCM will not be applicable तो आप यहाँ पर एक लाइन और लिख सकते हो वो यह है बट एनी अदर एंट्री एनी अदर एंट्री इन नोटिफिकेशन नंबर 13 बाई 2017 अदर देन डिरेक्टर वाली डिरेक्टर वाली एंट्री को छोड़ कर और कोई एंट्री can apply वो हमारे circular ने मना नहीं कर रखा तो आई डोंट रोओ इस लेवल का कोशन पूछेगा जो मैंने बनाया या नहीं बट मैंने प्रेक्टिस करा दी पहले से अपने स्ट्री अपडेट में कोई भी इलिस्टेशन नहीं दी और जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उसमें तक र्टी पी आई नहीं नेक्स सेट आफ अमेंडमेंट्मेंट्स जो हमारी है वो रूगे डिस्टेशन वाले चेटर के अंदर से हैं और से अर्ने सिट्री इस्टी से सारी कि सारी अमेंडमेंट्स बहुत ही एज़ी है चोटी चोटी है तो एक-एक करके मैं आपको प्रोविशन एक बार रिवायज कराता जाता हूँ थाकि background knowledge हो जाए हमें और फिर वो amendment बताता जाता हूँ पहली set of amendment जो है वो है ECO के थूँ ECO आप सब को पता है ECO कौन होता है electronic commerce operator ECO का topic last attempt तक November 23 तक हमारा technically syllabus का part नहीं होता था फिर भी registration वाले chapter को पढ़ाने के लिए मैं आपको बताया था ECO दो तरह के होते हैं 9 subsection 5 वाले और 9 subsection 5 के अंदर जो भी supplier notified services provide करता है ECO के थूँ चार तरह की services को notify कर रखा था पहला हमारा passenger transport service थी दूसरी हमारी hotel accommodation service थी तीसरी हमारी housekeeping service थी और पास जो थी वह restaurant service थी यह चार notified services सब में conditions होती है में conditions की detail में नहीं जा रहा अगर यह ECO के थूँ सप्लाई हो रही है तो जो ECO है electronic commerce operator वो लाइबल होता है क्यानि कि ओला और उबर लाइबल हो गए zomato speak की लाइबल हो गए urban clap लाइबल हो गए यह तो हो गई services की बात जिन ECO के उपर 95 नहीं लग रहा हो जैसे कि अगर आप चार notified services के अलावा कोई और service दे रहे हो ECO के थूँ आप movie exhibition service दे रहे हो book my show के थूँ तो उस पे तो 95 नहीं आता तो वो बची हुई services और goods के उपर तो 95 लगी नहीं सकता जिन cases के अंदर अगर कोई supplier ECO के थूँ सप्लाई कर रहा है यह supplier हो गया है यह recipient हो गया और बीच में कोई app involved है for example Amazon involved है for example हमारे और PVR के बीच में book my show involved है उनको 95 में tax pay नहीं करना होता है उनको section number 52 के अंदर 18,000 का tax है 18,000 का tax pay करने की liability तो supplier की है बट जब यह recipient ECO की थूँ payment करेगा तो ECO पूरी एक लाग की payment नहीं करेगा इस एक लाग में से 1% less कर देगा यानि कि 99,000 रुपिस की ही payment करेगा यह जो 1% इसने collect किया इसे बोलते है TCS यह ECO जमा कराएगा जो की supplier के e-cash ledger में बाद में आ जाएगा यानि कि supplier को बाद में tax pay करते समय 1,000 रुपे कम pay करने पड़ेंगे 1,000 रुपे अलड़ी आ गया अब यह topic में हमेशा सही अपनी November 23 तक की classes में भी पढ़ाता था बट इतनी detail में नहीं पढ़ाता था क्योंकि हमारे slabers का part नहीं था अब से slabers में part हो गया तो आगे आपको इसी वीडियो के अंदर जो transition वाले topics हैं वो मैंने डाल रखे होंगे वहाँ पर अच्छे से detail में 95 को भी discuss कर रखा है 52 को भी discuss कर रखा है मैं अभी 95 और 52 की घराई में नहीं जा रहा क्योंकि ये amendment उनसे related नहीं है वो क्या केते हैं जो topics हैं वो तो इसी वीडियो के अंदर transition के way में आगे detail में पढ़ा रखे हैं अब यहाँ पर provision क्या था ये जो supplier है अगर ये supplier ECO के through supply कर रहा है यानि कि अगर आज एक person है जो अपने आपको Amazon या Flipkart पर register कर लेता है और वो supply Amazon या Flipkart के through करता है आज कोई movie theater है वो अपने आपको bookman show पर register कर लेता है और अपनी supply bookman show के through करता है या आज मैं अपनी coaching service किसी third party website के through sale करता हूँ तो कोई भी person अगर ECO के through supply कर रहा है और वो 95 वाली services का case नहीं है 95 में तो ECO tax pay करेगा ना तो 95 के अलावा जो case है services का 95 के अलावा वाली या goods का तो उस case में supplier को section 24 के अंदर mandatory registration के लिए बोल रखा था any supplier who is supplying any goods or services through ECO has to take mandatory registration यानि कि उस पे 20 लाख, 10 लाख और 40 लाख की aggregate turnover जो threshold limit होती है वो applicable नहीं होएगी अब इस 24 को कुछ हद तक इसके impact को खतम करने के लिए section 23 के अंदर एक notification थी जो notification कहती है कि अगर आप service वाले हो यानि कि ये supplier अगर services दे रहा है और services कौन सी वाली other than 95 वाली other than 95 इसले बोल रहा हूँ क्योंकि 95 वाली services में तो 24 लगता ही नहीं है 24 की language ही है any supplier who supplies goods या services other than 95 उसको mandatory लेनी है और उसके अंदर भी जो services वाले है उनको 23 की notification ने बोला अगर आपकी aggregate turnover 20 लाक या 10 लाक जो भी threshold limit है आपके उपर दस लाक आपको याद होगा money poor, miseram, nagal, अगर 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 आपकी aggregate limit threshold limit से कम है तो उस case के अंदर आपको registration लेनी की जुरत नहीं है तो क्रक्स हमारा ये था कि अगर मैं service provider हूँ तो एक तरह से ECO की तुरू supply करने पे मेरे पे mandatory registration apply तो हुई मगर 23 ने उसकी applicability को खतम कर दिया by giving me a separate notification जहां पर 20 लाक और 10 लाक तक registration लेनी की जुरत नहीं है मगर अगर आपको याद दिलाओं वो लोग जो goods supply करते हैं उनके लिए कोई relaxation नहीं है उन पे section 24 लगेगा and the moment आप goods supply करोगे किसी ECO की तुरू तो आपको लेनी पड़ेगी mandatory registration irrespective of aggregate turnover अगर मैं याद दिलाओं तो आपके flow chart के अंदर registration वाले chapter के अंदर ये flow chart मिलेगा आपको dealers making the transaction तुरू ECO ECO भी marketplace model वाले की बात कर रहा हूँ जहाँ पर वोई third person ECO है और हम उसके तुरू supply कर रहे हैं अपनी website के तुरू बेच रहे हैं उसकी बात नहीं चल रही है अपर अगर मैं किसी third party ECO के तुरू बेचता हूँ 24 नहीं लगता तो तुम तो 22 में आ जाओगे अगर तुमारी एग्रिगेट टर्न ओवर 10 लाग या 20 लाग से कम है तो कोई registration लेने की जूरत नहीं है तो typically service वालों को एक तरह से mandatory option नहीं लेनी होती 95 वाले service provider जो होते हैं उनके उपर तो section 24 लगता ही नहीं है और बाकी service provider पे 24 लगता भी है तो बचाने कौन आ जाता है 23 आ जाता है यह तो मैंने आपको background बता दिया अब amendment कहा आई है देखो यहां तो कोई amendment आने का उपी नहीं है service provider में इनको तो relaxation देए रखी है आपने guess कर लिया होगा एक amendment किसके लिए आई है वो लोग जो goods supply करते हैं ECO के थूँ और ECO में 95 तो लगता है नहीं goods के case में तो वो ECO जो TCS collect करता है अगर मैं किसी ECO के थूँ goods supply कर रहा हूँ और वो ECO TCS collect करने के लिए liable है तो पहले mandatory recession ले होती थी बट अब यहां पर भी section 23 ने relaxation दे दिया मगर इस बार जो relaxation goods वालों को दिये है वो service वालों की relaxation के मुकाबले थोड़ी सी strict है सर्विस को जब relaxation देते हैं सर्विस प्रवेडर हुए आर सप्लाइंग सर्विस अधर देन 95 वाली थ्रूँ ECO उनको हमने blanket फाइदा दे रखा है कि अगर तुम्हारी एग्रिए टर्न ओर दस लाग या 20 लाग से कम है तो जाओ तुम्हें रिजिशन नहीं लेनी यहां पर को उन्होंने क्या किया उन्होंने बहुत सारी कंडिशन चाल दी तो आई जारा एक बर पढ़ते हैं कंडिशन क्या क्या आई हैं लेट्स स्टार्ट पीज नमबर 10 अमेंडमेंट नमबर 5 पहले यहां पर एक्जिस्टिंग प्रोविशन में आपको रिवाइस करा दिया सेक्श नहीं लेनी but there was no such relaxation for persons who are supplying goods through ECO accordingly ऐसा कोई केस होई नहीं सकता कि कोई person ECO के थूँ गोड़्स बेचे और वो अन्रजिस्टरों उसे registration लेनी ही पड़ती थी अमेंडमेंट क्या आई ज़रा ध्यान से पढ़ी है with effect from 1st October 2023 नई notification आई है notification number याद रखने की जुरत नहीं है notification number मैंने बहुत limited आपको याद कराए थे या अगर मैं आपको फिर से revise करा दू कौन को से notification number याद करने के लिए मैं बोलता हूँ पहली तो notification 10 by 2019 जो हमारी 40 लाग के limit होती है उसे याद करने के लिए बोलता हूँ फिर आपको notification 12 by 2017 जो exemption वाली होती है notification 13 by 2017 जो reverse charge वाली होती है notification 66 by 2017 जो हमारी time of supply के अंदर जिसकी बात कर रहे हैं थोड़ी दर पहले हमने उसको बोला है मैंने और एक मैं अभी क्योंकि हमारा 95 वाला topic आ गया है तो transition वाली जो topic पढ़ाऊंगा न वहाँ पर एक notification और याद करने के लिए बोलूँगा 17 by 2017 जो चार notified services मैंने आपको भी बोली जो 95 के अंदर है वो इस बारको की slivers में है तो काफी deep में पढ़ाई है मैंने जाकर आगे transition वाली वीडियो आगे आपको इस वीडियो का आगे connected मिलेगी तो उसकी notification भी याद करने के लिए मैंने बोला है other than that और कोई notification याद करने की जुरत नहीं है तो यह notification number याद करने की जुरत नहीं है it provides relaxation to from GST registration to persons supplying the goods through ECO किसको relaxation में लेगी पहली बात तो वो इंसान जो goods supply कर रहा है एक ऐसे ECO से जिसको TCS collect करना है 95 applicable नहीं होता गूर्स के case में तो ECO को typically TCS collect करना होता है अच्छा पहले तो देखो TCS का topic हमारे slivers में नहीं होता था अब जब मैं TCS का topic को detail में पढ़ाऊंगा आगे जाकर वहाँ पर आप आप देखोगे वो ECO जो 95 में नहीं आते उनको भी by default TCS collect नहीं करना होता एक दो condition औ और होती है वह एक दो condition क्या होती है वहाँ आप TCS topic में पढ़ लेना मोटा मोटा मैंने आपको अभी तक बता रखा है जो नवेंबर 23 वाले बच्चे उनको बता रखा था जो 95 में लाइबल नहीं होते उन उन ECOs को supplier कर TCS collect करना होता है बट आप आगे जाके जब detail में जाओ जिसको TCS collect करना है और हमारी aggregate turnover all India basis पर आपको पता है aggregate turnover होती है इस less than equal to the applicable threshold limit यानी 10 लाख या फिर 20 लाख या as the case में भी 40 लाख जो भी हमारी applicable threshold limit है बट important चीच पता है क्या है मुझे नहीं पता इनसे जाने या अंजाने में क्या लिखा गया है आम तोर पे हमारा provision क्या होता देता है वो क्याता है कि aggregate turnover आपकी applicable threshold limit से कम है इन्होंने क्या बोला preceding year में भी कम होनी चाहिए और current year में भी कम होनी चाहिए सिर्फ उन्हीं लोगों को relaxation मिली है पहली चीच तो important mark कर लो बाकियों से अलग है यह relaxation यह क्या रही है आपकी aggregate turnover threshold limit से कम होनी चाहिए current financial year में भी और preceding financial year में भी तभी आप इस registration से भार होने वाली relaxation का फायदा ले सकते हो तो पहली limitation तो यह है दूसरी चीचे नहीं क्या बोला एक बार conditions पढ़ते हैं कि करके अगर आप relaxation लेना चाहते हो registration से भार होना चाहते हो ECO के supply करने के बावजूद आपको interstate supply करने की permission नहीं है interstate supply में हमको याद होगा interstate supply of goods के case में तो वैसी mandatory registration होती है तो यहाँ पर interstate supply करने अलावड ही नहीं है बिल्कुल भी ठीक है जी फिर such person shall not make any supply of goods through ECO in more than one state or unit territory please take care दोनों condition को एक साथ पढ़ो पहली condition यह बोलती है कि अगर आप ECO के थो गुड्स बेच रहे हो UP से order आ गए महराष्टर से आ गए बेंगॉल से आ गए तो फिर उस case में मैं इस relaxation का फायदा नहीं ले सकता अच्छा सरी Amazon Insure कैसे करेगा अब आगे आपको बताऊंगा पहली चीज तो आप Interstate supply करोगे दूसरी चीज आप अगर Interstate supply भी कर रहे हो एक से ज़्यादा स्टेट के फायदा नहीं रे पाएंगे क्योंकि ultimately जो आपकी supply है वो एक से ज़्यादा स्टेट ये unit territory में हो रही है तो दोनों condition को ध्यान रखना आपको Interstate supply करना allowed नहीं है और आप Interstate में भी एक से ज़्यादा स्टेट के अंदर सप्लाई कर रहे हैं तो इस relaxation का फायदा नहीं ले सकते यानि आपकी multiple branches हैं तो ये फायदा नहीं मिलेगा थार्ड हम आपको जो लोग Amazon या Flipkart पे के through goods बेच रहे हैं Amazon Flipkart के through goods बेच रहे हैं उनको हम registration से भार तो कर रहे हैं बट सरकार को डरी सरकार को डरी ये लग रहा है कि इन लोगों को track कैसे करेंगे तो इसी condition में उनने बोल आपको अपना address बताना पड़ेगा और आपको वो state ये unit territory बतानी पड़ेगी जहां पर आप supply करना चाते हो ये तीन information आपको फिर भी बतानी पड़ेगी even if आप registration के लिए apply नहीं कर रहे हैं आम तोर पे अगर कोई person unregistered होता है उसे common portal को कुछ भी नहीं बताना होता मगर इस state और unit territory जिसमें आप supply करना चाते हो और अपना address बताना पड़ेगा और उसके बाद common portal आपको एक enrollment number देदेगा तो जो लोग ECO के तुरू supply करेंगे ना उनको unregistered रहने की permission तो दे दी हमने बट उनको track रखने के लिए उन पे एक तरह से administration करने के लिए हमनों उनको enrollment number दिलव ECO को बोल दिया कि any supplier जो unregistered है क्योंकि उसकी aggregate turnover 20 लाग 40 लाग से कम है मगर वो आपके तुरू supply करना चाता है तो make sure उसके पास enrollment number हो तो आज की rate में Amazon के उपर burden ही आ गया है जिन भी लोगों को वो अपने platform पे register करता है या तो वो GST में registered होने चाहिए और अगर GST में unregistered है इस notification का फायदा ले रहे है तो उनको common portal पे जाकर enrollment number लेना पड़ेगा जिसके लिए उन्हें common portal को जाकर अपना address अपना PAN और अपना state और union territory जिसमें वो supply करना चाते है वो ensure पना करेगा एक बार आप अपना enrollment number दे दोगे अब ये enrollment number एक state के अंदर एक से जादा नहीं मिलेग इसका मतलब अगर याद करिये same state के अंदर AVJ लक्ष्मिनगर भी है और AVJ CP भी है मैं यह example लेता हूना class के अंदर दिल्ली में मेरी दो branches है AVJ लक्ष्मिनगर भी है AVJ CP भी है चाहें तो same GSTN ले सकते हैं चाहें तो अलग-अलग GSTN यही पढ़ाता registration में अब दोनों के दोनों branches जो same state में हैं लक्ष्मिनगर और CP वो Amazon पे listed है Amazon के थूँ सप्लाई करना चाहते हैं और अलग-अलग enrollment number लेना चाहते हैं नहीं एक ही enrollment number हो सकता है एक से ज़धा enrollment number state के अंदर नहीं मिलेगा यह इसलिए बोलना पड़ा क्योंकि अगर registration लेते तो registration लेने के case में हमारे पास option ह होता था आप एक ही GSTN लेलो या अलग-अलग GSTN लेलो यहां पर enrollment number एक ही मिलेगा और लास्ट में जब भी तुम्हारी अग्रीगर टरन ओवर 20 लाग-10 लाग या 40 लाग को cross हो जाएगी तुम्हें GSTN लेने की liability trigger हो जाएगी क्योंकि यह relaxation तो सिर्फ आपको 40 लाग तक या हमारा enrollment number क्या हो जाएगा बिकार हो जाएगा तो बेसी कली मैं इस notification का क्रक्स बोलूं एक बार सारी condition फिर से repeat करेंगे बड़ मैं आपको बोलूं सरकार चाहती है क्योंकि एक long standing demand थी लोगों की कि तुम उन लोगों को जो services दे रहे हैं SEO के थूरू उनको तो तुमने relaxation दे दी उनको तो mandatory नेनी नी होती गुड्स वाले कह रहे थे यार हमें भी relaxation दे दो मगर सरकार का मन नी कर रहा था सरकार कह रही थी कि अगर amazon flip card के थूरू इतने करोडो लोग इतने करोडो seller registered है इन सबको unregistered रहने की permission दे दी इनको भी threshold limit दे दी तो इन पर track रखना बहुत मुश्किल है tax तो अभी भी इन से लिया जाता है मगर इन पर track रखना असान होता है क्योंकि mandatory registered होते हैं इनका TCS collect होता है TCS collect करने के महाने सरकार इन पर track रख लेती है अब सरकार कह रही अगर यह unregistered होंगे यह tax पे नहीं नहीं कर रहे होंगे और हम कैसे track रखें इसलिए सरकार ने relaxation तो दी सरकार ने बोला अगर आपका aggregate turnover threshold limit से कम है unregistered रहे लो मगर आप चोरी तो नहीं कर रहे आप जान बूच के अपनी aggregate turnover को suppress तो नहीं कर रहे है इस चीज को track करवाने के लिए सरकार ने आप से common portal पे enrollment number नाम का एक नया number कर दिया ध्यान दीजेगा enrollment number का मदब यह नहीं कि आप GST में registered हो आप unregistered ही हो आपको GST पे नहीं करना बट आपको track करने के लिए उन्होंने common portal पे PAN अपना address और अपनी state or unit entry बता दो एक enrollment number ले लो इस enrollment number के बिना Amazon या Flipcard या कोई भी ECO आपको काम नहीं करने देगा आप interest rate supply नहीं करोगे same state के अंदर भी interest rate supply में भी एक से जाधा state के अंदर आप काम नहीं कर सकते और आपको एक state के अंदर एक ही enrollment number मिलेगा जैसी आपकी aggregate turnover threshold limit को cross करेगी आप registration लेने के लिए लाइबल हो जाओगे जैसी आपकी effective date of registration आएगी उस case के अंदर आपका enrollment number के हो जाएगा effective date of registration आई होप आपको याद होगा अगर application 30 दिन के अंदर अंदर फाइल करते हैं REG01 तो जिस दिन से label for registration हुए थे उस दिन से effective date आती है तीस दिन में application फाइल नहीं करते तो जिस दिन से REG06 आता है उस दिन से effective date आती है तो जो भी effective date of registration है वहां से आपकी enrollment ID क्या हो जाएगी खतम हो जाएगी तो these are all the conditions अगर आप देखो total 8 conditions है subject to which goods वाले को relaxation में लिए तभी मैंने आपको पढ़ाने से पहले बोल दिया था service वाले तो भाई बहुत लखी है उनकी उपर तो relaxation में दे रखी थी और उनकी उपर तो कोई condition में नहीं लगा रखी थी उनकी condition सर्व यह होती थी aggregate turnover उनकी threshold limit जो की 10 या 20 लाग है उससे कम है तो जाओ एश करो तुम ECO की तुरू सप्लाई भी कर रहे हो तो तुम्हें mandatory नहीं लेनी यहाँ पर goods वालों को relaxation दी भी सही मगर बहुत सारी condition लगा दी condition के रूप में बोलू हमारी तीन condition बागी सारी तो बिना enrollment number के Amazon flip card कोई भी ECO आपको काम नहीं करने देगा तीसरी चीज़ आपको एक स्टेट में एक ही enrollment number मिलेगा एक स्यादा enrollment number नहीं मिलेगा और कल को जब भी registration लेने के लिए liable होगे यानि threshold limit को cross करोगे आपका enrollment number खतम हो जाएगा और आप GST में क्या हो जाओगे रजिस्टर में जाओगे मेरे इस आप से यह जो amendment आई है इस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपको जो updated चार्ट मिलेगा यहां तक का चार्ट तो बिल्कुल सेम टू सेम मिलेगा services वाला तो अगर मैं इसकी साफसफाई करके यहां पर दिखाऊंगा आपको services वाला पार्ट तो बिल्कुल सेम टू सेम रहे सिर्फ चेंज कहां पर आया goods में जो यहां पर mandatory recession लिख है यहां पर भी दो पार्ट बन जाएंगे अगर आप यह सारी की सारी conditions meet कर देते हो तो उस case के अंदर आपको aggregate turnover अगर threshold limit से कम है तो relaxation मिल जाएगी और अगर आप यह condition meet नहीं करते फिर तो mandatory थी और ठीक है जी एक्जाम के लिए इंपोर्टेट क्यों है क्योंकि ECO वाला topic पहली बार स्लेवस भी आया है और कहीने का यह ECO के topic से linked है बाद में जब आप transition वाले topics पढ़ोगे जहां पर मैंने यह पढ़ाई है वहाँ पर फिर से इस notification की linking मैंने बाकी सारों के साथ कर रखी है मैंने आपको पहली बता दूँ ECO का topic जो आपका transition के अंदर रहना उसको मैंने बहुत अच्छे से कराया है वहाँ पर 9552 और यह वाला topic उसकी इतनी बड़िया तरह से linking कराई है लग बग 12 या 13 illustration बनाई है जब आप उन्हें पढ़ोगे आपका concept बिल्कुल clear हो जाएगा मजा आ जाएगा आपको तो इस notification के linking TCS वाले topic के साथ 95 वाले topic के साथ आपको transition वाले discussion होएगी उसके साथ मिलेगी अभी मैंने आपको amendment बता दी चलिए आगे बढ़ते हैं अचा यहाँ पर जो ECU है जो TCS collect करने के लिए liable है उनके लिए एक circular आया है circular क्यों आया अचा यह circular सिर्फ read करना है यह circular आपके ICI ने अपने statutory update में नहीं दिया मगर यह circular मैंने यहाँ पर लिख रखा है ताकि आपको clarity मिल जाए ECO को क्या ध्यान रखना पड़ रहा है पहले क्या होता था जो amazon flip card है जिनके त्रू आम तोर पे goods बेचे जाते हैं उनको एक ही चीज़ ध्यान रखनी पड़ती थी कि जो भी supplier उनके त्रू goods बेच रहा है यानि कि यह जो supplier है यह registered होना चाहिए यह unregister होई नहीं सकता था अब क्या यह supplier unregister भी हो सकता है अगर यह supplier unregister है तो CBIC ने इस amazon flip card को basically यह जो issue है इसको बोला कुछ चीज़ों को तेरे को ध्यान रखना पड़ेगा क्या चीज़ों का ध्यान लखना है वही चीज़े जो law में लिखी है पहली चीज़ ECO को बोला गया अगर unregistered supplier तुमारे portal के थ्रू supply कर रहा है make sure उसके पास enrollment number हो क्योंकि बिना enrollment number के वो notification का फायदा नहीं ले सकता secondly make sure वो सिर्फ और सिर्फ इंट्रा स्टेट सप्लाई करें इंट्रा स्टेट सप्लाई ना करें इस वज़ा से Amazon Flipkart जैसे ECO को क्या करना पड़ा है अपनी website की programming में इस तरह से changes करने पड़ रहे हैं कि अगर आज मैं हर्याना का एक unregistered person हूँ मैं Amazon के platform पे अपने आपको list करता हूँ as a seller Amazon अपनी website में ऐसी programming करेगा कि सिर्फ और सिर्फ हर्याना के customers का order ही मेरे पास आएगा UP, Delhi, Punjab, Maharashtra, West Bengal कोई और order आएगा ही नहीं मुझे आप कभी Amazon Flipkart की website को खोलो तो जब आप समान order करते हो तो नीचे देखते हो na seller बदल जाता है जैसी address आप change करो वो seller बदल जाएगा तो ये Amazon को ensure करना पड़ेगा, ECO की responsibility है कि अगर कोई unregistered person उसके तुरू सप्लाई कर रहा है तो पहली चीज तो वो चेक करेंगे कि enrollment number है दूसरी चीज इंट्राशेट सप्लाई थर्ड चीज इस ECO को otherwise तो क्या करना था 52 के अंदर TCS collect करना था बट मुझे बताओ अगर ये supplier ही unregistered हो गया आप क्योंकि इसको हमने 23 में relaxation दे दी ये supplier ही unregistered हो गया तो इसने 18,000 का tax तो पेखिया नहीं होगा इसने तो सिर्फ unregistered है तो tax ही पेनी क्या होगा अब मुझे बताओ क्या ECO को इस case में TCS collect करना पड़ेगा दा answer is no जब supplier को tax पेनी करना तो वहाँ पर ECO की TCS की liability भी खतम हो जाएगी ECO is not required to collect any TCS तो यहाँ पर TCS की liability भी नहीं आएगी तो यहाँ पर TCS की liability भी नहीं आएगी तो यहाँ पर TCS की liability भी नहीं आएगी च्योंकि जो supplier ECO की because of this notification उसका TCS collect मत करना और आखरी चीज में आपको एक बता पहले तो यह तीन चीज़े याद कर लो ECO के अंदर क्या-क्या उन्हों ने बोला ECO शल अलाव दस अप्लाइओ गुड्स त्रू इर बाइस सेड़ परसन सेड़ परसन मतलब जो unregistered supplier है only if enrollment number has been provided enrollment number common portal देगा उस supplier को ECO उस बिना enrollment number के उसको Amazon वगरा के थुरू flip card के थुरू अपने platform के थुरू supply करने नहीं देगा ECO shall not allow any interest rate supply of goods अपनी website में इस तरह की प्रोग्रामिंग करो कि उसको interest rate supply करने का मौका ही न मिले वो interest rate supply ही करे थर्द चीज़, ECO shall not collect TCS in respect of the supply of goods made through it because वो person unregistered है उसने tax में प connected है, तो detailed linking तो मैंने जब ECO के topic को transition में पढ़ाया है, उससे कर रखी है, यहाँ पर मैं एक बार उस provision को फिर से बता देता हूँ, provision बड़ा simple है, जब ECO है, मान लो ECO के थुरू ये हो गया X Limited, X Limited को एक मिन के लिए registered मान लेता हूँ, X Limited के पास ECO बोले तो Amazon के थुरू order आया, mobile phone का एक order आया, उसने इसको payment करी एक लाग रुपे, असली में supply किस से किस से गई, X Limited ने Mr. Y को supply करी, इसके उपर 18,000 का GST चार्ज किया, क्यों, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ, XCon है, registered है, तो अब मुझे बताओ ECO क्या करेगा, एक लाग रुपे जब ये इससे collect करेगा, ये इसको पूरे एक लाग रुपे नहीं देगा, एक लाग प्लस अठारा जार collect करेगा ना, तो अठारा जार तो पूरा का पूरा जो collect करेगा है, वो इसको देदेगा, मगर एक लाग में से क्या करेगा, वन परसंट का TCS collect करवा लेगा, यानि 99,000 प्लस जो अठारा जार ह वो तो देगा ही देगा, तो collect करें customer से एक लाग रुपे, आगे provide करें कितने 99,000 रुपेस, 1000 रुपेस का जो Amazon TCS collect करता है, वो उसको government को जमा करवाना होता है, और जमा करवाना होता है next month की, next month की 10th date को, यानि कि अगर ये transaction एक मिन के लिए मान के चलूँ, ये transaction हुई है 15 January 2024 क तो TCS तो उसी दिन collect हो जाएगा, मगर सरकार को जमा करवाना है, 10 February 2024 को, ECO ये क्या करेगा, ये 1000 रुपेस, जितने भी लोगों का TCS collect किया है, वो जमा करा देगा, साथ-साथ, ECO को एक statement file करनी होती है, GSTR 8, जैसे income tax में TDS return होती है, 24Q और 26Q, एक तरह का आप ये मान लो, TCS क return है, GSTR 8, इसके अंदर वो सारे के सारे suppliers, जो X limited type के supplier है, जिन्होंने उसके दुरू supply करी है, इन supplier की detail देगा, ये इन्होंने कितने कितने supply करी है, इनका GSTN बताएगा, and based on this GSTR 8, जो की ECO ने file करी है, हमारे common portal को पता लग जाएगा, ये 1000 रुपे का TCS किसका है, और accordingly वो इस इस पर 1000 रुपे X limited के E cash ledger में credit कर देंगे, this is how the entire system goes, basically Amazon पहले क्या करेगा, TCS collect करेगा, अगले महिने की 10 तारिक तक जमा कराएगा, अगले महिने की 10 तारिकी, basically same date जब तक जमा कराना है, same date तक क्या करना है, GSTR 8 करना है, income tax में तो return की data अलग होती है, TDS, TCS की जमा कराने की data अलग होती है, यहाँ पर जमा भी अगले महिने की 10 तारिक तक कराना है, और TCS की एक statement फाइल करनी है, ECO को, Amazon को, GSTR 8, जिसके अंदर वो सारे supplier जिनका TCS collect की है, उनकी details बताएगा, उनकी supplies के बारे में बताएगा, उनके GSTN के बारे में बताएगा, and based on that, common portal क्या करेगा, e cash led manager में X Limited के ये 1000 पर पहुचा देगा, ठीक है जी को इदिक्कत नहीं है, अब ज़रा सवाल ये है, अगर ये X Limited registered की जगा अन्रेजिस्टर कर दूँ, अब बताओ question में क्या change आया, जैसी ये अन्रेजिस्टर होगा, ये 18000 गायब हो जाएगा, जैसी ये 18000 गायब हो जाएगा, अब ही मैं मुझे बताओ, क्या यहाँ पर TCS collect करना है, the answer is no, ECO को वहाँ पर TCS collect नहीं करना, ECO पूरी की पूरी एक लाक्की payment X Limited को देदेगा, क्योंकि जैसी ये अन्रेजिस्टर है, notification का फायदा ले रहा है, ना तो इसको खुद को tax pay करना है, accordingly Amazon बिना TCS collect कर है, सारी payment कर द GSTR8 में reporting करनी है या नहीं करनी, GSTR8 में तो उसकी reporting करते है ना, जिनका मैंने TCS collect कर रखा है, और पहले जब तक यह relaxation नहीं आई थी, तब तक तो मैं सब कल TCS collect करता था, क्योंकि रजिस्टर लोगी मेरे थुरू सप्लाई करते थे, अब अगर अन्रेजिस्टर इंसान मेरे थ सप्लाई करेगा, तो उसका TCS collect नहीं करना, TCS collect नहीं करूंगा, बट क्या GSTR8 में reporting करनी है, दा आंसर इस येस, GSTR8 में उसके बावजूद reporting करनी पड़ेगी, सिर्फ आप reporting कर दोगी, मेरे थुरू एक लाक्की सप्लाई हुई है, उस पे कोई tax पे ही नहीं किया था, क्योंक कुछ भी जाएगा, दा आंसर is no, क्योंकि TCS collect नहीं हुआ, बट फिर भी हमने GSTR8 में reporting इसलिए करवाई, सरकार ने कहा, ट्रैक रखना थोड़ा छोड़ेंगे, आफ समय में आया, enrollment number को दिलवाई है इस person को, सरकार कह रही है, इस person को जो common portal पे enrollment number मिला है, आप Amazon flip card को बोला, E transaction की detail बता दो, TCS collect नहीं भी हुआ, तो भी transaction की detail बता दो, क्योंकि हमें at least पता लगता रहेगा, ये X limited कितनी supply कर रहा है, तुमारे platform के थूँ, Amazon पे भी लिस्टेड है, ये Nica पे भी लिस्टेड है, flip card पे भी लिस्टेड है, तीन चार और website मियों जिन पे ये लिस्टेड है, अब हमें हर जगा से detail पता लग रही है, इसकी enrollment number के थूँ, इसने कितनी कितनी supply करी है, अब जब इसकी aggregate turnover threshold limit को cross करेगी, ये सरकार से चुपा नहीं सकता, तो कि indirectly सरकार को इसकी turnover के बारे में पता लग रहा है, कैसे पता लग रहा है, Amazon flip card जैसे ECO, बेशक इसका TCS collect नहीं कर बट इसकी reporting अभी भी अपनी TCS के statement में, GSTR8 में कर रहे है, तो आखरी चीज़ जो important है, जिसके चक्कर में मैंने आपको बताया, ECO का जब आप topic पढ़ोगे, वहाँ पर GSTR8 की बात करोगे, जो कि अगले मेने की 10 तारीक तक फाइल करनी होती है, याद रखना, वहाँ पर उन लोगों की reporting भी होईगी, जिनका TCS collect करा है, और उन लोगों की reporting भी होईगी, जिनका TCS हमने collect नहीं करा, the details of the supply made through it shall still be reported in GSTR8, मेरे इसाब से this is the only condition जो ये circular ने हमें अच्छी बताई, otherwise बाकी तीन तो copy paste थी, उपर वाले notification की, हमने condition ही copy paste कर दी कि तुम्हें ensure करना interest rate supply नहीं हो लिए कि even if तुम TCS collect नहीं कर रहे है, तुम्हें उसकी reporting करनी है, तो एक बनिया पर अपने लिए लिख लो, सारे provision का करक्स लिख लो, even if, even if ECO is not collecting any tax, not collecting any TCS, then also, he has to report supplies made by such unregistered suppliers by quoting their, इस बार उनका GSTN कोट नहीं करना उनकी supply का गेंस, by quoting their enrollment number, और इसका logic बड़ा सिंपल है, सरकार ऐसा इसले कर वारी है, to keep a check, to keep a check on aggregate turnover of these unregistered person, तो भाई बात है, बड़ी सिंपल सी, कि goods वाले person को relaxation दी तो सही, सिर्फ notification बढ़ोनों तो आपको लगता, वाँ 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 मज़ा आगया, मज़ा आगया, आप तो हम Amazon flip card पे अपने आपको register कर लेंगे, और GST मा unregistered रहेंगे, नहीं, पहली बात तो उस notification की conditions बहुत सारी है, दूसरी जिए उन conditions को ensure सरकार कम कराएगी, Amazon जादा कराएगा, Amazon ensure करेगा interest rate supply हो रही है, Amazon ensure करेगा enrollment number लेना पड़ेगा, Amazon आपका TCS collect नहीं भी करेगा, तो भी आपकी reporting करेगा, तो सरकार को आपके, Amazon के GSTR 8 के थुरू, आपकी aggregate turnover के बारे में पता लग रहा है, clear है, अच्छा, एक एक और amendment है, अब यह हमारी amendment number 5 तो हो गई, एक और amendment है, amendment number 23, उसको भी आता हूँ मैं, उस amendment में क्या है, इसी से connected है, तो साथ मैं पढ़ा देता हूँ, अगर वापिस मैं इस provision के अंदर करता हूँ कि वो last में मैं खुद कोई समझ में नहीं आ रही होती, हाँ जी, अभी मैंने आपको बोला था, अगर यह person, अगर यह registered होता, तो हम इसका TCS collect करते, 1000 रुपेस, इसे deposit कराते, GSTR 8 में reporting करते, और इसका 1000 रुपेस कहां पर आ जाता, e-cash ledger में आ जाता, e-cash ledger में जिसी और का TCS का rate मुझे दे दिया उठाके, मैं validate करूंगा, हाँ, यह मेरा ही TCS है, और फिर वो मेरे e-cash ledger में आएगा, अब सवाल यह है, इस circular ने यह तो बोल दिया कि GSTR 8 में reporting करनी है Amazon को, even if यह unregistered है, ताकि इसके एगरी का turnover पता लगते रहे, बट क्या इस इंसान का common portal होगा कोई, नहीं, क्योंकि आपका registration number नहीं है, तो common portal का कोई login ID, password ऐसा चापका नहीं होगा, सिर्फ आपने enrollment number के लिए यूज किया होगा, आपके उस common portal पे क्या कोई detail reflect होएगी, नहीं, और क्या आपके e-cash ledger में कुछ भी आएगा, the answer is no, तो इस चीज को भी एक rule में हम उसे validate करेगा और उतना TCS उसके e-cash ledger में चला जाएगा, उस rule में हमने थोड़ी सी language change करी, हमने का अब GSTR 8 में जो reporting होईगी, वो दो तरह के लोगों की reporting होईगी, unregistered supplier भी हो सकते हैं, registered supplier भी हो सकते हैं, अगर registered supplier का TCS काटने के बाद, TCS collect करने के बाद reporting कर रहे हो, फिर त supplier का, कुछ भी e-cash ledger में नहीं आएगा, कुछ भी उसको validate करने की जुरत नहीं है, छोटी सी amendment हो, obvious amendment है, मगर फिर भी उनको rule में change करना पड़ा, तो ये जो मैंने topic आपको बताया, इसकी connectivity मिलेगी आपको amendment number 23 के साथ, सीधा amendment के अंदर आ जाईए, amendment number 23, ये ऐसे amendment last में क्यों दे रखी है, क्योंकि ideally जो भी नए topic है ना, उन से related amendment में last में दे रखी है, जो भी नए topics आई है, मगर मैंने e-c-o की बाते करी ली हैं, तो connectivity आ गई, I am saying again, e-c-o वाली notification पर लगग लगग मैंने 35 minute लगा दी है, इस amendment को बढ़ाने में, क्योंकि ये नए वाले topics related है, अगर पर TCS का transition वाला topic पड़ोगे, उसके अंदर इसको मैंने साथ साथ discuss करी रखा है, वहाँ पर वो topic की साथ connectivity हो जाएगी, यहाँ पर क्या बोला हमने, every e-c-o is liable to collect, who is liable to collect TCO under 52, TCS has to for a statement on 10th of next month, providing the details of outward supply, जो उसके थ्रू हुई है, और जो amount उसने TCS के थ्रू collect किया है, Rule 67 जो इसके इंदर हुआ करता था, वो कहता था कि यह सारी detail जो ECO ने, Amazon ने एक तरह से GSTR 8 में दिखाई है, वो सारे suppliers के common portal में दिखेगी, वो उसे validate करेंगे, और validate करने के बाद यह TCS कहां चला जाएगा उनके e-cash ledger में, amendment इतनी सी करी है हमने, सिरफ अब हमने बोला, यह detail सामने वाले को दिखेगी, और सामने वाले के e-cash ledger में जाएगी, अगर वो registered supplier है, which means that अगर वो unregistered supplier है, GSTR 8 में तो ECO reporting करेगा, बट सामने वाले के e-cash ledger में नहीं जाएगा, क्योंकि हमने कोई TCS collect नहीं किया, on the other hand, registered supplier है, उसका TCS collect किया होगा, उसकी GSTR 8 में reporting करी हो 26 पर लिख लो, if ECO या if supplier is unregistered, then ECO doesn't collect tax, मैं simple बाचा में लिखवार हूँ था कि आपको exam में किसमें असानी से click कर जाए, supplier is unregistered, then ECO doesn't collect tax, यानि there is no TCS, but still reports it, in GSTR 8, reporting तो फिर भी होती है, but here, nothing will be reflected, nothing will be reflected, in e-cash ledger, of that unregistered supplier, क्योंकि पहली बात तो वो unregistered है, उसके e-cash ledger ही नहीं होगा, और दूसरी बात, यहाँ पर हमने कोई TCS collect नहीं किया, on the other hand, अगर supplier registered है, वो तो लिखा ही हुआ है, हम अपनी उसका TCS collect करेंगे, GSTR rate में reporting करेंगे, और based on that reporting, जो supplier है registered, उसके e-cash ledger के अंदर, वो पैसा पहुंच जाएगा, उस पे पहुंचने से पहले, उसको एक बार common portal में दिखेगा, वो उसे validate करेगा, फिर वो पैसा e-cash ledger में चला जाएगा, are we clear? चलिए, यह हमने topic discuss कर लिया, let's come back to हमारी अगली amendment, जो registration is related है, चलें, तो amendment number 6 बहुत ही easy amendment है, last time यह नया topic आया था, और last time मैंने आपको बताया था कि अभी यह इतना popular नहीं हुआ, एक बाद जल्दी से revise बताऊं, करवाऊं आपको, आप साब को बताया, जब हम registration के लिए apply करते हैं, application REG01 के अंदर file करते हैं, application file करने के बाद, part A होता है हमारा, उसके बाद क्या होता है, part number B होता है, मैं आपको flowchart के तो यह दिखा देता हूँ, हमारा registration का जो procedure होता है, registration का procedure, just a second, यह रहा हमारा, आप पहले part number A fill करते हैं, part number A fill करने के बाद, आपको pen वगरा देना होता है, आपका OTP वगरा आखे authenticate होता है, फिर आप part number B fill करते हैं, जिसके अंदर बहुत सारी details के documents देनी होती है, फिर आपको check करना होता है कि 256D के अंदर, आप cover हो या निए, 256D में वो लोग होते हैं, जिनको अधार authentication नहीं करवाना होता, basically वो लोग जो इंडिया के citizen नहीं है, या जो government के department है, local authority, statutory body, PSU अगरा है, या UIN apply करने वाने लोग है, इनको अधार authentication नहीं कराना, इनकी part B file होन नहीं हो, तो उस case में आपको क्या कराना पड़ता है, अधार authentication कराना पड़ता है, किसका गराना पड़ता है, प्रोप्राइटर का, या फिर करता का, या फिर managing partner का, या अपने authorized signatory का, अब अगर आप अधार authentication को opt नहीं करते, तो उस case के अंदर, जैसी आपकी part B file होई, आपक authentication को opt किया, बट आपने 15 दिन के अंदर नहीं successfully करा, जैसी 15 दिन expire हुए part B file करने से, आपकी application file दबानी जाएगी, यहां से PO को 30 दिन मिल जाएगे, वो 30 दिन के अंदर या तो SCN issue कर देगा आपको, या फिर आपको RE066 issue कर देगा, बट यहां पर भी physical verification करनी में date रहेगी, और on the other hand, अगर अधार authentication successfully कर लिया, पंदर दिन के अंदर, जो भी अधार authentication करने वाली date होती है, उसे date of filing RE0 दर माल लेते हैं, वहां से PO के पास 7 दिन आ जाते हैं, 7 दिन के अंदर अंदर वो SCN issue कर सकता है, या फिर REG066 issue कर सकता है, this is the provision, लास्ट येर, लास्ट येर भी, हमने अगर आपकी अधार authentication successfully आपने कर भी ली, मगर आपको common portal ने 8 sub rule 4a में select कर लिया, सारे लोग select नहीं होंगे, सिर्फ कुछ लोगी 8 sub rule 4a में select होंगे, अगर common portal ने आपको identify कर लिया, तो अब आपको अधार authentication करवाने के बावजूद कुछ extra चीज़े करनी पड़ेंगी, कौन क identified on the common portal और common portal आपको कोई ना कोई data analysis या risk parameter के basis पे select करेगा, अगर आप 8 sub rule 4a में select होए हो, तो आपको अधार authentication, biometric based करानी पड़ेंगी, बाइवेंटरिक बादेगी, बाइवेंटरिक बादेगी, बाइवेंटरिक बादेगी, आपको जाकर अपनी photograph क्लिक करानी पड़ेंगी कोईसी भी GST Facilitation Center के अंदर, आपने जो भी documents part B के अंदर upload करें हैं, उन सब की original copy चेक करानी पड़ेंगी, और आखरी चीज, physical verification भी यहाँ पर mandatory हो जाएगी, और आपने अधारत इंडिकेशन कराई है, फिर भी physical verification यहाँ पर mandatory हो जाएगी, this was rule number 8 sub rule 4a, और यह सब पर नहीं अपलाई होता, यह सर्फ उन्हीं लोगों पर अपलाई होता है, जिनको common portal ने select करा है, based on some data analysis and risk analysis, अब यह provision last time आ गया था, बट मैंने आपको का था, अभी फिलहाल के लिए इसको गुजरात state के अंदर test basis पर कर रहे हैं, यानि अगर आप गुजरात के अलावा किसी भी और state के अंदर अपनी application फाइल करते हो, तो यह वाला rule आप पर apply नहीं होता, आपको common portal select करेगा ही नहीं, बात दिखा तम, parametric based, अधार authentication और यह सारी extra requirements आप पर अपलाई नहीं करेंगी, अगर आप गुजरात वाले नहीं हो, योगि test basis पर इन्होंने गुजरात के लोगों पर apply कि गिया था ना, दो और states हैं जहां पर इस provision को applicable कर दिया है, एक है आंदर प्रदेश और दूसरा है pondichari, pondichari बोल लिए है, पुडुचरी बोलीजिए, अब in total हमारी तीन states हो गई, पुडुचरी आए गरी union territory है, बड़ इसका खुद का legislature होता है, इसलिए state बोलते हैं इसको GST क कर दिया था मैंने, कि अगर आप 8 सबूल 4A में select हुए हो, तो अब आपको extra क्या करना पड़ेगा, आपको biometric based 1000 certification, photograph करवानी पड़ेगी, verification होईगी, original documents की, और physical verification, और यहां पर PO के पास 7 दिन की जगा कितने दिन आ जाएंगे, 30 दिन आ जाएंगे, amendment सिरु इतनी आई है, कि यहां पर जो common portal पे selection गुजरात में होती थी, apart from गुजरात, अब आंदरपरदेश और पुडुचरी के अंदर भी हो सकती है, very small little amendment, चलिए, आगे बढ़ते हैं, let's go to amendment number 7, amendment number 7 है, physical verification is related, अभी मैंने आपको बताए, कौन कों से cases के अंदर, physical verification mandatory होती है, फिर से इसी चार्ट को या, government department, etc, जो भी हमने या पर पड़े, अगर मैं अधार authentication मेरे पर applicable है, और अधार authentication को मैं opt नहीं करता, तो physical verification mandatory है, पियो बिना physical verification के मुझे, आगे प्रसीडी नहीं कर सकता, R206 दे ही नहीं सकता, दूसरा किस, मैंने अधार authentication को opt किया, बट 15 दिन के अंदर अधार authentication नहीं हो सकते हैं, तो भी आपको physical verification करानी है, और आखरी case होता है, अगर आप 8 सब्रूल 4 में नहीं हुए, तो भी PO को power दे रखी है, अगर वो चाहे, तो physical verification करा सकता है, if he feels, there are circumstances जिनके वज़से उसे कराना चाहिए, PO की मर्जी होती है, 8 सब्रूल 4 है, तो common portal select करके दे देगा आपको, वहां तो physical verification के अलावा biometric भी कराना पड़ेगा, और photo भी किछवाने जाना पड़ेगा, original documents भी attest कराने पड़ेगी, वो तो कराना ही कराना है, एक आखरी power है कि PO के पास power होती है, कि अगर सब कुछ सही जा registration मिल जाए, क्या उसके बाद भी कराई जा सकती है, ये तो 4 cases होगे जब registration कराने से पहले physical verification की जा सकती है, इसके लावा आपको REG 06 मिल गया है, उसके बाद भी अगर PO को लगता है, कि भाई कुछ गडबड लग रही है हमें चेक करना है, तो वो physical verification of the premises कर सकता है, जहां आप amendment कौन कौन सी है, पहले एक provision हुआ करता था, कि physical verification की जा सकती है, PO द्वारा only in the presence of the person, जिसके premises को आप verify कर रहे हो, यानि अगर आज मेरे premises की physical verification हो रही है, तो PO मेरे वहां पर presence के physical verification मेरे पीछे से जा कर नहीं कर सकता, इसके लिए यहां पर provision में ना रखा था, पहली amendment तो यही करी है, उन्होंने ये requirement को delete कर दिया, अब ऐसी कोई requirement नहीं कि physical verification PO करने आएगा, तो उस premises पर सामने वाला जो person है, जो main person है, उसकी presence होनी चाहिए, आगे अगर मेरा staff है, इसके मेरे absence के अंदर भी physical verification की जा सकती है, इस से practically physical verification के अंदर जो challenges आते थे, उनको हमने पूरा किया, very small little amendment, there was a provision, physical verification presence of the applicant पे उनी चाहिए, that has been deleted, secondly, physical verification करने के बाद, PO आपको harass ना करे, आप से रिश्वत ना मंगे, आपको जान बूच के सब कुछ ठीक है आपकी premises पे, फिर भी आपको कहे कि आरे मैं तो ये कर दूँगा, वो कर दूँगा, इस harassment को रोखने के लिए, PO की power पे हमन verification report submit करनी पड़ती है, और verification report करना पर submit करनी पड़ती है, ये submit करनी पड़ती है, common portal पे, और अगर आपको यादो, इसको submit करने का form number क्या होता है, GSTREG 31 हमारा, GSTREG 30 के अंदर उसे verification report submit करनी होती है, साथ साथ इस verification report के, उसको physical verification के दौरान क्या observations ली उसने, और photographs वगरा ये भी upload करनी होती है, तो ये एक तरह का check and balance लगा रखा है, ताकि PO आपको harass ना कर सके, अगर सब कुछ आपकी premises पे okay है, और PO फिर भी आपको harass कर रहा है, तो आप उसको ये बोल सकते हो, जग कर ले harass, क्य कि उसको verification report के अंदर सब बताना पड़ेगा कि उसकी क्या observation हो, और जूटी observation तो बनानी सकता, ये जो REG 30 है ना, ये file करना होता था within a period of 15 days from the date of physical verification, जिस दिन physical verification होई है, वहां से 15 दिन के अंदर अंदर ये verification report, PO को submit करनी पड़ती थी कहां पर common portal के ऊपर, उसकी power को check लगाने क समझे, अभी मैंने आपको बताया, PO जब before granting registration, जब registration का प्रोसेजर चल रहा होता है, चार cases के अंदर हमारी physical verification करता ही करता है, जब हमने अधारत authentication opt नहीं करी, जब हमारी अधारत authentication fail हो गई, या फिर हम 8 सबरूल 4A में select होगे common portal दबारा, या फिर PO को लग रहा था कि सब तो भी हमें physical verification करनी चाहिए, इन 4 cases के अंदर PO को 30 days का time मिलता है, जिसके अंदर उसे application को भी ध्यान से देखना है, इस application में कोई problem है, तो उसे SCN issue करना होता है, REG03 के अंदर, नहीं तो उसे REG066 देनी होती है, 30 दिन का समय मिलता है, और अगर वो 30 दिन में action नहीं लेता, तो 30 दिन के अंदर action नहीं लेकर deemed restriction हो जाती है, सामने वाले की, अब इस 30 दिन के अंदर उसको physical verification भी करनी है, और SCN issue करने है, या फिर आज इस इस issue करने है, और एक extra काम क्या हो जाता था, physical verification के 15 दिन के अंदर अंदर verification, report submit हो नहीं होती थी, तो अब जिस भी दिन physical verification होईगी, उ पाकी सारी चीजे भी चेक कर लो, physical verification भी चेक कर लो, और 30 दिन के अंदर अंदर, या तो SCN issue कर दो, या फिर क्या issue कर दो, REG 06 issue कर दो, तो इनवे आप बोल सकते हो, physical verification तीस दिन के अंदर अंदर होती थी, अब provision क्या है, प्रोविशन इन्हों नहीं यह कह दिया, सारा कुछ सेम है, verification report अभी भी submit होएगी, सब कुछ सेम होगा, यह 15 दिन वाली time limit छोड़ कर हमने कहा दिया, physical verification की report, यानि की REG 30, submit होनी है, 5 days, prior to the expiry of 30 day period, 30 day period मतलब, आपकी REG 01 file होने से, 30 दिन के अंदर, अंदर, पियो को action लेना होता है, या तो SCN issue करना होता है, या आपको रिशन certificate देना होता है, तो जब यह 30 दिन का period expire होने वाला है, 30 days कहां से चलेंगे, REG 01 की filing date से चलेंगे, जब यह 30 दिन का period expire होने वाला है, उससे 5 दिन पहले, आप बोल सकते हो, basically, 25 दिन from the date of REG 01, तब तक आपको physical verification complete भी करनी है, PO को, और साथ-साथ यह REG 30 भी file करनी है, यानि करक्स बताऊं, 100 बात की एक बात, पहले physical verification को करने की time limit नहीं होती थी, क्योंकि 30 दिन के अंदर-अंदर तो उसको क्या करना होता था, SCN या REG 016 issue करना होता था, तो हम यह बोल सकते हैं, indirectly, इन ही 30 दिनों में कभी भी physical verification कर लेता था, उसकी मर्जी होती थी, और physical verification से 15 दिन extra मिलते इन 15 दिनों के अंदर-अंदर उसे क्या करना होता था, अपनी REG 30 फाइल करनी होती थी, अब amendment यह कर दी, हमने का REG 30 ही PO को कब तक फाइल करनी है, 30 दिन के period को expire होने से भी 5 दिन पहले, यानि basically बोलू तो 25 दिन के अंदर-अंदर from the rate of filing REG 01, तो अब physical verification time bound manner में होईगी, क्यो कि उसके related जो REG 30 है, जो verification report है, वो हमें time से file, amendment आई है, with regard to the time limit within which the verification report has to be submitted, but ये amendment आई है सिर्फ तभी, अगर physical verification before granting registration होई है, अगर REG 06 देने से पहले अगर physical verification हो रही है, अभी topic शुरू करने से पहले मैं आपको बोला, क्या physical verification after granting registration भी हो सकती है या नहीं हो सकती है, या नही के पास power है, अगर आपको RE 06 already issued हो चुका है, और उसको शक है कि आप tax evasion कर रहे हो, या फिर आप fake invoicing कर रहे हो, गलत ITC ले रहे हो, तो वहाँ पर वो physical verification कर सकता था, वहाँ पर अभी भी YCM time limit है, 15 days from the date of physical verification, तो ये time limit खतम नहीं, 15 days from the date of physical verification, ये time limit आगी है, अगर physical verification after registration हो रही है, और अगर physical verification before granting registration certificate हो रही है, तो 15 days from the date of physical verification वाले time limit को खतम कर दिया, जहां से 30 days का period expire होने वाला है, REG 01 फाइल करने से 30 days का period, उससे 5 दिन पहले पहले, PO को physical verification complete करके अपनी verification report को upload भी करना है, तो दो amendment आ गई हमारी physical verification में, पहली बहुत simple है, presence required नहीं है, दूसरा, as per the amended the verification report along with the documents and photographs has to be uploaded in REG 30 within the below mentioned period, where physical verification is before the grant of REG 06, basically वो चार grounds जो मैंने अभी आपको बताए, जहां पर PO को करना होता है, अगर इन चार्ज राउंड की वजा से है, at least 5 working days prior to the completion of 30 days time period from the date of submission of REG 01, जिस दिन में REG 01 से 30 दिन expire होंगे, उससे पहले 5 दिन, तो इं चोटा बोल सकते हो, after REG 01 की filing, और REG 01 की filing अभी मैंने आपको revise कराया ही, अधार authentication अगर नहीं कर पाये हो, तो 15th day वाले दिन REG 01 filed माना जाता है, ओप्टी नहीं किया था, तो जिस दिन पार्ट भी file किया, उस दिन माना जाता है, और अगर 8 सबूल 4A वाला case है, तो जिस दिन अधार authentication कर वालोगे उस दिर्माना जाएगा, तो date of filing RE 01 अलगल cases में अलग होती है, वहाँ से 25 दिन के दर अधर, और यहाँ पर ध्यान दो, कोई भी provision में change नहीं आया, अगर physical verification, registration के बाद मिल रही, करवानी की जुरत लग रही है, तो उस case में पहले भी time limit गई थी, आज भी time limit गई है, 15 days from the date of physical verification चीक है, दो छोटी छोटी प्रोसीजर अमेंडमेंट आई है, विद रिगार तो physical verification, अब आते हैं, अगली अमेंडमेंट पे और अगली अमेंडमेंट पहले सी में बता दू, बहुत ही important होने वाली है, exam के लिए, अमेंडमेंट के सरे रिलेट है, अमेंडमेंट है, रूल न number 10A क्या कहता है, आपको याद दिलाऊं, जब आप अपनी REG01 फाइल करते हो, तो इसके part B के अंदर आपको काफी सारी details देनी होती है, one of the details जो देनी होती है, वो होती है आपके bank account की details, क्योंकि इसी bank account से आपकी recovery होएगी, कल को अगर आपने tax payment किया, और अगर आपका refund वग नहीं है, तो rule number 10A बोलता है, आपको जब REG06 मिल जाएगा, उसके बाद हम आपको specified time limit बता रहे हैं, उस time limit के अंदर अंदर आप bank account की details दे सकते हो, यानि दो option है, या तो आपका bank account अप्लिकेशन फाइल करते समय, उसी समय application भी bank account details दे तो, अगर आपने अपनी application में bank account की details न limit क्या थी, वो डिसकस करते हैं, और इसी के अंदर amendment आई है, specified time limit क्या थी, 45 days from the date of REG06, या फिर due date of filing आपकी पहली वाली GSTR 3B, और GSTR 3B अगर आप मंथली फाइल कर रहे हो, तो अगले महिने की 20 तारीक तक होएगी, जिस महिने में आपको REG06 मिला है, first GSTR 3B की due date, या फिर 45 द detail देनी mandatory या common portal पे, यदि आपने application के अंदर bank account की details नहीं दी थी, time limit क्या हो गई है, पढ़िये ज़रा, पहली amendment, time limit has been changed, क्या हो गया, 45 days की जगा time limit कितनी हो गई है, 30 days, REG06 आने के 45 दिन नहीं, अब क्या देखेंगे, 30 दिन, और second चीज देखो, पहले हम देखते थे, due date of GSTR 3 अब इनोंने क्या बोला, actual date of furnishing, the details of outward supply in GSTR 1 या IFF, इतना तो आपको यादी होगा ना, आपको as a normal taxpayer, अगर आप composition वाले नहीं हो, तो आपको दो तरह के form भरने होते हैं, एक होता है statement of outward supply, GSTR 1 जो की अगले मेने की 11 तारिक तक submit करना होता है, QRMP वाले हो, तो GSTR 1 तो quarterly फाइल कर सकते हो, अगले मेने की 13 तारिक तक और उसमें B2B supplies, जिनके value 50 लाग तक है, उनको report कर सकते हो, तो पहले हम GSTR 3B को base बनाते थे, जो कि आपकी return है, अगले मेने की 20 तारिक, या quarter खत्म हो जाने के बाद, अगले महीने की 22 या 24 तारिक, पहले हम 3B की due date देखते थे, अब हम 3B क नहीं देखेंगे, आपकी जो पहली GSTR 1 है, आपकी जो पहली IFF है, invoice furnishing facility as the case में भी, उस date तक आपको bank account की detail देनी है, और यहाँ पर please take care, उन्होंने due date नहीं बोला, क्या बोला, actual date, यानि due date तो अगले मेने की 11 तारिक होती है, और IFF के case में अगले मेने की 13 तारिक होती है, ब पहले होता था 45 days from the date of RE06, अब 45 की जगा कितने days हो जाएंगे, 30 days, second चीज होती थी, हमारी पहली GSTR 3B की due date, अब GSTR 3B नहीं देखना, पहला GSTR 1 या IFF as the case में भी, और उसकी भी due date में देखनी क्या देखनी है, actual date देखनी है, एक बार example ले लेते हैं, example number 1, let us suppose, मुझे REG06 मिला 7th March को, 7th March 2024 वाले दिन मुझे REG06 मिला, और मैंने अपनी पहली GSTR 1 फाइल करी, 10 April 2024 को, तो आप मुझे जल्दी से बताओ, rule number 10A के अंदर, कौन सी date तक मुझे bank account detail देनी देनी है, पहले शुरू करते हैं, 7 March से 30 दिन गिनते हैं, 7 March को गिनने की जुरत नहीं है, तो 31 minus 8, हमार हो गए, 23 दिन यहाँ पर हो गए, 7 दिन और लगा दिये मैंने, तो basically हमारा कौन सा date आ गई, 7th April, यहां से 30 days अगर add करूं, तो हमारा answer आ गया, 7th April 2024, 7th April 30 days, या फिर GSTR 1 की, please take care, due date की बात नहीं कर रहा, क्या देख रहा हूं, actual date, 10 April 2024, whichever is earlier, तो answer, 7 April 2024 तक, आपको अपनी bank account की detail provide करनी ही करनी है, नहीं करोगे तो 10A का क्या हो जाएगा, default हो जाएगा, 10A के default होने पर क्या होता है, वहाभी amendment आई है, भी पढ़ते हैं, एक और example ले ले लेते हैं, let us suppose, मेरी REG 06, 23 March 2024 को आई है, 23 March 2024 को आई है, और मैंने अपना पहला GSTR 1, मैं मान के चल रहूं, मैं मैं मै अगले मैंने की 11 तरीक तक फाइल करना होता है, मैंने फिर से वही 10 April 2024 तक फाइल कर दिया, अब बताइए, rule number 10A की जो नई time limit है, उसके हिसाब से कब तक होगा, यहाँ में 30 देश जोड़ दो, इसके अंदर 30 देश जोड़ेंगे, तो March में 31, minus 23, minus कर देंगे, तो कितने हो ग है, इसके लवाब 22 दिन हमारे April के हो जाएंगे, यानि 22 April 2024, versus 10 April 2024, whichever is earlier, so the answer becomes 10 April 2024 तक, 10 April 2024 तक आपको अपनी bank account की detail देनी है, again I am saying, due rate नहीं देखनी है, अमें क्या देखनी है, actual date of पहला GSTR, वनी IFF, और 30 days from the date of R06, whichever is earlier, ठीका जी, time limit चेंज होगी, next case, अगर rule number 10 A को follow नहीं करते हैं, तो क्या होता था, rule number 10 A follow नहीं करते हैं, तो it becomes a ground for suomoto cancellation of registration, suomoto cancellation की अगर मैं याद दिलाओं आपको, cancellation दो प्रकार की होती है, एक cancellation of registration तो वो होती है, जो हम voluntarily खुद apply करते हैं, जब भी हम voluntarily cancellation अप्लाई करते हैं, तो वहाँ पर हम खुद REG जाक 16 फाइल करते हैं, और कहते हैं, प्लीज हमें cancel कर दिया जाएं, उसके अलग grounds होते हैं, जो grounds हैं, वो 29 1 वाले होते हैं, दूसरा होता है, suomoto, जब PO को लगता है, कि भाई हमें cancel कर देना चाहिए, 29 subsection 2 के अंदर उसके grounds होते हैं, और इस case के अंदर, वो मुझे SCN issue करता है, SCN 19 issue करके, मुझे cancel कर देगा, cancellation order पास हो जाएगा, अगर आपको याद कराऊं, जैसी REG 17 आता है, साथ साथ एक और option होता है, PEO के पास, वो मेरी registration को तब तक के लिए, जब तक ये proceeding चल रही है, during the continuity of these proceedings, cancellation proceeding, वो suspend कर सकता है, suspension अगर हुई है, तो उस period के दुरान मुझे unregistered की तरह behave करना पड़ेगा, मैं कोई tax invoice issue नहीं कर पाऊंगा, मैं कोई GST की return file नहीं कर पाऊंगा, मेरे जो refund है, उन्हें hold पर डाल दिया जाएगा, और मैं e-way bill भी generator नहीं कर पाऊंगा, these are the consequences of suspension, अगर मेरी जब तक proceeding चल रही है, जब तक RE 17 की proceeding चल रही है, 19 या 20 नहीं आया अब तक उसे suspend किया जा सकता है, यह सारा कुछ हो जाएगा, अगर rule number 10A के अंदर मैंने अपनी bank account की detail नहीं दे रखी within the time limit, तो यह consequence था, उसका P.O. चाहे, तो वो cancellation की proceeding चाहे कर सकता है, RG 17 करके, करेगा mandatory यह नहीं है, कर सकता है, अब यहाँ पर दो consequences और add कर दिये, पहला consequence तो same ही है, non-furnishing of the information and rule number 10A can become one of the grounds for sewer motor cancellation, same to same है, this is same, नई चीज़ क्या ही है, point number one, there is a provision of automatic system-based suspension, अब यह क्या है, यह पहले भी था, बस अब 10A के case में भी यह लग जाएगा, अब system-based suspension क्या थी, यह तो सारा procedure manual था, अगर cancellation का कोई ground है, P.O. R.E.G. 17 issue करेगा, आपकी suspension करना च हाए तो कर सकता है, फिर वो proceeding पे अंदर चलेगा, और last में R.E.G. 19 या R.E.G. 20 आ जाएगा, यह तो manual procedure है, एक procedure होता है, rule number 21A, sub rule 2A के अंदर, यहाँ पर मैंने आपको बोला था, automatic suspension होती है, सब कुछ automatically होती है, common portal दवारा, वहाँ पर क्या होता है, अभी तक दो grounds थे हमारे या पर, अगर आपने जो GSTR 1 के अंदर outward supplies करी है, और आपने जो outward का data 3B में दे रखा है, same month या quarter में, आपके GSTR 1 और GSTR 3B में difference आ रहा है, और यह difference एक particular limit से जादा है, तो common portal आपको immediately क्या कर देगा, suspend कर देगा, automatically suspend कर देगा, और दूसरा ground होता है, आपने जो ITC लिया है, अप protect liability की बात, यह हो गया ITC, आपने जो 3B के अंदर ITC लिया है, और आपके 2B के अंदर जो ITC reflect हो रहा है, 2B के अंदर याद है, मेरे supplier अगर GSTR 1 में reporting करेंगे, तो मेरे 2B में आएगा, और rule 36 sub rule 4 ने बोला था, अगर वो 2B के अंदर नहीं आ रहा तो ITC मत लेना, बट फिर भी म common portal इन दोनों cases में, let me repeat the cases again, अगर GSTR 1 और 3B के अंदर output tax liability में difference आ रहा है, और अगर 2B के अंदर जो ITC है और 3B के अंदर ITC मेंने claim किया है, उसमें difference आ रहा है, तो वहाँ पर automatic suspension हो जाएगी, मेरे registration को suspend कर दिया जाएगा, suspension की वज़ह से, मैं tax invoice issue नहीं कर पाऊंगा, मुझे tax charge ही नहीं करना, basically unregistered हो गया हमें, फिर मेरे को return भरनी allowed नहीं है, मेरे e-way bill block कर दिया जाएगी और मेरे refund को hold पर डाल दिया जाएगा, तो suspension हो जाएगी और साथ साथ आपको REG31 नाम का एक SCN issue होगा, और कहा जाएगा, क्यों ये difference है, और क्यों ना आपकी registration को suspend कर दिया होगे, कि what are the reasons for the difference, अगर reply satisfactory लग रहा है, तो वो cancellation proceeding drop कर देगा, और जैसी cancellation proceeding drop होएगी, suspension भी revoke हो जाएगी, on the other hand, आपका reply उसे satisfactory नहीं लगा, 30 दिन के अंदर अंदर वो क्या करेगा, REG19 issue कर देगा, आपकी registration को cancel कर देगा, तो basically, जो REG17 वाला case है, और ये जो REG31 वाली cancellation proceeding ह दोनों में फरक है, REG17 वाली जो cancellation proceeding होती है, वो PO manually करता है, मतलब वो खुद manually कर देगा, कि तुमारे घरा के notice देगा, मतलब वहाँ पर PO के हाथ से चल रहा है सारा कुछ, common portal पे automatically notice नहीं आया, PO ने notice send किया common portal पे email ID पे तब आया, वहाँ पर कहीं ना कहीं application of mind हो रहा है, जबक आया satisfactory नहीं है, तो registration cancel, और satisfactory है, तो registration cancellation proceeding drop कर देंगे, मगर in any case suspension तो हमारी चलेगी, चलेगी जब तक cancellation proceeding खतम नहीं होती है, इस provision के अंदर तीसरा ground डाल दिया है, अगर तुमने rule number 10A की violation करी, rule number 10A क्या कहता है, आपको 30 days from the date of RE06, या आपकी पहली GSTR 1 या IFF as the case में भी, उसके actual date, bank details बता नहीं है, अगर आपने तब तक bank details नहीं बताई, तो common portal को तो time limit पता है न, common portal automatically आपकी registration को suspend कर देगा, और आपको REG31 issue कर देगा, यानि अब 2 की जगा 3 ground हो गए, तो इस चीज को भी मैंने यहां पर बता दिया, this also becomes one of the ground for automatic suspension of registration, automatic suspension को मैंने फिर से रिपीट नहीं किया, आपने अपने नोट्स के अंदर, मैंने यहीं पर बता दिया, पहले लिख लो, earlier कौन को से grounds होते थे, earlier there were two grounds, ठीका जी, कौन को से 2 grounds होते थे, आपकी बुक में यापसर मैं आपको नो और दूसरा ground होता था, अगर ITC as per GSTR 3B जादा है as compared to ITC as per GSTR 2B, जो auto populated statement होती है, इन दो grounds के उपर पहले automatic suspension होती थी, अब यह तीसरा ground आ गया, rule 10 के case में भी होती है, ठीक है, third case और यह भी important है, अगर आप rule number 10 a follow नहीं करोगे, तो हम आपकी GSTR 1 और IFF को block कर देंगे, GSTR 1 और IFF का purpose क्या होता है, एक बाज जल्दी से revise कराऊं ताकि आप इसकी severity की, इस consequence की severe nature को समझ सको, यह person है, इसका नाम है A, इसने supply करी किसको, B को, supply है एक लाग गरेपे की GSTR 18,000 रुपे, अब जब A इस supply को अपने GSTR 1 में, या फिर QRMP वाला है तो IFF में report करेगा, तो जाकर यह सामने वाले के उस महीने के GSTR 2B में reflect होगा, और as per section 16.2, red with rule 36 of rule 4, जब तक 2B के अंदर update नहीं होगा, तब तक B इसका ITC नहीं ले पाएगा, या नहीं, मेरे लिए GSTR 1 फाइल करना जरूरी क्यों है, तो जब तक मैं GSTR 1 फाइल करके इसकी reporting नहीं करूँगा, तब तक मेरे customer को उसका ITC नहीं मिल पाएगा, लीग ली, तो तक उसके 2B में update नहीं होगा, अब GSTR 1 और IFF को block करने के कुछ provision already section 37 में थे, अगर आपने पिछ 3B फाइल ना करो, तो या एक quarter की 1 या 3B फाइल ना करो, तो अगले month या quarter का GSTR 1 ब्लॉक हो जाता है, उसी blocking वाले provision में ये नया ground डाल दिया कौन सा, कि अगर आपका 10A की violation है, यानि तुमने bank account की detail provider नहीं करी within the time limit, आपके GSTR 1 और IFF को block कर दिया जाएगा, जैसी ये block होगा, ये facility common portal से हट जाएगी, तुम GSTR 1 फाइल नहीं कर पाओगे, सामने वाले का to be update नहीं होगा, उसको ITC नहीं मिलेगा, और वो तुम पे pressure डालेगा, कि भाई, अपने जो भी default हैं सही कर लो, तो भी तुमारे चक्कर मेरा ITC जा रहा है, तो इसी notes के अंदर आगे मैंने return वाले के अंदर के आई है, amendment आई है, कि time limit change कर दी कही है, very simple amendment, second amendment ये आई है, कि 10 A की violation होएगी, तो दो नए consequences आगे, पहले वाला consequence है, जो, it can become a ground for Suomoto, cancellation by P.O, P.O.R.E.G., 17 इशू कर सकता है, वो तो है है, साथ साथ, automatic, system based, common portal based, suspension का जो provision है, rule 21 A के अंदर, जहापर पहले दो ground थे, वहाँ पर भी 10 A का ground आगया, automatically suspension suspend हो जाएगी, RG 31 में notice आजाएगा, और तीसरी चीज, जब तक मेरे 10 A की violation चल रही है, जब तक मैंने bank account की detail नहीं गी, तब तक मेरा GSTR1 और IFF की जो facility है, वो blocked रहेगी, उसको file नहीं किया सकता, Are we clear? चलिए, अब आते हैं, आखरी हमारी amendment with regard to registration वाला topic, आखरी है ना बस यह, हाँ, उसके बाद तो topic change हो जाएगा न, आखरी amendment हर बार इसके अंदर कुछ नहीं कुछ नया आ रहा है, पिछले दो सालों से भी आ रहा था, फिर से इस बार आ गया, वो क्या है, revocation of cancellation, revocation of cancellation होती क्या बला है, पहले तो वो याद कर लेते हैं, अगर आपको याद करो, अभी मैंने आपको बताया, हमारी cancellation जो है, वो voluntary भी हो सकती है, और suomoto भी हो सकती है, suomoto मतलब, पहले क्या करेगा, proper officer हमें SCN issue करेगा, किसमें issue करेगा, REG 17 में, हमें उसका reply देना है, within a period of 30 days, अगर हम reply नहीं देते, या फिर हमारा reply satisfactory नहीं है, तो दोनों case में वो क्या issue करेगा, REG 19 issue करेगा, और हमारी registration को क्या कर देगा, cancel, मगर मुझे बताओ, अगर ये notice मेरे common portal पर आया, notice तो email पर आता है, या फिर आपके common portal पर आता है, और उस समय मैं किसी काम में busy था, मै personal काम में busy था, या business के किसी काम में, मैं reply नहीं कर पाया, तो मेरी तो registration cancel कर दी, अब इस cancellation के against क्या कर सकते हैं, एक revocation file करने का provision होता है, section number 30 कहता है, आप revocation application file कर सकते हो, GSTREG 21 के अंदर, और ये application उसी PO के पास जाएगी, जिसने cancellation order submit किया था, इस revocation application में आप बोलोगे कि क्यो आप से गलती हो गई, अगर PO को लगता है कि reasonable ground था, कि आपने notice का जवाब नहीं दिया, वो आपकी इस revocation application में काएगा, जो भी default हुआ है, उस default को ठीक कर दो, returns file नहीं कर रखे, तो return file कर दो, अगर कोई clarification दे नहीं थी, तो clarification दे दो, और फिर वो आपकी registry cancellation को revoke कर देगा, cancellation को revoke करने का मतलब, फिर से वो आपको registered person बना देगा, this is the concept of revocation of cancellation, REG21 के नतरा application होती है, अब हर बार amendment क्या आती है, यह जो application है, REG21, इसकी time limit, पिछले कुछ समय से बदले चली जा रही है, क्या time limit थी, इसकी time limit होती है, 30 days, 30 days काम से, 30 days, REG19 की जब service हुई है, service मतलब, REG19 का order जब मुझे मिला है, उसे बोलते है, service of order, जब मैंने receive करा है, जैसी मैंने REG19 receive किया, वहां से 30 दिन के अंदर-अंदर ही, revocation application file हो सकती थी, last to last year, इस moment के आई, इस 30 days के time period को, further 30 days से expand किया जा सकता है, अगर आप assistant commissioner level के person से request करें, और अगर commissioner की बात करें, वो इसे further 30 days से extend कर सक है, यानि, revocation के application 30 plus 30 plus 30 हमारा provision था, पहला 30 क्या होता था, पहला 30 होता था, by default आपके पास time ही है, फिर इसको further extend किया जा सकता है, 30 days से, अगर additional commissioner or joint commissioner के पास गए आप, और अगर और और भी extension चाहिए, 60 दिन से भी उपर चाहिए, तो और 30 दिन मिल जाएंगे, मगर उसके लिए extension किसके बसमागनी पड़ेगी, commissioner, यानि, हद से हद, 30 plus 30 plus 30, 90 दिन तक ही मैं revocation application file कर सकता हूँ, 90 दिन कहां से बात चल रही है, 90 जिस दिन मुझे REG 19 का order मिला है, वहां से बात चल रही है, अब amendment क्या करी, अब इन्होंने by default ही 90 दिन allow कर दिया, दयवान हो गए, इन्होंने by default 90 दिन के अंदर application file हो सकती है, revocation की REG 21 के अंदर, 90 दिन कहां से देखे जाएंगे, from the date of service of cancellation order, और सर क्या आभी ये 90 दिन extend ही नहीं हो सकते है, 90 दिन को further 180 days से extend कर सकते हो आप, maximum 180, मतलब जितनी आप request करोगे, वो अपने हिसाब से देखेगा, कितनी extension देनी है, पर maximum 180 days तक extend हो स रखता है, या उसके द्वारा कोई भी authorized officer, जो कि joint commissioner और additional commissioner level से कम नहीं होना चाहिए, basically commissioner राम तोर पर ये power किसको करेगा, delegate कर देगा additional commissioner और joint commissioner को, तो उनके approval से 180 दिन further extend, यानि नई time limit क्या है, 90 प्लस 180 days, total कितने हो गए, 270 days, amendment को करक्स में बोलू, पहले हुआ करते थे, revocation application file कर रने के लिए 30 days, प्लस 30 और extension, प्लस 30 और commissioner के पास, total 90 days, अब by default time है 90 days, from the date of R.E.G. 19 की service, और extend करना चाहो तो maximum 180 दिन तक और extend किया जा सकता है, commissioner द्वारा, या commissioner का कोई authorized officer, जो कि additional commissioner or joint commissioner level से कम नहीं होना चाहिए, very very small amendment, but again, क्योंकि बार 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 ये provision amend हो रहा है, तो इ अगली category जो है, वो है exemption वाली category, next amendment हमारी आ रही है, amendment number 10, which is related to exemption वाला chapter, पहले exemption वाला chapter, एक बार revise कर लेते हैं, ये कौन से topics related है, फिर आगे बढ़ते हैं, ये हमारा जो topic है, that is pertaining to government वाली exemptions, तो पहले एक बार अपने flow charts के अंदर government वाली exemptions, अगर आप निकाल लेंगे, तो revise क कर लेते हैं, government वाली exemption में services by government को हमने अपने चार्ट पर्स के अंदर divide कर रखा था, वो कौन को से थे, PORT, और last mean को हमने क्या बोल रखा था, PORT, PORT के अंदर P stands for post office, post office की कुछ चार चुरिंदा services को हमने exempt कर रखा है, उसके लाबा बाकी सारी services जो postal department के होती है, उन्हें by default taxable क के अंदर, चार कोन को सी exempt है हमारी, bio post नाम से मैंने याद करा रखी है आपको, book post, inland letter, ordinary post और post card, ये चार हमारी exempt रहेंगी, irrespective recipient कौन है, इनको छोटकर बाकी सारी post office की जो services हैं, वो taxable भी हैं और forward charge के अंदर ही taxable है, then comes to T, T stands for transportation of goods and passengers, transportation of goods and passengers की बात करें तो इनके लिए प्राइवेट जो दोनों लोग transportation, of course, या प्रसेंजर कर रहे हैं, वो दोनों को add-par कर दिया जाए, जो exemption transportation sector के अंदर, government के आएगी, वही private क्यों पर आएगी, फिर P.O.R.T. का मतलब, कोई भी services अगर government दे रही है, inside या outside the port और airport, और वो services, aircraft या vessels से related हैं, इनको भी हमने taxable कर रखा है, और forward chargement taxable कर रखा है, यानि government tax पे करेगी, दो important point आते हैं, R, यानि renting, अगर government renting of immoral property वाली service दे रही है, और recipient खुद एक government है, यानि government to government transaction हो रही है, तो वहाँ पर exemption होएगी, अगर government renting service दे रही है, और दे रही है, या non business entity को, जिसको किसी भी तरह का कोई business नहीं करना मैंने आपका खुद का example लिया था, कि आप एक non business entity को किसी तरह का कोई business नहीं करते, अगर आप government से renting service ले रहे हो, तो वहाँ पर भी renting service क्या है, exempt है, और तीसरी चीज़ हमने डिसकस करी थी, अगर business entity को वो renting service मिल रही है, तो चेक करना पड़ेगा, business entity registered है या unregistered, दोनों की service में taxable है, but unregistered entity हो, तो forward charge लगेगा, government tax पे करेगी, और अगर registered recipient है, तो वहाँ पर reverse charge आ जाएगा, government ऐसी renting service के उपर tax नहीं पे करेगी, reverse charge में, जो registered business entity है, वो tax पे करेगे, last में O stands for other, other मतलब other than post office, other than renting, other than transportation, goods and passengers, and other than aircraft and vessel वाली service, इनको हमने इस category में डाला था, O मतलब other, य कोई non business entity को दी जा रही है, तो exempt है, business entity में खास बात नहीं देखना, अगर small business entity को दी जा रही है, यानि जिसकी last year, aggregate turnover, applicable threshold limit, 10 लग, 20 लाग, 40 लाग से कम थी, तो small business entity के case में भी exempt है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ tax लगेगा, अगर यह other services, large business entity को दी जा रही है, जिनकी aggregate turnover, preceding financial year में 10, 20 या 40 लाग फाली threshold limit से सादा थी, सिर्फ यहाँ पर other services taxable रहेंगी, other मतलब post office, transportation, renting और aircraft vessel से अलग, और यहाँ पर भी please take care, large business entity में forward charge नहीं होगा, क्या होगा, reverse charge होगा, other services में कुछ और exemption है, जिनको मैंने Mr. 5000 और Fogg नाम से याद करा रखा था, अगर large business entity को भी दी जा रही हैंगे services, वहाँ पर exemption रहेगी, tax नहीं रहेगा, इसके अंदर important थी 5000 वाली, अगर आप कोई भी services दे रहे हो, government कोई भी services दे रही है, 5000 रुपे से कम की उसकी value है, तो वहाँ पर recipient कोई भी हो, वहाँ पर exemption रहेगी, और यह मैंने आपको बताया था, यह 5000 वाली exemption, मैंने च इसलिए उसको other category में डाल दिया, जो 5000 रुपे वाली exemption है, वो post office के उपर applicable नहीं होती, वो transportation sector के case में applicable नहीं होती, और वो port और airport वाले vessel aircraft वाली services में भी applicable नहीं होती, वो सिर्फ renting वाले case में apply करेगी और other services में, तो this was the मोटा मोटा धांचा of the services by the government किस तरह से हम deal करते हैं, अब आपने हम पे कोई PSU नहीं है, ऐसी कोई company नहीं है जिसके अंदर government की holding है, Indian railways directly comes under the government और मैं specifically बात करूँ तो ministry of railways के अंदर आती है, आपको पता है railway minister होते हैं, उनके अंदर ministry of railways होती है और वहाँ पर Indian railways काम करती है, जरह discuss करते हैं at present Indian railways की taxability क्या है, अच्छा Indian railways का जब दिमाग में ध्यान आता है, तो हमारे हमें ऐसा लगता है, mainly उनका काम transportation होगा, transportation में transportation of goods होगा, मालगाडी या transportation of passenger होगा, तो पहले तो यहाँ पर इस चार्ट में अगर मैं देखू, हम जैसी transportation sector के अंदर आएंगे Indian railways, अभी के लिए तो उन्होंने taxable कर दिया, अबर transportation sector में पर जाकर देखते हैं, railways को क्या benefit मिले हुए है, अगर आप transportation sector में जाओगे, तो यह passenger की बात करूँ, तो वहाँ पर हमने डिसकस किया था, Indian railways, first class और AC class में अगर service दे रही है, आपको passenger transportation की, तो वो taxable है, knowledge क्ले मैं आपको बताया था, 5 person का tax होता है, without IDC, और अगर first class और AC class क के लावा किसी और coach के अंदर आपको passenger transport service दे रही है, तो वहाँ पर वो क्या है, exempt है, तो पहले अगर मैं बात करूँ, Indian railways की passengers के अंदर उसको exemption मिल जाएगी, अगर कोई भी coach है, other than AC coach या फिर first class coach, इनको छोड़ दिया जाए, तो बाकी सारे coaches में Indian railways की passenger transport service taxable है, और इनका case तो वहाँ पर taxable है, और taxable कोई reverse charge नहीं notify कर रखा, तो taxable किस के अंदर है, proper charge के अंदर है, फिर goods की बात करें, तो अगर आप transportation of goods वाले point के अंदर आओ, एक तो GTA का पूरा topic है, उसके बाद यहाँ railways, अगर specified goods की transportation कर रहे हैं, specified goods में learning skill दे रखी है, soldiers को agriculture produce, एक्सेक्टरा प् या ऐसी processing करी है, जिससे उसे marketable बनाया, उसका essential characteristic change नहीं किया, एक्सेक्टरा में दाल, रूटी, चावल, दूद पी कर सो जाओ, वो तरी learning skill दी थी, newspaper हो गया, और disaster का मतलब है relief material, अगर इन चीजों की transportation कर रहे है, railways, तो exempt है, इनके अलावा किसी और goods की transportation कर रहे है, तो taxable है और knowledge के लिए बताया था, Indian Railways पे 5% का tax यहां पर लगता है, तो वापिस Indian Railways की बात करूँ, goods में अगर specified goods हैं, तो exempt हैं, और specified goods के अलावा, कोई भी और goods हैं, यह तो हो गया specified, और कोई भी और goods हैं, तो taxable है, और यहां पर भी क्या है, forward charge, तो Indian Railways को अगर देखा जाए, transportation of goods, माल गाड़ी की service पे tax pay करना पड़ता है, अगर specified goods के अलावा कोई और goods लेके जा रहे हैं, और passenger transport पे tax pay करना पड़ता है, अगर first class और AC class वाला case है, बाकी services passenger transport हो, या goods transportation हो, specified goods की transportation, वो exempt रहती है, यह तो अहां तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अब अगली चीजी है, क्या Indian Railways सिर passenger transport service देता है, या कोई और services भी देता है, आम तोर पे Indian Railways सुनते ही, हमारे ध्यान में यह passenger transport service आती है, यह पहले भी वैसे थी, आज भी वैसी है, goods transportation पहले भी ऐसी थी, taxability, आज भी वैसी है, यहां कोई amendment नहीं आई है, amendment आई है, imagine करो Indian Railways और कौन को सी service देता होगा, क्या Indian Railways क रूप में rent पे देता होगा, या किसी और company को rent पे देता होगा, किसी चीज के लिए, या आपने को, इसके लावा बोलू तो, क्या Indian Railways advertisement की service भी देता है, the answer is yes, advertisement, आपने रेलवे सेशन पर देखे होगी, railway के कोचिस क्यूब पर देख रखे होगी, railway के कोचिस के अंदर भी, इवन तक की advertisement होती है, तो सवाल यह है, इन services की taxability क्या होती है, add present, Indian Railways क्योंकि government है, और transportation के अलावा बाकी services की बात कर रहे है, तो फिर से वही चार्ट आ जाएगा, जो अभी मैंने government का आपको पढ़ाया, ultimately Indian Railways है तो government का party ना, तो transportation से अलावा वाली बात कर रहे है, transportation की taxability तो renting दी exempt है, non business entity को दी तो exempt है, registered business entity को दी तो reverse charge है, और unregistered को दी तो forward charge है, तो यहाँ पर क्या Indian Railways की renting भी cover हो जाएगी, the answer is yes, और अगर 5000 से कम है Indian Railways की renting तो जैसे कि मैंने आपको बोला, 5000 से कम वाली renting exempt होती है, तो वो भी exempt हो जाएगी, फिर advertisement हो गई, renting के अलावा और transportation के अला आपकी कोई product को बेचने में help करी, whatever, जो भी बाकी services है, other than renting, वो यहाँ पर आ जाएगी, अगर Indian Railways ने advertisement service government को दी तो exempt हो जाएगी, non business entity को दी तो exempt हो जाएगी, small business entity को दी तो exempt हो जाएगी, और large business entity को दी, तो यहाँ पर reverse charge लग जाएगा, but please take care, अगर यह other services 5,000 रुपे से कम तक की हैं, तो यहाँ पर Indian Railways को exemption मिल जाएगी, यहाँ नी, crux में बोलू, तो Indian Railways की, Ministry of Railways की वो services, जो other than transportation of goods and passengers हैं, वहाँ पर वो इस case के अंदर fall करते हैं, यहाँ पर reverse charge भी लग सकता है, renting और other में, यहाँ पर exemption में मिल सकती है, अब GST Council का यह कहना था, क्योंकि Indian Railways की transport वा करते हैं, वहाँ पर reverse charge को वो हटाना चाहते थे, क्योंकि Indian Railways by default forward charge में tax pay करी रही है, जहाँ पर भी उसको pay करना है, तो उन्होंने का, why not for other services as well, why not for renting services, why not for advertisement and other services other than renting and other than transportation, तो पहली चीज तो उन्होंने notification number 13 by 2017 में बवन्मेंट करी, और उन्होंने का, अगर कोई services, Indian Railways, यानि Ministry of Railway दे रही है, और वो other than transportation वाली service है, तो उस case के अंदर reverse charge नहीं लगेगा, forward charge लगेगा, ठीक है जी, पहली amendment आगी, railways की जो transportation of goods and passenger है, वहाँ तो हमेशा सही forward charge था, वहाँ तो कोई amendment, वहाँ तो कभी reverse charge था ही नहीं, वहाँ तो हमेशा सही forward charge था, या फिर exemption थी, हमने amendment क्या करी other services, यानि की renting वाली, या renting के भी अलावा other services, वहाँ पर अगर large business entity है, या registered business entity है, reverse charge था, उस reverse charge को हमने खतम कर दिया, forward charge आ गया, साथ साथ, सर इसका मतलब हमारे chart के अंदर यहाँ पर change आएगा, यह वाले case में reverse की जगा forward हो जाएगा, और यहाँ पर भी large business entity में, इंडियन real business के case में बात कर रहा हूँ, भागी सब की बात नहीं कर रहा, तो यहाँ पर अभी सार रिवर्स चाहिए, forward charge हो जाएगा, दो जगा चाहिए जाएगा, answer is yes, मगर साथ साथ इन्होंने notification number 12 by 2017 में भी amendment कर दी, 12 by 2017 कौन सी है हमारी, exemptions वाली entries, जो exemption है, तो यह सारी अलग-अलग entry हैं जो आपको मैंने अपने चार्ट में बताई, renting service to government, renting service to non-business entity, other services to government, other services to non-business entity, other services to small business entity, और 5000 से कम वाली services, यह सारी अलग-अलग exemption entry है, मैं आपको एक साथ चार्ट फॉर्म में बताता हूँ, सारी exemption entries में से, सारी की सारी exemption entry, other than transportation की बात कर रहा हूँ, transportation को छोड़ दिया हैं, इन सारी जगों पर जहां भी exemption है, renting to government, renting to non-business entity, renting, sorry, other services to government, other services to non-business entity, and other services to small business entity, और कोई भी services by Indian railways, जहां पर consideration पांची जार रोफे से कम है, इन सारी exemption से Indian railways को exclude कर दिया, यानि अब provision क्या बना, जब मैं यहां रेंटिंग की बात कर रहा हूँ, तो इस रेंटिंग के प्लीज टेक केर, जैसे post office की renting को हम यहां कवर नहीं करते थे, post office को अलग कवर कर रखा है, forward charge में taxable कर रखा है, जैसे other services में post office को कवर नहीं करते थे, same way में Indian railways की जो services है, other than transportation की बात चल रही है, प्लीज टेक केर, transportation वाली जो services है, उन पे कोई change नहीं आया, पहले भी transportation के अं non specified goods के transportation में forward charge करते थे, यहां पर there is absolutely no change for Indian railways, Indian railways की जो बाकी services है, other than transportation, basically जो renting है और जो renting के भी अलावा बाकी services है, renting और transportation के अलावा है, उनके उपर जो भी exemptions थी, और जो भी reverse charge था, दोनों की दोनों entry delete कर दी, यानि in short बोलूं, तो इस chart के अंदर क्या change आया, chart में change यह आया कि अगर Indian railways, transport service कर रही है, वो तो ठीक है, chart से, transportation वाले chart से deal करो, वहां तो कोई amendment नहीं आई, मगर Indian railways कोई बाकी service दे रही है, तो P के साथ साथ, post office के साथ साथ, इस बार यहां पर Indian railways भी आ गई, अगर Indian railways, कोई भी renting service दे रही है, सामने वाला person, कोई भी हो, tax लगेगा, forward charge अगर गवर्मेंट हो, तो यह वाली exemption जो है, हमारी, यह delete हो गई है, सामने वाला अगर non business entity हो, यह exemption delete हो गई है, अगर सामने वाली business entity है, और registered है, reverse charge वाली entry delete हो गई है, तो अब tax तो लगेगा, मगर forward charge में, यानि Indian railways अगर कोई भी renting service देगी, तो tax लगेगा, और किसमें लग entry पहले से नहीं लगती थी, अब भी नहीं लग रही, other than transportation, कोई भी renting service देती है, कोई भी other service देती है, 5 अर से कम भी है, तो भी tax लगेगा, over charge में लगेगा, renting के अलावा कोई service देती है, basically other services देती है, तो government को दे, कोई exemption नहीं है, non business entity को दे, exemption में exception create कर दी हमने, small business entity, exemption हटा दी, exception create कर दी, वो भी taxable है, और large business entity में भी taxable है, और आप ध्यान देना कोई reverse charge नहीं है, हर case में क्या है, forward charge, तो 100 बात की एक बात, इतनी सारी entries में change किया है, इन्होंने, 100 बात की एक बात है, सारी की सारी exemptions, और reverse charge, जो Indian railways को मिलता था, for other than transportation service, transportation of passenger और transportation of goods को छोड़ कर, बाकी services, renting और other services पे, जो Indian railways की exemption थी, और जो reverse charge की entry थी, वो सारी delete कर दी गई है, अब Indian railways की other services और renting यहाँ पर नहीं आएंगी, यानि simple बाशा में बोलू, Indian railways की बाकी services, other than transportation, just like post office हो गई है, जैसे post office अपनी 4, महां तो फिर भी 4 exemption होती है, उनको छोड़ कर, हर जगा forward charge में tax pay करता है, similarly Indian railways, passenger transport और goods transport को छोड़ कर, बाकी जितनी भी services हैं, उनमें forward charge में tax पे करेगी, और बात करूं transportation की, यहाँ तो provision बिलकुल पहले था जैसा, वैसे कब ऐसा है, तो आईए ज़रा book के अंदर आते हैं, आपको जो flow chart मिलेगा न, वहाँ पर इस chart में यह change मिलेगा, post office के साथ साथ Indian railways भी आ जाएबा, चीकर जी, चलिए, हाँ, एक बार यहाँ पर discuss करते हैं, कहां गया, यह हमारी amendment, चलिए ज़रा पड़े, सबसे पहले मैं आपर बता दिया, services or transportation of passenger by Indian railways, other than first class and AC class क्या है exempt, और first class और AC class के अंदर, taxable होता है, और वहाँ पे forward charge में taxable होता है, transportation of goods from one place to another in India will be exempt अगर specified goods है, बागी goods के case में forward charge होता है, इन दोनों के अंदर कोई भी change नहीं आया, आज भी Indian railways यह चीज करे, transportation करे, कोई change नहीं आया, change कहां पर आया, इन में, पहले अगर renting service करती थी Indian railways, तो वो exempt होती थी अगर recipient government है, अगर recipient non business entity है, और recipient अगर business entity है, वो registered है, तो reverse charge लगता था, unregistered है, तो forward charge लगता था, अब change क्या आया, कोई भी renting service है, always taxable, नीचे तो लिख रख है, आप साथ साथ यहां पर लिख लो, renting service always taxable, और forward charge के अंदर आएगी, ठीक है जी, यहाँ पर change आया, फिर, कोई भी और service other than transportation and renting, example ले लेते है, advertisement service, अगर Indian railways, advertisement की services देती है, क्यों government को दो तो exempt, non-business entity को दो तो exempt, small business entity जिसके एक दिके turn over threshold limit से कम है, तो वहाँ पर भी क्या होता था, exempt, यह सारी exemption delete हो गी है, large business entity को दो तो taxable होता था, मगर reverse charge applicable होता था, यह reverse charge हट गया, तो अब अगर advertisement service दे रहे हो, to any recipient, आप किसी भी recipient को advertisement service दो, लिख लो, यहाँ पर Indian railways की advertisement service या, कोई भी other service other than renting and transportation, always taxable और reverse charge भी delete कर दी है, किसमें आ जाएगा, और आखरी, 5000 रुपे से कम वाली renting या, कोई भी other service government की exempt होती है, तो अगर Indian railways के context में बोलू, Indian railways renting service देती थी, add service 5000 से कम वाली, तो यह exempt होती थी, यह exemption delete हो गई है, तो अब यह भी क्या हो गया है, taxable और होताने की जुरत नहीं है, यह भी किस किंद्र taxable हुआ है, और चार्च में, तो मैंने ले देके क्रक्स लिख दिया, any services by ministry of railways या, Indian railways, other than transportation of goods and passengers, क्योंकि वहाँ पर taxability अभी भी same है, will now be taxable, because all the exemptions which were there for government departments, they have been deleted for Indian railways, and secondly, they will not be under reverse charge, they will be under forward charge, simultaneous amendment, उन्होंने multiple entries exemption वाली notification में करी ह है, और reverse charge में, अगर आप entry number पढ़ने बैठ जाए तो confused हो जाओगे, अगर आप ICI के statutory update देखोगे ना, इतनी साइटी entries में amendment है, आप कहोगे क्या चल रहा है, मैंने आपको क्रक्स बता दिया, हमारे चार्ट में, जो भी exemption other और renting service को मिलती थी, वो सारी Indian railways के लिए ने अप्ल अगरे इंदर, other than transportation, anything and everything is taxable and forward charge, but again I am saying other than transportation, transportation of passenger and goods पचो पर जो प्रोविजन था, वो अभी भी exactly same to same है, चिकांजी, चलिए, पांच आर से कम वाली entry बी डिलेट होगे, यह मैंने आपको बता दिया, अप्र प्रोसीड फर्दर, amendment number 11, यह किस क्यूप पर है, बहुत ही छोटी entry है, पहले भी थी, in fact मैं आपको बता हूँ, पिछली बार ही आ गई थी, बट मैंने आपको पढ़ाया नहीं थी, क्योंकि बहुत ही limited scope था इस entry का, इस बार इसमें amendment आ गया और इसका scope बढ़ गया है, इसलिए मैं आपको बढ़ा रहो, वैसे ही यह entry मैंने class के अंदर नहीं की amendment आ गई थी, क्यों नहीं पढ़ाया यह दरा पड़ो, यह कहारा है satellite launch services supplied by तीन organization का नाम बोलाई इन्होंने, इस रो, आस आपको बता है, चंदरयान की लेंडिंग के अंदर इस रो का नाम तो सुनहीं होगा, इंदिन स्पेस रिसर्च और्गनाइशेशन, फिर Corporation Limited and New Space India Limited, यह दो private entities है, government regulated नहीं है, जो यह काम करती है, अब इंडिया के अंदर, आपने उन दिनोंगर चंदरयान का जब launch हुआ था, लास्ट येर की बात है, जब चंदरयान का launch हुआ था, उस समय आपने यह चीज़े सुनी होएंगी, कि इस रो जो है, वो unlike नास्वा, इनोंने satellite को launch करने की जो technology है, वो बहुत सस्ते rate के अंदर बना रखी है, तो बहुत सारी और countries की जो organization है, जैसे recently, आबुधाबी ने अपनी जो भी satellites space में भेजनी थी, satellites मतलब जो टेलीकॉम satellites होती है, security satellites होती है, जो भी space में भेजनी होती है, उनको launch करवाने वाला काम वो इं culture है ही नहीं, और जो ये US, Russia, China के पास है, भी सही, ये बहुत महेंगे rate में करते हैं, इंडिया इसको काफी cost efficient way में कर देता है, तो धिरे-दिरे space के field में, इंडिया एक बहुत important service देने लग गया है, satellite launch service, और इंडिया के अंदर तीनी entities हैं, जो ये काम करती हैं, एक तो हमारी सरकारी organization हो गई, ISRO, इसके लावा, Antrix Corporation Limited and New Space, इन चीजों को attractive बनाने के लिए, और इंडिया को space की field में, और ज्यादा एक hub बनाने के लिए था, कि बाकी सारी countries, छोटी-छोटी countries भी जो अपनी, क्या कहते हैं, खलको satellite भेचे, वो satellite launch वाला काम हमारे से ही करवाएं, इसलिए ह हमने इस पर exemption देती थी, मगर last time ये entry मैंने इसलिए नहीं पढ़ाई थी, क्योंकि आपको पता है, ये सारी satellites और launch service की बात नहीं करती थी, ये तीन entities की बात करती थी, तो हो सकता है, क्योंकि ये तीन entities ही काम कर रही हो, आच की रेट में, बट अब सरकार चारी है, कि इस space research में सिर्व ये तीन entities काम ना करें, और भी entities आएं, अब और entities हैं, मान लोकल को मैं इस field के इंदर आना चाहता हूँ, not that मुझे कोई satellite की knowledge है, अपने को तो भाई, science हमारे ले तो काला अक्षर भैस बराबर, सिधी सी बात है, हमने तो science को त्याग दिया था, दस्वी क्लास के बाद बट, example group में ले लो, आज AVJ, satellite launch services के field में आ जाता है, तो क्या AVJ को exemption मिलेगी, the answer is no, तो फिर playing ground तो हुए नहीं ना, इन तीन के लावा को कई नई company आई नहीं पाएगी, तो अब इनोंने entry में क्या किया, जो तीन entities का नाम था, वो delete कर दिया, और अब exemption सिर्फ किसके लिए रह पिछली बार तकी मैं ये entry पढ़ाता ही क्यों नहीं था, क्योंकि ये सर्फ तीन organization की बात करती थी, इस रो की बात करती थी, फिर हमारा Antrix Corporation और New Space India Limited, सिर्फ तीन entities को ये benefit मिला हुआ था, तो मैं कहता था, exam में relevant ही नहीं जादा, इस बार ये थोड़ा सा amend हुए है, इसलिए म सरकार के taxpayer के पैसे बे dependent ना रहें, वो satellite launching का एक hub बन जाएं, सारी छोटी-छोटी countries हम से satellite launch कराएं, revenue generate कर पाएं, इसलिए उनको GST से हमने क्या कर रखा है, exempt कर रखा है, are we clear, बहुत simple entity थी, entry थी, अब आते है, entry, appointment number 12, एक नई entry add हुई है, मगर इसको पढ़ाने से पहले, इसको exemption मिलती है, जिनका recipient government हो, और इसको याद कराने के लिए मैंने आपको learning skill दे रखी थी, P-I-C-T-R-E, picture की spelling गलता है, यह नो, बट हमने इस तरह से याद कर रखा था, P stands for passenger transport service, कोई भी airline company, अगर उडान scheme में, उडान बोले तो regional connectivity scheme में देती है, तो सरकार से उनको viability gap funding मि पैसा सरकार से मिलता है, वो exempt है, तीन साल तक है exemption मिलती है, from the rate of commencement of the operations to that airport, but regional connectivity airport के अंदर जो passenger से पैसा मिलता है, वो exempt रही होता, सिर्व वाइबिल्टी gap funding को exempt कर रखा है, I stands for import of service, अगर government, या कोई भी charitable institution, या कोई भी individual, import of service कर रहा है, और वो उसे use कर रहा है, other than for business purpose, तो ऐस import of service को हमने exempt कर रखा था, although हम उसे 7-1-B में supply बोलते हैं, even if it is not in the course in furtherance of business, but अगर recipient हमारा government है, individual है, या को charitable institution registered in 12AA है, तो हमने import of service को exempt कर रखा है, चिकर जी, C stands for constitutional function, अब आगे नहीं पढ़ा रहा है, क्योंकि mainly ये entry है, मैं फालतु में बैठ के को revise करा रहा हूं, सारा कुछ, पढ़ाने बैठते हूं ना, जोश-शोश में सारा कुछ पढ़ाने बैठ जाता हूं, entry है, हमारी C वाली है, C वाली entry क्या है, अगर कोई भी local authority है, पंचायत, municipality है, उनके कुछ constitutional function होते हैं, पंचायत के 243G के अंदर हैं, और municipality के 243W के अंदर है, local authority खुद ये function करें, तो वह वहां पर 7-2B लग जाता है, और वहां पर उसे supply नहीं माना जाता, हमने supply के दायरे से बाहर कर रखा है, यहाद है, government की दो functions होते हैं, जिनको supply से बाहर कर रखा है, एक तो ये constitutional function, और दूसरे होते थे alcohol का license अगर government देती है, और उसके लिए fees charge करती है, अगर यही function, local authority की जग इनके outward पे 7-2B नहीं लगेगा, बट इनको भी exempt करना था, इसलिए उसके लिए क्या कर दी हमने, exemption entry डाल दी, तो अगर यह constitutional function, government authority या government entity, जो government especially बनाई है, इन constitutional function को करने के लिए, और जिसमें 90% यह उससे जादा control और equity, government की है, तो यहाँ पर exemption लग जाती है, और अगर government कुछ काम outsource कर रखा है, किसी की help लेके कर रहे है, और वो person pure services दे रहा है government को, तो उस case में any pure services which are given to the government या local authority, so as to help them to perform the constitutional functions under article 243G और 243W, तो ऐसी pure services exempt होती है, और अगर यह person government को composite supply दे रहा है, goods plus service वाली, और goods की value 25% of the total contract value से कम है, तो भी exemption है, which means that अगर composite supply में goods की value 25% से जादा है, तो क्या है, taxable है, तो दो exemption entry यहाँ पर होती है, एक है pure services जो हम दे रहे हैं, और दूसरा है composite supply जिसमें material का component 25% से कम होता है, अब last year इसके अंदर amendment आई थी, अगर यह दोनों services, pure services और composite supply जहाँ पर material 25% से कम है, अगर हम यह central government, state government, union territory या local authority को दे, तब तो exemption है, अगर यह services हम government authority या government entity को दे, तो यह exemption in applicable हो जाती है, तो आपके chart के अंदर मैंने last year यह box डाल दिया था, these two activities when given to government entity या authority would not be exempt, यानि government entity और authority की outward तो exempt होती है, मगर उनकी inward, अगर वो पीछे से services लेते हैं, वो exemption entry से उनको बाहर कर रखा है, एक मिले example ले ल MCD खुद कोई भी article 243W वाला function करे, तो MCD को 7-2B के अंदर supply नहीं मानेगी, और अगर MCD पीछे से किसी person को outsource कर दे, जैसे मैंने example लिया था, लक्ष्मिन अगर में सारा कुड़ा उठाने के लिए कोई एक company का ट्रक आता है, जिसको MCD का contract मिला होगा, लक्ष्मिन अगर के अ अगर composite supply देगा, तो exempt होगा, अगर goods का component 25% से कम है, मगर अगर goods का component 25% से जादा है, तो वो क्या रहेगा, taxable रहेगा, on the other hand, माल लो साफ सफाई रखने के लिए दिल्ली में, MCD ने एक government authority, government entity बना दी, एक full time authority बना दी, जिसका काम है, सीवेज, डेली, सीवेज, डिस्पोजल, कॉर्परेशन, कई बार local authorities क्या करती है, एक हर काम के लिए अलगला government authority बना देती है, और obviously इसके अंदर 90% या उससे ज़दा control किसका होगा, MCD का, अब जो ये government authority काम करेगी, constitutional function perform करेगी 243W वाले, क्योंकि MCD ने बोला है इसको, वो 7 जो person government authority को pure service देगा, या composite supply देगा, जिसके अंदर goods का component 25% या उससे कम है, यहाँ पर exemption नहीं थी, यहाँ पर tax लग रहा था, यानि problem समझ गए, government authority अगर सरकार ने बनाई, कहीं पर भी local authority ने अपने functions करने के लिए government authority बनाई, तो उस case में government authority का outward तो exempt है, government authority का invert exempt नहीं है, invert की ज services, central government, state government, union territory या local authority को है, government authority के लिए invert exempt नहीं है, अब आप समझ गए होगे, मेंट मेंट किस में आई, अगर कोई person कुछ services दे रहा है government authority को, तो उसके लिए exemption लाई गई है, मगर उसकी entry, पिछली वाली entry से different है, existing entry, अगर central government, state government, union territory या local authority के services ले रहे हैं, तो हमने बोला, any pure service य any composite supply जिसमें goods का component 25% से कम है, which is used by them to perform the constitutional function, उनको exempt कर रखा है, मगर हमने नाम नीम दे रहा है, हमने का कोई भी constitutional function करने के लिए, कोई भी service मिल रही है, यह composite supply मिल रही है, जिसमें goods 25% से कम है, कोई भी composite supply या service exempt है, यहाँ पर जो इनोंने government authority के लिए, where the recipient is government authority, उसके लिए जो exemption entry लाएं है, वहाँ पर उस entry को इतना wide open नी रखा, उसके अंदर कुछ चुनिंदा चीजों को यह exempt किया है, तो पहले मैंने background provision के लिए बता दिया, कोई भी pure service, यह कोई भी composite supply जिसमें goods 25% से कम है, अगर वो इन लोगों को मिल रहा है, और किस के लिए मिल रहा है, constitutional function perform करने के ल government authority को दे रहे हैं, तो उस case के अंदर ये वाली services exempt है, कौन कौन सी हैं एक बार, water supply में help कर रहे हैं, public health का ध्यान रख रहे हैं, sanitation, जो मैंने भी आपको example दिया, साफ सा वेवा रगा काम, solid waste management, basically जो हमारे घर के pipe से सारा waste material निकलता है, हमारे washroom से होते हुआ, उसको dispose off करने की सार प्रोसेस को क्या बोलते है, solid waste management, फिर slum improvement and upgradation हो गया, जो slums को upgrade करने का है, they are exempt, इसको याद रखने का तरीका क्या है, अब मुझे और को यह learning skill तो अच्छी मिली नी, homework, sss, यही मिला है मुझे तरीका बस, homework मतलब, s stands for health, w stands for water supply, homework, health or water, sss, sanitation हो गया, solid waste management हो गया, slum improvement हो गया services, अगर government authority को मिल रही है, तो वो exempt है, तो अगर मैं यहाँ पर, छोटा सा आपको chart बनवादू, chart क्या है, एक बार के यहाँ लिए लिख देते है, government authority, government authority का मतलब मैंने यहाँ पर repeat नहीं करा, वो already मैंने आपके book में print कर रखा है, अगर 90% यहाँ से जदा, equity या control, government के हाथ मे हैं, और वो उसको किसी specific purpose के लिए बनाया गया है, अगर यह खुद कोई भी constitutional function perform करते हैं, और उसके पैसे charge करते हैं, constitutional function 243G का भी हो सकता है, 243H का भी हो सकता है, तो इस case के अंदर पहले भी exempt था, आज भी exempt है, बस फर्क क्या आया, अगर यह इस constitutional function को करने के लिए, पीछे स से कोई service लेतने हैं, वेर्दर रेसिमेंट इस government authority, पहले यहाँ पर कोई exemption नी थी, यहाँ पर exemption आजाएगी, if these five services, अगर यह पांच services receive कर रहे हैं, तो exemption है, which means that आज भी government authority, इन पांच के अलावा कोई service ले, तो exemption मिलेगी, ता answer is no, if any service, if any other service, then पहले भी taxable था, आज भी taxable है, तो basically change कहा आएगा, अब आपको flow charts के अंदर change कहा मिलेगा, अभी जो services to government वाला चार्ट है, उसके अंदर मैंने learnings के लिए आपको क्या दे रखा है, PICTRE, जिसके अंदर यह सारी बाते मैंने C मतलब constitution function में कर रखी है, अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, PICTARE कर वो भी हमारी क्या है, exempt है, तो इस तरह से वो भी आजाएगी, कोशिश करूँगा, इसी चार्ट के अंदर set करूँगा, जब मैं यह recording कर रहा हूँ, तब तक मैंने इस चार्ट को अभी तक amendर नहीं किया, तो मेरी कोशिश रहेगी, इस तरह से amended chart आपको provide करूँगा, एक और नई entry आगरी आपर, चलिए आगे, चलिए, let's go, proceed further, next point, बहुत ही simple है, मेरे साब से exam के लिए ज्यादा relevant नहीं है, फिर भी आपको बता रहूँ, GTA की बात करें, GTA की बात करने के लिए एक पर GTA का flow chart खोली लेते है, flow charts खोली रखे हैं आपने ये वीडियो देखते समय, तो GTA के चार्ट में आई है, GTA के चार्ट में अगर आप देखेंगे, तो GTA के चार्ट कुछ, GTA की फिल्म तो याद है न, goods transport agency, any person who transports the good by a road, and issues a document called, consignment note by whatever name called, ठीक है जी, अगर GTA है, तो वहाँ पर exemption भी थी, वहाँ पर reverse charge भी था, वहाँ पर 5 और 12 की लडाई भी थी, पहली बात तो अ recipient कौन होता है, जो उसको fret pay करने के लिए liable हो, अगर recipient specified person है ये सारे, तो tax लगेगा, अगर non specified person है, तो tax क्या हो जाएगा, exempt हो जाएगा, कोई tax आई गई नी, specified के अंदर, अगर तुम GST में registered हो, only for the purpose of TDS, तो वहाँ पर भी exemption आजाएगी, बाकी सारे cases में, अगर आप एक factory हो cooperative society हो, body corporate हो, partnership firm हो, LLP हो, या आप GST में registered कोई person हो, तो आपके case में tax लगेगा, यहाँ पर भी तीन option आते हैं, पहले दो option, GTA के पास option है, forward charge में tax pay करने का, forward charge में वो 12% भी opt कर सकता है, 5% भी, अगर GTA 12% वाला option करेगा, forward charge में उसे tax pay करना है, और पीछे से उसको ITC मिल जाएगा GTA service देने के लिए, जो भी पीछे से उसने truck खरीदे, truck की insurance कराई, truck का service कराई, वो सारे ITC मिल जाएगे, बट अगर वो 5% वाला forward charge लेता है, तो forward charge में tax तो pay करेगा, पर उसको ITC नहीं मिलेगे, on the other hand, अगर GTA option number 1 or 2 करता ही नहीं exercise, then by default option number 3 यह है, कि reverse charge लग जाएगा, और जो यहां तो ITC का सवाली नहीं उठता, जो कि supplier में जो truck खरीदा है, उसका recipient को ITC कैसे मिल सकता है, तो यह हमारे मोटे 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 तीने option रहते हैं, जिसमें पहले दोनों option forward charge वाले हैं, और अगर forward charge option ना opt करें, तो वो क्या आ जाता है, reverse charge, अब forward charge वाले option को opt करने के लिए, मैं तो by default, department को कैसे पता चलेगा कि as a GTA आपको उनसा option ले रहे हो, तो change पता क्या है, taxability same to same है, यह जो हमारी, वो थी ना, GTA has taken registration forward charge के लिए, और उसे declaration फाइल करनी होती थी, साल शुरू होने से पहले, और उसमें भी 15 मार्च से पहले पहले, यानि अगर मैं 24-25 के लिए declaration फाइल क tax pay करना चाहता हूँ, तो मुझे एक तो इस साल के शुरू से पहले पहले करना पड़ेगा, और मेरी last date क्या होएगी, 15 मार्च 2024, इस दिन तक GTA को declaration फाइल करके, और GTA खुद रेजिस्टर होना चाहिए, आप forward charge का option ले सकते हो, अब इंडमेंट सिर्व इतनी सी आई है, इस date क को बदल दिया, GTA option कब exercise कर सकता है, और तीसरी condition तो सेम थी, GTA को invoice issue करना और उसके दर ये बताना है कि forward charge कर दिया है, GTA registered होना चाहिए, उसने declaration फाइल कर रखी है, साल शुरू होने से पहले-पहले 15 मार्च तक, और उसने अपनी invoice पर भी declare कर दिया है, और वो फाइज में tax pay कर र same to same है, change आया, सिर्फ और सिर्फ से condition number 2 में time limit बदल दिया, क्या time limit था, साल चुरू होने से पहले 15 मार्च तक, अब इन्होंने क्या बोला, जो साल चुरू होने से पहले आखरी quarter है, first January 2014 से लेकर, मार्च चुरू तक उस पूरे quarter में कभी भी file कर सकते हो, तो simple बाशन में बोल आ रहा है, वहां से लेकर 31 मा, simple बाशन में बोलू, financial year start होने से पहले, जो immediately preceding quarter है, उस quarter के अंदर अंदर आपको option exercise करना है, एक बार आपने option exercise कर लिया forward charge का, तो by default वो forward charge भी माना जाएगा, हर साल आपको option exercise करने की जुरूत नहीं है, बट आप साल के middle में कभी option को revert back कर सकते हो, option में reward back करने का मतलब क्या हुआ, आपने forward charge में tax pay करना बंद कर दिया, और जैसी आपने forward charge में बंद कर दिया, तो by default क्या लग गया, reverse charge, तो याद रखिए, साल के middle में इस option को exercise करना पहले भी possible नहीं था, आज भी possible नहीं है, पहले भी लोग कहता था जो GTA declaration फाइल करेगा, डेट थी 15 March, immediately preceding the start of the year, अब क्या हो गई है, जो आखरी quarter है, immediately preceding the start of financial year, यानि 1 January से लेकर 30 March, उसके इंदर declaration फाइल करेंगे, और यहाँ पर हमने clear कर दिया, कि एक बार आपने declaration फाइल कर दी forward charge की, तो बार बार फाइल करने की जोड़त नहीं है, unless in a day, आप उसकी exit की intimation दो ह में, कि मैं forward charge से बाहर जाना चाहता हूँ, अब आप रिवर्स चार्ज लगा सकते हो, तो वो intimation जब तक फाइल नहीं हुई, एक बार आपने declaration फाइल कर दी, तो आप my deferred forward charge में आए, अब यहाँ पर यह time limit तो है, उस GTA के लिए जो already GST में registered है, और अब वो forward charge में आना चाहता है, मगर कोई GTA पहली बार अपना business शुरू कर रहा है, या पहली बार उसने threshold limit को cross किया है, यानि GST में पहली बार वो register हो रहा है, it may be possible, because business ही नहीं है, it may be possible कि पहले business करता था, बट पहले unregistered के लिए तरह करता था, अब पहली बार register हुआ है, तो उस case में time limit थोड़ी सी अल month, whichever is earlier नहीं है, whichever is later है, ये time limit आपको rule 10A की time limit से confuse कर सकती है, तो मैं आपको बता रहा हूँ, इसको सिर्फ read करके छोड़ दो, इसके exam में आने के chances बहुत कम है, सिर्फ एक बार read करके छोड़ दो, अगर आएगा भी सही exam के अंदर, तो ये वाली time limit पहूच सकते हैं, तो ये पहली time limit में इसलिए आपको पढ़ने के लिए मना कर रहा हूँ, क्योंकि 10A के अंदर जो भी time limit पढ़के आए, 10A में क्या था, जब bank account की detail देनी है, REG 06 से 30 दिन के अंदर या पहली GSTR 1 या IFF की actual date, whichever is earlier, वो date जाधा relevant है, इसको याद करने के चक्कर में उस से confuse मत हो जाना, यहाँ पर क्योंकि 45 days है, REG 01 फाइल करने से, और 1 month है, REG 06 से, और whichever is earlier नहीं है, whichever is later, तो इस पहले point को read कर ले न, जो person already GTA registered है, उसको साल चुरू होने से पहले पहले, जो immediately preceding quarter है, वहाँ पर अपने option को exercise करना है, तो यह थी हमारी exemptions related सारी amendments, अब एक amendment और आई है, IITC के chapter में और बहुत ही छोटी amendment आई है, क्या amendment है, पहले आपको याद दिलाओ, ITC के अंदर, इससे पहले कि आप ITC avail करो, ITC avail करने का मतलब क्या होता है, जब आप अपनी GSTR 3B के अंदर, उस procurement को दिखा देते हो, और उसके correspondingly ITC को claim करते हो, वो ITC आपका e-credit ledger में चला जाता है, इसे self-assessed ITC भी बोल सकते हैं, इसे practically हम क्या बोलते हैं, availability of ITC, यानि availability का मतलब यह नहीं है कि अपनी किताबों में आपने ITC को avail कर लिया, जब आप अपने return के अंदर ITC को claim करते हो, और वो ITC e-credit ledger में चला जाता है, उसे availability of ITC बोलते हैं, ITC को avail करने से पहले आपको section 16, 17 और 18 check करना पड़ता है, 18 तो चला special ITC है, सोना और सतना याद करते हैं, 16 के अंदर आपको 16, 1 की condition check करनी है, आप registered हो, आप सिर्फ input tax का credit ले रहे हो, और जिस भी चीज़ का ले रहे हो, course and furtherance of business के अंदर है, साथ सथ आपको 16, 2 check करना पड़ेगा, आपके पास supporting document होना चाहिए, या आनी की tax invoice वगरा, या debit note, या फिर revised invoice, या फिर bill of entry, supporting document होना चाहिए, secondly, आपने goods या services को receive कर लिया है, thirdly, supplier ने tax pay कर दिया है, fourthly, वो आपके GSTR 2B के अंदर update हो गया होगा, तभी ले ना ITC, fifth, आपको उसको अपनी return में claim करना पड़ेगा, without claiming in the return, उसे ITC availed नहीं माना जाएग और sixth, आपके GSTR 2B के अंदर भी, ITC 2 के degree में आएगा, एक allowed और एक disallowed, disallowed वाले ITC मत लेना, ये तो 16-2 की condition है, साथ-साथ 17 चलता था, और 17 के अंदर आपको याद हो तो 17-5 नाम का section है, जहां पर कुछ SE procurement है, जिनका ITC denied है, आप ITC ले नहीं सकते, even if 16-1, 16-2 satisfy भी हो रहा हो अगर 17-5 वाली procurement कर रहे हो, वाँ ITC मिलेगा ही नहीं, 17-5 को याद कराने के लिए मैंने आपको एक simple learning skill दे रखी है, याद है, एक बार आपको वो chart दिखाई देता हूँ, click कर जाएगा आपको, ITC वाले chart में आजएगे, बिल्कुल lost में आजएगा न, हाँज, ये हमारी learning skill जो अमिताब बच्चन का एक बहुत ही famous dialogue है, उसकी उपर मैंने आपको ये याद कराया था, आज मेरे पास घर है, गाडी है, नौकर चाकर है, और तुमारे पास क्या है, बस यहाँपर dialogue को थोड़ा था change कर दिया था, तुमारे पास मा की जगा हमने कह दिया था, तुमारे गाड़ी, नौकर चाकर और माक आशिरवाद, घर के अंदर immovable properties related, जो works contract, service वगरा के, ITC denied है, उसे discuss किया था, गाड़ी के अंदर basically motor vehicle, vessel और aircraft related, जो ITC restriction है, उसकी बात करी थी, नौकर चाकर में employee related, जो भी हम procurement करते हैं, food and beverage, beauty services, health services, insurance services, leave travel concession वाली services, वो सारी हमने restrict कर रखी है और last में, माक आशिरवाद में हम बोलते थे, माक आशिरवाद क्योंकि free होता है, तो आपने कोई भी course अगर free sample के रूप में दिये हैं, gift के रूप में दिये हैं, destroy हो गए हैं, lost हो गए हैं, write off कर दिये हैं, तो उस से related ITC भी आपको नहीं मिलेगा, यह हमारा 17.5 था, अब इस हमें से controversy चल रही थी, controversy किस को लेकर है, companies को लेकर, आपको बता है, section number 135 of Companies Act, उसके अंदर कुछ companies को CSR करना जरूरी होता है, corporate social responsibility, वो criteria आप ज़्यादा अच्छे से जानते हो, मैं company लोग फड़ा कम पड़ा लिखा हूँ, मेरे जमाने में तो companies act 2013 नंग से आया भी नहीं था, मैं CA बना था, कुछ section applicable हुए थे, तो मुझे इतना अच्छे से नहीं आता 135, बट कुछ companies को अपने profits का 2% CSR पे खर्च करना होता है, यानि donation वगरा करनी होती है, कोई ने कोई समाज के लेकर काम करना होता है, अब यह company है, X Limited, इसने outward के अंदर कुछ भी CSR वाली activity करी, CSR वा की outward activity हो गई, और इसको करने के लिए उसने पीछे से कुछ input services लिए, कुछ input लिए, कुछ capital goods लिए, यानि you have procured certain goods and services, so that you can do CSR activity, अब हमारे department क्या कहता था, department कहता था, तुमारा काम तो क्या है, let's say यह X Limited coaching का का काम करती है, तो coaching में नीचे हो तो तुम education में फसाद होगे, let's say यह TV बेचती है, X Limited कहती थी, कि यह, sorry department कहता था, तुमारा काम TV बेचना है, अगर तुम CSR activity करने के लिए कोई goods and services ले रहे हो, इसका मतलब यह business purpose नहीं है, और business purpose नहीं है, तो 17 subsection 1 के अंदर हमने बोल रखा है, कि अगर को business purpose के लिए अपने procurement कर रही है, तो ITC नहीं मिलेगा, तो वो CSR को non business purpose बोलते थे, और वो कहते थे कि अगर business purpose के लिए तुमने procurement नहीं कर रखी, तो ITC deny करते थे, और हमारा argument क्या होता था, भाई अगर तुम्हें इंडिया के अंदर काम करना है as a company और तुमारे पर section 135 लगता ह आए company's act का, तो business करने के लिए तुम्हें CSR करना पड़ेगा, अगर तुम CSR नहीं करोगे तो company's act में default हो जाएगा, यानि बेशक मेरा काम TV बेचना है, बेशक मेरा काम किताबे बेचना है, बेशक मेरा काम telecom company है, मगर ये CSR भी मेरा business है, क्योंकि इसको ना किया तो company's act मु ये भी business purpose होता है, because it is a mandatory requirement, तो आप मुझे पहले सोच के बताओ, तो और मुझे कौन सा argument जादा अच्छा लग रहे है, department का argument कि CSR तो मारा काम नहीं है, या assessi का argument कि CSR भी हमारा business है, क्योंकि ये हमें mandatory करना है, obviously, काफी सारे courts ने assessi के favor में judgment दी, और उन्हेंने ITC allow कर दिया, उन्हेंने बोला, अगर CSR ना करें, तो इसके उपर Companies Act में default लग जाता है, default में जो भी होता होगा, मुझे नहीं बता है, उसके अंदर क्या होता है, penalty लगती है, या whatever, जितना याद है, कि director को अपनी report के अंदर disclosure देना पड़ता है, और CSR committee को reasons बताने पड़ते हैं, क्यों उ हमारा PO कह रहा है, sorry, court कह रहा है कि क्योंकि ये CSR activity ना करने से company law के अंदर negative consequences होते हैं, इसलिए ये ये भी एक business purpose है, इसलिए इन activities को करने के लिए जो आपने goodson services लिए हैं, उसका IDC मिलना चाहिए, और बहुत जगाओं पे CSR से related जो भी IDC है, उसे allow किया जा रहा था, अब department क मन तो था नहीं, मंगर वो court में हारे चले जा रहा था, तो department ने क्या किया, उन्होंने बोला, अभी लड़ाई किस बात क्यों हो रही है, कि CSR business purpose है या नहीं है, वो कह रहे हैं, छोड़ो business purpose है या नहीं है, हम इस ITC को 17.5 में ही मना गर देते हैं, 17.5 में तो भाई कोई चीज लिख दो, वहाँ देखते ही नहीं ना, आउटवर्ड business purpose है या नहीं है, क्या है, क्या है, क्या नहीं है, कुछ फैटरी नहीं करता महां तो, 17.5 में बोल दिया तो बोल दिया, काम खतम, तो सरकार का मन नहीं था ITC देने का उन चीजों से related है, जो CSR करने के लिए आप and used or intended to be used for CSR obligation under section 135, CSR activity को करने के लिए, जो भी आपने procurement करी goods and services का, उसका ITC restricted है, अब हमारा ये argument नहीं चलेगा, कि ये business purpose है, क्योंकि even if ये business purpose है, 17.5 में लिख दिया, तो ITC denied, बात खतम, जितनी judgments अभी तक आई हैं, जिसमें assessi को CSR activities का ITC मिल रहा था, क्योंकि उस महाँ पे court ने CSR को business purpose बोला था, अब future के लिए वो सारी judgments ये नाप लिकेबल हो गई, क्योंकि I agree CSR करना business purpose है, कंप्री लोंने करने के लिए बोल रखा है, बट still 17.5 ने बोल दिया, तो ITC क्या है, denied है, ठीक है बड़ा simple है, तो इसको diagramatically देख लो यहाँ पर, ये है, X limited, ये outward में कोई CSR activity कर रही है, let's say CSR activity के अंदर या क्या कर रही है, feeding of poor, लोगों को खाना खिलाती है, feeding of poor, और इस चीज़ को करने के लिए उसने कुछ भी goods और services लिए, तो ये जो goods and services लिए CSR activity को करने के लिए, they will be restricted in 17.5, इनका ITC नहीं मिलेगा, सर, अब आप इसको अपनी पुरानी learning skill में fit कहा करोगे, तो learning skill बदलने की जुरत नहीं है, learning skill अभी भी मेरी same चलेगी, आज हमारे पास घर है, गाड़ी है, नौकर चाकर है, तुमारे पास क्या है, माका अशिरवाद है, माका अशिरवाद free होता है, तो अब यहाँ पर मैं sample दिया, gift दिया, कि कोई goods आपने खरीदे थे, उन्हें write-off कर दिया, destroy हो गए, चोरी हो गए, उनका ITC denied है, वो तो पहले भी था, और माका अशिरवाद के अंदर, free will entry के अंदर, एक चीज़ और डाल देंगे हम यहाँ पर, कि अगर कोई भी CSR activity करने के लिए, आपने कोई भ का है, मगर ऐसा नहीं कि मुश्किल है, छोटी से entry है, आने के chances पूरे-पूरे हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं, next topic हमारा कौन सा है, that is, composition scheme, हाँ जी, तो next amendment हमारी composition scheme से related है, और ये भी again, कहीं न कहीं, amendment जो भी registration में पढ़के आए था न, उस से related है, क्या amendment है, आप सब को पता है, composition के अंदर दो तरह की schemes होती है, composition के अंदर एक होती है, 10-1 और 10-2 वाली scheme हमारी, जो basically goods वालों के उपर है, manufacturer, other than notified goods के manufacturer हो, किसी भी goods के trader हो, या restaurant service provider हो, साथ-साथ एक limit तक service दी जा सकती है, specified limit तक, और दूसरी scheme होती है, 10-2 वाली, ये scheme आम तोर पर पे प्योर service provider वाली होत तो concessional rate 5% है, जबकि यहाँ पर rate 6% होता है, यहाँ पर अगर आपको composition scheme के अंदर आना है, तो आपकी aggregate turnover, immediately preceding financial year में, 1.5 गरोड या उससे कम होनी चाहिए, और 8 states ऐसी है, जहाँ पर 1.5 गरोड की limit नहीं है, हमारी limit कितनी है, 75 लाग है, यहाँ पर आपको आने के लिए, आप आपको क्या issue करना पड़ता है, bill of supply, और इस bill of supply के उपर आप concessional rate of tax जो है, वो आपने customer से charge नहीं कर सकते, इंच और आपको जो tax है, अपनी pocket से pay करना पड़ता है, अब यह सारी तो मैंने आपको background knowledge दी, दोनों के अंदर कुछ disqualifications है, अगर आपने ये activity करी, तो आपको दोन कोई भी non-taxable supply कर देते हो, basically alcoholic liquor या फिर petroleum products बेज देते हो, तीसरी चीज, अगर आपकी aggregate turnover, डेड़ करोड से जादा, पचातर लाग से जादा, और यहाँ पर बात करूं तो पचास लाग से जादा हो जाती है, अगले दिन से deemed exit, इस case के अंदर बोलू, तो आपकी जो services other than restaurant है वो जो भी specified limit है, 10% of the turnover in the immediately preceding year, या 5 लाग रुमे, whichever is higher, उससे जादा हो जाती है तो, और यही पर ही एक disqualification है, that अगर आप composition dealer हो, तो आप कोई भी goods या services, ECO के थुरू नहीं दे सकते, the moment आपने ECO के थुरू कोई भी transaction करी, electronic commerce operator जो की TCS collect करने के लिए liable होता है, तो आप य composition scheme के लिए ineligible हो जाओगे, और अभी थोड़ी दर पहले इसी lecture के दर आपने पढ़ा था, पहले goods वालों के एक लिए, registration भी mandatory होती थी, अब registration से उनको बाहर कर दिया, subject to certain condition, अब यहाँ पर अगर आप धिया से देखिए, पहले क्या होता था, goods as well as services, दोनों में से कुछ भी अपने ECO के थरू दिया, तो आप disqualified, अब क्या हुआ है, goods वाले को delete कर दिया है, disqualification में आप सिर्फ service का जिकर है, इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप एक composition dealer हो, और आप ECO के थरू goods supply करते हो, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कर सकते हो, आप composition के लिए disqualified नहीं माने जाओगे But please take care, for some reason, I don't know the logic behind it, क्योंकि अगर आपने registration में goods और service दोनों के लिए exception करी है, यहाँ पर भी दोनों के लिए exception होनी चाहिए, but यह exception composition में अभी सिर्फ goods वालों के लिए create करी है, goods वाले composition में रह कर भी ECO के थरू goods supply कर सकते हैं, but service अगर आपने ECO के थरू सप्लाई करी, पहल not allowed to supply any goods or services through ECO, now the restriction is, I am not allowed to supply services through ECO, but as regard goods, में composition dealer हो कर भी goods और आपने गार सकता हू, this is the very small amendment, but I believe in important amendment, as per the amendment, supplying goods through ECO, whose लाए अगर टों अपने जगा तो सेकते हैं, but I believe in important amendment, as per the amendment, supplying goods through ECO, whose लाप to collect ECO, would not make the composition dealer disqualified, however, composition dealer is still not required to supply, still not allowed to supply, any services through ECO, अगर services through ECO दोगे, जो कि आपका TCS collect करने के लिए लाइबल है, तो आप पहले भी disqualified होते थे, आज भी disqualified होते हैं, बहुती छोटी amendment है, अच्छा, इसी lecture के अंदर मैंने आपको बोला था, ECO को लेकर, Amazon Flipkart वगरा को लेकर, एक circular आया, वो क्यों, पहले मैंने उस circular का कौन सा प पर, जो कि unregistered है, service वाला भी हो सकता है, और goods के case में भी अब unregistered हो सकता है, तो उस case के अंदर, तुमें ensure करना है, कि उसने enrollment ID ले रखी है, आपने ensure करना है, कि वो interested supply करे, आपने ensure करना है, उसका TCS collect नहीं करना, और उसकी फिर भी आपको reporting करनी है, GSTR 8 के अंदर, वो अलग बात है, उस reporting से सामने वाले का e-cash ledger कोई update नहीं होने वाला, बढ़ हाँ, सामने वाले की aggregate turnover का idea मिलता रहेगा, पहली CBSE circular तो ECO के लिए था, for those who are unregistered and selling goods, supplying goods through their portal, अब अगली clarification नहीं किसके लिए लाई, हमने बोला, ECO को, अगर जो इनसान, तुमारे through goods की supply कर रहा है, क्य बात है, disqualified हो जाएगा, बट क्या अब वो ECO के through goods supply कर सकता है, अब ECO की क्या obligations है, उसके लिए circular आया, अब ECO की क्या obligation होएगी, पहली बात, अगर आप composition हो, तो आपको कोई enrollment number लेना है, नहीं, क्योंकि आपके बास तो already GST होगा, enrollment number लेना ही नहीं, दूसरी चीज, क्या आप interest rate supply कर सकते हो, obviously बात नहीं, क्योंकि composition वालों को तो वैसी condition होती है, उन्हें क्या करना होता है, interested, तो ECO insure करेगा, composition वाला interest rate supply करे, ECO insure करेगा कि उसके पास GSTन है, जो composition dealer उसके portal goods बेच रहा है, अगला सवाल, क्या यहाँ पर, अगर 1 लाग के goods supply करे, यहाँ पर composition को tax कितना पे करना है, 1% goods के case में, और restaurant service की में बात ही नहीं करना है, यहाँ पर, यहाँ पर 1%, 0.5% CGST, 0.5% SGST, और TCS का rate भी मजे की बात है, कितना होता है, 1%, तो ECO से पूछा गया, ECO ने पूछा, department से, क्या मुझे यहाँ पर भी TCS 1% पे collect करना है, क्योंकि अगर यह composition ना होता, ECO 1% TCS collect करता, it makes sense, 18% में से 1% collect करके दे रहे, मगर यहाँ पर मजे की बात समझ रहे हो, इसको tax भी कितना पे करना है, अपनी quarter की जो भी state turnover होएगी, उसका 1%, यानि यह invoice पे indirectly 1% ही होगा, आप customer से bill of supply में charge नहीं कर सकते, but ultimately तो 1% पे करना है, तो ECO ने पूछा, क्या मुझे अभी भी इसका TCS collect करना है, department ने बोला yes, और rate भी same है 1%, तो ECO के लिए ध्यान दे न, जो ECO 52 के अंदर TCS collect करने वाला है, अगर उसका person जो supply कर रहा है, वो unregistered है, तो वो TCS collect नहीं करेगा, GSTR 8 में reporting फिर भी करेगा, अगर उसका जो supplier है, वो registered है, और registered में normally registered है, वो TCS भी collect क करेगा 1%, और GSTR 8 में भी reporting करेगा, और same way में, अगर उसका supplier registered है, और composition वाला है, तो यहाँ पर भी उनने बोला, tension क्या ले न, TCS collect करो, तुम वैसे जैसे GSTR 8 में अगले मेने की 10 तारीक तक reporting करनी है, करो, और इस reporting के basis पर, हम composition dealer का e-cash ledger क्या अगर देंगे, अपडेट कर दें है, चाहे वो normally registered है, चाहे वो composition वाला है, ECO को कोई फरक नहीं पड़ता, वो दोनों ही case में 1% का TCS collect करेगा, 0.5% CGST, 0.5% SGST, और दोनों ही cases के अंदर वो क्या करेगा, GSTR 8 के अंदर reporting करेगा, और दोनों ही cases में, वो जो registered supplier है, उसके e-cash ledger में पैसे आ जाएंगे, हाँ, ECO shall not allow any interest rate supply, क्योंकि composition वाले को interest rate करनी allowed ही नहीं होती, ECO यहाँ पर भी TCS collect करेगा, और यहाँ पर लिख लो, rate of TCS will be 1% only, यहाँ पर भी जो TCS का rate 1% ही होगा, कोई अलग से concessional TCS का rate नहीं बताया, यह इसलिए है, क्योंकि अगर normal dealer होते हैं, तो शायद 5, 12, 18, 28 का tax pay करना हो होता, TCS 1% होता, यहाँ पर tax भी कितना पे करना है, 1% और TCS भी कितना है, 1% और आखरी चीज़, ECO यहाँ पर detail furnish करेगा, GSTR 8 में, और यहाँ लिखा नहीं है, मैं लिख देता हूँ, this TCS will be reflected on common portal of composition वाला supplier, जो composition supplier ECO के तरूँ supply कर रहा है, उसके common portal पे आएगा, and will go to his e-cash ledger after validation, जैसे कोई भी इनसान उसे validate करता है, और वो फिर e-cash ledger में चला जाता है, just like that, यहाँ पर भी same-to-same होगा, छीगा जी, composition को लेकर छोटी सी amendment, but I think important है, क्योंकि वो restriction, बहुत बार exam में वैसी पूची जाती थी, अब वो restriction delete हो गई है, again I would want to say, अगर यह services दे रहे हैं, इसी होगे थ्रू, तो disqualified हो जाएंगे, next है, invoicing of की serrelated amendment, यहाँ पर जो amendment है, again पहला concept है, वो है e-invoicing के अंदर, e-invoicing आपको याद होगा, rule 48, sub rule 4, अगर आप e-invoicing के procedure के अंदर cover हो रहे हो, applicability अभी discuss करते हैं, अगर आप इस rule के अंदर cover हो रहे हो, तो आपको अपने invoice को, पहले INV01 के अंदर IRP पे, IRP बोले तो invoice registration portal वहाँ पे upload करना पड़ेगा, वो यहाँ पर validation check करके, आपको, आपकी invoice पे QR code लगा देगा, साथ-साथ IRP उस पे sign कर देगा, और उसको एक unique number देगा, जिसे बोलते है, IRN, invoice registration number, जो कि 64 digit का होता है, यह invoice, जिसके उपर IRP ने sign कर दिया, QR code लगा दिया, और एक unique IRN देदिया, invoice registration number देदिया, इसे प्यार से क्या बोलते है, e-invicing, e-invicing आज की रेट में सब पे आप लेकेबल नहीं है, पहली बात तो यह सिर्फ और सिर्फ B2B invoices पर होती है, B2C पर नहीं होती, B2C में अगर मैं बात करूँ, सिर्फ और सिर्फ export एक ऐसा B2C है, जिसके उपर e-invicing procedure लगता है, otherwise B2B invoicing और export invoices पर यह procedure लगता है, दूसरी चीज़, अगर आप debit not, credit not issue करते हो B2B के अंदर और export के अंदर, उन पे भी यह e-invicing procedure mandatory है, अगर आपने यह e-invicing procedure नहीं करा, तो आपने जो भी invoice generate करा है, वो invalid invoice है, मैंने आपको थोड़ा rule यात करा दिया, अब इसके अंदर applicability किसके उपर थी, applicability थी उन लोगों के उपर, जिनकी aggregate turnover, किसी भी financial year में starting from 1718, till immediately preceding financial year, 10 करोड रुपे से जादा है, प्लीज टेक के रहे हैं, आपने 10 करोड की limit, immediately preceding financial year में करने देखनी, कोई भी preceding financial year, starting from 1718, and till immediately preceding financial year, limit threshold limit कितनी थी, 10 करोड की, 10 करोड से जादा वालों लोगों को ही e-invicing करनी mandatory है, कुछ लोग 10 करोड से जादा होने के बावजूद, उनको हमने e-invicing से बाहर कर रखा है, जैसे कि SEZ unit को बाहर कर रखा था, transportation of passenger करने वाले लोगो को GTA को बाहर कर रखा था, bank and financial institution को बाहर कर रखा था, OIDA, sorry, government department वगर को बाहर कर रखा था, वो exceptions तो है, मैं उनकी retail में नहीं जा रहा, amendment क्या आई है, बहुत ही चोटी amendment आई है, हर बार, हर दो attempt बाद आई जाती है, जो threshold limit है, जब शुरवात हुई थी, 500 करोड से हुई थी, 500 करोड के बाद 200 करोड हुई, फिर 100CR हुई, फिर 50CR हुई, फिर 20CR हुई, फिर 10 करोड हुई, और अब कितनी हो गई है, 5 करोड, बहुत ही छोटी amendment, बट इसके उपर question पूछा जा सकता है, क्योंकि, e-invoicing के उपर हर एक दो attempt बाद वैसी question आ रहा है, तो अब बस 10 करोड की limit क जाएगा limit कितनी हाद रखनी है, 5 करोड, अगर आपकी aggregate turnover 17-18 से लेकर immediate preceding financial year तक, किसी भी financial year में 5 करोड से जाधा है, तो e-invoicing procedure आप पे applicable होगा, आपको पूरा procedure करना पड़ेगा, IRP पे register करना पड़ेगा, आपकी invoice पे IRN आएगा, तभी आपका invoice valid होगा, और ये procedure सिर्फ औ उनके debit or credit note पे apply होगा, बाकी B2C पे ये apply, simple amendment, एक clarification भी आई है, as I said, अभी मुझे जल्दे से बताओ, e-invoicing procedure कब लग रहा है, e-invoicing लग रहा है, जब B2B invoice है, B2B का उनलब क्या होता है, मैं भी registered हूँ, और मेरा जो recipient है, वो भी क्या है, registered है, इसी को B2B invoice बोलते है, अब इ entities ऐसी होती है, जिनको वैसे तो registration ने लेनी होती, जो सिर्फ और सिर्फ section 51 में TDS काटने के लिए registration लेते हैं, अब TDS का provision, till November 23 तक, section 51 हमारे syllabus में नहीं था, इस बार से syllabus में आ गया है, इसी वीडियो के अंदर, transition के अंदर आ गया, आपको मिल जाएगा, जो TDS का topic है, महां detail में discuss कर रख है, बट November 23 वाले बच्चों को भी registration requirements हम जाने के लिए में आपको बताना हो था, TDS हमारे देश, GST के अंदर, हर recipient को TDS नहीं काटना होता, अगर मैंने आपको supply करिया, आप मेरा TDS नहीं काटते, आज की rate में TDS सिर्फ और सिर्फ government department, PSUs, local authority, government की कोई authorities, इनी के उपर applicable है, और आगे detail में जब आप पढ़ोगे, तो इन पे भी conditions है, अगर इनको जो contract में ये supply ले रहे हैं, procurement कर रहे हैं, वो धाई लाग से जादा है, तभी इनको TDS काटना है, सेक्टा सेक्टा, वो सारी conditions मैं repeat नहीं कर रहा, वो आगे transition वाली वीडियो के अंदर में ने cover कर रहा ह है, बट आपको इतना पता होना चाहिए, कुछ लोगों को, वैसे तो registration नहीं लेनी होती, government department वगरा हो सकता हो, कोई supply ना करते हो, वाला, free में काम करते हो, तो supply नहीं है, यह हो सकता है, उनकी outward पूरी की पूरी exempt हो, वैसे हुने registration लेने की जुरुत नहीं थी, बट उन्होंने अपने suppliers का TDS काटने के लिए, section 51 में registration ली, और आप transition वाली जब chapter पढ़ोगे, तो आप महाँ पर देखोगे, इनको TDS काटने के लिए GSTN भी अलग मिलता है, यानि अगर यह अपनी liability के लिए registered होते, तो अपनी liability के लिए GSTN अलग होता है, और TDS के लिए GSTN अलग होता है, Similarly, GST के अंदर TDS काटने वाला GSTN और normal GSTN अलग होता है, मैं यह कहा रहूँ, इनके पास normal GSTN तो है ही नहीं, क्योंकि वैसे तो यह tax pay करते ही नहीं, या not reliable, बट TDS काटने के लिए, उनने TDS वाला GSTN ले रखा है, तो सवाल यह पूछा गया, अगर कोई registered supplier है, वो किसी government department वगरा को supply करता है, और वो government department TDS purpose के लिए तो registered है, बट वैसे registered नहीं है, they are registered solely for the purpose of TDS, तो क्या यहाँ पर भी e-invoicing आएगी या नहीं आएगी, that is the question that was posted to CBIC, I repeat the question, उनने बोला, e-invoicing का procedure B2B में आता है, B2B का मतलब जब आपका recipient registered हो, अगर मेरा recipient कोई government department, PSEO, local authority या government authority है, जो वैसे तो GST में अपना tax pay करने के लिए registered नहीं है, जिसने सिर्फ और सिर्फ section 51 में TDS काटने के लिए registration ले रखी है, क्या ऐसे इंसान को जब हम supply करेंगे, उसे भी B2B मानें, और वहाँ पर भी e-invoicing करें, CBIC ने बोला, yes, उसे भी e-invoicing करो, हर जगा हम इनके लिए exception क्र इनके लिए exception है, for example, अगर GTA services इनको दे, who have taken solely for the purpose of TDS, ऐसी GTA वालों को हमने exempt कर रखा है, ऐसी security services का जब reverse charge पड़ोगे, वहाँ पर इन लोगों के लिए exception क्रेट कर रखी है, बट हर जगा नहीं है, तो यहाँ पर CBIC ने बोला, क्योंकि हमने लिख के कोई अलग से चीज नहीं बोल रखी, तो उस case के अंदर, इफ आपका recipient, government, department, establishment, agency, local authority, PSU है, जो सिर्फ और सिर्फ, solely का मतलब क्या है, सिर्फ TDS के लिए registered है, otherwise अपनी liability के लिए registered नहीं है, solely का मतलब, means, अपनी खुद की, अपनी खुद की output tax liability के लिए not registered, अपनी खुद की output liability के लिए registered नहीं है, सिर्फ TDS purpose के लिए registered, ऐसे लोगों के case में, क्या उनको भी registered माना जाएगा, येस, और उनके case में भी e-invoicing आएगी applicable, मतलब यह आए उनकी बात नहीं कर रहा है, वो as a supplier की बात नहीं कर रहा, as a supplier तो जब वो अपनी output supply कर रहे हैं, वो unregistered है, मगर जब वो services receive करेंगे, मतलब मैं अगर एक person हो और मैं government department को कोई supply दे रहा हूँ, और वो government department tedious purpose के लिए registered है, तो मैं उसे B2B supply मानूँगा, वहाँ पे e-invoicing का procedure लाऊँगा, obvious सी बात है, मेरी खुद की aggregate turnover पांच करोड से जादा होनी चाहिए, और मैं exceptions में fall नहीं कर रहा हूँ, ये तो it goes without उसी, ठीक है, तो e-invoicing में एक amendment है, एक clarification है, that's it, let's go further, अगला topic हमारा है, वो किस सरे लिटेड है, payment of tax सरे लिटेड है, section 50 के अंदर आपको पता है, basically interest का section है, interest जो GST के अंदर at the rate of 18% होता है, वो section 50 में लगता है, इसके अंदर दो subsection relevant होते हैं, एक 51 होता है, एक 53 होता है, 50 subsection 1 बात करता है, अगर हमारी output tax liability हमने कम पे कर दी, बाद में पे कर दी, हमने पहले कम पे कर रखी दी, बाद में shortfall को पे किया, या हमने अपने return ही फाइल नहीं करी, तो automatically हमारे payment of tax भी delayed हो गई, तो simple बाशन में बोलू, जो delayed payment of tax है, उसके उपर 50 subsection 1 की बात करता है, कुछ cases में gross tax liability की open interest लगाता है, कुछ cases में net tax liability की बात करता है, इसके अंदर amendment नहीं आए तो इसकी detail discussion नहीं कर रहा है, 50 subsection 3 last year आया था, उसके अंदर हमने क्या बोला, अगर आपने कोई भी ITC avail कर लिया और बाद में पता वो आपने wrongly avail किया है, wrongly avail मतलब section 16 की कोई condition satisfy नहीं हो रही थी, 17.5 में restricted था, फिर भी आपने claim कर लिया, या फिर GSTR 2B के अंदर नहीं आ रहा था, फिर भी आपने claim कर लिया, आपका उस invoice नहीं था, फिर भी आपने claim कर लिया, अगर वो wrongly availed भी है, और wrongly availed के साथ साथ utilize भी हो गया है, अगर वो अभी तक utilize नहीं हुआ, वो आपके e-credit ledger के अंदर पड़ा हुआ है, तो उस case में interest नहीं लगेगा, only and only when it is wrongly availed and utilized, then only interest will apply, फिर आपने बोला interest कितना लगेगा, interest लग रहा है, 18% वाला ही, मगर कब से कब तक लग रहा है, तो इन्होंने बोला date of utilization, जिस दिन आपका वो ITC utilize हुआ है, वहाँ से लेकर जिस दिन आपने ITC को reverse किया है, ITC को reverse करने के बारे मैं आपको मफदाता ही हूँ, GSTR 3B के अंदर, एक अलग से column होता है, ITC reverse करने के लिए, आप उसके अंदर ITC को reversal कर सकते हैं, wrongly availed को, या अगर आपने अलड़ी उस ITC को use कर रखा है, तो उतने amount को आपको liability के अंदर add कर देना होता है, उस liability को pay करने के लि ITC, आपका interest, date of availments नहीं लगेगा, कापसे लगेगा, date of utilization से, जब तक आपने ITC reverse किया, अब date of utilization का मानी जाएगी, इसके लिए, इस section ने deeming fiction create करी थी, और उसने बोला था, जिस दिन भी आपका e-credit ledger का balance, आपका e-credit ledger का balance, कम हो जाएगा as compared to the wrongly availed ITC, मेरा wrongly availed ITC कितना था एक लाख रुपे का, अगर मेरा एक लाख रुपे से कम e-credit ledger का balance हो जाएगा, जितना e-credit ledger का balance एक लाख रुपे से कम होगा, to that extent हम utilization माल लेंगे, example group में लेते हैं, माल लो, April 2023 के अंदर मैंने ITC ले लिया एक लाख रुपे का, April 2023 की GSTR 3B, ITC को GSTR 3B में लेते हैं न, इसको file किया मैंने let's say 18 May 2023 को, 20 में हमारी last date होती है, 18 May को GSTR 3B file हुई और इसके अंदर ये ITC क्या हो गया, avail, avail नहीं करना था, wrongly avail कर लिया मैंने, इसके बाद May की return file होई होएगी, June की return file होई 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 होई, July की return file होई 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 and so on, May की return let us suppose GSTR 3B, May की file होई, let's say 20 June late होती है न, 14 June को file होई, June की जो GSTR 3B है, let's say वो file होई, 25 July को, date late कर दिया, late fees के साथ सथ कर दी, और 15 July है, ये let's say हमने 20 अगस्त करनी थी, 18 August को हमने file कर दी, तो अब ITC wrongly avail तो इसी दिन हो गया, बट ध्यान देना हमारा interest date of availment से नहीं लगेगा, कब से लगेगा date of utilization, utilization के लिए हम क्या करेंगे, मे के महीने में जब GSTR 3B, मे के महीने की GSTR 3B, यानि की June में जब file कर रहे हैं, चेक करेंगे इसके अंदर e-credit ledger का outstanding balance, outstanding बोले तो, सारा क adjustment बगरा करने के बाद, utilization करने के बाद, इसका outstanding balance कितना है, let's say इसका outstanding balance 1,60,000 रुपे है, तो please take care, क्योंकि हमारा wrongly availed 1,00,000 था और अभी e-credit ledger का balance 1,60,000 है, तो अभी हम मान के चलेंगे, अभी वो wrongly availed है, but utilize नहीं हुआ, deeming fiction है, sir ये कैसे मानने की, ये यही वाला credit पड़ा है, deeming fiction create कर रखी है, उन्होंना बोला, as long as e-credit ledger का outstanding balance है, वो 1,00,000 रुमे के wrongly availed ITC से जादा है, तो हम मान के चलेंगे, उसी utilize नहीं किया, utilize नहीं किया, तो कभी या interest लगेगा, दा answer is no, let's say June की जब 3B फाइल करी 25 ज 30,000 का ITC utilize हो गया है, क्योंकि हमारा e-credit ledger का balance, 1,00,000 रुमे के मुकाबले कम हो गया, 30,000 रुमे कम हो गया, तो 30,000 रुमे का utilization मान लिया जाएगा, अब date of utilization क्या मानेंगे, तो law कहता है, 50,000 3 कहता है, जिस भी return के अंदर आपका e-credit ledger का balance कम हुआ है, उसकी utilization मानी जाएगी जिस दिन वो 3B file करी, actual date या फिर due date, whichever is earlier, जार चेक करो, जून की हमने return फाइल कप करी, 25 जुलाई को, फाइल कप करने थी, 20 जुलाई को, तो actual date या due date, whichever is earlier, तो answer is 20 जुलाई, तो हम 20 जुलाई से 30,000 रुबे के उपर 18% का interest लगाएंगे, और कब तक लगाएंगे, जिस दिन 16 December 2023 वाले दिन file करी, इस दिन मैंने ITC का reversal किया, तो मेरा 30,000 का interest चालू होगा from the date of utilization, यानि 20 जुलाई से, और ये interest कब तक चलेगा, 16 December जब तक मैंने reversal किया, 18% का interest है, divide by 366 करना मत भूलना, इस बार का leap year है, और ये लगेगा 30,000 की utilization पे, ज्यान देना अभी 30,000 की utilization हुई है, 70,000 अभी भी utilize नहीं हुआ, फिर July 23 के अंदर, जिसकी return 18 अंगस का file हुई है, let's say e-credit ledger का outstanding balance 0 हो गया, जैसे e-credit ledger का balance 0 हुआ, तो आप बताएगे कितना utilize हो गया, remaining भी हम मान के चलेंगे, जो remaining 70,000 है वो utilize हो गया, और 70,000 की utilization date क्या मानी जाएगी, please take care, July की return के अंदर 18 July 2023 को मैं मान लूँगा, 70,000 utilize हो गया, इस 70,000 पे 18% का interest लगेगा, 18 July से लेकर, जिस दिन तक reversal किया, 16 December तक, so this was the provision, date of utilization, जिस दिन आपका e-credit ledger का balance, wrongly availed ITC के मुकाबले कम हो जाता है, Sir, ये तो आपने revise करा दिया, इसमें नया क्या है, नया इसमें ये है, कि CBIC से ये पूछा गया, कि let us suppose, उपर वाले example में, मैंने 120,000 का ITC जो wrongly availed की है, ITC भी तो अलग-अलग तरा के होते हैं न, IGST का ITC हो सकता है, CGST का हो सकता है, SGST का हो सकता है, तो CBIC से तो पूछा, एक बार के लिए मान के चलो, आपने wrongly availed ITC जो है, 120,000 का, जून 2023 की return के अंदर ले लिया, जून 2023 की return मान ले तो मैंने 18 जुलाई 2023 को फाइल किया, इसमें 120,000 का, IGST का ITC wrongly availed है, अब क्या करोगे, जुलाई की return चेक करोगे, जुलाई की return 19 अगस्त 2023 क August की return चेक करोगे, मान लो मैंने फाइल करी, 25 September 2023 को, इनके अंदर हम चेक करेंगे, e-credit ledger का closing balance कितना है, और अगर वो closing balance एक लाग भी से ज़र से ज़ादा हुआ, तो मतलब अभी तक ही utilize नहीं हुआ, एक लाग भी ज़र से कम हुआ, तो जितना भी कम है, हम मान लेंगे to the extent utilization है, बट doubt ये पूछा गया CBIC से, जब आप e-credit ledger का balance चेक करते हो, तो उस balance में तो CGST का ITCB होता है, SGST का ITCB होता है, और CESC का ITCB हो सकता है, अब आप समझ के होगे CBIC से क्या पूछा गया, CBIC से ये पूछा कि जब मैं e-credit ledger का balance देखूंगा, मान लो मेरे CGST के अंदर 50, 50,000 रुपे है, SGST के अंदर 50,000 रुपे है, IGST के अंदर 40,000 रुपे है, और CESC के अंदर 60,000 रुपे है, टोटल कितना हो गया, 2,00,000 का balance हो गया, अब अगर आप ध्यान से देखो, एक viewpoint ये बन सकता है, कि हमने IGST का ITC रॉंगल लिया था, और IGST का ITC तो 40,000 रह गया, तो ए एक viewpoint ये आया, कि एक बीस माइनस 40, 80,000 को ये बन लेते हैं, क्योंकि, एक रेट लेजर का total balance बेशक 2,00,000 हो, बट हम तो IGST का ITC देखेंगे, balance के अंदर, क्योंकि हमारा wrongly availed ITC क्या था, IGST का था, और दूसरा viewpoint ये जाता है, कि सिर्फ IGST को नहीं देखेंगे, हम total balance को देखे यानि total balance अभी भी 2,00,000 है, जो की 1,20,000 से जादा है, तो to that extent हम मान के चलेंगे, हमारा utilization बिलकुल भी, this was the question that was posted before CBIC, that if you have wrongly availed the ITC of IGST, then while checking की वो utilize हुआ है या नहीं, और while applying the interest, कितने amount पे, हमें we have to see the total balance in the e-credit ledger, जिसमें CGST, SGST, IGST और even तक की CES सब का credit आएगा, या हमें सिर्फ और सिर्फ IGST का देना है, अब CBIC ने क्या बोला, बड़ा simple clarification दू, CBIC ने बोला, IGST की liability को pay करने के लिए CGST का credit भी use हो सकता है, SGST का भी हो सकता है, IGST का credit भी use हो सकता है, IGST की liability एक ऐसी liability है, जो किसी भी credit से use हो होता है, CES को देखने की जुरुत ही क्या है, CES के इंदर balance पड़ा भी होगा, तो भी वो use तो हो नहीं सकता, IGST के liability से, IGST के liability CGST से भी pay हो सकती है, SGST से भी हो सकती है, SGST से तो CBI इसे ने clarify किया, आपको total देखना है, बड total में CES को मत consider करना, तो मैं e credit लेजर मान के पचास-पचास और कितना हो गया, 1,40,000, wrongly available IITC कितना था, 1,20,000, final answer मेरा यह होगा, अभी भी कोई utilization नहीं गी, तो आप से इस बार, 50 subsection 3 तो वैसे ही important था, क्योंकि पिछली बाला amendment आई थी, इस पे बहुत बड़ी है question बन सकता है, इस clarification की वज़ा से तो ये topic और अच्छा question में बन सकता है, क्योंकि अब वो confuse करने के लिए क्या करेगा, वो कहेगा IGST का balance तो कम हो गया है, मगर total balance जादा है, तो आपको please take care, total balance देखना है, utilization वाले provision को अब लाई करते हैं समय, और total में CGST, SGST, UTGST और IGST देखना है, CES को consider नहीं करना, this is the CBSE clarification, let us understand it with the help of an example, पहले background knowledge के इंदर मैंने पूरा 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 प्रोविजन फिर से repeat कर दिया, जो मैंने आपको अभी समझाया, या आप रीड कर सकते हो, circular हमने issue क्या था, issue number one, in case of wrong available of IGST, credit and reversal thereof, for the calculation of interest, यह जो section है, 50 subsection 3 होता है, बड़ जो procedure है न सारा, वो rule 88B में दे रखा है, तो मैं 50 subsection 3 बोलता हू rule number मैंने आपको याद नहीं करा रखा, बट यहाँ पर circular में reference था, तो मैंने आपको बता दिया, 88B कोई नया rule नहीं है, वही procedure जो हमने 50 subsection 3 में पढ़ा था, date of utilization वेगारा, वो 88B में दे रखा है, whether the balance of ITC in e-credit ledger under the IGST only needs to be considered, या the total ITC which includes IGST का balance, CGST और SGST का balance, इनका total has to be considered, तो answer क्या दिया है उन्होंने, उन्होंने बोला, since ITC in the e-credit ledger under any head can be used for payment of IGST, IGST के liability pay करने के लिए कोई भी credit यूज हो सकता है, according to CV नहीं से बोला, तीनों का total consider किया जाएगा when you are determining utilization, और साथ साथ मैं आपको issue number 2 भी बढ़ा जाता हूं, फिर illustration देख लेते हैं, issue number 2, अगर CES का credit ह है e-credit ledger के अंदर, क्या उसे consider किया जाएगा, उन्होंने बोला, compensation CES का credit, सिर्फ compensation CES की payment के लिए use हो सकता है, IGST liability को pay करने के लिए use ही नहीं हो सकता, accordingly CES को हम consider नहीं करेंगे, it cannot be taken into account, आगे जड़ा, एक question करते हैं, बड़ी आसा question मना रख है मैंने, let's start, suppose in January 2024, January 2024 में संचि तो wrongly availed ITC, 1,20,000 और 1,20,000 कौन सा, IGST का credit मैंने wrongly avail कर लिया, works contract service में, sir आपको इतना नहीं पता, works contract service का ITC नहीं मिलता, 17,500 के अंदर, अरे यार उसमें condition होती है न कि construction के लिए रहो works contract, तब नहीं मिलता, और construction में ही होता है कि subject to the fact that आपने उस खर्चे को capitalize किया या नहीं, त यसी मैंने capitalize किया, वो works contract for the construction of immoral property हो गया, और उसका ITC deny हो गया, तो basically मैंने wrongfully ITC ले लिया कितना, 1,20,000 का, कब लिया January की return में, January की return फाइल कब करी, 18 February, तो मैं availment की date क्या मान के चलूँगा, 18 February, but please take care, interest date of availment से नहीं निकाला जाता, date of utilization से निकाला जाता है, On realizing his mistake, Sanchit reverse the ITC in the GSTR 3B of July, जो की 17 August को, reversal मैंने कब कर दिया, 17 August 2024, यानि July के return के अंदर, this is the period जहां तक interest लगेगा, so I know interest तो 17-8 तक लगेगा, जब मैंने ITC reverse किया है, but कब से लगेगा, ये देखना है, ये date of availment है, हमें देखनी है, date of utilization, calculate the interest if the opening balance is as under, January की return, तो मैंने बताई द closing balance कितना है, file तो 18 को करी थी, मैंने जब ये wrongly availed ITC लिया था January में, e-credit ledger कितना था मेरा closing balance, 4,00,00, और उसका split up देखो कितना था, IGST 180, CGST 110, मुझे split up देखनी की जुरुत नहीं, मुझे क्या देखना है, total, क्योंकि total 1,00,20,000 से जादा था, तो मैं ये मान के चलूंगा, अ utilize नहीं हुआ, अभी date of utilization नहीं है, February की return 16 March को file करी, due date होती है 20 March वैसे, मैं मान के चलूंगा, अब QRMP वाले नहीं हूँ, 1,80,000, और अगर आप देखोगे, IGST के liability nail हो गई है, तो अगर ये circular ना होता, तो एक viewpoint आ जाता, कि देखो, IGST के liability nail हो गई है, तो utilize माल लो, मगर इस circular में clarify कर दिया, हमें सिर्फ IGST नहीं देखना, हमें total देखना है, और क्योंकि total 1,20,000 से जादा है, तो अभी भी it is not utilized, अभी भी को interest नहीं चलेगा, आगे बढ़ते हैं, March की return 25 April को file करी, please take care, हमारी due date क्या होती है, file तो 25 को करी, due date होती है, 20 April 2024, इस दिन e-creditor ledger का balance 1,00,000,000 हो गय per my definition, 20,000 रुपे का ITC क्या हो गया, utilize हो गया, और इस 20,000 की utilization date क्या मानी जाएगी, March की return में हुआ, actual date या due date, the answer is due date, 20 April 2024 वाले दिन, मैं इसको utilize मानूंगा, तो interest चालू हो जाएगा मेरा, 20,000 into 20 April के बाद, 21 April से 17 अगस्त, divided by 366 days into 18%, चिका जी, 1,20,000 में से अभी 20,000 रुपे का utilize हो गया, आगे बढ़ते हैं, फिर, April की return आई, April की return 15 में को file करी, due rate हमारी 20 में होती है, total credit balance कितना आ गया, 40, IGST तो पहले nail हो गया था, CGST, SGST मिला कर 40 हो गया, मेरे को total देखना है, मुझे individually नहीं देखना, total balance मेरा पहले 1,00,000 तक आ गया था, अब 40 पे हो गया, total कितना 21,000 से कम हो गया, total मेरा 80,000 एक तरह से कम हो गया, बढ़ रुको, 20 तो पहले utilize मान लिया था ना, तो इस दिन मानूंगा, 60,000 more utilized, समझ में आया, total utilize कितना हो गया अब मेरा, 1,00,000 से 40,000 का difference, total 80 हो गया, बढ़ 20 को तो पहले utilize मान लिया था, क्योंकि पहले हमारा 20,000, 1,00,000 हो गया था न, balance 20,000 कम हो गया था, तो 20 already utilized है, अब मैं मानूंगा, extra कितना utilize हुआ है, 60,000, और किस दिन हुआ है, due date, या फिर actual date, whichever is earlier, दा answer is 15 में, तो 16 में से 60,000 के उपर, वहां से लेकर 17 अगस्तक, divided by 366 into 18%, और last में, जून की return के अंदर nil हो गया, nil मतलब, जो remaining है, मेरा remaining कितना बचा था, एक बीस माइनस 20 माइनस 60, कितना बचा था, 40,000, remaining 40,000 भी मैं क्या मालनूंगा, utilize हो गया है, utilize कब हुआ है, due date है, actual date, whichever is earlier, मेरी actual date तो 28, due date हो गई 20 जुलाई, तो 21 जुलाई से 17 अगस, divide by 366 into 18%, बाकी 40,000 भी क्या हो गया, utilize हो गया, आर भी एकलियर यहां पर, चिका जी, दोनों points को यहां पर समझा दिया, जो CBIC ने clarify किया, example की तुरू समझोगे तो, अच्छी clarification है, और अब मैं आपको बतातू, यह topic पहले से important था, इस clarification के बाद तो very important हो गया, I am expecting, इस की उपर कोई ना कोई question ने लिए, RTP के अंदर भी बना के देंगे, RTP में नहीं भी होगा, तो भी exam के लिए relevant रहेगा, अब आते हैं, अपने आखरी chapter के उपर, returns वाला chapter, इस return वाले chapter के अंदर क्या amendment आई है, let's start, सबसे पहले amendment आई है, time limit को लेकर, अगर आपको यादो, कोई भी अगर, पहले मैं normal taxpayer की बात करता हूँ, composition, NRTP, इन सब की बात में करूँगा, normal taxpayer मतलब regular taxpayer भी बोलते हैं, इनको जो composition वाला भी नहीं है, और TDS, TCS, ये सारी चीज़ों के अंदर भी नहीं है, उसको एक तो GSTR 1 फाइल करनी होती है, statement of outward supply, और दूसरी उसको return फाइल करनी होती है, GSTR 3 भी, अचे का जी, due rate क्या होती है, इसकी अगले महिने की 11 तरीक, और ये होती है, अगले महिने की 20 तरीक, और अगर आप QRMP वाले हो, तो QRMP वाले quarterly return monthly payment वाले हो, PS, और ये, तो आपको GSTR 1 quarter खतम हो जाने के बाद अगले महिने की 13 तरीक करनी होती है, और GSTR 3 भी की बात करूं, तो quarter खतम हो जाने के बाद अगले महिने की 22 या फिर 24 तरीक, North Indian States के लिए 24 होत होती है, और यहाँ पर IFF का भी option मिलता है monthly, पहले और दूसरे month of the quarter के अंदर, वो भी अगले महिने की 13 तरीक होती है, ठीक हो जाए, तो उस mistake को, ध्यान देना, 1 और 3 भी revised नहीं हो सकती, 1 और 3 भी cannot be revised, उस mistake को हम rectify करते हैं, उस omission को ठीक करते हैं, या उस गलती को ठीक करते हैं, मैं one word में rectification बोल रहा हूँ, rectification में omission भी आ जाएगी और correction भी आ जाएगी, उस rectification को हम subsequent month या quarter की GSTR 1 में, अगर गलती 1 में हैं तो subsequent month या quarter की GSTR 1, या subsequent month या quarter की GSTR 3B में ठीक करते हैं और इस rectification को करने की एक maximum time limit है जो कि last year change हुई थी 30th November of the next financial year या फिर annual return file करने की actual date whichever is earlier यानि यहाँ पर गलती हुई है मेरे से let's say May 2023 के महीने में तो कभी भी आप गलती हो ठीक कर दो बट maximum 30 November 2024 next financial year की 30 November या फिर 23-24 की जो GSTR 9 है जिसकी due date तो 31 December 2024 होती है मुझे due date नहीं देखनी मुझे क्या देखनी है actual date whichever is earlier इस time limit से पहले-पहले कोई भी rectification करनी है ठीक है जी अभी तक मैं आपको revise करा रहा हूँ तो अगर आपने 1 और 3 भी file कर दी है और उसके अंदर कोई गलती निकल आई है तो गलती को rectify करने की time limit तो है बट मुझे एक बाब बताओ अगर आपने में 2023 की 1 और 3 भी file ही नहीं करी you have not at all filed 1 ही file नहीं करा 3 भी file नहीं किया अच्छा 1 3 भी file नहीं करोगे तो अगले मेने का पे करनी होती थी और late fees पे करके section 47 के अंदर late fees थी कहीं पे 50 रुपय पढ़े थी कहीं पे 100 रुपय पढ़े थी इस तरह से बहुत सारी अलग-अलग late fees थी तो late fees पे करके there was no maximum time limit जब मरजी file कर दो तो ध्यान दीजिएगा ये जो maximum time limit है this was not for filing of return या filing of GSTR 1 this was अगर 1 और 3B file कर दी और उसके अंदर rectification करनी है उस month से related जिसकी 1 और 3B file होगी है तो maximum subsequent month के 1 और 3B में कब तक कर सकते हो यहां तक rectification करने की time limit थी मगर आपने altogether return ही file नहीं करी तो कोई time limit थी amendment आप समझके होगे क्या आई है amendment आई है यहां पर maximum time limit बता दी गई है 3 years from the due date जो भी due date है वहाँ से 3 साल तक maximum आपकी statement या return file हो पाएगी उसके बाद होई नहीं पाएगी यानि अगर मैं बात करूं GSTR 1 में के महीने की है तो 11 जून 2023 इसकी due date थी assuming that हम QRMP वाले नहीं है तो यहां पर 11 जून 2026 तक आप इस महीने की GSTR 1 को file कर सकते हो उसके बाद करी नहीं सकते है not an error at all similarly इसकी क्या हो गई 20th June 2023 यह हो गया 20th June 2026 तक maximum time limit है उसके बाद नहीं होगा तो एक छोटी सी amendment है maximum time limit for filing of return यह जो time limit थी I again want to say this was not for filing of return in GSTR 1 this was अगर मेरे से ने file करने के बाद गलती हो गई तो rectification maximum इस समय तक कर सकता हूँ बट अब आई है time limit filing की अब देखो यह amendment जो इन्होंने करी ideally पहली बार मैंने पढ़ा जो मुझे लगा यह 1 और 3 भी में कर रहे हैं बट असली में मजे की बात पता क्या है यह same amendment जो यह time limit दे रखे हैं इन्होंने 3 years from the due date यह same amendment इन्होंने section 37 में भी करी 39 में भी करी 44 में भी करी और 52 में भी करी सरी यह कोन कोंसे section है 37 तो GSTR 1 का है तो GSTR 1 के लिए time limit आई 39 में सिर्फ नॉर्मल वालों की 3 भी फाइल नहीं होती है composition वालों की GSTR 4 भी इसमें फाइल होती है NRTP वालों की GSTR 5 वो भी यही पर फाइल होती है TDS वालों की GSTR 7 वो भी यही पर फाइल होती है तो basically उन सब के लिए भी time limit आई है 44 में annual return होती है due date होती है अगले साल की 30 December उसके लिए time limit आई है maximum 3 साल from the due date और 52 जब आप transition वाले topic पड़ोगे वैसे मैंने बता दिया ECO वालों को GSTR 8 वाली statement फाइल करनी होती है अगले मेने की 10 तारीक को जिसके भी discussion कर रहे थे उसके लिए भी time limit तो यहाँ पर मैंने यहाँ सारा का सारा एक table बना दी किस के लिए time limit आई है पढ़ते जाओ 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 GSTR 1 statement of outward supply पहले मैं मान के चल रहो हम normal taxpayer हैं composition वगरा वाले हैं तो GSTR 1 फाइल ही नहीं करेंगे तो April के लिए 11 में हमारी due rate है 11 में 2023 और इसको अगर करूँ तो 3 सार 11 में 2026 अगर मैं QRMP वाला हूँ तो मैं April में June के लिए एक साथ फाइल करूँगा GSTR 1 due rate है 13 जुलाई 2023 अगले महीने की 13 तारीक और यहाँ पर 3 साल जोड़ दो 13 जुलाई 2026 बात करें 3B की अगर आप QRMP वा वाले हो तो एपल में June का quarter अगले मेने की 22 या फिर 24 नॉर्थ इंडिया के अंदर 24 और इसके अंदर तीन साल जोड़ दो तो यह आपका आ गया maximum time limit जब तक आपकी return फाइल हो सकती है इसके बात करें GSTR 4 की बात करें GSTR 4 किसको फाइल करना होता है composition को यह एन्वली फाइल करते हैं 23 चौबिस की कंप तक फाइल होईगी 30 अपनल दो जर चौबिस इसमें तीन साल जोड़ दो क्या हो जाएगा 30 अपनल दो जर सब ताइस फिर बात करें GSTR 5 नर्टीप वाले होते हैं 20 20th of the next month यह 7 days from the expiry whichever is earlier तो monthly April की 20 में तक होईगी बट अगर expiry of registration पहली हो गई है उनकी 90 दिन तक valid होती है ना further 90 दिन तक extend करा सकते हैं अगर आपकी registration invalid होगी है खतम होगी है उसकी expiry होगी है वहाँ से 7 दिन या अगले मेने की 20 तारिक whichever is earlier and depending on that 3 साल जोड़ देना फिर हमारा TDS वालों को GSTR 7 फाइल करन होती है अगले मेने की 10 तारिक तक इसमें भी क्या करो तीन साल जोड़ दो और लास्ट में annual return तो आपको पता है 31 दिसंबर तक फाइल करनी होती है इसमें भी तीन साल जोड़ दो तो हर तरह की जो return और statement है सब के लिए amendment आई है जो भी due rate है वहाँ से 3 साल के beyond आप उस return या फ पाइस furnishing facility qrmp में उसे कुछ cases में block किया जा सकता है अगर मेरा GSTR1 या IFF block होगा तो उससे मेरे पर impact क्या आएगा मैं GSTR1 या IFF file नहीं कर पाऊंगा तो मैं सामने वाले का 2B update नहीं कर पाऊंगा और सामने वाले का 2B update नहीं होगा तो इसको ITC नहीं मिलेगा और इसको ITC नही सिर्फ दो category थी पहली category अगर आपने पिछले मंत की या पिछले quarter की 3B file नहीं करी quarter qrmp वालों के लिए आएगा मंत बाकियों के लिए आएगा दूसरा अगर आपने पिछले महीने या quarter का GSTR1 या IFF file नहीं करा as the case में भी तो ये दो case थे जब आपका GSTR1 और IFF block होगा अगर प वीडियो के अंदर पहले पढ़ रहे थे हम rule no.10a आपको अपनी bank account की details अगर आपने return अपने application के अंदर submit नहीं करी थी तो आपको common portal पर अपडेट करनी है कब तक अपडेट करनी है 45 की जगा 30 days from the date of RE06 और actual date of filing पहले वाली GSTR1 और IFF whichever is earlier अगर आप ये नहीं करते तो consequences में प suspension हो जाएगी और आपको RG31 issue कर दिया जाएगा वो भी मैंने पड़ा दिया और तीसरी चीज़ आपके IFF और GSTR1 को ब्लॉक कर दिया जाएगा जब तक आप rule no.10a को comply नहीं करते जब तक bank account की details अप्लोड नहीं करोगे आपका 1 और IFF ब्लॉक कर देंगे तो already हम पड़ चुक रूल नंबर 88C और एक है रूल नंबर 88D वैसे मैं आपको बता हूँ 88C जो है ना वो लास्ट अटेंप्ट के लिए आ गया था नवेंबर 23 के लिए टेक्निकली वो अप्लिकेबल हो गया था बट अभी मैं आपको पड़ाओंगा ये इफेक्टिव नहीं हुआ से रूल इस क्यूब पर हद से हदवो एक शॉर्ट नोट पूछ सकते हैं इस पर कोशन इसलिए नहीं पूछेंगे दोनों भी तक इफेक्टिव नहीं हुए इफेक्टिव कैसे नहीं हुए अभी मैं आपको पड़ाओंगा आपको खुद को समझ में आ जाएगा मैं ऐसा क्यों बोल रह करना तरिक और उसी महीने का फिर क्या फाइल करना है GSTR 3B 3B के अंदर consolidated basis पे आउटवर्ड की डिटेल जाती है और consolidated basis पे ITCB क्लेम करता हूं यानि वही आउटवर्ड की डिटेल invoice-wise GSTR 1 में जाएगी अच्छा GSTR 1 में आपको याद होगा B2B में invoice-wise जाती है B2C के अंदर अगर interstate supply डहे लाग से जाधा है तो invoice-wise जाती है interstate supply डहे लाग तक है तो state-wise जाएगी consolidated और अगर interstate B2C है तो वहां तो consolidated जाती है तो वहना इसे invoice-wise तो आप समझ जाना B2B की बात कर रहा हूं और B2C धाई लाग से जाता वाली interstate की बात कर रहा हूं same reporting आपको GSTR 1 में करनी है invoice-wise और उसी की consolidated reporting अब करनी है 3B में अगले मेने की 20 तारीक तक तो idly मुझे एक बात बताओ और सेम चीज quarter में भी है quarter के अंदर बस 13 तारीक और 22 और 24 तारीक हो जाती है किसी भी month या quarter की आपने जो outward supply GSTR 1 में दिखाई है idly shouldn't it match with outward supply जो आपने 3B में दिखाई है the answer is obviously yes उसी चीज को invoice-wise बता रहा हूँ उसी चीज का total बता रहा हूँ माल लो मैंने 100 invoices काटने हैं जिनकी total value 50 lakh है तो इसी को invoice-wise report करना हूँ और यहाँ पर 50 lakh report करूँगा तो idly मेरी output tax liability जो GSTR 1 में trigger हो रही है और जो GSTR 3B में trigger हो रही है but मैंने आपको पहले भी बता रहा है कुछ लोग बड़े शाणे होते है वो क्या करते हैं GSTR 1 में तो reporting कर देते हैं मगर same invoice की reporting 3B में नहीं करते है क्योंकि आपकी जो tax liability है वो 3B से आती है जो आपको output tax pay करना है 1 से तो सामने वाले का आपके recipient का 2B update होता है तो वो लालच में आपके पता क्या करते है उस invoice की reporting 1 में तो कर देंगे ताकि सामने वाले का 2B update हो जाए मगर 3B में उसको खा जाते है और इस चीज़ से सरकार बहुत जादा परेशान है क्योंकि जब सरकार ने analyze किया ideally किसी भी महीने का quarter का 1 और 3B match करना चाहिए बढ़ लोगों का match नहीं कर रहा दोनों में differences है और आप समझ सकते हो 1 3B से जादा होता होगा क्योंकि लोग 1 में reporting कर देते हैं बढ़ 3B के अंदर reporting नहीं करते हैं for example 1 के अंदर तो मैंने 50 लाग की पूरी की पूरी reporting कर दी और इसके उपर tax मान ले तो चलो 50 लाग का value नहीं मान रहा है tax मान रहूं 50 लाग का जबकि मैंने यहां पर reporting कितने tax की करी 45 लाग की 5 लाग का दोनों में difference है अचा इस difference की वज़ा से मैंने आज ही मतलब इसी वीडियो के अंदर आपको revise कराया था इसका पहला consequence क्या है वो तो law में already था पहला consequence था हम automatically तुमारी suspension system based suspension कर देंगे अगर यह difference आया आपका significant difference आया 1 और 3B के अंदर common portal आपकी registration को suspend कर देगा और आपको RG 31 issue कर देगा highlighting the difference और कायेगा क्यों यह difference है आपको 30 days मिलेंगे 30 days के अंदर-अंदर आपने reply नहीं किया या आपका reply satisfactory नहीं है तो आपकी registration को cancel कर देंगे और अगर आपकी reply से वो satisfied है तो वो cancellation proceeding को revoke कर देंगे this was already there यहाँ पर कुछ नया नहीं है बस मैंने एक बार यहाँ पर एक साथ लिखने के लिए consequences कर देगा यह पहले सी था अब यह तो आपकी क्या करेगा cancellation करा देगा बट अगला सवाल यह पांच लाग recover भी तो होने चाहिए पांच लाग recover कैसे होंगे इसके लिए क्या करता था PO SCN issue करता है 73-74 का बैठके 73-74 नहीं आ रहे है bona fide है तो 73, mella fide है तो 74 आम तोर पर 74 का SCN फिर उसका reply हो etc. अभी नोंने क्या किया है 88C rule लाकर इस process को automatic कर दिया rule 88C क्या बोलता है अगर common portal को दिख रहा है your output tax liability as per the supplies reported in GSTR1 is more than the output tax liability as per the supplies reported in 3B तो जो भी difference है उस difference की वो एक intimation generate करेगा please take care notice भी नहीं intimation notice के अंदर reasonable opportunity of being वगरा वो सब कुछ चलता है यहाँ पर वो intimation generate करेगा intimation की form number वगरा याद नहीं करते intimation generate करेगा और वो काएगा 7 दिन है तुमारे पास या तो इस 5 लाक को pay कर दो reporting करी थी 3B में और with interest pay कर दो या फिर 7 दिन के अंदर-अंदर reply submit कर दो अगर तुमने 7 दिन में कुछ भी नहीं किया अगर 7 दिन में तुमने pay भी नहीं किया और तुमने reply भी submit नहीं किया उस case में section 79 होता है यह हमने intermediate में नहीं पढ़ रखा यह recovery का section होता है final में आप पढ़ोगे आपकी immobile property को attach किया जा सकता है movable property को bank को freeze किया जा सकता है सारे recovery के तरीके 79 में है तो यह कहता है अगर 7 दिन में ना तो तुमने पैसा जमा कराया ना reply जमा कराया तो 79 में आपसे recovery कर लिजाएगी on the other hand अगर आपने reply submit किया तो हो सकता है वो reply से PO satisfied हो गया हो सकता है वो satisfied ना हुआ हो अगर वो satisfied हो गया है तो वो सारी की सारी proceeding drop कर देगा बात खतम हो जाएगी बट अगर वो आपसे satisfied नहीं है तो वो आपसे recovery कर लेगा in accordance with 79 तो basically 88C किसको deal कर रहा है अब automatic recovery करने के लिए rule number आगया 88C automatically generation होएगी intimation की साथ दिन के अंदर अंदर आपको जवाब देना है या जमा कराना है नहीं करोगे दोनों में से कुछ काम तो recovery हो जाएगी reply करोगे reply से PO satisfied नहीं है तो आपसे recovery हो जाएगी बात खतम और अगर PO satisfied है कि भाई ये ना difference मैंने अगले महिने की 3B में दिखा दिया था उससे अगले महिने की 3B में दिखा दिया था तो वो आपकी proceedings ड्रॉप कर देगा और काएगा कोई दिक्कत नहीं है कोई difference पे करनी जथ नहीं ठीक है जी rule 88C अब सर अच्छा का साथ रूल है अब ये क्यों कह रहे हो कि ये अभी तक effective नहीं हुआ effective इसलिए नहीं हुआ क्यों तो नहीं बोला हर छोटे मोटे difference के चक्कर में ये intimation नहीं आएगी ये intimation तभी आएगी अगर 1 और 3B के इंदर जो difference है it exceeds such limit as may be prescribed सरकार एक limit prescribed करेगी अगर 1 और 3B में उतना difference हुआ उससे जादा difference हुआ तभी ये procedure लगेगा otherwise छोटा-छोटा difference 10 रुपे, 50 रुपे, 100 रुपे, 1000 रुपे 10,000 रुपे, जो भी limit रखेंगी वो लाग-दो-लाग की limit तो रखेंगे मैं मान के चल रहा हूँ वहाँ तक के difference वो कहा रहे हैं छोड़ो जहाँ पर अगर उनके लिए भी generate करने लग गए ना पागल हो जाएंगी, तनी intimation generate हो जाएंगी तो ये limit अभी तक prescribed नहीं हुई तो effectively ये rule अभी तक नहीं लग पा रहा क्योंकि वो limit prescribed रही है otherwise ये rule हमारा बिल्कुल सही है अच्छा सर इस rule क्या हो समझ लिया इस rule के अंदर हमारा GSTR 1 और IFF की blockage कब आ रही है जैसी तुमारी intimation generate होई अगर तुमने अभी तक amount pay नहीं किया और अभी तक तुमने reply file नहीं करा जब तक तुमने इन मेंसे कोई भी काम नहीं किया तुमारी इसको हम क्या कर देंगे block कर देंगे ताकि तुमसे साथ दिन seriously follow करवाई तो अगर तुमने reply भी नहीं करा और तुमने अपनी जो liability हमने intimation में दिखाई थी वो भी pay नहीं करी दोनों मेंसे कुछ भी नहीं किया तब तक आपका GSTR 1 और IFF को क्या कर देंगे block कर देंगे तभी मैंने का इस blockage को समझने के लिए हमें क्या पढ़ना जरूरी है rule number 88C theory के लिए आ सकता है इसलिए मैंने आपको यहाँ पर डाल दिया पहले पढ़ी है जरा 88C क्या कहता है rule where the tax payable by a RP RP मतले रजिस्टर परसन मैने शॉर्ट में लिख दिया बार-बार बार वर्यूस हो रहा था where the tax payable by a registered person in accordance with GSTR 1 या IFF for a tax period tax period मतलब month भी हो सकता है quarter भी हो सकता है is more than the tax payable in accordance with the 3B of that same month or quarter of that period same month का quarter का and the difference exceeds such amount as maybe notified यहां लिखो nothing notified yet अभी तक यह notified नहीं किया इसलिए मैंने बोला practically यह rule अभी ineffective है क्योंकि difference की limit कितनी है अभी तक prescribed नहीं करी अगर यह दोनों conditions satisfy होती है तो उस person को एक intimation दी जाएगी prescribed form में जिसके अंदर उसको difference बताया जाएगा वो comment portal पे इंटीमेशन आएगी उसके email address पे भी जाएगी जैसी वो intimation आएगी उसको दो में से एक काम करना है या तो उसको liability pay कर देनी है along with interest या उसको 7 दिन के अंदर reasons बताने है क्यों 1 और 3B के अंदर difference आ रहे हैं उसको उस मधिया quarter में अगर वो reason देता है दो तरीके दे सकता है या तो वो pay कर दे चुपचाप along with interest या वो reply कर दे ठीका जी और reply जाने के बाद PO के पास क्या है अगर सामने वाले person ने कोई reason ही नहीं दिया या उसका reason उसे satisfactory नहीं लग रहा या फिर और साथ साथ उसने साथ दिन के अंदर अंदर वो differential amount पे भी नहीं किया तो उस case में उससे recovery की जा सकती है under section 79 recovery के तरीके के अंदर आपकी movable property आपकी immovable property इन सब को sell किया जाता है आपके bank account को attach किया जाता है यानि हम तुम्हें मौका दे रहे है नहीं explain कर पाये तो तुम से recovery करेंगे और last में जब तक recovery नहीं करिएंगे अगर तुमने जवाब भी नहीं दिया और तुमने अभी तक वो differential amount पे भी नहीं किया तब तक तुमारा one और IFF क्या हो जाएगा ब्लॉक हो जाएगा दोनों में से कुछ भी नहीं किया ना तो reply किया ना ही तुमने वो amount pay किया IFF और GSTR 1 ब्लॉक हो जाएगा ठीक है जी 88C 88C तो पढ़ लिया सर अब 88D क्या है 88D exact copy paste मारा फरक पता क्या है इसमें ITC की बात करी मुझे बताओ हम जो ITC लेते हैं वो किसमें लेते हैं GSTR 3B में लेते हैं ITC लेते समय कोई भी invoice-wise reporting नहीं होती procurement की हम lump sum basis पे GSTR 3B में लेते हैं consolidated reporting करते हैं चीक है जी let's say April की बात चल रही है April 2024 की बात चल रही है तो इसका 3B मैंने file किया let's say 20 में को करना होता है 19 में 24 को file किया मैंने इसके अंदर ITC ले लिया 10 लाख रुपे का मगर रुको ITC को लेने से पहले आपको अपनी GSTR 2B चेक करनी पड़ती है नहीं करनी पड़ती आपको April के महीने का जो 2B है वो 13 में तक मिल गया होगा 13 में टेकनिकली 14 को ही मिलता है 13 तारीक तक तो IFF भी file कर सकते है 14 तारीक को आपको 2B मिल गया होगा और ideally speaking section 16 to red with 36 sub rule 4 बोलता है आपका जो ITC 3B में आप claim कर रहे हो वो इससे जादा नहीं हो सकता मगर हुआ क्या आपने 2B के अंदर तो आ रहा था कितना 8 लाक रुपे मगर आपने कितना claim कर लिया 10 लाक रुपे तो मुझे बताओ wrongly availed कितना कर लिया 2 लाक रुपे इस wrongly availed ITC को recover करने के लिए पहले तरीका क्या होता था 73 और 74 का notice वगरा भेजेंगे फिर आपसे पूछेंगे क्यों इन दोनों में difference क्यों आ रहा है अब क्या किया देखो एक provision तो पहले से था इस case में भी क्या automatic suspension हो सकती है the answer is yes अभी मैंने आपको automatic suspension बताई एक तो 10 A की वज़ा से होती है एक 1 और 3B के अंदर outward के difference क्यों जासे होती है और अगर तुमने जो ITC 3B में claim किया है और जो ITC 2B के अंदर दिख रहा है ये वला ITC जादा है ध्यान देना 2B से जादा claim करोगे तो भी department को दिक्कत है 2B से कम करोगे कोई भी department को दिक्कत नहीं होईगी तो अगर तुमारा 3B वला ITC 2B के अंदर जो ITC दिख रहा है उससे जादा है और ये amount एक limit से exceed करता है तो पहली चीज तो automatic suspension तो होगी REG 31 तो issue होगा 30 दिन का समय मिलेगा जवाब दे दो जवाब satisfied नहीं हुआ तो REG 19 में cancel करते है ये तो पहले सी था नई चीज के आई इस case में rule 88D डाल दिया ये जो 2 lakh का difference है इसकी एक intimation generate होएगी और आपको common portal और email ID दोनों पर दे दी जाएगी इस intimation के बाद या तो आप इस 5-2 lakh की amount को ITC के reversal के थूँ या फिर output tax liability के थूँ add करके pay कर दो साथ साथ interest दे दो और interest अभी मैंने आपको 50 subsection 3 में पढ़ाया wrongly available ITC का कैसे interest निकाले जाता from the rate of utilization से along with interest पे कर दो या फिर reply कर दो और time कितना दिया साथ दिन अगर तुमने साथ दिन में कुछ भी नहीं किया कोई भी action नहीं लिया तो बात खतम ठीका जी जब तक आपने action नहीं लिया आपके GSTR 1 और IFF को क्या कर देंगे हम block कर देंगे अगर आपने reply दिया और reply satisfactory नहीं लगा P.O. को तो इस case में सीधा ही recovery नहीं करते पहले 73-74 का notice बेजेंगे और उसके immediately recovery कर लेंगे यानि 73-74 यहापर एक mere vulnerability है आपको mocha अलड़ी दे चुके है तो फिर से reasonable opportunity of being hit देनी की जुरत नहीं है सब कुछ अलड़ी 7 दिन के अंदर-अंदर दे दिया यानि 88D और 88C बिलकुल एक जैसे है दोनों जगा common portal automatically intimation generate करेगा दोनों जगा 7 दिन का समय मिलेगा दोनों जगों में अगर आपने pay नहीं किया और reply नहीं किया तो GSTR 1 और IFF ब्लॉक हो जाएगी और दोनों जगों पे आपका reply अगर satisfactory नहीं लगा या आपने reply नहीं किया आप से recovery की जा सकती है 88C है अगर आपकी जो output tax liability 1 में है वो जादा है as compared to the output tax liability जो 3B के अंदर है देन लगेगा 88C और 88D कब लगेगा जब आपका ITC जो आपने 3B में claim कर रखा है और ITC जो 2B के अंदर reflect हो रहा है उसमें difference है 3B वाला जादा है दोनों अभी फिलाल ineffective है क्योंकि दोनों के अंदर एक चीज है यहाँ पर भी वो सेम चीज है इसलिए मैंने बोला practically यह अभी नहीं चल पा रहा क्योंकि हर छोटे छोटे difference के लिए notice generate नहीं होगे एक limit होएगी उसके बाद होगा तो यह दोनों अभी फिलाल के लिए provision है इनके अंदर दोनों जगा automatic suspension का provision पहले भी था मैंने सिर्फ repeat करा है amendment 88C और 88D की आई है और दोनों से related GSTR 1 की blocking है तो अब अगर आप देखोगे category 4 के अंदर और category 5 के अंदर हमने क्या बात कर रखी है अगर एक registered person को 88C में intimation आई है उसको हम 1 और 3 भी फाइल नहीं करने देंगे यदि उसने अभी तक वो amount जमा नहीं कराया जो difference है या उसने अभी तक reply भी submit नहीं किया दोनों में से कोई भी काम अगर उसने नहीं किया सेम चीज 88D अगर 88D के अंदर intimation आई है उस amount को, differential amount को पे नहीं किया और दूसरी चीज स्वरी यहां पर न language गलत copy paste हो गई यह language गलत copy paste हो गई मैंने उपर नहीं चली कर दी 88D के अंदर क्या होगा 1 और IFF का difference नहीं होगा यहां पर होगा ITC जो हमने 3B में claim किया है और 2B में मैं जब यह डालूँगा आपको सबको provide करूँगा notes इस correction को करके बेज़ दूँगा यह मेरे से गलती से 88C वाला लेंग्वेज copy paste होगी लेंग्वेज मुझे edit करनी चाहिए थी 3B और 2B के ITC का difference है आपने pay भी नहीं किया reply भी नहीं किया तो 1 और IFF ब्लॉक हो जाएंगे तो in total बोलूँ GST और 1 और IFF को ब्लॉक करने के 5 grounds हो गए दो grounds तो हमेशा से थे वो तोनों तो हैं पिछले महिने का 1 और 3B फाइल नहीं किया पिछले quarter का 1 और 3B फाइल नहीं किया 3rd reason rule 10A के अंदर bank account की detail नहीं दी और 4 और 5 और 5 reason 88C के अंदर intimation आई है या 88D के अंदर intimation आई है अभी तक अपने amount भी पेह नहीं किया और उसका reply भी submit नहीं चलिए आगे बढ़ते हैं returns वाला हमारा यह topic हो गया done अब return के topic को करने के बाद अगली set of amendments जो आई है वो news labels वाले topics के साथ है तो मैं आपको यह कहूँगा कि जो news labels वाले chapter है अगर आप उनको करने के बाद वापिस यहाँ पर आओ आप यहाँ पर time stamp लगा लो अपने लिए वीडियो के अंदर और वापिस बाद में आकर यह 3 amendment देख लेना यह 3 amendment वैसे तो cover होएंगी बट फिर से मैं आपको इस amendment को highlight कराना चाहता हूँ वैसे तो यह 3 amendment transition वाले topic में covered ही होँगी बट still क्योंकि amendment आई है on topics के अंदर तो important है इसलिए मैं फिर से यहाँ पर एक बार repeat कर रहा हूँ जब आप वो transition वाले topics देख लोगे फिर से यहाँ पर एक बार आकर देख लीजीगा ठीका जी आगे ज़रा चेक करते हैं सबसे पहले हमारी amendment किस से लेड़ेड है 9-5 9-5 के अंदर आपको पता है अगर कोई supplier notified services देता है ECO के थुरू तो उस case के अंदर ECO को tax pay करना पड़ता है as a face the supplier हमारी 4 services currently notified है और यह 4 services notification 17 by 2017 में दे रखी है पहली entry इसके अंदर passenger transport service से लेड़ेड है दूसरी hotel accommodation से लेड़ेड है तीसरी हमारी housekeeping services से लेड़ेड है और आखरी हमारी जो है वो restaurant services से लेड़ेड है अब इसके अंदर अगर मैं बात करूँ जो amendment आई है वो पहली entry के अंदर आई है services by way of transportation of passenger by radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle, omnibus या any other vehicle किसी भी तरह के road transport vehicle के थूँ अगर passenger transport service दी जा रही है और यह service ECO के थूँ सप्लाई हुई है याई ओला और Uber का best example हमारे दिमाग में आता है तो उस case में ओला और Uber जो ECO है वो tax pay करेंगे जो driver है जो actually में service दे रहा है वो लाइबल नहीं होगा amendment क्या आई है इस entry के अंदर द्यान से देखो supplier कौन है मेंटर नहीं करता supplier registered भी हो सकता है unregistered भी हो सकता है supplier company भी हो सकता है any other person भी हो सकता है यानि यह एक ऐसी entry है 95 की जिसके अंदर supplier कौन है मेंटर नहीं करता हमेशा passenger transport service को हमने 95 में cover कर रहा है बागी सारी जो entry है न होटेल वाली है जो हमारी और housekeeping वाली है उसके अंदर supplier अगर liable for station है तो वहाँ पे 95 नहीं लगता 95 तब भी लगता है अगर हमारा supplier unregistered हो इस entry के अंदर supplier कौन है मेंटर नहीं करता था अब क्या किया amendment करके इन्होंने इस entry को दो parts में डिवाइड कर दिया कैसे डिवाइड कर दिया passenger transport service by radio taxi motor cab, maxi cab, motorcycle या any other vehicle add क्या कर दिया except omnibus omnibus को छोड़कर बाकी सारी passenger transport service by जो road है वो अभी भी same to same है यहाँ पर maternity करता supplier registered है या unregistered यहाँ पर supplier maternity करता company है या non company है बट अगर omnibus के थू passenger transport service दी जा रही है तो वहाँ पर ECO के थूरू service दे रहे हो 95 तभी लगेगा अगर जो supplier है जो omnibus के थूरू service दे रहा है he is any person other than company अगर कोई company omnibus के थूरू service देती है तो उस case के अंदर company दे रही है तो वो जो ECU है basically यहाँ पर red bus और zinc bus दो ऐसी app मेरे दिवान में आती है जहाँ पर आप omnibus की service ले सकते हो कोई bus की booking करवा सकते हो तो अगर वो bus चलाने वाला जो इंसान है वो एक entity company है तो वहाँ पर वो company ही tax pay करेगी 95 नहीं लगेगा on the other end वो जो omnibus से passenger transport service देने वाला person है वो कोई और person है other than company है तो पहले भी 95 लगता था अब भी 95 लगेगा यानि हमने यहाँ पर supplier के ऊपर एक extra condition डाल दी supplier should be any person other than company 95 में आने के लिए और ये amendment सारी passenger transport service by road के थुरू नहीं आई सिर्फ omnibus के case में आई है omnibus के अलावा बाकी cases में अगर passenger transport service हो रही है आज भी provision same to same है supplier कोई भी हो ECO liable होगा Ola या Uber ही liable होगा अब सवाल आता है सर omnibus के अवाला होती है तो मैंने नीचे definition यहाँ पर डाल दी omnibus के definition Any motor vehicle which is adapted to carry more than 6 passengers excluding the driver कोई भी ऐसा vehicle जहाँ पर 6 से ज़्यादा passenger बैठे जा सकते हैं driver को छोड़ कर बट प्लीज टेक केर एक और वर्ड भी है maxi cab omnibus वो होती है जिसमें 6 से ज़्यादा लोग आ सकते हैं driver को छोड़ कर maxi cab वो है जिसमें 12 से ज़्यादा लोग आ सकते हैं उन्हें प्यार से हम क्या बोलते हैं maxi cab बोलते हैं 6 से ज़्यादा बट 12 तक को maxi cab और 6 से ज़्यादा वालों को omnibus क्या maxi cab भी एक omnibus होती है फिर से definition बढ़ लो maxi cab मतलब 6 से ज़्यादा 12 से कम और omnibus मतलब 6 से ज़्यादा तो क्या maxi cab भी एक तरह की omnibus है 6 से ज़्यादा होती ही omnibus बन गए मगर 12 से कम होतो तुमें एक maxi cab भी हो so every maxi cab is a omnibus but every omnibus is not a maxi cab ठीक है जी अब ज़र आप ध्याँ से देखो entry में क्या लिखा except omnibus लिखा but maxi cab को उन्होंने उपर ही cover कर रखा है यानि maxi cab covered है मगर omnibus बाहर है तो मेरी interpretation यहाँ पर यह है कि हम बेशक omnibus की definition 6 से ज़्यादा वाले है बट हम यहाँ पर 12 से ज़्यादा मान के चलेंगे रिज़र समझ में आया entry number 1B जो अलग से आई है जहाँ पर company ना होने वाली restriction है वो omnibus के case में है बट omnibus के अलावा maxi cab word भी एक होता है और वो उपर वाली entry के अंदर ही है जहाँ पर supplier matter नहीं करता तो मेरे हिसाब से यह जो entry है ना this is only for omnibus which is not a maxi cab यानि मेरे हिसाब से यह entry सिर्फ किसकी उपर है 12 से जादा passenger वालों पे लगेगी although अगर आप omnibus की definition को पढ़ोगे तो वो सिर्फ 6% से जादा वालों को omnibus बोल रहा है मगर maxi cab 6 से जादा और 12 से कम वालों को deal करता है और maxi cab अभी भी धिहान से देखो कहां पे दे रखा है entry 1 में दे रखा है तो यह मेरी interpretation है ICI उस पे क्या interpretation लेगा मेरे साब से वो RTP में देखना पड़ेगा बट मेरे साब से this is the logical interpretation that omnibus जो है वो 12 से साथ interpretation लेनी चाहिए otherwise maxi cab को अलग से entry 1 में ना लिखते और entry 1A और 1B में difference कहा है 1A में supplier कोई भी हो 95 लगेगा ECU liable होगा 1B के अदर जो है the person should be any person other than company तभी 95 लगेगा अगर company service दे रही है उमनी बस के दुरू नास्पोरेशन की वहाँ पर वो खुदे tax पे करेंगा अब इस point को लेकर मैंने बहुत अच्छी illustrations बना रखी है but as I said आपने वो illustrations already देख ली होईगी अगर आप बाद में देखने के बाद आई है या आप देख लोगे जो मैंने जब यह 95 वाला chapter पढ़ा रखा है ना वहाँ पर बहुत अच्छी illustrations बना रखी है अलग अलग तरह की वो आप एक बाद मांसे देख लिया ना मैं इस illustrations को for the sake of repetition फिर से नहीं copy paste कर रहा वो मैंने महाँ पर जब chapter पढ़ाया था महाँ पर discuss कर लिया event number 23 तो मैंने आपको बता दी कि अगर आज की rate में ECO की तुरू कोई supplier good supply कर रहा है और वो supplier unregistered भी है ECO को उसका TCS collect नहीं करना फिर भी उसको GSTR 8 में reporting करनी है GSTR 8 में reporting करके सामने वाला unregistered supplier के e-cash ledger में कुछ भी नहीं जाएगा सामने वाले की e-cash ledger में तब ही जाएगा अगर सामने वाला supplier कौन है registered है तो यह वहाँ पर मैंने उसका TCS भी collect कर रहा होगा यह मैंने अल्ड़ी आपकी linking करा के आपको खरा दिया फिर आया place of supply selected amendment यह भी place of supply वाले topic के साथ मैंने बता रख है place of supply के जो transition वाले topic है most publicly इस video के अंदर नहीं आ पाएंगे उसकी एक अलग वीडियो यह उपाएगी YouTube पे लिमिट है 12 गंटे से उपर की वीडियो डलनी सकती तो मैंने वो इस topic इसके साथ नहीं इसके बाद transition वीडियो part number 2 के अंदर डाल रखे होएगी उसके अंदर यह amendment already cover कर रखे है फिर भी जल्दी से revise करा रहा हूँ place of supply का जो section है goods के लिए जो place of supply है वो section number 10 से determine होता है अगर import और export का case नहीं है इसके अंदर 10-1-A और 10-1-C दो section एक साथ चलते थे 10-1-B तो हमारा build to ship to model को deal करता था मैं उसकी बात नहीं कर रहा अगर build to ship to model नहीं है तो दो section होते थे 10-1-A और 10-1-C 10-1-A कहता था अगर आप कोई भी ऐसी supply कर रहे हो जिसका place of supply निकालना है उसके अदर movement of goods है तो place of supply होएगी वो जगा जहां पर आपकी movement terminate हो रही है for delivery simple बात हम बोलूँ जहां पर भी आपने delivery दी है और वहाँ पर movement terminate होई है उसको place of supply बोल देंगे और अगर 10-1-C कहता था अगर आपके goods की supply में movement involved ही नहीं है तो जहां पर भी आपने constructive delivery दी है उसे place of supply बोलेंगे दोनों के अंदर एक चीच common है हम delivery जहां पर दे रहे हैं उसी को place of supply बोल रहे है पहले वाले case के अंदर movement involved है तो जहां पर भी movement terminate होएगी for the actual delivery दूसरे वाले case में movement involved ही नहीं है तो जहां पर भी constructive delivery मिलेगी वो वाले case में place of supply अब ये provision till last year पानेंस अक 2023 से पहले ये provision B2B supply पे भी लगता था और B2C पे भी लगता था कोई भेदबाब नहीं था goods के अंदर B2B और B2C services के अंदर 13.2 में पढ़ोगे तो वाँ पे B2B और B2C में भेदबाब है मगर goods में last year तक कोई भेदबाब नहीं था हम ये चेक करते थे supply में movement है या supply में movement नहीं है चाहे वो मेरा recipient registered हो चाहे मेरा recipient unregister हो अब इसमें problem क्या आती थी B2C में समझाओ problem ही आती थी हमने तो ये कहा दिया movement है अचा ये movement कोई भी कर सकता है ज़रूरी नहीं movement supplier कर रहा है recipient भी कर सकता है movement अब मुझे एक बार बताओ मेरी एक दुकान है उस दुकान पर एक छोटा बच्चा आया ठीक है जी student आया मैं मनाली के अंदर यह सीम एक्जांपल ना मैंने अपनी बुक में भी डाल रखा है जब आप transitional topic पड़ोगे इसलिए मैं वही same example दे रहूँ मेरी मनाली के अंदर एक दुकान है एक छोटा बच्चा अपनी स्कूल के ट्रिप पर आया असली में वो डेली में रहता है उसने आकर मेरी दुकान से एक चॉकलेट खरीदी चॉकलेट को पर खा गया मेरी दुकान से तो चला गया so I don't know मैं इसको 10-1-A में लाऊँ there is a movement of goods यह 10-1-C में ले कर रहाऊ not a movement क्योंकि movement मैं नहीं कर रहा movement यहाँ पर unregistered person कर रहा है वो वहाँ पर on the spot उसे consume कर रहा है या अपने साथ अपने घर लेके जा रहा है I have no idea I have no control secondly अगर मैंने इस बच्चे से पूछ भी लिया आप बेटा इस चॉकलेट को आप भी खा रहे हो यह घर लेके जा रहे हो उससे मुझे बता भी दिया तो अगला सवाल मुझे है मैं उससे यह नहीं पूछ सकता करता है हमारा कंट्रोल नहीं रहता हुश कि अगर पर च्शो में पार भी केस में मैं अगर वो location मेरे record के अंदर है यानि मैंने अगर उस location को अपने invoice पे लिख रखा है तो location of recipient मगर अगर मैंने location नहीं लिख रखी तो location of supplier को ही POS बाल लेंगे यानि same to same provision copy paste मारा 13.2 से services के लिए जो provision होता है ना B2B के अंदर location of B2B के लिए अलग होता है B2C के लिए अलग होता है services के अंदर B2C का क्या होता है location of recipient अगर वो location हमारे पास address on record available है और अगर address on record available नहीं है तो location of supplier को ही क्या माल लेंगे place of supply यानि अब इस example के अंदर अगर वो छोटा बच्चा मुझे ना बताए उसका address मेरे पास on record नहीं है तो उस particular case के अंदर मैं क्या करूंगा location of supplier यानि मनाली को ही place of supply माल लूँगा और मैं CGST, SGST चार्ज कर लूँगा this is more practical, more easy, easier बोल सकते हैं आप इसको क्योंकि यहां पर movement पर base नहीं बनाया तो मैंने यहां पर पहली चीज़ लिखे दी, important point B2B supplies के अंदर differentiation है movement involved है या movement involved नहीं है movement involved है तो 10-1A लगेगा, movement involved नहीं है तो 10-1C लगेगा यह B2B में है, but B2C के अंदर जो नया प्रोविशन आया है 10-1C यह, वहां पर movement देखने की जुरती नहीं है वहां पर तो यह चेक करो, recipient की location available है या नहीं available है तो location of recipient, अगर recipient की location available नहीं है तो वहां पर location of supplier को deemed place of supply यहां पर एक, इन्होंने explanation इंसर्ट करी साथ-साथ इन्होंने बोला, अगर recipient का पूरा address नहीं है recipient का सिर्फ और से state का नाम पता है हमें तो उसको भी हम क्या माल लेंगे, उस state को ही क्या माल लेंगे उसका address on record माल लेंगे, क्योंकि हमें exact address का करना क्या है हमें तो place of supply, state के नाम पे चाहिए so I may not have the complete address of the recipient if I have the state code of the recipient it will be treated as if I have the address on record of the recipient ठीक है जी, अब recipient का address हमारे पास कब होता है इसके लिए मैंने invoice के प्रोशन को लिंक किया invoice के अंदर आपको याद होगा यानि यहां तो address on record होगा ही होगा पचाजार से जादा नहीं पचाजार से कम का case है तो उस case के अंदर recipient की detail mandatory नहीं होती तो यहां पर B2C में recipient का address available है या नहीं है यह इस बात से पता लगाया जा सकता है कि हमारा supply कितने की है 50,000 से जादा की supply है तो आप यह मानी नहीं सकते कि address on record नहीं होगा क्योंकि वहाँ पर invoice पर address on record capture करना mandate रहता है आरवे clear? यह amendment पर नहीं already cover कर रखी थी एक circular और आया है यह circular हमारे chapter के अंदर cover नहीं कर रखा था तो अगर आप chapter देखने के बाद यहां पर आए है यह circular सुलो यह circular services related है यहाँ पर हम बात कर रहे है advertisement service advertisement में भी advertisement को बनाने की service नहीं advertisement को जब दिखाना होता है तो यह तो हम space देते हैं सामने वाले को यह time slot देते हैं यहाँ पर space की बात कर रहे है मेरे पास कोई building है मेरे पास कोई structure है जिसके उपर तुम अपनी add कर रहे हो और मैं तुमें बदले में अपना space दे रहा हूँ this is advertisement service अब अगर मैं section number 13 की बात करूँ उसमें 13.2 होता है जो की default section होता है place of supply का अगर कोई भी और नीचे वाले सब section नहीं लग रहे है तो 13.2 लगता है जिसके अंदर B2B के अंदर provision अलग होता है B2C में अलग होता है B2B के अंदर location of recipient होता है B2C में location of recipient अगर address on record available है नहीं तो by default location of supplier ये entry तब लगेगी अगर नीचे वाला कोई भी सब section applicable नहीं हो रहा साथ साथ 13.14 नाम से वा अच्छा वारी तो बोल दिया 13 का reference ले लिया I should refer to 12 12.2 के अंदर by default हमारा होता है B2B और B2C और इसके अंदर एक चीज़ और 12.14 जो कि advertisement service के लिए है बड़ प्लीज टेक केर 12.14 जो है वो सिर्फ तभी लगता है अगर advertisement service government को दी है तो यहां पर उसकी कोई relevance नहीं है साथ साथ में 12.3 का और reference देना चाहता हूँ 12.3 के अंदर बहुत सारी चीज़े cover थी जो मैंने आपको learning school के थूँ याद कराई थी उसे में one of the service was any service which is directly related to immobile property कुछ example दे रखे थे उस case में हम ये नहीं देखते B2B है या B2C है इर्रस्पेक्टिव और B2B है B2C हमारा प्लेस आप्लाई क्या होता है जहां पर अभी वो immobile property located है तो architect हो interior decorator हो सब के लिए हम immobile property देखते हैं हाँ अगर वो immobile property इंडिया के बाहर है तो वहाँ पर हम location of service recipient देखते हैं ठीक है तीन clause मैंने पहले आपको revise कराए अब CBIC ने doubt क्या पूछा CBIC ने बोला कि आम तोर पे जब भी कोई भी advertisement company है जिसको अपनी अपने client की ad दिखानी है अपनी खुद की ad हो सकती है या कोई client की ad दिखा रहा है अपनी तो उसको दो तरह से हो सकता है पहला case ये vendor है इस vendor से इस vendor के पास कोई building है या इस vendor के पास कोई ना कोई structure है कोई structure या building है इस vendor ने ad company को अपने building या structure के space को use करने का right दिया है और बदले में इस से लाग उर्पे लिए है पहली transaction कैसे होई vendor सामने वाली ad company को क्या दे रहा है वो क्या रहा है मेरी structure को मेरी जो भी installation मैंने जो भी चीज़ email property लगा रखी है या मेरी building है जो भी तरह का space है it can be a flyover it can be a long खंबे type के लगे होते है holding advertisement के लिए वो उस तरह के है कोई भी तरह का structure है email property है मैं आपको use करने का right दे रहा हूँ और उस use करने के right के बदले में आपसे पैसे ले रहा हूँ इसी को प्यासे advertisement service बोलते है उन्होंने बोला इसका place of supply कैसे आएगा यहाँ पर CBI इसने clarify किया 12-3 लगेगा services directly related to email property हो गई क्योंकि आपने email property का space ही ultimately सामने वाले को दिया है और यहाँ पर place of supply will be equal to wherever the immovable property is located और हाँ अगर email property आउटसाइड इंडिया हो गई तो वहाँ पर location of recipient आ जाएगी बट आम तोर पर location of email property क्योंकि यहाँ पर vendor एक तरह से email property का space की सामने वाले को यूज करने के लिए दे रहा है यह हो गया case number 1 दूसी तरह की arrangement क्या होती है CBS ने बोला कुछ केस में यह ad company क्या कहती है यह कहती है कि मेरे को space चाहिए ही नहीं एक vendor है उस vendor ने खुद space own कर रखा है या उसने खुद किसी से पीछी से space ले रखा है यह ad company कहती है मेरे को जब भी 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन के लिए ad चलानी होएगी मुझे space नहीं चाहिए तुम मेरी सिर्फ ad को run कर देना असली में यह space का right ad company ले रहा ही नहीं चाहती वो कहा रही है कि यह space का right तुमारा तुम own करते हो तो तुमारा ही हो गया नहीं तो किसी और से तुमने space ले रखा है the vendor has the right over the space वो सिर्फ सामने वाले ad company की ad को दिखाता है जितने भी दिन के लिए ad company पैसे दे मालो एक लाख रुपे दिये तो यहाँ पर please take care vendor ने ad company को space का slot नहीं दिया क्योंकि space legally किसका है vendor का ही है यह में either own it या फिर उसने किसी से right ले रखा है space legally vendor का है वो सिर्फ हमारी ad को exhibit कर रहा है दिर्फ दिखा रहा है अपनी holding के उपर जितने भी दिन के हम बोलें तो यहाँ पर उन्होंने बोला CBIC ने 12.3 नहीं लगेगा यहाँ पर 12.2 लगाएंगे याईनि default rule location of recipient और अगर B2C है recipient के location on record नहीं है तो location of supplier बट आम तोर पे location of recipient है तो basically आपको contract में यह देखना पड़ेगा arrangement type number 1 arrangement type number 2 arrangement type number 1 में क्या है vendor who is the owner of the building provides space and right to use that space to the advertisement company for the display of their advertisement यहाँ पर clarification दी कि हम मान के चलेंगे यह email property है और email property related service है तो wherever the hoarding या email property is located क्योंकि यहाँ पर जो space है technically advertisement company को मिल रखा है on the other hand there may be a case where advertisement company only wants to display the advertisement on the hoarding या billboard availing the service of vendor but the responsibility of the billboard lies with the vendor यहाँ पर entire time vendor is in the possession of the hoarding या structure उसका space या वो पूरी की पूरी hoarding वो vendor की है मैंने उससे कोई right नहीं लिया मैं तो सिर्व उसको यह कह रहा हूँ कि मेरी advertisement को वहाँ पर publish कर दियो exhibit कर दियो तो यहाँ पर वो effectively मेरे को visibility दे रहा है और इसको 12-2 में डालेंगे 12-2 में डालने के बाद क्या आ जाएगा यह location of recipient आ जाएगा तो यह एक circular issue किया गया है इस circular के अंदर अगर मैं आपको draw कर वाऊँ पहले वाला case में arrangement number 1 में यहाँ पर arrangement number 1 draw कर देता हूँ यहाँ पर arrangement number 2 बना देता हूँ arrangement number 1 में क्या हो रहा है जो vendor है उस vendor ने add company को क्या दे दिया space का right ही दे दिया space मतलब जो भी hoarding है या फिर जो भी installation है उसके space का ही right दे दिया add company अपनी मर्जी से जो मर्जी add लगाती रहे और बदले में उसने एक लाग रुपे ले लिए क्योंकि यहाँ पर space ही दे दिया because space या फिर right of that space is given to add company तो यहाँ पर हम इसे immovable properties related service मानेंगे और यहाँ पर 12 3 apply कर देंगे POS is equal to location of wherever that immovable property is there यानि जहाँ पर भी वो hoarding है जहाँ पर भी वो building है जहाँ पर भी वो installation है जिसका space मैंने लिया this is arrangement number one arrangement number two कैसे होई यह एक vendor है इस vendor ने पीछे से किसी से space का right लिया या तो वो खुद owner हो सकता है या space का right लिया फिर इसने कहा सामने वाले को मैं तुमारी add तुमें visibility दूँगा अपने space पे visibility दूँगा जितने दिन के लिए कहोगे तुमारी add लगा दूँगा और यहाँ पर add company उसे पैसे दे रही है add company के पास ध्यान देना space का right नहीं है here add company doesn't have right over that space वो space किसका है vendor का ही है vendor के पास ही right है तो यहाँ पर क्योंकि space का right मिला ही नहीं तो यहाँ पर 12 to apply करेगा default वाला और POS क्या हो जाएगा location of recipient वो space कहां पर है वो email property कहां पर है वो matter नहीं करता हूँ that was all about our amendments for GST हमारी in total 25 amendments हैं जो हमने cover करी है और in amendments के अंदर कौन कौन सी amendment important है मैंने आपको साथ साथ भी बता दी और कौन कौन सी amendment important है वो यहाँ पर भी आपको यहाँ पर mention कर दी आप अगर देखोगे starting में summarize form में सारी में दे रखिए लास्डे रिविशन के लिए वहाँ पर जो जो amendment मेरे इस आपसे important है मैंने वहाँ पर important for exam important for exam highlight करता गया हूँ इन amendments को तो exam में आने के बहुत चादा chances हैं बाकी भी आपको करनी जरूर है तो यह detailed version कर रहाया और साथ साथ मैंने last year revision के लिए तीन पेजिस के अंदर सारी revision को सारी अमेंडमेंट्स को summarize भी करते हैं तो इस वीडियो के अंदर पार्ट नंबर वन के अंदर मैं जो यह topic नंबर 3 और 4 है basically 9-5 के अंदर जो amendments आई है इसी को लेकर मलब 9-5 के topic को भी detail में कराया है और उसके linking TDS और TCS के through करके इस पूरे topic को डिसकस कर रहा है मैंने जो अपने latest batch के अंदर यहाँ पर यह chapter लिया था पूरा का पूरा ही मैं इस वीडियो को साथ में connect कर रहा हूँ कि आप अगर आपने थोड़ा बहुत 9-5 के आवर में पड़ी भी रखा होगा तो वह अच्छे से आपका deep में हो जाएगा वह पूरा का पूरा topic साथ-साथ इन दोनों topics से related जो questions की discussion है वो भी मैंने यहाँ पर attach कर दी है ताकि वो questions भी आपके साथ की साथ ही cover अब हो जाएं तो यह दोनों आपको यहाँ पर मिलेंगे सर बचे चार topic यह जो चार topic हैं जो आपके बचे हुए हैं यह हमारे next part में transition number part जो जो जेस्टे transition part 2 है उसके अंदर आएंगे तो अभी के लिए फिलाज शुरू करते है 9-5 ECO का topic आज हमें सारी कहानी कहां से शुरू करनी है 9-5 से 9th of section 5 और 9-5 को समझने के लिए पहले एक word समझना जरूरी है जिसका नाम क्या है ECO ECO की full form क्या होती है पहले यह देखते है हाँ जी ECO का नाम क्या होता है full form electronic commerce operator अब यह है क्या बला electronic commerce operator basically आप सबको पता है कि आज की rate में e-commerce की बहुत सारे तरीके होते हैं जहां पर आप खरीच सकते हो क्यों से तरीके हैं सबसे बेसिक तरीक है आप कोई भी समान खरीजने जाते हो किस पर जाते हो website पर जाते हो सबसे वहले website से आई दी website को दीर देर रिप्लेस कर दिया किसने apps में replace कर दिया अब आज कि में website भी चलती है और app भी जलती है इसके लावा और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपना पूरा का पूरा एक प्लाटफॉर्म बना लेते हैं WhatsApp ग्रूप पर ही क्या बहुत सारे लोग WhatsApp पर भी चलता है अली बाबा नम जा सकती है और यही चीज इंडिया के अंदर Reliance करने की कोशिश कर에 है कि अगर आपको बता है अबर रिलायान्स डिटेल के अंदर फेसबूक की इमस्टमेंट Psalm ecosystem करें выд सम्रेψ 125 विमें का हाँ रेलाइंस लीक competitions जब कुछ करता है और राइंस करता है अपर चल रहा होगा यह क्या प्लान करने की कोशिच करें फेस बूक का WhatsApp है इतना तो पता होगा WhatsApp Facebook का है ठीक है मेटा का और रिलाइंस का रिटाइंस रिटेल है यानि यह दोनों भी मिलके कुछ ना कुछ ऐसा कर रहे होंगे कल को फ्यूचर में WhatsApp से ही क्या होगा कुछ अपडेट आएगी उसी के अंदर शॉप्स खुल जाएंगी बना गुरूप इस समान सरीत पे उसे क्या बोला जाता है e-commerce और जो इनसान उस e-commerce के लिए platform प्लाटफॉर्म प्रोवाइड करता है उसे क्या बोलते है और electronic facility और platform, मुझे इसका मतलब बताओ, digital और electronic facility और platform, इसके अदर क्या आ गया simple बाइचा में, क्या website आगी इसके अंदर, yes, क्या mobile app आ गई, yes, क्या WhatsApp पे आपका कोई group है, Facebook पे आपका कोई group है, वो भी आ गया, yes, तो यह आ पर लिख लो, digitally electronic facility का मतलब, it can be in the form of a website, it can be in the form of a mobile app, it can be even in the form of a WhatsApp या फिर Instagram group, आजकर आपने देखा होगा, Instagram ने भी एक broadcast जैसा कुछ करने का system बनाया, groups बना लेते हैं, वो भी देखना, long term में यही होगा, लोग अपने group बनाएंगे, उसी के अंदर option देदेगा, वो अपनी products को list करेंगे, तो देरे-देरे Instagram क्या कर रहा है, website को replace करने की जुछ कर रहा है, हर बंदे की website इनव एक आँपर होएगी, Instagram पर, तो यह हमने पहले सी definition ऐसी design करी है, कि बदलते वक्सके आप से definition बदलने की जुलत नहीं है, हमने यहाँ पर website वगरा नाम नहीं लिखा, हमने यहाँ पर नाम क्या लिखा है, digital या electronic facility, for e-commerce, हमने का, e कि CEO एक ऐसा इनसान है, जो कोई website या कोई भी platform, own करता है, manage करता है, या फिर क्या करता है, operate करता है, अचा, किस चीज के लिए operate करता है, e-commerce के लिए, अगला सवाल है, e-commerce क्या होता है, e-commerce वैसे तो आप सब को बताई है, आप जन्रल भाश्याएं बताओ, e-commerce क्या होता है, goods तो physically आएंगे, आप Amazon से order करते हो, goods Amazon से आजाते हैं, physical आते हैं, फिर Amazon से क्या करते हो, order करते हो, product के बारे में जानकारी लेते हो, product की payment करते हो, क्या ये भी e-commerce है या नहीं है, yes, goods अगर physically जा रहे है, मगर बाकी सारा काम online हो रहे है, अचा, कली बार ऐसा होता है, goods भी online ही आ करेंगे, online ही download link देंगे, आपको, मुझे एक बार बताओ, कोई इंसान हमारी हाँ की website से classes buy करता है, तो immediately classes buy करता है, उसको online ही link दे दिया जाता है, online ही उसको सारा कुछ कर दिया जाता है, ये तो चलो, books हम physically भेज़ते हैं, एक मिन्ट के लिए बुक्स को भी online कर दो, तो क्या like you can say license, like you can say data information, data information भी खरीदा जाता है, आज की data में, yes, मुझे बार बताओ, netflix को आपने payment करी, netflix ने बतने में क्या दिया, IDR service, information database, access and retrieval, क्या ये भी e-commerce है या नहीं, yes, तो e-commerce की definition बढ़ो, it has been defined as supply of goods or services or both, including, क्या लिखा है, digital products over digital or electronic network, including digital products का मतलब क्या है, यहाँ पर सिर्फ digital products की बात चल रही है, या digital products की भी बात चल रही है, उसकी भी चल रही है, यानि यहाँ पर, simple वाशा में लिख लो, e-commerce will cover, definition of e-commerce will cover, both cases, case number one, where order, payment, etc. is done through a platform, order वगरा सब एक प्लाटफॉर्म के थ्रू हो रहे हैं, but goods are being delivered physically, goods are delivered physically, इसे भी e-commerce बोलेंगे, या पर यह मत क्या ना किसे और goods physically delivered हो रहे हैं, और दूसरा case, where digital products, digital products are provided online, digital products provided online मतलब, let us suppose, netflix का example आ जाएगा यहाँ पर, या फिर कोई भी software का example आ जाएगा, वहाँ पर product ही आपको online deliver कर दिया जाता है, e-commerce की website wide enough है, दोनों चीज़ों को cover ते, तो यह in tangible होती है, SEO वो इनसान होता है, जो ऐसा कोई platform own करता है या manage करता है, जिसके through ऐसे good services दिये जाते हैं, मेरा simple साथ हवाल है definition आपके सामने है, क्या AVJ की website भी SEO है या नहीं है, क्या मैं SEO हूँ या नहीं हूँ, एक पर definition चेक कर लेते हैं, यह point क्या क्या मैं एक website on करता हूँ, क्या उस website के तो अपनी services देता हूँ, मैं भी क्या SEO हूँ या नहीं हूँ, Amazon SEO है या नहीं है, Amazon भी SEO है, क्यों SEO है, क्योंकि वह भी एक website on करता है, जिसके through course and services बेचे जाते हैं, बट ध्यान दीजिए, मेरे में और Amazon में फरक है, क्यों बता सकता है, यह मत बोलना कि आप छोटी हो, वह बढ़ा है, मुझे पता है, मैं बहुत चोटा हूँ, ठीक है, और क्या फरक है, Amazon की ऊपर जाके समान खरीते हो, वह Amazon का होता है, या किसी और का होता है, किसी और का, AVJ की website पे जाके समान खरीते हो, वह AVJ का होता है, या आगे की कहानी बढ़ानी शुरू करते हैं यहां से, ECO हमारे दो तरह के होते हैं, बहुत तरह के होते हैं, इसलिए भी सुनते जाओ, चार्ट फाइनली बा इस वाली टिकरिंदर अपनी वेबसाइट से अपना समान बेच्चो तो भी तुम क्या होते हो और एक होते हैं जिसे बोला जाता है marketplace model marketplace model क्या होता है Amazon किस पर काम करता है marketplace model marketplace model मतलब जैसे mall का काम क्या होता है एक space दे दे न और वो बाकियों कहता है आओ अपनी दुकान खुल लो लोग आएंगे तुमारे दुकान से सबान खरीदेंगे कोई misconception में जी रहा है तो पहले मैं वह misconception तो जब आप Amazon से order करते हो Amazon आपको समान नहीं बेच रहा समान कौन बेच रहा है Amazon पे लिस्टेड एक seller flip card से समान करिते हो क्या flip card आपको बेच रहा है नहीं लिपकर आपको समान नहीं बेच रहा मुझे एक बाद पताओ जो मेटो से order करते हो जो मेटो समान बेचता है या कोई restaurant बेचता है restaurant Uber से क्या बुक करते हो Uber का driver आता है या कोई independent driver आता है independent आप्स जो आप यूज करते हो make my trip book my show यह सारी apps क्या है यह marketplace model पे काम करती है यह खुद समान नहीं बेचती यहां पर तीन parties involved होती है पहली party होती है ECO यानि की Flipkart यानि की Amazon दूसरी party होती है seller जो असली में बेच रहा है और तीसरी party होती है हम buyer जो इस website पर लाइज तो जब भी marketplace model होगा there will be three categories imagine करके देखो मैंने अपने product Amazon पर लिस्ट कर दिये आपने मेरा product Amazon से खरीद लिया तो यहां पर्टी होगी कौन कौन सी seller यानि supplier Amazon यानि की ECO और buyer यानि की और यहां पर बताओ website मेरी website पर आकर समान करीदा यहां पर मैं यहां पर भी ECO बट यहां पर बताओ supplier और ECO अलग अलग है या एक ही इंसान है एक इंसान मैं ही ECO क्योंकि मैं यह website मेंटेन करता हूं और आपने जब आके मेरा समान करीदा तो समान करीदे मैं ही कौन हूं supplier हो तो प्लीज टेक केर यहां पर दो पार्टी इन्वाल्ट है यहां पर AVJ ECO भी है और AVJ supplier भी है और यहां पर बायर आ रहा है जबकि इस वाले case में AVJ seller है हमारा ECO कौन है Amazon या Flipkart है और बायर कौन हो जाएगा हमारा बायर विल भी जो परसन आके खरीद रहा है पहले तो इस चीज को डिमार्केट कर लो ECO की definition बहुत वाइड है हम जितनी भी बाते करेंगे इस तरह के ECO की करेंगे क्योंकि इस वाले ECO में कुछ खास बात नहीं है पहले वाली ECO में खास बात क्यों नहीं है क्योंकि ECO को नहीं है Supplier जैसे Supplier लाइबल फॉर पेंटिंग टैक्स होता है अन्लेस रिवर्स चार्ज लगे टैक्स कोन पे करता है Supplier तो यहां पर मुझे बताओ इस के अंदर पॉवर्ड चार्ज लगेगा और AVJ जो की ECO भी है और जो की Supplier भी है वो क्या करेंगा टैक्स पे करेगा इसकी बात करने की जुरती नहीं है क्योंकि आज की डेट में यह कोई नई चीज नहीं है अल्मस्ट एवरी सप्लाइर टुडेग चाहे वो साबुन बेचता हो चाहे वो पढ़ाता हो क्या उसको वेबसर्ट बिनानी बढ़ती है नहीं बढ़ती है तो यहां पर कन्फ्यूज मत होना इसका नाम टेक्निकली ड़िए यहां इसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है हमारी सारी डिसकेशिन किस क्यों पर चलेगी marketplace यह नंकि यहांब किने लोग है थील है अब marketplace easy की बात करें तो यहां पर पहले बहुर्ण है अंपर दोनों issue के In this case, supplier and ECO are one and the same person. यहाँ पर आगे की class में मैं जो भी पढ़ाने वाला हूँ, 9.5 पढ़ाने वाला हूँ, TCS पढ़ाने वाला हूँ, वो सब इस तरह के ECO पे अपलिके बले हैं? नहीं. चितनी भी चीजे मैं आज की class में पढ़ाऊँगा, वो सिर्फ कौन से वाले ECO पे आप लेके बले हैं? Marketplace. मैंने कुछ एक्जामपल दे दी है, जो खुदी supplier है और जिनकी खुदी ECO है. Domino's, Zomato पे भी लिस्टिड है, I agree. बटे आप Domino's के खुद की app है? Yes. जब आप Domino's की app से जाकर pizza order करते हो, Who is the ECO? Domino's. Who is the supplier? Domino's. अचा, Domino's pizza बेच रहा है, service दे रहा है? Service. इतना ही आद है, na? Restaurant. Food आजाए, along with cooked, any service आजाता है. तो schedule 2 के अंदर उसे क्या बोल रखा है? Supply of service. Restaurant service बोलते हैं. Byju's. Byju's की खुद की app होती है? Byju's क्या करता है? खुद ही पढ़ाता है? Teacher नहीं हांके पढ़ाते हैं. Teacher employees होते हैं. Byju's. So, legally speaking, क्या है? Byju's पढ़ा रहा है. अचा, Byju's ऐसा होता है, कि कोई भी teacher आकर third person मेरी platform पढ़ा सकता है, मैं commission लोंगा. फिर वो क्या बन जाता? Marketplace. मगर Byju's market place? नहीं है. Byju's जो courses बेचता है, खुद के trademark, खुद के copyrighted courses बेचता है, वो जो teachers होते हैं, वो Byju's के एक तरह के क्या होते हैं, employees होते हैं, और employees नहीं भी होते हैं, तो उन्होंने contract कर रखा होता है, उनका जो भी content है, वो किसका बन जाएगा? Byju's का. यहाँ परिम्य में एक example लूँ, AVJ की जो आप classes बाय करते हो, उस पे मेरा या किसी और teacher का राइट नहीं है, उस पे AVJ का राइट है, तो आज technically पढ़ा मैं रहा हूँ, पढ़ा बाकी teacher रहे हैं, बट यह content deliver हो रहा है, आपको यह content किसका deliver हो रहा है, AVJ का, ऐसा agreement ऑलड़ी हमन इस भाइट इस ठीक है, फिर मामार्थ, मामार्थ अर्थ, I know Amazon पे भी लिस्पेड है, उसको मारो गोली, मामार्थ की खुद की website है, यस, मामार्थ की खुद की app है, यस, जब मामार्थ की app से आप मामार्थ से order करते हो, ECO भी कौन है, मामार्थ, और supplier भी कौन है, मामार्थ, पे करेगा, पावड चार्ज में, और लाख में, पतांजली, पतांजली की खुद की app आती है, यस, पतांजली की app से जाकर order करो, ECO भी कौन है, पतांजली, और supplier भी कौन है, मेरे वाली चीच, ठीक है, चलिए, ये तो होगा है, डन, अब आता है, category 2, category 2 means supplier using e-platform of some other ECO, इसे goods and services on the platform of ECO, ECO के Amazon की website पर हमने जाकर अपने product को list किया, the customers visit the platform of ECO and places the order with the supplier, order place हो जाता है, goods and services are directly supplied by the supplier to the customer and ECO only charges a commission, कुछ लोग उसे commission बोलते है, कुछ website उसे क्या बोलती है, platform fees, कुछ लोग उसे क्या बोलते है, fees, इस सारे process में Amazon क्या करता होगा, Amazon सिर्फ अपनी-अपनी fees, चीका जी, यानि असली में अगर आप ध्यान से देखो, अब एक एक करके बात करें, जब आप Uber से डील करते हो, तो यहाँ पर क्या होता है, आपने Uber की app डाउनलोड करी, आपका नाम में क्या रख देता हूँ, customer, आपने Uber से cab book करी, Uber का काम क्या है, Uber is not a cab company, आप कभी देखो Uber अपने आपको कभी भी cab company ने बोलता, क्यों, Uber does not own even a single cab in the world, पूरी दुनिया में Uber का से एक भी गाड़ी नहीं है, और फिर भी अगर आप किसी आम इंसान से पूछो, दुनिया की सब-स बड़ी cab company कौनसी है, क्या वो लेगा, Uber, because Uber एक e-commerce platform है, जहाँ पर बाकी cab वालोगो क करता है, तो आपने Uber से cab book कर आई, मालो एक परसन है, रामलाल, ठीक है, रामलाल एक driver है, ठीक है, उसने अपने आपको कान इसकर रख है, Uber पे, जैसी आपने cab book करी, तो वो जिसे वो अपनी भास बोलते है, duty आ गई है, duty आ गई है, मतलब Uber ने उसको order place कर दिया, अब order इसके पास आगया, इसने accept कर लिया, तो मुझे बताओ, असली में अब agreement और supply of services किस के बीच में हो रही है, Uber और customer के बीच में या रामलाल और customer के बीच में, आप से simple सवाल पूछ रहो, जब आप cab भंगाते हो, Uber की, तो आप Uber से service ले रहे हो, या रामलाल से service ले रहे हो, रामलाल स कहता है, मेरी कोई responsibility, नहीं है, I am only an e-commerce platform, I am only doing the work of, इस परसन को इस परसन से मिलवाना, आगे तुम जानो, हमने का price तो तुमने determine किया हो, हमने पहले से बता दिया, वो भी demand and supply पे हम बता देते हैं, बट असली में supply of service किस किस के बीच में होई है, रामलाल और customer के बीच में हो supplier है, this is called supply number one, इसे क्या बोलेंगे प्यार से कौन सी service गई है, transportation service, या cab service बोल सकते हो, transportation of passenger service बोल सकते हो, रामलाल supplier है और हम कौन है, customer है, अचा अब आगे बताओ, payment कैसे होती है, Uber की app पर, cash भी होती है, online भी होती है, अभी online का example ले लेते हैं, ठीक है, आपने online payment करी, let's say आपन लंबिट रूट पे गए थे, 1000 रुपे का बिलाया, आपने Uber की app पे जाकर payment कर दी, पहले से payment mechanism install हो जाता है, Paytm को link कर लो, UPI को link कर लो, अपने, तो आपने Uber को payment करी, Uber किसको दी होईगी, रामलाल को, 1000 रुपे उसने रामलाल को दी होंगे, यानि Uber का का काम सिर्फ क्या है, आप से payment लेकर रामलाल को दे दिना, अच्छा ये सारा काम किया, Uber ने, हम दोनों को मिलवाया, ठीका जी, रामलाल ने मुझे service दी, और रामलाल के भीहाफ पर payment लेकर किसको दे दी, रामलाल को दे दी payment, ठीका जी, Uber ये सारा समात सेवा कर रहा है, या खुद भी कुछ करेग a sort of your intermediary, intermediary कौन होता है, बिचोलिया, जो basically दो लोगों को मिलवाने में help करता है, property dealer हो गया, stock broker हो गया, उसे प्यार से क्या बोलते है, intermediary, तो क्या I am Uber भी एक तरह का intermediary है, yes, Uber कहता है, मैंने तुमें क्या दी है, intermediary service दी है, this is called supply number 2, तो पहले तो please take care, आदे से जादा लोगो को यह चीज पता ही नहीं होती है, मैं पहले तो आपको model समझा रहा हूँ, GST तो बादे समझेंगे, हम समझते हैं, जब हमने Uber को book किया, मैंने 1000 रुपे दिया, driver का 700 रुपे आ गए, यह एक ही transaction है, नहीं, यह दो transaction है, पहली transaction क्या है, मैंने Uber को 1000 दिये, किस के लिए दिये, Uber पेमेंट लेता होगा और लेता होगा यह नेट कर लेता होगा, इसलिए वो रामलाल को महीने के end में settlement करता है, वो नेट कितने देता है, 700, बट यह नेट दो चीजों का impact है, इन दोनों supply को अलग-अलग रखना, क्योंकि GST के मामले में, पेमेंट नेट करिये, इसने परक न कोन है, customer, supply number two कोन सी हो रही है, intermediary service, intermediary service के लिए supplier कोन है, Uber is the supplier, and Ramlal is the recipient, तो मुझे बताओ, ideally, reverse charge कहीं पे भी नहीं है, हमने, ideally कौन liable होगा, पहले वाली supply के लिए liable कोन होगा, Ramlal होगा, और दूसरी वाली के लिए कोन होगा, Uber, Uber को क्या अपनी intermediary service पे GST चार्ज करना है पे नहीं करना, yes, 300 रुपे के ऊपर तो GST, Uber ही पे करेगा, and there is no doubt about it, ठीक है जी, यहां तक तक क्मंदा क्लियर है, अब आगे की कहानी सुनो, ऐसे चल रहा है हमारे देश के अंदर, धिरे-धिरे e-commerce model बढ़ता गया, आज की रिट में situation ऐसी आ गई है, हर दुकानदार, किस सब्जेक्स के टीचर ने अपने लिस्ट कर रहा है, तो माने या ना माने, उन पर हमें भी लिस्ट करना ही पड़ता है, क्योंकि मार्केट प्लेस मॉडल पूरी दुनिया में आता चला जा रहा है, अब सरकार का मन ये कर रहा है, पहले वाली सप्लाई में तो टैक्स उबर स साइड में रखें, ठीक है, मैं पहले वाली सप्लाई की बात नहीं कर रहा है, सरकार बात कर रही है, इस वाली सप्लाई की, अगर इसमें ध्यान से देखो, इसमें सप्लाईर कौन है, रामलाल, टैक्स किस से पे करवाए, रामलाल से, और आप सब को बता है, टैक्स पे करने सारे उबर पे लिस्टिन हैं मगर क्योंकि वो खुद सप्लायर है लाको ड्राइवर जो देश के अंदर ओला और उबर के उपर है ओला और उबर के सारे ड्राइवर से को डील करना पड़ेगा एड्मिन कॉस्ट बहुत जादा है एड्मिने स्टेटिव वे में छोटे-छोटे लोगों को डील करें दूसरी चीज़ आदे सेचर ड्राइवर कहेंगे हमारी अग्रीगेट टरॉर तो 20 लाग से काम है हैं एंड जीसी को ऊपर करें और हमें सारे करने करने हम एक ही बंदे से डील करने किसलेखल करने उबर से तो हम उबर के बास गए हमने उबर को बोला उबर उबर तो aí का रहा है की ना को々 है रामलाल ना मने रचिबंट कौन है कंडर स्ब्लाये कर तो मैं स्ब्लायर ही नहीं हूं जो इस इंढर हो बर्स tender इधर से इधर कस्टमर लाके दिया उसने सप्लाई दी पेमेंट ले दी क्यारा मैं तो थर्ड परसन हूं ना तो मैं सप्लाईर हूं ना मैं रेसिपेंट हूं और तुम्हारा जीएस्ट ऐसा बना हुआ है यह 9 3 और 9 4 रिवर्स चार्ज के अंदर तुम किसे नोटिफाई कर सकते हो 9394 के अंदर तुम रेसिपेंट को 9394 में नोटिफाई करोगे तो कौन लाइबल हो जाएगा कस्टमर मुझे बताओ अगर कस्टमर को लाइबल करते हैं बड़ी दिक्कत आजएगी अगर आपको पत पतिक्तमर को 9394 में लाइबल कर सकते हैं नहीं हमने रिवर्स चार्ज निये लगाया तो अब सरकार ध्यान से देको objective क्या सरकार चाहती है 95 95 को पड़े बिना बताओ 95 में क्या लिखा होगा मैंने आपको सिचुएशन क्रेट करती आप lawmaker आप क्या करोगे हमने एक नया तरीका निकाला हमने का default rule होता है supplier liable है 9394 में कौन liable होता है reverse charge में recipient liable होता है हमने का एक नया section लगा जैते है 95 95 में हमने बोला अगर कोई भी supplier रामलाल कोई भी services दे रहा है और वो services किस के दुरू दे रहा है ECO के दुरू दे रहा है तो अगर हम उन services को notify कर देंगे तो वहाँ पर supplier liable नहीं होगा recipient liable नहीं होगा वहाँ पर tax pay करने के लिए कौन liable होगा ECO liable होगा in short हम ECO को deemed supplier बना देगा ECO please take care असली में supplier नहीं है 95 में ECO क्या बना दिया गया है deemed supplier और अब आगी कि कहानी बताओ अगर मैंने 95 में deeming fiction क्रियेट करके अच्छा deeming fiction क्या होती है हर जगा यह word ही बोलता रहे तो मैं what is deeming fiction मान ले ना जब भी लॉग कुछ मानने के लिए कहता है जैसे हमने आगे पड़ा था अलग-अलग branches जो कि किसी service को notify कर दूँगा और वो service ECO की थ्रू गई है तो वहाँ पर सब actual supplier को बोलेंगे बिटा तुम घर जाओ तुम्हें कुछ नहीं करना GST में हम GST purpose के लिए deemed supplier किसको बोल देंगे ECO को यानी मेरे example में किसको बोल देंगे Uber और Ola को तो एक बार मैं 95 बता रहा हूँ 95 ना bare act से रीड कर रहा हूँ जो chapter 2 की starting में bare act दे रखा है अगे सारा analysis इसी चेप्टर में printed है आपको analysis पढ़ना है बट एक बार bare act के language रीड की होनी चाहिए अगे ज़रा 95 की लेंगोज रीड करते है फिर इसका आगे analysis पढ़ेंगे 95 क्या कहता है तो government में अच्छा CGST Act में government का लब क्या होता है सेंट्रल में क्या सब्सक्राइब क्या होगा सेट और IGST Act का section 55 होगा ज्याद है लेवी का section CGST में नाइन था IGST में 5 था तो IGST क्ले 55 में अगेन IGST क्लें भी नोटिफाइब होगा ठीक है जी गवर्मेंट में on the recommendation of GST Council एक चीज़ आपने रिलाइस करी है exemption भी किसके अप्रूवल के साथ होती है जी एस्ट का जी एस्ट का रेट भी जी एस्ट काउंसिल फिर रिवर्स चार्ज भी on the recommendation of GST Council similarly 95 में भी जो भी हम करेंगे वह on the recommendation of GST Council the government में on the recommendation of GST Council by notification specify category of services the tax on intrastate supply देको यहां interest rate लिखा है but IGST में क्या लिखा होगा interest rate तो दोनों असली में intra intra का कोई फरक नहीं पड़ता specify category of services the tax of which will be paid by the electronic commerce operator if services are supplied through it इस लाइन का मतब क्या हुआ हम tax लेंगे किस से ECO से as if services are supplied through it as if supplies are supplied जोड़े मतना हम इन वे उसको क्या बोल रहे हैं deemed supplier हम कह रहे हैं ECO को माना जाएगा as if ECO ने ही वो क्या करी है supply करी है and all the provisions of the actual apply to the ECO as if he is the supplier liable to pay tax in relation to that supply basically simple बास्चा मैं बोलू 95 कह रहा है हम एक डीमिंग फिक्शन लगा रहे हैं हम ECO को क्या बना रहे हैं deemed supplier मेरा अगला सवाल है language आपके सामने है क्या हर ECO को क्या हर ECO को supplier बनाए जा रहा है 95 में या सिर्फ conditions हैं बहुत ज़रूरी है क्योंकि आब एक एक करके websites की बात करेंगे जो आप सब लोग यूज करते हो पहले तो यहां पर यह बताओ क्या हर ECO कवर हो रहा है नहीं कौन सी condition है दो condition निगल के आ रही है पहला condition क्या है वो होने चाहिए notified क्या हर चीज की उपर ECO नइन यहां पर गुट्स को भी नोटिफाई नहीं कर सकते तो मैं एक एक करके सवाल पूछ रहू हूं आप सरकार हो ठीक है जी मैं Amazon हूँ क्या चाहा कर भी तुम 95 मुझे लाइबल कर ते हैं मैं Amazon Amazon से क्या मिलता है रोज यूज करते हो मेरे को देख रहे हो Amazon से सर्विस लेने जाते हो लेने जाते हो Amazon से लेने जाते हो तो इतना अंडर यूज नहीं करी तो तो कॉन्विडेंस से बोलो ना Amazon से कौन सी सर्विस लिया है अपने में ली गुड्स ही होते हैं ठीक है चलो एक आधी चीज़ होगी आज की रेट में पता नहीं किसमें ब्यूटी प्रोड़क्स में में ली क्या होते हैं गुड्स अच्छा नाइका भी मार्केट प्लेस मॉड भी 95 में लाइबल किया जा सकता है नाई 95 की पहली लिमिटेशन ही यहां इसी एकक तरुक किया सर्विस और प्लीस टेक क्यर सारि सर्विससन के जिसके त्रुक आ जा रही है नोटिफाईड सर्विस यानि दो कंडिशन शेटिस्फ्वाई करवा देना 95 से पहले पहली चीज तो आपको यह ध्यान रखना है जो supplier है वो ECO के through customer को हमेशा क्या दे रहा होगा service दे रहा होगा अगर वो goods दे रहा है तो उसे 95 में covering कर सकते और दूसरी चीज यह जो service है यह 95 में क्या होनी चाहिए notified अच्छा notification के नाम पर मैंने अभी तक दो notification याद कराई है आपको जो याद रखने लाइगा notification number 12 by 2017 notification 13 by 2017 एक बार बताओंगे ट्वेल बाई टूसरी किसकी दी exemption exemption of services कुछ पढ़नी है कुछ पढ़नी है कुछ पढ़नी है भी फिर अब एक और है 17 by 2017 किसकी है 95 में नोटिफाइड एंड लेट में टेल यू अनलाइक exemption जहां पर सत्तर असी exemption अनलाइक रिवर्स चाज जहां पर 20 रिवर्स चाज हैं यहां पर मात्र चार सर्विस नोटिफाइड है इसलिए मैंने का था आज की क्लास में यह चेप्र कतम हो जाएगा जो कि अनलाइक रिवर्स चाज जो इतना लंबा है अनलाइक जो सबस्तर रसी exemption है यहां पर सिर्फ क्या है मात्र चार सर्विस निकला आपको 95 लगाने से पहले देखना है कि जो सप्लायर है पहली बात वह यह चार नोटिफाइड सर्विस दे रहा है और दूसरी बात वह सप्लायर अपनी वेबसेट से नहीं दे रहा वह सप्लायर ऑफ 95 लगेगा है तब जब सप्लायर अलग है और इस यो अलग है अगर मैं यह चार सर्विस अपनी वेबसाइट से दूगा तो सप्लायर और इस यो अलग हुए या एक हुए एक हुए इसलिए मैंने चैप्र की स्टार्टिक में भी बोला मैं फिर से बोल रहा हूं यहां पर हम सिर्फ उसी की बात कर रहे है जो किसमें काम कर रहा है मार्केट प्लेस मॉडल में यानि वो सिर्फ प्लाटफॉर्म प्रोवाइड करता है वो खुद सप्लायर क्लियर है चलिए अब 95 पे आ जाएगे वापिस शप्र नमबर 6.6 एक्जामपल लेना शुरू कर दूँगा मैं पहले एक बार प्रोविजन पढ़ लेते हैं प्रोविजन नाइन फाइव एक्जाम के समय बेर पढ़ने की जुरत नहीं है वो तो सिर्फ पहली बार पढ़ने के लिए है अनालेसिस सारा प्रेंटिड है यहां पर ठीक है जी एस पर सक्ष्ट नाइन फाइव इस यो वुड विए लाइबल टो पे GST इस फिल्विंग तूडिशन नमबर वन सर्विससे था बिन नोटिफाइड बाय दी गॉवर्मेंट नोटिफिए नंबर लिख लो विटिविकेशन अमबर 17 बाइटो थाज़न एंगें तेरां बाय दो जातरां इस एस एस रिवर्स चार्ज इस ए CCO 95 a.m. Let me tell you November 2003 तक 95 वमारे असलेबस में था मगर उसके अंदर Notified Services वमारे सलेबस में ने थी बट नवेंबर तेईश तक भी मैं बच्चों को चारो services बता देता था उतनी डीप में लेके जाता सा जितनी डीप में तुम्हें लेके जाने वाला हूं क्योंकि उस समय स्लेवस में नहीं होती थी, सस्पेंस ना हूँ और बच्चा परिशान ना हो, क्योंकि आप सब लोग वो रोज एप यूज करते हो, तो नॉलेज के लिए मैं पढ़ा देता था, आपको नॉलेज के लिए नहीं पढ़ना, इस बार से यह जो चार नोटिफाइड सर्विस नहीं है, क्या आगई है हमारे स्लेवस में ठीक है, फिर नोटिफाइड सर्विस सेकेंडली, आप सिंपल बाशा में निखलो, अगर 95 अप्लाई होगा, देन सिंपल बाशा में बोलू, 9.5 अप्लाई होते ही, इस यो विल बी कंसीरड ऐस डीम्ड सप्लाईर, वो सप्लाईर है नहीं, उसको मान लिया जाएगा कि क्या है वो सप्लाईर, 9.5 की बेसिक अंडर्सकेंडिंग आ गई, अब आते हैं में पार प्लाईर पर जिनके केस में 95 लगता है, जिनके केस में इसी ओक पड़ लिया जाता है, स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर एक अंद्मेंट आये है, इसलिए मैं पढ़ा देता हूं फिर उस अंद्मेंट को हाईलाइट करा दुंगँ, आज सबबको पता है बताने कि जो हहां पर अमच्मेंट में आती है, से ट्रावल करोगे सकाव रेल वेस एक होता है कोनसा वहाटर वेस और आखिर कोनसा होता है अज देकारva नीस है बड़े से उधकर आए जाहले बस drops के बारा बाद करते हैं घाड़ी गाडी के अंदर बात करें तो Caps वगर आ गई तो उससे भी छोटा वहिकल आया तो उबर बाइक वगर भी आती है तो उबर मोटो वगर आती है तो उबर मोटो ठीक है इस तरह के तरीके हो के जस्ट टेल यू एक्जम्शन चेप्टर में पढ़ेंगे ऑटो रिक्षा से दी ग यह जो चीज़े पढ़ा रहो नहीं इनमें भी कोई एक्जम्शन है बड़ वह एक्जम्शन बाद में डील करूंगा अभी के लिए 95 पढ़ रहे हैं फोकस कहां पर रखते है 95 पर ही रखते है ठीक है चलिए एक बार शुरुआत करते हैं पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्वि आपको मतलब पता होना चाहिए रेडियो टेक्सी का उलब क्या है इट मींस टैक्सी इंक्रूदिंग रेडियो कब बाटेवर नेम कॉल्ड विच इन टूवे कम्यूनिकेशन विद दे सेंटल कंट्रोल ऑफिस एन इनेबर पॉर ट्रैकिं यूजिंग जीपी सिस्टम या ज आपने देखा होगा कुछ गाडियां होती है उनकी छत पे वह मीटर सा लगा होता है दोजा रेडियो टेक्सी वह सरकारी टेक्सी है उनकी ट्रैकिंग एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम एक अथॉरिटी के पास जा रही होती है ओला और उबर को रेडियो टेक्सी का लाइसे हर स्टेट गंदना लाइसेंस अलग है तो ओला और उबर आर नौट टेक्निकली कवर इन देफिनेशन ऑफ डेडियो टेक्सी रेडियो टेक्सी में वह दूसरे अप्रूब लोग आगे जो एरपोर्ट और आपको अकसर रेल्वेसेशन में मिलते हैं पिर आगे को क्या होगे छे स्टों गुज़ गुज़ जाते हैं मेंट लिख है मेंट का मतलब क्या है आइडली अब आप यह मत कहना हम तो गुज़ जाते हैं वह अलग कैसे नहीं चलेगा आइडली मुझे बताओ हमारे देश के अंदर जो गाडियां है एक तो टू सीटर गाडियां आती है सेवन सिटर यहीं आती है मेंली गाडिय वाली सिर्टर वाली तो महंगी होती है चीतनी टू सिटर गाडियां हो जाद यह ज्याद महंगी हैं 52 महड़ी Inst firmly खेंघ फाजन जीया शंबिक डियां-टकृर camera सब्सक्राइब सब्सक्राइब मोटर कैप मोटर कैप कर देख और वड़ है कौन सा है मैक्सी कैप अभी मैक्सी कैप क्या पला जा रहा है निजे पढ़िए इड मींस एनी मोटर वहिकल कंस्ट्रक्टिड और अडेप्टेट तो कैरी मोर देन 6 प्रेसेंजर बट नॉट मोर देन 6 से जाधा बट 12 से कम अगर आज मुझे कहीं जाना है और मेरे फैमिली में दस लोग है तो और मैं चातो सारे एक ही में जाएं वो जैसा था ना ए भी स्क्राइब को एक घ consideration तो मैं क्या करूंगा दस लोगों के लिए वह तेंपू ट्रेवलर उस तेंपू ट्रेवलर को प्यार से हिएं आपर क्या बहुते हैं मैक्सी क然后 मिरूंई से ब्यूता है उबर हो गया और इसरे दिहां crisis of कवरती अब क्या हो गया एक्सेप्ट ओमनी बस का प्रोविजन अलग आ गया है ओमनी बस क्या बला होती है उसको साइड में छोड़ो अभी के लिए सिर्फ पॉइंट नमबर वन ए में रीड करो कौन कौन सी ट्रांसपोर्टेशन है रांसपोर्टेशन बाइ दोनों तरह की गया क्या कौन कौन सी रेडियो टैक्सी और मोटर कैप फिर थोड़ा और वहिकल बड़ा आगया बारा से कम वाला उसे क्या बोलते है मैक्सी कैप और आखरी रामलाल जो है वह कौन सी सर्वेस देता है एक बार सोचके देखो रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर और रामलाल कौन सी काड़ी लेकर आएगा रेडियो टैक्सी जहां पर हमारा रेडियो टैक्सी लाइसेंस है उनके पास या फिर मोटर कैप कुछ स्टेट्स के अंदर र चुरवात करी है क्या यह नोटिफाइड सर्विस है या नहीं है यह नोटिफाइड सर्विस भी है और रामलाल एक एक तुरू सप्लाई कर रहा है तो अब सेक्शन 9 सब सेक्शन 5 की हिसाब से क्या हो जाएगा उबर विल बिकम देम्ड अचा उबर जैसी सर्विस और कॉन तो मैंने एक ग्जामपल लिए और कौन को सी इस तरह से डील करते है क्या ओला भी आ जाएगा येस उबर भी आ जाएगा और ओला भी आ जाएगा ऐसी और को एप आप आजाए कल को मानलो और भी अप्स आये जारी है दिरे दरे एक एक करके रैपिड हो आ गया रैपिड हो इसे बाइट सा सकती है तो रैपिड हो भी कवर हो जाएगा ये नहीं आ जाएगा येस तो अल्टीमेटली कोई भी कल को एप आ जाए अगर उसके थ्रू जो सप्लाइर्स हैं वो ट्रांस्पोटेशन और पसेंजर कर रहे हैं ओमनी बस को छोड़ कर रेडियो टेक्सी हो गय तो असली में सर्विस किसके तुरू गई है रामलाल के थ्रू बट हम डीम्ड सप्लाइर किसको बना देंगे उबर को तो अब जो कस्टमर एक हजार रुपे देगा उसका डीम्ड सप्लाइर जी एसटी पर पसले कौन है उबर तो अल्टीमेटली टैक्स कौन पे करेगा हज रॉला और ऊबर करने की शुलाइख वाली शुन सब्सक्रावार और इस वाली सर्विस को कई 95 में सब्सक्राइब करने का खृता है नहीं यह तो वह समझ रहे हैं समझ रहे हो मैं अगर उबर हूँ तो मुझे दो तरह अगे टैक्स पे करना है एक इंटर्मिडेरी सर्वेस वाला उसके लिए मुझे 95 की जुरत नहीं है वो तो नॉर्मल फॉवर्ड चार्ज है जहां पे मैं सप्लायर हूँ और रेसिबंड कौन है रामदाल मैं उसके इंटर ओमनी बस का एक्जामपल ले लेते हैं पहले तो मतलब क्या है जिसके लिए अमेंडमेंटमेंट आई है वोट इसमीनिंग ओमनी बस पड़िए रहा है इंट मींस एनी मोटर वहिकल कंस्रक्टेड और अडप्टेड तो कैरी मोर देन मेक्सिप में क्या था इख़ाए से ज्यादा और 12 से कम और ओमनी बस TIM तो क्या मैक्सी कैब वह तरह की ओमनी बस आया नहीन है मगर प्लीज के कियर गग Gamingaman sé negativity में औन अधर्rang के बीश्ती की डिया हैं तो पिल्यूब अमेंडमेंट आई है उन फॉल सकता ह। यह वालां से जाधा बीश्ती कैब मैंन एक जानल ओमनी सुस्धिया Vocalida से बनाई है उसके अंदर बेसिकली किसको कवर किया है वो वाली ओमनी बस जो मैक्सी कैब नहीं है इन सिंपल बाशा बोलू तो ओमनी बस जिसके अंदर बारा से जाधा प्रसेंजर बैठ सकते हैं उसके लिए अमेंडमेंट लाई गई है तो यहां पर आगे बढ़ने से पहले लिख लो, यहां पर किसको कवर किया हमने ओमनी बस विचसन ओमएक्सी कैब के λख मेंक्सीकार नहीं है अच्छा पिछले साल तक क् fitness और समय आपर आती और ओमनी बस में यह यहां पर आती थी तो भी हम क्या करते थे 9.5 में libel करते थे अच्छा 1.8 में एक खास बात कहा है मुझे बात बताऊ 1.8 में जब हमने सर्विस को NO T 5 के अंदर क्या हमने रामलाल पर कमेंट किया नहीं किया हमने ये नहीं का रामलाल रजिस्क macaron है हमने ये नहीं बोला रामलाल इंडिविजुल है, हुएप है, AOP है, BOI है, हमने कहा कोई भी supplier, अगर OLA और Uber के थुरू, transportation और passenger service देते हैं, by way of motor cab, motorcycle वगारा, तो उस पर क्या लगेगा, 9-5 लगेगा, supplier कौन है, ये matter, नहीं करता, अब amendment देखो, तो Omnibus के लेके आई है, Omnibus को भी notify की है, बट एक condition extra जोड़ दिया, एक बार, रीड करके जल्दी से बताओ, क्या extra condition जोड़ दिया, जो आप condition recognize करोगे, वह हमारी amendment है, बताइए है, यहाँ पर Omnibus को notify करके, services by way of transportation of passengers by your Omnibus, यहाँ तक सब ठीक है, except, बोल्ड में क्या लाइन लिखी है, the person supplying the service through ECO is a company, हमने का, जो actually supply कर रहा है, transportation through Omnibus service, अगर वो खुदे company है, तो ECO नहीं लगेगा, यानि मैं एक मिन्ट के लिए यहाँ पर Omnibus का example ले लेता हूँ, अचा Omnibus बनला, buses, कोई app बताओगे, जहांसे bus book हो सकती है, red bus, मैंने दो popular जो apps है, सबसे जदा मैं लिख दी, red bus और zing bus, just to tell you, Paytm पे भी आज की जमें busses book होती है, make my tripper भी होती है, ibibo पे भी होती है, trivago पे भी होती है, बट originally सबसे famous जो app चल रही है, वो कौन सी है, red bus, तो मैं क्या किया, मैं एक person हूँ Mr. X, ठीका जी, मैं red bus app पर गया, मैंने अपने आपको register करा दिया है, Mr. X के पास license है, वो buses चलाता है, यानि वो transportation of passengers by bus करता है, आपको डेली से चंडिगर जाना है, आप एक customer हो, आपने ticket book कराई, आप red bus की app पर गए, आपने price चेक किया, 1000 रुपे का price था, आपने red bus की app पे 1000 रुपे पे पे कर दिया, red bus ने वो contract किसको दे दिया, मुझे दे दिय ठीका जी, असली में आपको service किस ने दी, Mr. X ने दी, बस वाले ने दी, असली में आपने transportation service किस दी, Mr. X से ली, ठीका जी, ये model बन गया, अब 95 चेक करते है, 95 में notified service कौन सी है, transportation of passengers by omnibus, I am assuming इस bus में 12 से ज़्यादा लोगों के बैठने की जगा है, 12 से कम होती, तो वने में जाते हैं, वहाँ तो उसका legal status देखेंगे नी, वहाँ तो by default क्या लग जाएगा, 95 मगर omnibus हैं, तो अब चेक करते हैं, जो असली में supplier है, क्या वो company है, क्या वो company है, नहीं, वो company नहीं है, वो company नहीं है, तो यहाँ पर 95 लगेगा, और अगर मैं यहाँ पर Mr. X कि जागा किस X limited listed हो, कोई परक पढ़ता है, नहीं, Ola और Uber कहती है, 1A entry, Ola और Uber पही क्या लगेगा, 95 लगेगा, वोने tax pay करना पढ़ेगा, 1B में, meter क्या करता है, जो actual supplier है, जो actually में bus की service दे रहा है, he should be any person other than company, तो मुझे दोनों case में answer दो, पहला case Mr. X service दे रहा है, बताएगे क्या होगा यहाँ पर, Mr. X Omni bus के तुरू transportation दे रहा है, ECO के तुरू, क्या 95 लगेगा, yes, 95 लगेगा, तो deemed supplier कौन बन जाएगा, East Red Bus बन जाएगी, Red Bus deemed supplier बन जाएगा, तो ultimately मुझे बताओ, इस 1000 पर GST कौन पे करेगा, Red Bus, इसका invoice कौन issue करेगा, Red Bus, और Mr. X को बोलेंगे, तुम जाओ बन जाएगा, तो बोलने की जुरत ही नहीं है, हम तो बात यह कर रहे है, इस वाले केस में क्या होगा, Red Bus हमारा, टैक्स पे करने के लाबर हो जाएगा, 9 लेते हैं, अगला, X Limited एक कंपनी है, जिसके बास लाइसेंस है, बस चलाने का, आपको पता, बस चलाने का, ऐसा नहीं है, कि मुझ उठाया और बस सिलाने लग गए, क्या लाइसेंस लेना पड़ता है, नहीं लेना पड़ता है, तो X Limited नाम की कंपनी के पास है, अब मुझे बताओ, X Limited ने अगर बस की सर्वेस दी, Red Bus के तूँ, अब क्या होगा, बताओ, एस पर धी अमेंडमेंट क्या होगा, क्या यहाँ पर 95 लगेगा, नहीं, 95 नहीं लगेगा, अमेंडमेंट यह कहती है, अगर actually जो supplier है वो person, company है, तो वहाँ पर 95 नहीं लगेगा, अब मेरा अब सवाल यहाँ, 95 नहीं लगेगा, तो क्या होगा, बताओ, कॉन लाइबर होगा असली में supplier कौन था X Limited हमने यहां पर रेड़ बस कमपनी को डीम्ड उप्लायर नहीं बनाया अब बताओ टैक्स कुन पेगा Vase innovation करेगा X Limited और जी सी सारा कुछ क्या होगा एक लिमिटेड क्या यहां पर चुप रेड़ बस तिरुफ एक काम करेगा अप्नी इंटरेन सर्वेस पजी करेगा अधरवाइस रेडबस को ट्रांस्पोर्टेशन सर्विस ते कुछ भी लेना देना और मुझे एक बात बताओ आम तौर पे मार्केट में जिन लोगों का लाइसेंस है बस चलाने का क्या वह आम तौर पे कंपनी होएंगी यह नी होएंगी एस तो एक छोटी सी अमेंडमेंट है न यह बड़ी-बड़ी जो हैं रेड़स और जिंग बस इनको बचा ली क्योंकि मॉस्ट अफ दी कंपनी जो एकक्शली में सरविस देते हैं वह इंड़ीज़्वीज्व पार्टनेशिक फरम यह वो मुस्ट्री क्या होते हैं म्युक्त एक जटके में हमने उनको बचा लिया क्योंकि यहां पर हमने तोनों की अलंग रगी थी वनने वन भी अलगनें ते लास्ट कैम लास्टपैम हमने दोनों को एक पर हमें रखा सब्सक्राइब अगर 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 कंपनी है तो 95 लगेगा तो क्या बन जाएगा इसी हो साथ साथ रिजस्टेशन की लिंकिंग भी करनी है न वह भी अला काम भी करता रहे तो नो इधर से आगया कस्टमर अच्पर मुझे बात बताओ आज केट में ओला उबर की एप पर जितने भी ड्राइवर है वह सब इंडिवीजिएल के पैस्ट्री में काम कर रहे है या बड़ बड़ी बड़ी companies भी ओला उबर पर आगी है बड़ी-बड़ी companies एक company है एक लिमिटेड उसका डिरेक्टर मैं हूँ मैं अपनी offline कैप चलाता हूँ सारी कैप online होती है यह offline भी जलती है offline भी होती है अच्छा जब offline season आता है जैसे बिषी काढ़ी चला जा रहे हैं गया बीसद क्ल met की ँलमिटेड है उसकी सारी काप चड़ी सारी कैप बीजी होएंगी इंटा जाथ होएगी गाड़ियां कम होएगी बट मुझे बताओ जैसी न्यू यर आ जाएगा जैसे सारा थंडा पढ़ जाएगा उसके बाद क्या इसकी गाड़ियां खाली खड़ी रहेंगी ये फिर ये पता क्या करेगा अपनी गाड़िकों का रिस्ट कर देगा ओला और उबर इस इस पीपल डू वो चाहते हैं कि उनकी रोज गाड़ी चलती रहे रोज रेवेन्यू आती रहे कोई खाली ना बैठा रहे तो जब सीजन आता है ओला उबर को कहते हैं तूजा साइड में अपने डिवाइस बंद कर देते हैं और फिर जब और सीजन आता है तो कहां गाम करते हैं अब मेरा एक एक करके सवाल है एक्स लिमिटेड माल लो नएज नया परसन है न्यूली रिजिस्टर है सुड़ी बिजनस शुरू किया है तो फिलाल अभी के लिए क्लिए क्या है अन रिजिस्टर ठीक हो इसने अपने आपको उजला नमबर वन कुंझ सी सर्वेस हो गई ट्रांस्पोर्टेशन आउप पैसेंजर्स बाइं मोटर कैब बोल लो बाइ रेडियो टैक्सी बोल लो या फिर मैक्सी कैब हो गया या फिर हमारा क्या हो गया पिर एड़ इसेम टाइम ओला और उबर ने क्या किया होगा ओला और उबर ने इंटर्मेडियरी सर्वेस की क्या चार्ज करी होगी कमिशन लेट से हजार उपे कमिशन कितनी है तीन सो रुबे की है यह हो गई हमारी क्या सप्लाई नंबर टू एक एक करके पहले तो बोलते जा तो 95 नहीं लगता अभी मान के चलो जो ट्रांस्पोर्टेशन है वो उमनिबस में नहीं है बागी सब के इसमें 95 लगेगा आगे बताओ 95 लगेगा तो डीम्ड सप्लाइर किसको बोलेंगे ओला और उबर डीम्ड सप्लाइर बन जाएंगे इस हजार उपे के उपर जीस्ट क सब्सक्राइब करने की जुरत नहीं है सारा टैक्स किस ने बेकरा ओला या उबर हैंक्स टू सेक्शन नाइन क्लॉज नाइन सब सेक्शन फाइजी मेरा सवाल यह हजार रुपे किसकी एगरिगेटा अगर आप ध्यान से देखो एक्शुल सप्लाइर कौन है एक्स लिम्ड स सब्सक्राइब क्योंकि हम टैक्स से लेंगे 95 वालन सब्सक्राइब से तो मेरा सवाल है वो तो होगए टैक्स की बात हगए अगला सवाल है 100 रुपे की aggregate turnover किसके हाथ में पढ़ेगी आप law में क्या लिखा है मारो गोली आप logic बता हो किसके आद में जुड़नी चाहिए तुम टाक्स ओला उबर से ले रहे हो तुम ने उसको डीम्ड सप्लायर बोली दिया अभी हम पढ़ गाए तो उसकी अग्रीगेट टर्णावर में जोड़ो ना बट सरकार आपको पता है लालच तो लॉन इन इस चीज को क्लैरिफाई नहीं किया अगर आपको यादो एग्रीगेट टर्णावर की पूरी डेफिनिशन पढ़ चुके हैं कहीं पर भी इसका जिकर नहीं था तो मेरी अं पर की एक्स लिमिटेड के टर्णावर में नहीं जुड़ेगा यह मैं पढ़ाया करता था बट अभी एक ना सर्कुलर इशू कर रहे है रिसेंटली सी भी आई से ने सर्कुलर एक्शली पॉइंट नंबर फॉर से रिलेटेड़ है अभी तो हम वन पढ़ रहे है ना पॉइ में आया था वह सर्कुलर मगर वह सर्कुलर रेस्ट्रेंट के लिए अप्लाई यहां पर करेंगे उस सर्कुलर ने बहुत ही बढ़िया बात बोल दी सरकार में दाल्ची होकर उसने बोला बेशिक लाइबल कौन है बोला और उबर मगर हम किसके घ्री के टर्वर में जोडए याद करें जल्दी से नाउन एकक्षिक्टी डैरेक्टर क्या सप्लाई होगा यहां पर एम्प्लॉय इंप्लॉय एलेक्शिप नहीं है और यहां पर पर भीरवर्व तक्री के करेगा वाइ-ल्जॉर्च रिजिस्टर्ट नहीं है तो से से सिक्शन 24 में क्या लेनी है में डि मगर यह जो 25 लाग रुपे हैं टाक्स वाई लिमिटेड को पे करना है किसकी एग्रीगेट टानोर किसमें जुडवा देते हैं यहां पर भी यही कर रहे हजार रुपे किसके हाथ में जुडवाने चाहिए थे ओला और Google पहले साली ओलाUber से उसको टीसलाग काम मील गया तो उसके एग्रिकर टर्नोबर कितनी होगी तईसलाइब उसे टैक्स पेकरा उला उबर ने वह वो जीएस्ट के रजस्टेड हो गया. अब वह जीएस्टी में रडिकरी बी हो गया तो भी ओला उबर से सपलाई करेगा. तो सरकार को मिलकिया गया अग्यार को यह मिल गया कि जब भी वो ओफ्लाइन supply करेगा क्या उस offline supply पे forward charge में tax pay करने के लाइबल हो जाएगा या नी हो जाएगा यानि रामलाल हो या एक्स लिमिटेड हो जितने भी ओला उबर पे लिस्टर ड्राइवर्स है ना उन सब को यह चीज रिलाइज नहीं हो रही जो कि थोड़े कम पड़े लिखे वह सकते हैं नौलेज नहीं हो सकती उनको रिलाइज नहीं हो रही ओना और उबर पे लिस्ट होकर उनका एक एक नुकसान यह ओर है कि ओला उबर से जो सप्लाइज जा रही है उस पर tax ओला उबर पे करता है वो सप्लाइर रहे हैं ऐग्रीगेट टरनोवर जुड़े चले जा और मेनी विपर डोन्ट रिलाइज जैसे उनके अग्रीगेट टर्नोवर 20 लाग को क्रॉस करेगी वो रिशुशन लेने के लिए क्या है लाइबल फिर वह सौर बेगी ऑफ्लाइन सप्लाई करेंगे ना अफ्लाइन मतलब अलग से जो सप्लाई कर रहे हैं किसी एप के तुरू और किसके अग्रीगेट होनों जोड़ रहे हैं एक्सलिए ठीक है जिए थाउजन का थाउजन वो दो अलग अलग सप्लाई है 300 700 में डिवाइड मत करो वो तो पेमिंट का तरीका है ना साथ सुरुपे दे दिये असली में सप्लाई कितने की हजार रुपे किया तो साथ सुर रुपे नहीं जुड़ेंगे मिले उसको 700 रुपे बट मिलने कितने थे उसको हजार 300 तो उसको देने थे इसले नेट उसको कितने मिले 700 तो ग्रॉस अमाउट अब मुझे बाइब बताओ यह जो 300 रुपे है यह किसकी अच्छा एक बिड़ी सो की बात करते हैं अब सर टैक् क्या में क्या पैउनक है इसलिए एक टीप फैक्ति फोट कर आए थे पहला पाइद यख़्य जो 95 में लाइबल होगा उसे क्या लेनी पड़ेगी mandatory registration अब समझ में आया हमने सर्कुलर में एक्स लिमेंटल की जुड़वा दिया हमने का हमें उबर की जुड़वा करना भी किया है क्योंकि ऊबर को तो हम क्या कर रहे है मेंडेटरी लाइबल तो अगर आज आप ओला उबर जैसी कोई आप खुलते हो ना पहले दिन से आपको क्या लेनी पड़ेगे की मेंडेटरी रेजिस्टेशन क्योंकि यूरा इसी ओ जो 95 में क्या है इसके अंदर तो नॉर्मल फॉर्वर्ड चार्ज लगेगा टैक्स कुन पे करेगा ओला उबर यह तीन सौर पर किसकी एगिरी के टॉन और जुड़ेगा ओला उबर की एगिरी के टॉन जुड़ेगा इस यह तो कोई दिक्कत नीए मेरा आखरी सवाल है सर ओला उबर को दो तरह के टैक्स पे करने अब तो 95 वाला और यह कुंसे वाला इंटर्मेडियर रा नाइन 5 वाला तो सरविस पे पे करना है और इंट्रमेडियरी पे पे करना है 9 5 वाले की वजह से हमें क्या लेनी पढ़ र तो क्या दोनों के लिए अलग-अलग GSTN लेना होता है या एक ही होता है यहाँ पर भी ओला और के पास एक ही GSTN होगा उसी GSTN में वो 95 भी पे करेंगे और उसी GSTN से वो कि क्या सबक्साइब करें अगला सवाली इसे से लिटेड यह एकला मेक माइ ट्रिप बौत सारे काम करती है मैं x-limited ूँ आयक संद्री को कुछ किया में मैं में रोब पे की बूकेन करें और वह हजार थी मेरे पास आ गए मैहने उसे hom约 बस के थुरू ओमनी बस के थुरू ट्रांसपोर्टेशन गरी ओमनी बस नॉट बिंग मैक्सी कब सिंपल बाशा में बोल दो ओमनी बस नॉट मैक्सी कब का अंदब क्या हुआ बारा से जाद आवाले ठीक है आपने टिकेट बुक करा लिए ठीक है अब मुझे एक बात बताओ यहां पर हजार रुपे के ऊपर पहले तो यह नहीं लगेगा इस पर दियुक्त अब बताओ एक्षण प्लायर और टैक्स पे करने के लिए कून लाइबल है एक्स लिमित्ट विर पे JST इन्वास कौन इशू करेगा सारी कंप्लाइंच कौन करेगा एक्स लिमित्ट जबकि पिछले एक्जांपल में कौन और था एक्स्ब्स करें अब बूखने की जुड़त नहीं है अबर 959 लगया तो लाइबल कॉन है एक यहां तक कोई दिख्कत नहीं है अच्छा एक और चीह बतातों मेक माइट्रिप ने यहां भी कमिशन चार्च करी होगी येस इंट्रमीडियरी सर्विस दी होगी और उसकी कमिशन चार्च करी होगी कितनी 300 रुपे इस इंट्रमीडिय 24 लगता है जब आप 95 में लाइबल नहीं है तो मेक माइट्रिप पे 24 अपलाई नहीं जबकि पिछले एक्जामपल में ओला और उबर क्या कर रहे हैं 95 में लाइबल सिंपल पंड़ है अगर यह दो में लेगा इस एक्ट्रम नहीं नहीं है तो शेक्शन 22 में अग्रिगेट अगर एग्रीगेट अवर बीस लाग या दस लाग से जाधा होएगी अधर्वाइस लेगा अधर्वाइस लिए बिगरत है लेट्स गोटू पॉइंट नमबर टू फोटेल सर्विस फोटेल सर्विस आया जाए लाए जिकर पहले भी आया था कहा या था मैं बताता हूं जब हम सप्लाई वाला चेप्टर पढ़ रहे थे वहां पर हमने चीज़ पढ़िए रेंटिंग आप इम्मोवेबल अगर किसी ओर रोगिपड़ को दौ तो क्या लगए का रिवर्स चाहँ में ने करते हैं तो मेरा सवाल है होटेल की सर्विस के आर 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 के अंदर exempt होएगी नहीं होटेल की सर्विस क्या होएगी टैक्सिबल एक और knowledge दी थी मैंने आपको होटेल सर्विस में पहले एक exemption हुआ करती थी हजार रुपे पर डे तक होटेल क्या होते थे एकंट वहजार रुपे वाली exemption डिलीट हो गई है तो आज की डेट में पहले तो आगे बढ़ने से पहले बात करते हैं होटेल की सर्विस पूरी तरह से क्या है मगर हाँ अगर वो religious place है कोई religious place के प्रेसिंट में रूम है वहाँ पर आज भी 1000 रुपे पर दे तक की रेंटिंग क्या है मैं याद कराता हूँ एक entry पड़ी थी renting of the precincts of a religious place is exempt except three अगर होटेल अगर हम रूम की रेंटिंग कर रहे है हजार रुपे पर दे या उससे जादा की दुकान की कर रहे है शौप्स की कर रहे है 10,000 पर मत या उससे जादा की community hall की रेंटिंग कर रहे है 10,000 पर दे या उससे ज हो जाएगा उससे उपर क्या है होटेल का जिकर दूसरी जगह पर आया था जब हम place of supply पढ़ रहे थे section 12 पढ़ रहे थे सब सेक्शन 3 आया था सब सेक्शन में नहीं क्लॉस बोलना चाहिए 12 3 आया था वहां पर 23 के अंदर आपने पढ़ा था बहुत सारी इम्मोवेबल प्रोपपटी से लेटेटी याद डॉक्टर और सीय की मैरेज लर्निक्स कल दी ती वहां पर युद्ध की मैरेज में डी आरार सेंड वर रेंटिंग और मैंने वहां पर रेंटिंग के साथ अगला किया था होटेल होटेल के अंदर और हाउज बोट और वेसल के अंदर अगर accommodation लेते हो तो place of supply होगा wherever that hotel is physically located. वहाँ पर भी hotel का जिकर आया था. वहाँ पर place of supply कर रहे थे. अब मैं यहाँ पर किसरी चीज़ क्या कर रहा हूँ hotel की? ऐसे linking करोगे तो याद रहेंगी चीज़े. मैं हर चीज़ के linking करके न एक जगा लिखता रहूंगा मेरी किताब इतनी मोटी बन जाएगी तो हर चीज़ नहीं लिखूँगा बट आपको पता होना चाहिए hotel का पहला जिकर supply वाले chapter में आया था वहाँ उसकी flexibility सोची थी फिर जिकर आया था place of supply में अगर आपको अकॉमोडेशन तर्विस के थू मिली पहले तो थोड़ा पस्पेक्टिव आ जाएगा जहां से आप होटेल अगर किसी होटेल के आगे लिखा दिख रहा है तो वह होटेल ओयो का नहीं है वह होटेल किसी और का है उसने सिर्फ अपने आपको क्या किया है ओयो पर लिस्ट कर रख यानि ओयो भी ना कहने के लिए बहुत बड़ी आप है मज़े की बात ही है उसका कुछ का कोई होटेल सारे लिस्टेड है रितेश अगरवाल नाम के एक इंसान ने शुरू करी है जो वन ओव दा रिचस्ट बिलेनियर्स था एक जमाने में यंगेस्ट रिचस्ट बिलेलियर आज की रिचस्ट में नेखिल ताम कामद जिरो टोयो का भी मोडल वई है जो ला और उबर का है और वगैर्वर्स पकड़ता है वाला क्या करता है वह क्रता है सारे चोटे-चोटे लिस्ट पकड़ता और धीरे जबब दरह बढ़े होटे होटे लिस्ट ने लग गए इसके लाब और कौन से हो गई बूकिंग डौट परख नहीं पड़ता बेशक्तितना याँ परिच ब्लीस टाय सारे अप होटल जैसे वेसल औरोनाइं अवेलेफल नियान फाप सब के make my trip पे अगर चेक करोगे आपको कश्मीर में वही श्री नगर वाला जो एक्जामपल लिया था वो सारी हाउस बोट्स मिल जाएंगी तो उनको हमने यहां पर कबर नहीं किया और any other commercial place meant for residential or lodging purpose वो कहां आ जाएगा 95 में आ जाएगा यहां तक की आगे पड़ो आखरी लाइन क्या है जैसे omnibus में exception ती यहां भी exception है यहां पर exception omnibus से अलग है omnibus में exception किस चीज की दी अगर जो omnibus की service दे रहा हो कौन है कंपनी यहां पर मैंने क्या है वहां पर 95 applicable नहीं होगा मैं दो एक्जामपल देता हूं आपने आपने के इंट्री सामने रखनी है और इंट्री को देखकर जवाब देना है मेरे को यह हैं हमारी आप का नाम है make my trip make my trip बहुत सारे काम करता है पहले मैंने make my trip का एक्जामपल बस के लिए लिया था अब मैं make my trip का example किसे लिए रहा हूं hotel एक hotel है जिसका नाम है चांद सितारा hotel पाई स्टार नहीं है तो चांद सितारा होटेल मैंने ऐसी नाम बना रखें खुद के इलिस्टेशन में इसलिए मैं सेम नाम ले रहा हूं ताकि वो इलिस्टेशन एक तरह से होजे चांद सितारा hotel है new hotel खुला है अभी new खुला है मतलब उसके अगरी के तनी है 10 या 20 लाग से कम उसने पहले दिन से अपने आपको रिजिस्टर करा लिया अब मेक माई ट्रिप पर रिजिस्टर हुआ तो कोई एक परसन ढूंड रहा था डेली में आकर उसको सेटल डेली में आकर उसको दो दिन बिताने हैं तो उसने यह hotel देखा उसको फोटोस दिखी उसको ठीक लागा उसने इस hotel को बुक करा दिया hotel था 2000 रुपे का दो हजा रुपे कस्टमर से आए और दो हजा रुपे किसको चले गए चांसटरा को से ले ख़य असली में होटेल की certified छांस इतारा होटेल किसको दी कस्टमर को अबएक इक करके बताओ यह je कॉपलायर है और यह कस्टमर है 95 की any नंद्वर टू पढ़कर इंट्री को रीड कैसे करते हैं पड़के बताओ क्या लगेगा नहीं लगेगा यहां पर कब नहीं लगता जब वो रजिस्टर परसन और अगर वो लायबल को रजिस्टरेशन है तो हम उसके नहीं लगाएगे वैंने जान बूच के बोला अभी यह क्या तो क्या उसकी एग्रिगेट टर्नोवर अभी 10 लाग या 20 लाग क्रॉस नहीं हुई है तो क्या यह 95 लगेगा ये 95 लगते जल्दी जल्से बोलते जाओ लाइबल कौन होगा तो जीस्टी कौन पे करेगा मेक माईट्रेप इनवाइस कौन काटेगा मेक माईट्रेप हजार रुपे किसके अग्रिगेट टर्नोवर ने जुडएंगे अगला सवाल मेक माईट्रिप पे 24 लगेगा या नहीं लगेगा सारे कोश्चन करता जाओंगा ताकि आई से कुछ भी पूछे हम तयार हो क्या 24 लगेगा 24 कब लगता है जब 95 में लाइबल हो क्या है वो 95 में लाइबल है इसलिए मेक माई ट्रिप को क्या लेनी पड़ेगी में डेट्री और साथ साथ मेक माई ट्रिप ने मालो 600 रवे की कमिशन चार्ज करी है यह हो गई सप्लाई नंबर टू इसके लिए मेक माई ट्रिप कौन हो गया सप्लायर चांस तरह कौन हो गया रेसिपेंट और यह फॉवर्वर्ड चार्ज में टैक्स पे होगा यहां तो बताने की जु होगा यह नहीं होगा यह इसलिए हम 24 लगा भी देंगे ना कोई फरक नहीं पड़ता वर 24 उन एप्स को कैप्चर कर रहा है जो नहीं नहीं आई है यानि अगर आज आप मेक माई ट्रिप की तरह एक होटेल वाली एप बनाते हो ना पहले जिन से आपको कहा लेनी पड़ेग जोड़ा सा चांच सितारा होटЕल औरए जी एस्ट में à पुराने एंग्सांपल में जब उनर जिस्टर ठा तो हमने उसको क्या किया अगर ध्यां से देखो उसकीजड़ हो इसके रिम सटोर यह नीं हो जाएग कक सो तरह होटेल रिजिस्टर हो गया क्योंकि एग्रीट अनवर उसमें जुड़वाय चले जा रहे थे न अब वह चांज से तारह होटेल 20 लाग को क्रॉस कर गया और 20 लाग को क्रॉस करने का क्या होगा जैसी वह जिस्टी में रिजिस्टर हुआ जैसी वह लाइबल फॉर नहीं करेगा जी एस्टी कॉन पे करेगा चांज से तरह होटेल और 2000 तो अभी भी किसकी एग्रीट आउन में चुड़ेंगे हमने में में ट्रिप को अब तुम्हें पे करने की जुड़त नहीं है अब होटेल खुद जीस्टी में रिजिस्टर है तो टैक्स कॉन पे करेगा होटेल वाली सर्विस पे 95 लगता है बड़ इंपॉर्टन कंडिशन होटेल खुद अन्रेजिस्टर होना चाहिए और लाइबल फरस्टेशन नहीं होना चाहिए अगर होटेल खुद रजिस्टर है या लाइबल फरस्टेशन है तो उस पर्टिकुलर के से अंदर टाक्स में अगला सवाल इस एक्जामपल में 95 नहीं लगा में ट्रिप पे 24 लगेगा नहीं लगेगा 24 किस बात में करता है अगर आप 95 में लाइबल यहां पर 24 फिलाल के लिए अपली के बल नहीं है और आप आगे बात करते हैं यहां पर जो 600 रुपे है फॉवर्ट चार्ज यह किसकी अगर उसकी एग्रीगे टर्न ओवर 20 लाग से जाधा है में लेगा और फॉवर्ट चार्ज में इंटर्मीडियरी पे टैक्स पे लिए रहे है वाली चीच दो पॉइंट हो गए हमारे कौन कौन से पहला वाला पॉइंट ट्रांस्पोर्टेशन और पसेंजर उसके दो सब्डिविजन थे ओमनीबस को अलग कर दिया बागियों को अलग कर दिया पॉइंट नमबर टू किस से रहे है होटेल सर्विस लेट् पर पूरी दिवार की पुट्टी वुट्टी जो भी करवाना है वह सीलन का जो जाएगा है और आपके घर में चुहे आगे हैं बहुत सारे आपके घर में बहुत ज्यादा चीटियां गई है जिसे रोडेंट्स बोलते हैं तो वहां पर पूरा दवाई का छड़काव होता है दीमक लग गया है तो वह सारा काम भी अर्बन क्लैप करता है येस साफ सफाई करवानी है दिवाली के सामें साफ सफाई करवानी थी हमने का सालार नहीं लटेंगे तो सफाई के नहीं करेंगे तो असे के हमगर घ्रेकर कोई सब्सकराइब कोई भी तरह kणा सब्सक्राइब कोई इसके विया और धी में ऀटने का आगा कोई तरह की प्लीनिग आ जाएगी पाइप्स और नल्ठिक करने वाला कार्बेंटर कौन होता है लकड़ी वाला काम जो करता है वो कौन करते हैं कार्बेंटर तो सारी हाउस्किपिंग सर्वेस को हमने कहां पर डाल दिया अगर तुरू जा रही है 95 में इसका बेस्ट एक्जामपल मुझे मिला कौन था है अर्बन क्लैप हां लोकल लेवल पर कुछ और एप्स भी है गुडगाओं जाओगे गुडगाओं के अंदर अपनी अप्स हैं जस्टायल में कमी पता क्या जस्टायल पेमेंट हैंडल नहीं करता है जस्टायल मेरी गूगल रेटिंग सुधारता है जस्टायल और नहीं लेता जस्टायल से अगर आपने भी अप करते हैं पेमेंट को हैंडल नहीं था इसका मतलब सब्सक्राइब से हमने कार्पेंटर को बुलाया असली में कार्पेंटर का नाम रख देते हैं रामू कार्पेंटर है रामू नाम का कार्पेंटर है रामू कार्पेंटर आया अर्बन क्लैब नाम से अर्बन सर्वेस चाहस्टेपिंस अप्लाइर कोई क्वण रामू उसने में कारपिंटर सर्वेस पांतों रुपे कि 500 रुपי मैंने अरबन क्लेप पे पे कर दिया रामू को चले गए अब इस उग हो जो गया एकर चले गए इस केs के अंदर रामू लायबल ऐा है और बन बढ़े है क्या फिर 95 लगेगा नहीं लगेगा नहीं एक ना वुस्कीपिंग की बहुत बड़ी कंपनी है मैंने आपको पहले भी नाम बोलताया था जी फॉरेस वैसे बहुत सारी है जी फॉरेस मेरा क्लाइंड था इवाए मेरा मेन क्लाइंड जी फॉरेस था जिसके उपर मैंने लगबग एक साल लगाया रोज मैं अलमोस्ट उसी पर लगा रहता था इनकी पांच एंटीटी कोई सेक्यूरिटी वाली कंपनी थी कोई हाउसकीपिंग वाली थी कहीं पर यह कॉफी मशीन देते मैं आपको कहा रहा हूँ जी फॉरेस एक कंपनी है अगर मैं रामू को रिप्लेस करके जी फॉरेस लिमिटेड को डाल दूँ क्या जी फॉरेस की एग्रीगेट टानोवर 20 लाग से जाता होएगी येस 1500 करोड़ की टानोवर के होगी 1500 करोड हाउसकीपिंग से ठीक है जी 1500 कर लायबल हो या जी फॉरेस ही होगा इसे तो यहां पर भी वही सेम चीज हैं मैं डिटेल में पेल आप सकते हो अगर रामू खुद रजिस्टर है तो 95 नहीं लगेगा रामू खुद रिजिस्टर नहीं है तो लायबल कोन होगा और अगर मैं बात करूं अर्बन क्लैप पर 24 लगेगा यह नहीं लगेगा यह किस बैसिस में अगर 95 में तो अगर पर 24 लगेगा अगर 95 में लाइबल नहीं है तो 24 अगर बढ़ते हैं आखरी पॉइंट आया क्या यह लेटेस्ट एडिशन थी और साल पहले आया था रेस्टरेंट सर्विस पहले तो मुझे बताओ थोड़ा सा रिवाइज हो जाएगा रेस्टरेंट को सर्विस क्यों ओल रहे है रेस्टरेंट में खाना मिलता है हमने पूरा कॉंपोसिट सप्लाई के साथ सब्सक्राइब लिंकिंग करी थी अगर कोई फूड या कोई भी नॉन एल्कॉहलिक बेवरेज है एलकॉहल पे तो जी सकता अल्कॉहल पे तो क्या लगेगा वैट लगेगा तो अगर कोई भी यह नॉन एलकॉहलिक बेवरेज हो रहा है बाई वे ओफ सर्विस या इस पार्ट अफ सर्विस तो शडूल टू बोलता है उसको हमेशा क्या बोलेंगे सप्लाई आप सर्विस और मैंने रेस्टरेंट सर्विस की डेफिनीशन भी पढ़ाई थी वहां पर भी डेफिनीशन दाल रखी है रेस्टरेंट का मतलब क्या जारा पड़िए एक बास रीड करनी है सिर्फ इट मीन सप्लाई बाई वे और पार्ट ऑफ गुड्स बिंग फूड और एनी अदर आर्टिकल ऑफ यूमन कंजम्शन और रिंक यह एनी ड्रिंक लिख है पर आप बाता है भी आपकि लिख दिया टेकवे सर्विस भी रेस्टरेंट के अंदर होती है रूम सर्विस किसके लिए हो गई रूम सर्विस का मतलब क्या हो गया है होटेल के अंदर रहते हैं रहते हैं रेस्टरेंट के होता है जहां खाते हैं यह होटेल में रेस्टरेंट हो सकता है यस आई टीसी का वाटेल में रह रहे हो और आपको खाना खाना है या तो नीचे उतर के बुकारा में जागे खालो there is no doubt वो तो क्या है रेस्टृंट सरविस है और अगर आप बुकारा से इन रूम मंग वालो तो क्या वो भी रेस्टृंट या नहीं है यह रेस्टृंट है और लास्ट पूड अगर हम बेचते हैं जैसे मैंने चिप्स का पैकट कोल्ड रिंग का पैकट तो वह क्या माना जाएगा सप्लाई आप गुड्स बट उसी को खुल के ग्लास में डालके सब्सक्राइब तो वही को बन जाएगी सब्सक्राइब वैसे का वैसा देदूगा हल्दी नाम ने को चिप्स बेच दिया आपको एते सब्सक्राइब बटर के साथ सेंडवेट को खोल के गोड़र के साथ रख देते अब मुझे बढ़ा बताओ यहां पर दो एक्जांपल आते हैं सबसे बड़े समेटो और स्विगी जहीं चलते इसके लावा भी आप्स होएंगे थर्ड पार्टी एप्स बड़ सबसे बात नहीं कर रहा है दॉमीनोस तो अपनी आप से बेच रहा है अगर दॉमिनोस अपनी आप से बेचता है उसमें 95 नहीं लगे ऑधा यहां पर उच्छेंज में भी बताया रूम ब्रफॉट होता है टेडवे भी होता है यहां पर 9-5 में किसकी बात कर रहे हैं एक अधॉरिवरी घ्रॉज कोड़ा पढ़िए आपर इता होना पयाट के खाने वाला काम तो वहीं जाकर ही करना पढ़ेगा ना तो बेसीकली यहां पर जो ने रेस्टों सर्विस बोल रहे हैं वे मेरली रेस्टों सर्विस्ट करके बता। आपको बूख लगी तो आपने क्या किया आपने मंग वालिया खाना खाना आया भी आकशल दौट यह ओगए यह लग देख हैं तो लोग इसी लोग खोल लेते वहां पर बहुत बड़ी मार्केट है जो लोग नौइडा के हैं सेक्टर 104 की मार्केट जानते होंगे बहुत सेमस मार्केट है वहां की वहां पर भी एक चाय वाला है उसने भी ऐसे लगा रख है मैंनों से पूछा फोड़े दिन पहले मैं वहां घुम रहा था मैंने का स्यों थेख लोगों ऐसे यह वाला था तो अम लगा क्यें चाय वाला फोली तहीं है उसके ता क्यों से नौगरी नहीं मिली और इस नें वह बोड़ा लिए क्र लिए बाकि जिस तरह से एमान बीए चाय वाला ना ही खोलो यह फोले व्हाना चल पा रहा है उसने जल दिल्थी फ्र हैं आपने हैं जो हैं यहां से चार्ड को किया यहां क्या थे फूर्ट अधारी हो India रेंगहें असली भीए परस दिश्रेइन कड़ाई यह मत तो अधाव जाकर खाने वाले को भूत है है टेетр चैयंध सर्विस तो तो असली में restaurant service किस ने दिया आपको CA डाबा ने बटा मुझे बताओ इस entry के हिसाब से क्योंकि CA डाबा ने service Zometo के तरुफ दिया है तो 95 में लावल कोन हो जाएगा Zometo इस हजार को पर GST कौन पे करेगा Zometo और अकाउणिंगली इन्वाइस भी को नहीं चुक्ण रहेगा तो इस इक करके वह रिवाइस करते हैं ओमनी बस से भी पहले की बात करते हैं पहले ओमनी बस से पहले जो मेक्सी कैब और मोटर कैब थी वहाँ कोई भी exception नहीं थी वहाँ पर supplier कोई भी ओमिर को परक नहीं बढ़ता उमनी बस में क्या था supplier company है तो 95 नहीं लगेगा supplier company के लावा कोई और है तो 95 लगेगा पिर आये restaurant और होटेल वाली और housekeeping उनमें दोनों में सेम एक्सेप्शन थी अगर जो supplier है वो लाइबल फॉरस्टेशन है तो 95 नहीं लगेगा और अगर supplier लाइबल फॉरस्टेशन नहीं है तो 95 लगेगा यानि अब आखरी पॉइंट यहां पर एक्सेप्शन देखो क्या है यहां पर अलग राइटीरिया exception का other than the service supplied by a restaurant eating joint located in a hotel having a tariff of a unit accommodation greater than 1500 पर यूनिट इसको बनाया hotel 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 खाना थोड़ा देता है पहले तो let's be clear hotel और restaurant में फरक्ता होता है पहले तो यह मगर hotel में खाया नहीं जाता hotel में रहा जाता है तो यहां पर बात चल रही है restaurant की hotel का जिकर क्या आगया मैंने अभी आपको बोला क्या hotel के अंदर भी restaurant होते हैं yes तो इस bracket में हम पता किसकी बात कर रहे हैं एक ऐसा restaurant जो किसी hotel में located है और hotel भी छोटा मोटा नहीं हमें five star hotel आपको पता ही star का criteria बड़ा वेग कोई single authority नहीं है जो three star four star या five star देती है कुछ लोग कहने के लिए seven star बोल देते हैं अपने आपको there is no authority जो कोई star करे सब वेग criteria चल रहा है तो हमने ideally track करना था five star hotel के अंदर जो restaurant खुले हैं मगर five star लिखते तो बड़ा वेग हो जाता हमने hotel क ग्राइटेरिया क्या दिया कोई भी ऐसा hotel जहां पर एक दिन का room कितना है सेविंटी फाइव हंडर्ड पर डे से ज्यादा बड़ा hotel ही होगा यह नहीं होगा वह पचातर सो पर डे से ज्यादा का hotel का room है उस hotel के अंदर जो restaurant है उस restaurant से अगर आप जोमेटो स्विगी पर उडर नहीं किया था अब बोकारा भी आज की डिट में जोमेटो स्विगी पर आ गया है प्राइज उसके वही है मगर वो कह रहा है ठीक है अपने घर पर order कर लो क्या दिक्कत है तो बोकारा भी जोमेटो स्विगी पर आ गया मुझे बताओ आपने खाना order किया ITC बोकारा से जो कि टैक्स पे करेगा या जोमेटो स्विगी पे करेंगे ITC बोकारा भी यहां पर आपको यह देखना है बड़े से बड़ा रेस्टोरेंट हो मगर वो होटेल में लोकेटिड नहीं है तो 9-5 लगेगा रेस्टोरेंट जितना मर्जिम बड़ा हो जोमेटो अपने आप में बहु जिस होटेल के अंदर रूम कटिराय कितना है तो यहां पर इन्होंने एक्सेप्शन बड़ी अजीब रखी है पता नहीं क्या लॉजिक लगा कर रखी है मेरे मेरे हिसाब से क्यों किना मैंने चेक किया रेस्टोरेंट सर्विस जो रेस्टोरेंट वहां के ना उन पर 18 पर सं सबसे अजीव एक्सेप्शन है क्योंकि यहां पर मैं यह नहीं देख रहा तुम कंपनी हो या नहीं हो मैं यहां पर क्या देख रहा हूं तुम ऐसे रेस्टेंट तो नहीं हो जो किसी होटेल में लोकेट है और होटेल का किराया सब्सक्राइब अब कंफ्यूजन क्या आती है नाइन फाइब में हर जगाँ एक्सेप्शन है और हर जगाँ एक्सेप्शन का क्रेटिर या क्या है तो आपको ज्च्वीजन बहुत जादा आएगी इसलिए एक बार रिवाइस कराता हूं फिर आगे इसकी है ट्रांस्पोरेशन एपसेंजर भाए मोर्र कैब रेडियो टैक्सी मैक्सी के बढ़ा मोर्साइकल अर्दण ओमनिबस यहां पर सप्लायर पर कोई भी क्राइटीरिया है नहीं कोई भी सप्लायर हो न्रेजिस्टर्ड ओ यह नॉन डिस्टर्ड हो कमपनी हो यह नौन कं मतलब 12 से ज्यादा पसेंजर अगर वो सप्लायर कंपनी है तो 95 नहीं लगेगा और कंपनी के अलाब़ कोई और परसन है तो 95 लगेगा लाइबल कौन हो जाएगा एंट्री नमबर टू पढ़ते हैं एंट्री नमबर टू कौन सी है अकमोडेशन इन इन होटेल गैस्ट आउद इन कैम्प साइड एक्सेक्टरा बाइवर नेम कॉल्ड यहां पर मेकमाइट्रिप या ओयो लाइबल होगा मगर एक्सेप्शन क्या है अगर वो होटेल खुद जी एस्टी में रजिस्टर्ड या लाइबल फॉर रजिस्ट्रेशन है तो वो खुद पे करेगा 95 अप्लिकेबल नहीं होगा और अगर वो खुद अन्रजिस्टर्ड है तो कौन पे करेगा Lakemy Trip और यानि सिंपल पाच हमें छोटे होटेल की के स्में बड़े खुद करेगा होटेल कुट रजिस्टर्ड हाउस कीपिंग में कारप्र एक पेंटर एक प्लंबर मेरे पास आया वो खुद अन्रजिस्टर्ड है तो पे को कौन करेगा अर्बन क्लब पे करेग और फिर वो खुदी अगर अगर जिस्ट में रिजिस्टर्ड जैसे जी फॉरस के एक्जामपल लिए बड़ी कमपनी है 20 लाग से उपर है उसने अगर मुझे प्लम्बिंग सर्वेस दी 95 नहीं लगेगा अर्बन लाइबल नहीं होगा जी फॉरस खुदी क्या होगा लाइबल अखिरे अंधर कों लाइबलों है जॉवटोर स्वीकि रेश्टरंट रेजिस्टर्ड है यह अन्रिस्टर्ड है तो के किस होटैल में है और अगर होटैल में हैं तो क्या उसका मपाड़े बाइन से उस सारे हैं सेन लगएगा नाइन अर्वी क्लियर यहां तक ठीक है जी दो एक्जाम्पल लेता हूँ एक बार अगर आपने इसका जवाब दे दिया मुझे तो मैं एजियूम करूँगा यहां तक आपको समझ में आ गया फिर आगे अपना लेवल और बढ़ाएंगे एक बार के लिए करते हैं आपको बुग लगी पिज्जा जमेटो से और कर लिया 1000 रुपे का पिज्जा डॉमिनोज के पास गए मुझे बताओ रेस्टरेंट सर्विस किस ने दी आपको जो मैटो ने दी जो मैटो ने आपको रेस्टोंट सर्विस दी इस हजार पे पहले तो बताओ 95 लगेगा यह लगेगा जैस्ट फूर इंफॉर्मेशन डॉमिनोज एक कंपनी है और डॉमिनोज अल्रडी जी एस्ट में रिजिस्टर है परक पड़ेगा यह नहीं बस आपको इस एकडर में होगा होगा तो क्या आपरस्ट करतें कि यह. इन्वेटन हों ऑग्ली बात हमारा यह ओग्या होगया है हजार पे किसके चुरूरन जुडेगा सुनने में इल्लॉजिकल है बट CBIC का सर्कुलर है क्या करें मजबूरी है मानना ही चिक जी अच्छा यह GST में रिजिस्टर है क्या डॉमिनोस की खुद की भी आप है या नहीं है इस नंबर है एप है रेस्टरेंट है तो अगला केस यह हुआ कि अच्छा इसको पैक अप करने के लिए एक चीज हो रहा है यहां तक ठीक है अब अगला सवाल आपको भूक लगी आपने डॉमिनोस की एप पर ही जाकर और कर दिया अगर आपने डॉमिनोस की एप पर जाकर हजार रुपे का पिज़ा और करा अब आपको पिज़ा डिरेक्ली डॉमिनोस ने डिलिवर किया अब मुझे इस केस में बत बता है पहली बात तो सर्विस नोटिफाइड होनी चाहिए दूसरी चीज आप खुद सर्विस नहीं दे रहे हो आप सर्विस ECO के थ्रू दे रहे हो अगर आप खुदी पता हो 95 लगेगा नहीं लगेगा 95 नहीं लगेगा यहां पर डॉमिनोज ही सप्लाइर है डॉमिनोज फॉवर्ट चार्ज में क्या करेगा टैक्स पे यह यह वली चीज ठीक है एक और एक्जामपल लेता हूं एवी जे यहां पर लिख लेते हैं caclasses.com वैसे और एप्स हैं मैं क्यों एड करूं की ठीक है जी आप एक स्टूडेंट हो आपको मेरी classes लेनी है पहला option एवी जी के website आगे ले लो दूसरा option ऐसे पोर्टल पर भी मैंने अपने आपको रिस्टर करा रखा है पहला case आपने इस पोर्टल से अगर यहां पर classes ली आपने 10,000 रुपे पे करें यह 10,000 रुपे कहां पर आ गए मेरे पास आ गए जैसी मेरे पास आपकी नाम और डिटेल्स आ गई मैं आपको directly contact करूँगा एवी जे को और आपको क्या मिल जाएंगी coaching service असली में coaching service किसमें एवीजे ने coaching service ठीक है जी coaching service एवीजे ने दी मगर लाइबल को लोगा कि एवीजे लाइबल होगा यहां पर क्लासिस वाला होगा यहां पर क्लासिस यहां पर 95 लग जाता है नहीं 95 लगाने के लिए चाहिए होता है एसी ओ आने के बाद भी क्या चाहिए चार नोटिफाइड सर्विस और चारो नोटिफाइड के अंदर coaching service नहीं है तो यहां पर tax one पे करेगा एवीजे और यह दस जार किसके एगरिगर टर्नोर में जुड़ेगा एवीजे जुड़ेगा हां वो मुझसे कमिशन लेगा कि ज सब्सक्राइड ले लूँगा है कि हार वी क्लियर तुर्सा केस आप डिरेक्ली मेरी वेबसेट पर आगा और करते हो है यहां पर क्या हो जाएगा मैं ही इसी ओ हूँ और मैं ही supplier हो मैं आपको डिरेक्ली सप्लाइड करूंगा कहानी खातम पॉवर्ट जाए तभी कहते हैं हम तो हमारा 95 हो गया ठीक है अब मेरा सवाल यह है आखरी सवाल पूछो फिर आगे लेवल और बढ़ाते हैं क्या हर ईसी ओ के द्वारा दी गई supply 95 में कवर होती है या नहीं होती है क्या हर ईसी ओ को लगाने से पहले 95 को लगाने से पहले मैं आप से पूछना जातू क्राइट अगर इसी होटल अपनी एप से सर्वेस दे रहा है सोचने की जुरती नहीं है वहां पर मार्केट प्लेस मॉडल भी नहीं है नहीं सकता पहला सवाल सब्सक्राइब अगली चीज क्या चेक करोगे बताओ अगली चीज वह सर्विस होनी चाहिए गोड़ है तो 95 नहीं लग सकता पहला चीज मार्केट प्लेस होना चाहिए दूつही चीज क्या होनी चाहिए सर्विस स्थि क्या चेक करनी है वो शाहित सल्शाै अगर तीनोगें सफ्थे क्यों हो रहे हैं तो 95 लाभल होगा अजरवा यदे लगभग में डिस्टों करते हैं धायर को तो इसल сдел Board अब सब्सक्कोंस क्या है मैं आप सर्कार पूछना चाहता हूँ Amazon या Flipkart इंडिया में चलने वाली goods के मामले में सबसे famous websites है service भी देती है तो ऐसी service देती है जो 95 में आम तोर पर notified नहीं है अब मैं कहारू यहाँ पर एक company है X Limited as a seller उसने अपने आपको register किया हम Amazon की app कर गए हमें mobile phone खरीदना था मैंने mobile phone की payment करी 20,000 रुपे वो 20,000 की payment कहा चली गई seller को चली गई seller ने मुझे 20,000 रुपे का mobile phone डिलेवर करवा दिया this is mobile phone being delivered तुमी एक एक करके मुझे बदाते जाओ इस पूरी transaction के अंदर एक supply होई है जिसका नाम कहा है supply of mobile phone supplier कोन है Amazon है यह X Limited है X Limited is the supplier investment कौन है यह customer और Amazon कौन है यहाँ पर ECO marketplace model हो गया मेरा सवाल है 95 लगेगा यह नहीं लगेगा 95 क्यों नहीं लगेगा service है यहाँ पर क्या है गोड़ से बगला सवाल है 95 नहीं लगेगा तो टैक्स कोन पे करेगा तो इन्वाइस कोन काटेगा और यह 20,000 रुपे किसकी एगिरी के टर्णावर में जुड़ेंगे हर चीच के लिए कौन लाइबल है Amazon का कोई लेना देना नहीं है Amazon की तो अपनी अलग एक क्या चल रहा है अपनी वो कमिशन चार्ज कर रहा है मालनों 20,000 के उपर उसने 4,000 रुपे की कमिशन चार्ज करी इस 4,000 की कमिशन के लिए Amazon सप्लायर है इस 4,000 को Amazon अपनी एगिरी के टर्णावर में जोड़ेगा और इस 4,000 के उपर Amazon टैक्स पे करेगा बट मुबाइल फोन के उपर टैक्स कोन पे करेगा अब मुझे एक बाप बताओ Amazon पे कितने सेलर लिस्टिड होगी लाखों सेलर लिस्टिड है सरकार की लालत खतम नहीं हो ली सरकार के रिए कोई ऐसा तरीका में जाए यह लाखों लोगों से टैक्स रिकावन हो जाए बास administrative way में अगर Amazon पे सारे आते जा रहे है सरकार का मन होगा इनको भी 95 में डालने का बट इन्होंने अपनी लॉबिंग करके क्या दिया होगा नहीं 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 हमें अगर 95 में डाला लाखों ट्रासेक्शन होती है सब में हम टैक्स पे करेंगे हम इंडिया बढ़के भाग जाएंगे दुनिया में कोई अगरी ऐसा देश नहीं है जहां पर हमें टैक्स पे करना बढ़ता हो हम नहीं करेंगे तो इन्होंने अपनी लॉबिंग वगरा कर लिए कि इसलिए इनको 95 में लाइबल नहीं किया मगर सरकार कह रही है चलो ठीक है तुम्हें 95 में लाइबल नहीं करते लाइबल तो एक्स अन्हें तरीका निकालते हैं कि अब जितने लाखों टेलर आमसी पर रिस्टर ने उनसे टाक्स असानी से आजए मुझे बाफ बताओ एक्स लिमिटेट से टाक्स लेने में सरकार को क्या दिक्कत आएंगे दिक्कत नमबर सबाब निया मेरी एक्रिकित आनवर कितनी है 40 administration करने के लिए क्या करना पड़ता है इनके audit करवाने पड़ते हैं इन पर regular assessment करनी पड़ती है और लाखों रोगों की regular assessment करनी मुश्किल है दो दिक्कते हैं सरकार के पास सरकार Amazon को क्यों लाइबल करना चाहती थी Amazon को की चोरी पखड़ना असान है Amazon को audit करो सब की चोरी पख़नी जाएगी दूसी चीज एमाजन से डील करना पड़ेगा Amazon यह नहीं कहेगा कि यहां भी मेरी अग्रीगेट टरनोवर 20 लाख से कम है यहां पर दो प्रॉब्लम हैं दोनो पकड़ना पड़ेगा यहां पर एक नया कॉंसेप्ट लाया गया PCS फुल फॉर्म बताओंगे PCS टैक्स कलेक्टिड एट सोर्स आपने फुल फॉर्म इसने बता दी आपने ओल्रडी इंकम टैक्स में क्या पड़ रखा है PCS इंकम टैक्स में यादे एक चेप्टर था पड़ाता है यहां पर बात चल रही है PCS इंकम टैक्स वाला बताओ फिर मैं यहां पर बता हुआ इंकम टैक्स में PCS क्या होता है कि फुल फॉर्म यादिया कोई एक आधा केस यादो पांच-छे केस से कोई एक केस यादो कि अपना एक्जामपल चेंज कर लाता हूं आखरी क्लास में पढ़ाया था लास क्लास में तुम आए नहीं थे हम ठक गहे थे तो दस लाग से उपर कि अगर गाड़ी बेचे तो उस केस के अंदर गाड़ी जब मैंने आपको बेची 15 लाग की गाड़ी बेची मुझे वन प मैं पैसे विजवाने मुझे करनसी करीजने आओ गे तो करनसी भेजते समय तुमसे 1 % क्या वारा प्रूवरीशन देड़ त्रीकल्म प्रेंदर नियौतग होता है मोग है से कर ये नहीं है seller buyer से above that का ले लेता है TCS GST में TCS हर जगा नहीं आता प्लीज टेक किया अभी तुम्हें इंकम टेक्स के TCS याद ही नहीं है बड़े दिन होगे इसलिए तुम्हारे बहुत असान है तुम्हारे दिवाग में इंकम टेक्स के TCS है यह नहीं पर प्रॉब्लम तो आएगी जब प्रफा तुम्हें hadotat नो ज्यादा मेरे लिए तो वहां पर स्पेसिफाइड अला से क्हालेता है TCS क्लेक्स करता है वहांपर नहीं लगेगा और नाइन फाइब कहां नहीं लगता पहले तो मुझे उश्याby. लेट मी रिपीट वन्स अगेन वह वाला ECO TCS कलेक्ट करेगा जो जिसके तुरू आप गुड्स या सर्विस डील कर रहे हो और वहां पर 95 नहीं लग रहा है चार नोटिफाइड सर्विस में जहां भी 95 नहीं लगेगा टैस कुन पे करेगा एक्स लिमिटेड तो यहां पर लिमिटेड लाइबल है मगर हमने एमाजोन को बोला तुम लाइबल नहीं हो तुम्हें 95 में टैक्स पे नहीं करवा रहे डरों मत तुम एक काम करतो बस जब भी सामने वाले से पैसे घट्टे करके दो ना इसको पूरे 20 मत देना वो कह रहा है मैं अपनी कमिशन काट तो मैं टोटल बोल रहा हूं टोटल इसको 20,000 मत देना 20,000 में से 1% माइनस कर देना 20,000 का 1% कितना हुआ 200 रुपे तो आप इसको देना 19,800 रुपे इसको क्या बोलेंगे TCS सरी तो TDS हुआ ना क्योंकि हमने काटा है हमने TDS नाम इसलिए नहीं रखा क्योंकि Amazon आपको पेमेंट नही पॉइंट 5% CGST, 0.5% SGST और तुम्हें 19,800 रुपे दे दूँगा ये 200 रुपे आपका TCS कलेक्ट करके आपके ECO ने यानी Amazon और Flipkart ने रख लिया अब आगे कहानी आप मुझे बताओ ये 200 रुपे मेरे रख लिये इसने उसे मुझे कितने दिये 19,800 अगर कमिशन 30 की 4000 की तो कितने देगा 15,800 मगर मैं उसको उसकी बात नहीं कर रहा है वो तो एक अलग transaction है अभी इस transaction में मेरी 20,000 की supply ती मेरी जेम में कितने आए 19,000 मेरी value supply अभी भी 20,000 रहेगी ये जो 200 रुपे Amazon ने collect करे बताओ TCS के नाम पे वो क्या करेगा वो जमा कराएगा खुद तो नहीं रखेगा ना इस जब income tax में सामने वाला TDS कार्ट था वो सिर्फ TDS की return भी करता था वो TDS की return में pan code करता था उस pan से TDS का credit या TCS का credit मेरे 26 AS में आ जाता था इतना यह सब तो याद होगा कि सामने वाला TDS कार्ट के TDS की return फाइल करता था quarterly और फिर मेरे 26 AS में आ जाता था और मैं अपनी income tax liability में सो TDS credit को और TCS credit को क्या कर लेता था यहां भी यही सिस्ट असली में tax किसको पे करना है एक्स limited को कितना पे करना है 20,000 रुपे के उपर मालो 18% के हिसाब से पे कितना करना है 3600 रुपे 1800 रुपे CGST और 1800 SGST अब हमने का इस 200 रुपे में 100 रुपे का CGST और 100 रुपे का SGST ECO मैंने collect करके मेरे भी हाफ पे जमा करा दिया जमा कराने के बाद एक statement file करी statement होती है GSTR 8 यहां पर एक एक करके statement भी बोलता जाता हूं वह जमा करवाएगा अगले महिने की 10 तारीक को और statement file करेगा GSTR 8 इस statement के अंदर वो मेरा GS10 को refer कर देगा इस बंदे का मैंने TCS collect किया है इसक सरकार को यह पता लग गया है कि मैंने Amazon के थूरू 20,000 का mobile phone बेचा है क्या चाहकर भी इस 20,000 के mobile phone की sale को मैं छुपा सकता हूं या नहीं चुपा सकता हूं नहीं यानि समझो मेरा एक बात e-commerce सरकार के पास एक lottery लग गई है सरकार e-commerce को छोड़ना नहीं चाहती है सरकार कह रही है e-commerce के जरिये हम GST की चोरी को पकड़ेंगे इसलिए उनों ने क्या किया कुछ ECO को तो 95 में लाइबल कर दिया Uber को, Ola को, Make My Trip को, Oyo को, Urban Club को उनको तो 95 में लाइबल कर दिया वहां तो हमने बोला सप्लायर को तु घर जा हम टैक्स किस से लेंगे Oyo से ले लेंगे, Make My Trip से ले लेंगे, वहां तो टैक्सी कौन देगा, Make My Trip, जिनको 95 में लाइबल नहीं किया, वहां पर हमने ECO को बोला, तुम टैक्स मत पे करो, तुम एक काम कर दो, टैक्स तो कौन पे करेगा, X Limited, तुम हमारे ले बस एक काम कर दो, जब इस X Limited को पेमेंट असली में GST के रेट कितने होते हैं? 5, 12, 18 और 28, ऐसा नहीं है कि सारा टैक्स ले जाएगा, टैक्स तो X Limited ही पे करेगा, बट X Limited चोरी ना करे, छुपाए ना, इसलिए मैंने Amazon को बोला, तुम सिर्फ कितना ले ले ना, 1 और 1 भी 1 CGST, 1 SGST नहीं है, 0.5 CGST, 0.5 SGST है, तो इस प statement फाइल करेगा, जिसका नाम क्या है? GSTR 8, इसके अंदर वो बता देगा सामने वाले का GS10, उस GS10 के basis पर सरकार को पता लग जाएगा, और अब क्या मैं अपनी रिटर्न में इस मोबाइल फोन की सेल को छुपा सकता हूँ? यह बिल्कुल वैसा हो गया है, जैसे income tax में होता है तुमारी income छुपाई नहीं जा सकती, क्योंकि तुमारी 26AS में दिख रही है, similarly यहां पर भी छुपाई, ठीक है जी हांता समझ में आया, अब X Limited मुझे बताओ, अपने return फाइल कर रहा है, X Limited GSTR 3B फाइल कर रहा है, मन्तली बेसिस पर GSTR 3B होती है, अगले बेने की 20 तारीक को उसने इस mobile phone को दिखाया, उस mobile phone के उपर क्या आ गया, CGST आ गया, 1800 रुपे का, SGST कितना आ गया, 1800 रुपे का, मालने तो उसका ITC भी था, 600 रुपे का ITC था, यहां भी 600 रुपे का क्या था, ITC, ideally उसको कितना पे करना था, 1200 का CGST, 1200 का SGST, बट रुको, उसके 200 रुपे तो कटे 200 कम मिले हैं ना उसको, 100 रुपे का CGST कम कटा है और 100 रुपे का SGST, तो याद करो, income tax में जो TDS कटता था, क्या उसका last में credit मिल जाता था, yes, आपकी income tax liability से less हो जाता था, same way में, जो आपका TCS collect हुआ है न, वो TCS का credit ले लोगे, last में वो TCS यहां से less कर दोगे, तो अब मुझ जमा करवाएगा और वो जमा कराने के बाद मेरे पास आ जाएगा, कैसे आ जाएगा, मुझे जल्दी से बताओ, हमारे तीन लेजर होते हैं, कौन-कौन से, E-Liability, E-Cash, E-Credit, सोच के बताओ, मेरा ITC तो कहां पर होता है, 600 रुपे का, E-Credit के अंदर, मेरा जो यह TCS है, जो जो TCS लिया, 1%, वो भी मुझे क्रेट मिलेगा, मेरा सवाल यह है, वो मेरे कहां पर जाना चाहिए, E-Credit में जाना चाहिए, E-Cash में, E-Cash में, जो भी पैसा है न, आपका कटा है, वो E-Cash में, अभी तक हमारी अंडर्स्टेंडिंग क्या थी, अभी तक लेजर के मामले में हमारी अंडर्स्टेंडिंग क्या थी, E-Credit में ITC जाता है, और E-Cash में हम पैसा जमा करवाते हैं, मेरा सवाल यह है, E-Cash में आप पैसा जमा कराते हो, यह TCS के रूप में भी आ सकता है, TCS के विड्रॉप, यह वाला जो पैसा यह विड्रॉप नहीं हो पाएगा, इतने सा एक्जांपल देता हूँ, वह एक्जांपल आपने सही करा दिया, तो clear है, फिर मैं ब्रेक दे दूँगा, नहीं आंसर दिया, तो फिर बढ़ाते हैं, ठीक है, ब्रेक अर्न कर लो, आजो, एक और एक्जांपल लेता हूँ, अभी मैंने एक्जांपल गुड्स वाला लिया, अब मैं एक्जांपल किसका लेता हूँ, सर्विस का, ठीक है, एक आखरी एक्जांपल है, सोच समझ के जवाब देना, पानी के लिए, रेडिसन होटेल, नाम सुना होगा रेडिसन होटेल का आपने, रेडिसन होटेल बड़ी चेन है, क्या मान के चलूँ, जी एस्टी में रेडिस्टर और चेन होगा, रेडिसन होटेल की एप पर जाकर भी रेडिसन होटेल बुक हो सकता है, बट मैंने रेडिसन होटेल, कहां से बुक कराया, make my trip से book कराया Radisson hotel के अंदर 20,000 रुपे का room था मैंने 20,000 रुपे का room book करा लिया 20,000 का room होगी साथ-साथ make my trip ने एक और transaction करी होगी उसने Radisson की intermediary service के बदले में उससे 5000 रुपे ले लियोंगे ये Radisson हो गया, इसका नाम रख देता हूँ मैं ये जो मैंने accommodation service दी this accommodation service is supply number one and this intermediary service जो दी गई है this is supply number two clear रही है तक अभी चलें आगे एक एक करके बताओ supply number one आपने मुझे जवाब देना है supply number one accommodation service 95 लगेगा या नहीं पहला सवाल 95 लगेगा या नहीं लगेगा क्यों नहीं लगेगा accommodation service में exception क्या थी अगर hotel खुद registered या liable for registration हो तो उस case में 95 नहीं लगेगा बहुत बढ़ी है 95 नहीं लगेगी 95 नहीं लगेगा तो अब मुझे बताओ tax कौन पे करेगा इस भी सजार के उपर tax कौन पे करेगा रेडिसन पे करेगा अच्छा make my trip को 95 में पे करने की जुरहत नहीं है make my trip 95 में पे नहीं करेगा तो अब मुझे बताओ invoice कौन काटेगा invoice कौन काटेगा सर जो tax पे कर रहा है वह काटेगा यानी रेडिसन तो जी 95 आ गया रेडिसन अब बीस हजार के उपर 18% का GST मान लेते हैं बीस हजार का 18% मतलब 9% CGST 9% SGST 3600 का क्या हो गया CGST 3600 का SGST यह पे किसको करना है रेडिसन होटेल को पे करना है रेडिसन सप्लायर बन गया कस्टमर कौन बन गया recipe अब मुझे बताओ make my trip का क्या रोल है इसके में make my trip ECU हो है या नहीं या yes make my trip ECU है अब क्या जाएगा TCS 95 से भार गए तो क्या आ जाएगा TCS 95 नहीं लगेगा अब make my trip को टाक्स नहीं पे करना बट जब वह 20,000 रुपे रेडिसन को देगा तो उसको क्या करना है TCS अंडर सेक्शन 52 कितने परसेंट है कि इस बात में करता है कि यह जो supply है यह 5 12 अठारवाव कि है कि इस बात में करता है तो कि टीस का परफस यह नियुक्सारा टेक्स ले ले रिपोर्टिंग हो जाए और यह चुपा ना सके तो कितना है वण सब्सक्राइब करेंगे बन परशेंट कितना हो गया बीस जार का टोटल तो रुबे सो रुबे का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब कर लिया उसने पैसे कितने दिया उननेस अजार आठो वो अलग बात है कि at the same time 5000 रुप उसने और काटे होंगे क्योंकि दूसरी सप्लाई की पेबल है उननेस आठो माइनस पांच उसने मुझे पेमेट कितने के किरी होएगी 14,800 बट असली में मुझे अपनी 20,000 के बदले में क्या मिले उननेस अजार आठो मुझे बताओ मिले मुझे उननेस अजार आठो वैल्यूएशन चेप्टर अभी हमने पढ़ा नहीं बट मुझे बताओ वैल्यूएशन चेप्टर में जब जाएंगे तो वहां पर 20,000 को वैल्यूए उस अजार इंकम टाक्स में तुम्हारा टीडियस सब्सक्राइब करना इसको सामने वाले का TCS कलें तो इसको क्या करना है पहले तो इसने TCS काटा है जो इसने 1% लिया है उसे क्या कराना है डिपॉजट कराना पड़ता है मंतली बेसिस पर मंत कतम हो जाने के बाद अगले महिने की 10th को यानि अगर यह transaction April में हुई है चाहए 1st April को यह TCS जमा कप कराना है दस में को यह TCS जमा कराएगा या डिटेल भी देनी पड़ेगी डिटेल जैसे income tax में TDS की return होती है यहां पर return नहीं statement बोलते हैं उसे जी एस्टीयार 8 जी एस्टीयार 8 नाम के एक statement आगई है अब जी एस्टीयार 8 के अंदर आप खुद बताओ क्या डिटेल देगा यह कि सोच के बताओ ना क्या डिटेल लॉजिक लिए बताएगा कितने का mobile phone विका मेरी website से कौन supplier है उस supplier का जी एस्टीन क्या है मैंने उसका कितना TCS collect किया रेडिशन के पास आ जाएंगे एक्रेट लेजर में आएंगे या एक्ष में एक्ष रेडिसन के एक्ष लेजर में क्या आ गए 200 रुपे और रेडिसन को अगर कंफर्म करना है कि कहीं मेरा मेक्माट्रिप पैसा खा तो नहीं गया उसके बड़ा सिंपल तरीका है कैसे चेक करेगा वह पोर्टल में जाकर 20 तारीक को 20 में को वह अपनी GSTR 3B फाइल कर रहा है और 11 में को वह क्या करता है GSTR 1 जल्दी से बताओ GSTR 1 और 3B में क्या फरक होता है 1 is statement of outward supply GSTR 3B is return मैं statement of outward supply में भी सोच रहा हूं 1 में भी रेडिसन सोच रहा है क्यो ना ये supply छुपा दी जाए क्यों ना इस पर चोरी कर दी जाए क्यों ना इसको ब्लैक का बना दिया जाए आपकी क्या आडवाइस होएगी क्या वह चुपाना चाहिए नहीं चुपाएगा तो चुरी वहां करो ना जो टेक्नोलोजी पकड़े ना यहां तो टेक्नोलोजी जट से पकड़ लेगी तो अब रेडिसन पर प्रेशर आ गया उसको इस supply को रिपोर्ट करना पड़ेगा जैसी वह इस सप्लाई को रिपोर्ट करेगा उसका CGST कितना आ जाएगा 3600 उसका SGST कितना आ जाएगा 3600 I assume कुछ ना कुछ इसका ITC भी होगा ITC कहां पर होगा E-Credit Ledger के अंदर अब मुझे बताओ मालो उसके 1000,000 रुपे का ITC था उसको अभी तक पे कितना करना था 2600 और 2600 अब 2600 पे कैसे करने थे इचाश लेजर से बट्रको इचेश लेजर में ऑलडी कितने पैसे पढ़ी है कांसे आई मैंने तो जमा नहीं करा है PCS भूमते को बात है आइडली मैं आपको कहता कि ITC यूज्स करने के बाद 2600 और पे कांसे बेखरने आइए पारो यहां तक समझ में पहले तो यहां तक पंडा यह तक पंडा यह नहीं है ठीक है जी अब पंड़ा यहां तक clear है तो यहीं पर break ले लेते हैं पहले इतना absorb कर लो फिर break के बाद इसी के बाद मैं क्या करूँगा इसमें registration का mixture करूँगा ठीक है जी चलिए time हुआ है 10 बच के 20 मिनट 10 बच के 35 मिनट पर आते हैं इसी example से start करेंगे हुआ हुआ हु करें ब्रेक के बाद शुरू करने जहां पर ब्रेक से पहले कतम किया था एक्जामपल क्या था रेडिसन होटेल की हमने सर्वेस ली और रेडिसन होटेल की सर्वेस किस के दूर तो ली बैंकर रेडिसन होटेल कि जीस्ट में अलरेड़ी रेडिस्टर्ड है क्या यहां और 95 लगेगा नहीं नहीं लगेगा तो इन चोट टैक्स को नोब करेगा रेडिसन ही पे करेगा रेडिसन सफ्लायर बन जाएगा जो कस्टमर है वह वह रहएं रेसिपेंट यहां पर इस एव की liability क्या जाएगी ECO को 9.5 में tax pay नहीं करना बट ECO कहां पर पकड़नेंगे हम 52 में 52 में ECO को tax pay नहीं करना होता जिस बंदे ने tax pay करना है यानि की supplier उसका TCS collect करना होता है TCS का rate हमेशा क्या होता है 1% 0.5% CGST 0.5% SGST ECO को इसके बाद पर क्या करना पड़ेगा section 54 में TCS collect करने का उसे जमा कराना है जमा कराने के लिए क्या है मन्त के बाद अगले मेने की 10 तारीक को इसके लिए साथ में उसके एक statement भी फाइल करनी है जिसे income tax में TDS return बोलते थे यहां पर TCS statement बोलते हैं क्या है GSTR 8 उसके अंदर वो supplier का GSTN वगरा बताएगा based on that supplier की इस supply के बारे में department को पता लग जाएगा अब यह supplier चाहा कर भी अपने GSTR 1 और GSTR 3P में इस supply को चुपा नहीं सकता जब वो इसकी reporting करेगा अपना ITC वगरा यूज करेगा बट प्लीज टेक केर जो भी उसका TCS होगा वो अलड़ी कहां पहुंच जाएगा e cash ledger में पहुंच जाएगा and accordingly उसको वो 200 रुबे का क्या मिल जाएगा credit मिल जाएगा इस तरह से सरकार को क्या मिला जो ECO की transaction पे 95 नहीं लगा सरकार ने का बेशक supplier से tax ले लेंगे बट वहाँ चोली करने की गुंजाईश क्या हो जाएगी चलिए अब लेवल बढ़ाते हैं अगला लेवल यह सर मेक माई ट्रिप पहले वाली transaction के लिए जो यह अपनी accommodation है इस transaction के लिए तो मेक माई ट्रिप को tax pay नहीं करना में माई ट्रिप का रोल सर्फ क्या है सर्फ और सर्फ TCS कलेक्ट करने का यानि वह 95 वाला ECO नहीं है वह कौन से वाला ECO 52 वाला ECO 52 वाला ECO वह होता है जिसको क्या करना होता है TCS कलेक्ट करना अच्छा एक बार यह बता तो 5000 रुपर क्या होगा 5000 कि से कमिशन के किसने कि से चार्ज करी है है मेक मैं ट्रिप ने रडिप से तरके सक्तर होना है किस से ग्रिडीरई तर यह कोड़ेगा These अब वह सकता में केट पर रजिस्टर्द हो यह को सकता है अगर ऑसकी जो सर्वेस बीस लाग से ज्याधा बन रही है तो और उसकी जो इंटरमेडेरी सर्वेस है वो 20 लाग से कम बन रही है तो क्या होगा उनर्जिस्टर्ट होगा 24 की अभी तक उस पे लाइबल हुई क्योंकि 24 की मैंने बेक से पहले बताया था उसी इंसान पर अपली के बलो होती है जो 95 में लाइबल में लाइबल नहीं है तो उसके ऊपर 24 अप्लाई सबीक में में अगर रेजिस्टर है तो रूरी स्टिरों के लिए इंकम करते हैं तो क्या होता है मैं अपना income tax pay करूँगा अपने PAN से और तुमारा TDS card के जमा कैसे करूँगा 10 से, क्या वो problem यहां भी आएगी, yes, बताओ problem क्या आएगी, make my trip के पास already GSTN है, जिससे वो अपनी intermediary service पर tax pay करता है, मगर अब make my trip को यह 200 पर जमा कराने हैं, वो अपना tax नहीं है, वो क्या है, किसी और का TCS, क्या इन दोनों tax को bifurcate करना पड़ेगा, yes, please take care, जब आप TCS के अंदर station लेते हो, आपको एक separate GSTN लेना पड़ता है, आपके पास already जो GSTN है न, उससे अलग GSTN, unlike income tax जहां पर PAN के मदले 10 था, यह 10 तो नहीं बनाया, आपने, नाम तो GSTN ही रखा, बस यह चीज़ लो में लिख दी, अगर आप TCS के लिए लाइबल हो रहे हो, आपको अलग GSTN लेना पड़ेगा, तो अब बताओ, make my trip कास दो अलग-अलग GSTN होंगे, क्यों अलग-अलग होंगे, एक GSTN ह होगा, अपनी लाइबल्टी पे करने के लिए, और दूदरा GSTN किस के लिए होगा, TCS कलेक्ट करने, अगर अलग-अलग GSTN लाइबल होता है, अलग, अगला सवाल यह है, यह तो मैं तम मान के चल रहा था, make my trip registered है, ऐसा हो सकते, make my trip unregistered हो, yes, क्यों unregistered हो, क्यों कि उसक की aggregate turnover 20 लाग से क्या है, कम है, अगर make my trip unregistered है, सवाल यह TCS कैसे काटेगा, TCS काटने के लिए जमा कराएं, चाहिए न, तो अब अगली चीज़ बता रहूं, section 24 के अंदर, एक entry तो break से पहले बता दी थी, 24 ने कहा था, जो 95 में liable होता है, उसे क्या लेने होती है, mandatory, अब मै मैं कहा रहूं, वो ECO जो 52 में TCS collect करता है, उसे भी mandatory लिए, यानि break से पहले जब भी 95 ने लगता था, मैं आपको क्या बोलता था, 24 नहीं लगेगा, गलत, वहां भी 24 लगेगा, बड़ प्लीज टेक केर, जब 52 के purpose के लिए आप registration लेते हो, यह registration आपको अलग GSTN दिलवाती ह है, यह TCS वाला GSTN होता है, यह normal GSTN नहीं होता, तो अगर make my trip यहाँ पर TCS के purpose के लिए GSTN लेगा, उससे वो अपनी intermediary के लिए liable नहीं होगा, क्योंकि यह income tax का 10 है एक तरह गा, जैसे income tax में 10 होता है, एक इंसान का 10 है, उसे खुद income tax प्ले करना है, यह जरूरी है, नहीं सेम वे में, अगर make my trip यह TCS कलेक्ट करना है, उसको mandatory registration लेनी पड़ेगी, section 24 में, बढ़िए mandatory registration अलग GSTN है, यह जो TCS वाला GSTN है, यह आपके normal GSTN से क्या होगा, अलग होगा, तो अब make my trip, TCS purpose के लिए register होगा, और बाकी purpose के लिए, अपनी intermediary service के लिए depend करता है, अगर उसक लिए अलग GSTN होगा, अगर उसके गरीगे turn over 20,00,000 से कम है, वहाँ पर registered, तो आपके दो-दो GSTN होगे, जैसे income tax में, pan on 10 होता है, यहाँ पर नाम अलग अलग नहीं रखा, एक TCS वाला GSTN हो गया, और एक अन्दोहर मलगा, मैं फिर से एक बार पूछना चाहूंगा, 24 के अंदर 95 वाला ECO भी आता है, 24 के अंदर 52 वाला ECO भी आता है, दोनों को mandatory लेनी है, बढ़ दोनों में फ़रक्या है, जल्दी से बताओ, कोई चाहिए, दोनों में फ़रक्या है, 95 वाला जो ECO है, वो खुद सप्लायर होता है, एक तरह का, खुद टाक्स पे करता है, तो 95 में जो रिस्टेशन लेते हो, वो सेपरेट होती है या सेम होती है, सेम, सेम GST number is used for your intermediary service, and सेम GST number is used for your 95, वहाँ पर अलग-अलग GSTN नहीं है, क्योंकि 95 में तुम ही सप्लायर हो, तुम ही लाइबल हो, जबकि 52 में तुम सप्लायर हो, या सप्लायर तो कोई और है, हमें टैक्स पे करना है या हमारा TCS है, TCS, हमें तो TCS करना है, इसलिए यहाँ भ तो TCS परपस के लिए आपको क्या लेना पड़ेगा, separate registration number, बस पर किया इसका नाम, unlike income tax 10 नहीं रखा हमने, इसका नाम तो GSTN है, बस मैं इसको बार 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 बोलूँगा, TCS वाला GST, क्योंकि इसका परपस क्या है, सिर्फ और सिर्फ TCS, mandatory हो जाएगा है नहीं हो जाएगा Class की starting से revise करना शुरू करते है, ECO कौन होता है, एक ऐसा इनसान, जो कोई electronic platform, यानि website, app वगरा या तो own करता है, या manage करता है, ECO दो तरह के होते हैं, एक वो ECO जो अपनी website से अपना ही समान मेचते हैं, एक वो ECO होते हैं, जो कौन से model में काम करते हैं, marketplace, पहले तो इनकी बात कर लो, जो अपनी website से अपना ही समान बेचते हैं, क्या उनको 95 में label किया जा सकता है, नहीं, क्या उन पर TCS collect किया जा सकता है, नहीं, TCS भी किसी और का गाट होगे न, marketplace में, तो अगर AVJ अपनी website से अपना समान बेच रहा है, AVJ को कोई टेंशन लेने की जुरत नहीं, ना तो AVJ पर 95 लग सकता, 95 भी marketplace model में आता है, नहीं AVJ पर TCS लग सकता, तो AVJ को कोई टेंशन नहीं लेनी, AVJ supplier and ECO are the same person, AVJ forward charge में tax pay करेगा, क्या AVJ पर section 24 लगेगा, नहीं, 24 सिर्फ कोन से ECO पर लगता है, जो या तो 95 वाला हो, या फिर कोन सा हो, 52 वाला हो, इसके उपर 24 नहीं तो अगर कोश्चन हमारे इस ECO की आई, जिस ECO को अपनी website से बेच रहे है, तो यहाँ पर कोई confusion नहीं है, आज की class में पढ़ा हुआ, कोई भी चीज इस पर apply नहीं करेगा, ना तो 95 अप्लाई करेगा, ना ही इस पर TCS apply करेगा, ठीक है, सारी कहानी, सारी फ्रसाद की प्लाइच कामन है, सप्लाइर कोई ओन होता है, प्लैटफर्म मेंटेन करने वाला कोई और है, इस ECO को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, पहले कों से ECO आगे, 95, 95 के अंदर कों से वाले होते हैं, चार नोटिफाइड सर्विस, पहली बात तो गुड्स वाले ECO ली होते या मैक्सी काब, वहां पर कोई कर्डिशन नी है, फिर ट्रांस्पोर्टेशन अपर सेंजर इन ओमनी बस नॉट बिंगा मैक्सी काब, इफ दा सप्लाइर इस अनी परसन अधर देना कंपनी, फिर अकॉमोडेशन इन अनी होटेल, गेस्टाउस इन एक्सेक्टरा, इफ दा स इन चार नोटिफाइड सर्विस में, ECO को ही क्या बना दिया जाता है, ECO ही हमारा deemed supplier है, ECO ही tax pay करता है, और हमने इसलिए ECO को बोला, भाई, तिर को क्या लेनी पड़ेगी, mandatory, अचा यह जो 9-5 वाला issue है, इसको mandatory लेनी है, बट अलग लेनी है, या सेम लेनी है, सेम, यानि अगर वो 9-5 की वज़र से liable हुआ, उसकी जो खुद की service है, खुद की service होती है, intermediary, commission charge करता है, क्या उसके लिए भी liable हो जाएगा, yes, यहां पर registration separate नहीं होती, registration क्या होती है, stable, clear है वाली चीच, अचा, अब हम किसकी बात कर रहे है, एक ऐसा ECO, जो marketplace model में काम कर रहा है, और क्या movie ticket service है, yes, service है ना, entry to a cinematographic movie, service है, बट क्या वो service notified वाली है, नहीं, यानि वो सारे ECO जो marketplace वाले हैं, बट वो 9-5 में covered नहीं है, अभी मैंने उसको बोला, उसके नदर को किसमें आ जाएंगे, 52 में, बट यहां पर भी ना, मैं आपको सिधा यह बोलू, यह गलत हो जाएग मैंने अभी आपको ब्रेक से पहले समझाया, जो 9-5 में नहीं आए, सरकार ने उनको कोशिश क्या करी, कहां पर कवर करने की, 52, बट 52 में एक अधी exception है, एक अधा ECO 52 में बहार है, इवन इपो 9-5 वाला नहीं है, तो अब मैं आपको कहूंगा, शेप्ट नमबर 7 पर आओ, सब्सक्राइब, फिर फाइनल चार्ट बन जाएगा, फाइनल चार्ट बना देंगे, शेप्ट नमबर 7 पर आओ, शेप्ट नमबर 7 के अंदर पेज नमबर 7.6, concept of TCS, जो मैंने ब्रेक से पहले आपको बताया, वो रीड कर लेते हैं, TCS का सेक्शन याद होना चाहिए, आप को बताई दी क्लास की स्टाइटिंग में, पर यह ज़रा, कौन से परसन को TCS कलेक्ट करना है, every commerce, every electronic commerce operator, not being an agent, has been mandated to collect TCS on the net value of the taxable supplies, where the ECO collects the consideration on behalf of the supplier, और net value of taxable supplies आगे define कर रखी है, उसमें 9.5 वाली supplies को बाहर किया गया, तो मैंने net crux बता दिया, कौन-कौन से ECO हैं जिनको TCS कलेक्ट नहीं करना होता, आपको मेरे अभी तक की discussion से दो TCS तो पता हैं, sorry, दो ECO तो पता हैं जिनको TCS नहीं करना, पहला ECO कौन सा हो गया? जो, पहला ECO वो हो गया, जो अपनी website से अपने goods and services देता है, दूसरा ECO model में है, जिसको कहां पे लाइबल कर रहा है, 9.5 में, इन दोनों को TCS में करना, पहले तो इन दोनों को बाहर किया, देखो, इन दोनों को हमने लिखा, case number 1, where ECO is required to pay tax on the supply of services made through it under 9.5, currently only 4 services have been notified, already discussed in पिछला chapter, since ECO himself is the supplier and the actual supplier does not pay, accordingly यहां पर 52, नहीं है, so basically, इस ECO में कौन-कौ हमारा Make My Trip आ गया इसके अंदर, हमारा OYO आ गया इसके अंदर, यह सारे लोग है, जो 9.5 में लाइबल है, accordingly, उनको TCS करने की जुरत नहीं है, अचा, OYO और Make My Trip ध्यान देना, छोटे होटे होटेल के case में 95 में लाइबल होते हैं, बड़े होटेल के case में 95 में लाइबल नहीं ह कई बार 95 में आएँगे, कई बार 95 में नहीं आएँगे, तो कहां चले जाएँगे 50, ठीक है जी, अचा, आगे बात करते हैं, यह वाला, यह वाला पॉइंट भी आपने अल्रडी पढ़ रहा है, case No.4, PCS कब नहीं आएगा, ECO पे, where supplier making the goods and services through ECO is himself, sorry, यह वाला नहीं, यह वाला नहीं, यह वाला नहीं, यह वाला मैंने चारो में लिखा ही नहीं, आप खुद ही लिख लो, यहाँ पर, star लगा के, where, उपर लिखा हुआ है, उपर लिखा हुआ है, उपर लिखा हुआ है, स्वार then ECS will shell have no applicability, तो दो तरह के ACO हैं, जिन पर TCS नहीं आता, एक जो अपनी website से बेच रहे हैं, एक जो marketplace model पे काम कर रहे हैं, जिनको कहां पे liable कर दिया गया है, 95, अब बचे कौन-कौन से, वो लोग जो marketplace model में काम कर रहे हैं, और 95 में liable नहीं है, उसके अंदर भी section 52 ने, TCS ल consideration on behalf of the supplier, मेरा सवाल यह है, जब भी आप किसी ECO की तुरु समान बेचते हो, या आप खरीदते हो, जो पैसा है, वो हर case में ECO ही manage करता है, या कई बर ऐसा ECO हो सकता है, वो सिर्फ booking लेता है, या वो सिर्फ आपस में एक दूसरे के phone number share कर देता है, असली में पैसे वगर आप अधि में Amazon ही collect करके दे रहा होता है, तो CODO या online payment हो, Amazon क्या supplier की payment करता है, yes, clipcard गया करता है, consideration collect करके देता है, bookmyshow क्या करता है, bookmyshow से ticket book कराई होएगी न, PBR की ticket book कराई है, आपने bookmyshow से, तो क्या bookmyshow पैसे collect करके देगा, yes, bookmyshow भी collect करके देता है, पेटम को चलो, अब काम ही तो अब आपने उसमें हमारा नाम अगर आप करोगे कोचिंग सेंटर में दूसरे तीसरे नंबर जैसे आपने वहां पर क्लिक किया आपको एक नमबर आ गया और उदर से आपका नम्बर को आ गया अगे वह 香आ यह पागे व पर से दिखाया हमें llegar और इस चीज के लिए मुझसे पैसे लेता है कि तुम्हारा नाम में दिखाऊंगा अगर पैसे नहीं दोगे तो तुम्हारा टॉपने में नाम ही नहीं दिखाऊंगा मैं जितना मर्जी सर्ज डूँ ओन्नाइन अगर मैंने पैसे नहीं दिए तो जास डाल अपनी वेबसेट पैसे नाम ही मेरा नहीं दिखाएगा अब वह फोन करें ना करें तुम्हारी टेंशन तो मुझे पताओ जजडायल भी इसी हुआ हुआ यह निवा यह जजडायल की अपनी एप है जजडायल की अपनी वेबसाइट है जडायल भी एक इसी है बट अचा वह मार्केट प्लेस किसी हुआ यह खुद सप्लाई करता है मार्केट प्लेस करता है बट मुझे बाप पताओ जजडायल 95 में लाइबल नहीं है क्या जडायल को हम 52 में लाइबल कर सकते हैं नहीं क्योंकि 52 में TCS काटने के लिए पेमेंट हैंडल करनी जरूरी है ना भाई जडायल किस पेमेंट कर सकता है नहीं इसका मतलब एक और कंडिशन आ गई अगर तुम 95 में नहीं हो 95 में अगर तुम नहीं हो ना सवाल यह है क्या तुम सामने वाले की पेमेंट हैंडल कर रहे हो या नहीं पेमेंट हैंडल कर रहे हो तो तुम पे 52 लगेगा अगर सामने वाली की पेमेंट हैंड लिए अग्ज़ में अभछे एक और एक्जाम्पल दो गज लगा ता रेडिःसन का एक्जाम्पल दे रहूं इतली त्विस्ट की प्वैश्क में खॉटल में और क्या पत्रिपो करीक है इसा विल्दी से बोलो अगर आपने मेक माई ट्रिप पे टी एट प्रॉपटी सेलेक्ट कर लिया में नहीं नहीं को जब मेक माई पैसा ही हैंडल नहीं नहीं कर रहा वो ठीडिस टेगता तो तो प्लीज टेक केर हम लोग ना कहीं बार रफली यही बोल देती है जो बच्चे पिछ 52 स्लाइब में नहीं होता था उनको मैं यह याद करा दि 밝혔ião कि पहले आपको कराया था। ्टेयों किस्वाल किया है क्या हम सप्लायर की पेरेमेट हैं या नहीं तो एक बार पढ़िए यहां पर टसिय अंदर केस no.3 इस ECO को भी TCS कलेक्ट नहीं करना वेर ECO एक बच्छा कह रहा है सर शादी.com शादी.com क्या बेच रहा है बाई बताओ इस शादी.com पर पहला ये वाला एक्जामपल हो गया जो मैंने यह की दिया था एक परसन अपनी सर्विस दे रहा है अपनी वेबसाइट से वह वह वाला एक्जामपल जैसे नेट्फिक्स का एक्जामपल दिया शादी.com को पर गुड्सन सर्विस नहीं भी रहे होते हैं तो और अपना डेटाबेस तुम्हें एक्सेस करने देता है ठीक है जी चलिए एक बार आगे चलते हैं यहां पर वेर इस यो इस नॉट कलेक्टिंग दा कंसिडरेशन ओन बिहाफ अप अपनी सप्लायर इन मैनी केसिस सम इस्यो अलाओ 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 देर अरण यहां पर यह वाला पौट लग सकता है पहला एक्जामपल है जस्ट डाइल इसका best example मुझे judge dial दिखा वो भी इसलिए दिखा क्योंकि मैं खुद यूज़ करता हूँ judge dial के अंदर क्या होता है इट ओनली shares contact number of seller with buyer and vice versa it doesn't collect payment it doesn't collect payment on behalf of supplier just dial फिलाल के लिए अभी payments को handle नहीं करता चीका जी सेकंड चीज यहां पर suppose लेडिसन होटेल। पुख्ड हुटेल संदोạnh पूंअ इस से अन्ट एब्र तोर पर जो Amazon वगर आपके हांसे COD में cash लेके जाते हैं न वो cash Amazon ही collect कर रहा होता है वो जो आप जो समान deliver करने आया उसको cash दे रहे हो वो Amazon के भीहाब पर receive कर रहा है तो वहाँ पर Amazon ही प्रेंट रहे है यहां पर एक पर लिख लो note अपने लिए most of the websites most of the ECO in case of cash on delivery option in case of cash on delivery option are handling payments payment वो खुदी handle कर रहे है hence hence वो case यहां नहीं आएंगे but make my trip पर मुझे option दिखां make my trip पर booking.com नाम की एक website है मैं वहां से कराता हूंग यह बार मुझे अगर प्रॉपटी पे payment करनी होती है ना तो booking.com नाम की एक है इंडिया की website नहीं भाहर की है मगर इंडिया में भी operate करती है तो booking.com से कराता हूं उससे क्या होता है वो ना मेरे credit card को freeze कर लेता है अब वो कहता है वहां जाके payment कर दी तुमने तो अच्छी बात है credit card को unfreeze कर ले ना पर अगर वहां जाके तुम मुकर गए तो वह credit card को अंदर sending instruction है वो payment ले लेगा तो एक तरह से वह भी safe हो गया इसकी booking हो रही है मगर मैं safe हो गया कि मैं वहां जाओंगा और मैं वहां पर ही क्या कर दूँगा direct जाके payment कर दूँगा तो booking.com paid property का option देता है वो TCS collect नहीं चलें आगे अब अगला सवाल अगली चीज है सर इसका मतलब जो 95 वाले इसी ओ नहीं होते जरूरी नहीं उनको 52 में आना पड़े 95 से बाहर जाने के बाद एक चीज और चेक करनी है हमें वो क्या चेक करना है कि क्या हम payment handle कर रहे है या नहीं सर हम payment भी handle कर रहे है अब हम TCS मे में आ गए एक और exception है अगर उपर line पड़ो bracket में को क्या लिखा हुआ है not being agent ऐसा हो सकता है ECO को ही तुमने agent बना दिया yes agent क्या होता है मुझे याद कराओ CBIC का test था एक agent के लिए क्या test था जिसको मैं goods दे रहा हूं अगर मैं उसको invoice काटने की power दे दू तो क्या वो एक अलग के warehouse में मैंने goods रख दिये और मैंने का जैसी order आया तुम ही bill card देना अगर तुम ही bill card दोगे तो तुम एक अलग person बन जाओगे यहाँ पर ध्यान से देखो होगा क्या एक है supplier यहाँ पर ग्राफिकली बनाओ एक है supplier यहाँ पर Amazon का example नहीं लेते एक book है यहाँ पर make my delivery नाम से असली में ऐसा करते हैं नहीं है मैं सिर्फ theoretical example ले रहाँ असली में यह order हम ही दे देते हैं हम ही deliver करते हैं बट मैंने एक मिंट के लिए एक्जामपल ले लेगा make my delivery पर goods order करें make my delivery ने क्या किया invoice issue कर दिया और बताओ CBST का टेस्ट क्या कहता है अगर agent अपने नाम पर invoice issue करते तो क्या बन जाएगा मेरा agent अगर ध्यान से देखो न यहाँ पर एक supply नहीं दो supply हो रही है एक agent कहा से होई supplier से make my delivery 7 1 C की और यह supply क्या बन गई 7 1 A की जब अपने आपने यह दो supply हो गई यहाँ पर GST लगेगा पेग उन करेगा supplier make my delivery उसका क्या ले लेगा ITC और यहाँ पर जो GST लगेगा make my delivery उसका क्या बन जाएगा supplier और student क्या ले लेगा उसका ITC तो जब यहाँ पर यह सारा कुछ होगा बताओ आप make my delivery को क्या section 52 के अंदर TCS collect करना या नहीं करना नहीं तो please take care ECO अगर 95 में बाहर भी चला गया 95 में जाने के बावजूद दो इस यह जो 52 में नहीं आते हैं कौन-कौन से जरी से बताइए एक वह जो एजेंट की तरह behave करते हैं एजेंट की तरह behave करने का अवलब क्या हुआ वह खुद ही invoice issue कर देते और बाद में मुझसे एक supply ले लेते हैं तो वहाँ पर दो supply बन गई मैंने make my delivery को supply करी और make my delivery ने क्या करी student को supply करी यहां पर TCS का सवाल ही नहीं आता और दूसरा case क्या हो गया मैं ECO की तो supply कर रहा हूं मगर ECO मेरे बिहाफ पर payment को handle तो अब जड़ा इस चार्ट को complete करा हूँ अच्छा इस एक चीज और पूछ लेता हूं make my delivery क्योंकि agent है agent से लेटर एक 24 की entry पड़ी ती अगर उसका supplier principal taxable person है तो उसे क्या लेनी पड़ेगी mandatory registration यहां पर वो agent वाली mandatory entry लग जाएगी तो अब मेरा एक बर यह चार्ट पूरा करवा दो चार्ट मैं साफ सुतरा तो आपको बाद में बना कर देदूँगा अब एक एक करके चार्ट पूरा करवा दो इस यो कौन होता है electronic commerce operator सबसे बहले कौन सा इस आएगा बोलते जाओ अप्रोड एनर्जी लाओ क्लास खतम हो रही है तो इतना सारा कुछ पढ़ाया है मुझे लगना चाहिए मेरी मेनत आज सफ़ल हुई है इतना पढ़ा के गया हूं में पहला इस यो गाइव चांप ना समान वेशता है एक्साइप्ट बिचता प्लिज को अपनी वेब इसर्ट अपना समान वेशता हूं सप्लायर भी ओण हो गया से कोई 24 वाली entry नहीं आगे बढ़ते हैं marketplace model सबसे यदा गड़बड सारी कहां पर है marketplace model यहां पर दो पार्टी होती है तीन पार्टी कौन-कौन सी supplier customer और ECO का काम सिर्फ क्या होता है अपना platform देना और उस platform के बदले में इंटर्वीडियोरी सर्विस के बदले क्या चार्ज करना कमिशन उस कमिशन पर हमेशा ECO टैक्स पे करता है वो डिस्प्यूट में पार्टी नहीं है डिस्प्यूट का क्या पार्ट है जो सप्लाई इस यो के दुरू हो रही है उस क्या होगा है 9 659 5 लगाने से पहले चेक कर लेना पהली 6 platform marketplace बेंगे और 95 जहें कि सर्वीस पर है सारी शर्विस पर नोटिफाइड पर सारी कंडिशन से वह गई 95 में ऐसे क्या बनादेंगे यहां पर क्या मेंडेटरी रिस्टेशन तो आएगी बट अलग से जी स्टिन नेना पड़ेगा या सेम जी स्टिन से काम दिलाएगा अब आए मार्केट फ्लेस मॉडल में बाकी इस यो में जो 95 में लाइबल नहीं है 95 में लाइबल नहीं है 52 लगाने से पहले दो सवाल और पूछोगे बताओ को उनकों से दो सवाल है पहला सवाल तुमें एजेंट की तरह काम कर रहे हो या नहीं कर रहे है पहला सवाल पूछेंगे आर यू एक्टिंग एज माइजट और यह चेक करने के लिए कूं सा टेस्ट लगाएंगे अगर मैंने उसको इतनी अथारिटी दे दी कि वह अपने नाम पर इन्वाइस की शुकर सकता है मेरे प्रड़क्ट को बेचने के लिए तो मेरा क्या बन जाएगा एजेंट उस केस में मैं उसे इन्वाइस कार्ट के दूंगा वह आगे कस्टमर को करेगा 718 की सप्लाई यहां पर TCS नहीं आएगा 95 तो अलड़ी मैंने बोल दिया नहीं आएगा 24 लगेगा 24 लगेगा बट एजेंट वाला एंट्री एजेंट वाली एंट्री का कहती है अगर प्रिंसिपल हमारा टैक्सेबल परसन है तो 24 आएगा पर अ अगला सवाल सर मेरा इस्यों 95 वाला भी नहीं है मगर एजेंट भी नहीं है अभी वह सवाल और पूचेंगे आखर हैंगे तुम मेरे बिहाब पर पेमेंट हैंडल करते हो या नहीं पेमेंट हैंडल नहीं करते तो प्लीज टेक किर 52 तकेबल नहीं होगा नाइनफार बीन और अगर तुम मेरे भी आप पर payment handle नहीं करते है 52 में नहीं आए तो क्या 24 में mandatory का सवाल आएगा नहीं आपको कोई TCS collect नहीं करना आपकी mandatory decision नहीं है जो आप platform fees लेते हो कर रहे हैं तो TCS आए नहीं सकता, marketplace में आए तो अगला सवाल क्या होगा क्या हम 95 में liable है या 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 95 में liable है तो TCS नहीं आएगा और अगर एजन्ट नहीं है तो क्या हम payment handle कर रहे है या नहीं अगर हम payment handle कर रहे है तो यस उस particular case के अंदर TCS आएगा TCS under section 52 और जैसी TCS आएगा आपको क्या लेनी पड़ेगी mandatory यह mandatory अलग है थे इसको क्या लेना पड़ेगा separate GSTN I would want to repeat again mandatory यहां पर भी थी 95 वाले case में यहां पर mandatory अलग है क्योंकि यह registration सिर्फ TCS पर्पस के लिए है यह आपकी नॉर्मल टैक्स वाइबिलिटी प्लैट्फॉर्म पीस कमिशन जो चार्ज करते हो उस पर कोई इंपाक्ट है जो अपनी इंट्रमेडियरी के लिए अन्रजिस्टर्ड है मगद TCS के लिए रेजिस्टर्ड है यह सकता है अलग अलग सप्लाई के लिए हो सकता है जब चोटे होटेल में एक माई ट्रिप के दुरू बुकिंग लेते हैं तो मैं 9-5 में लाएबल मैं 9-5 में GST वी मूज करता हूं 9-5 वाई जी एस टी एन वही नॉर्मल GST होता है और जब बड़े होटेल की बुकिंग लेता हूं पेमेंट भी हैंडल करता हूं और पंडा क्लिर रहे या नहीं है I don't think I say इतनी बारिक्यों मिले के जाएगा but I am saying same app 95 के लिए भी हो सकती है same app 52 के लिए भी हो सकती है तो यह रट्टा मत मार ले ना जो मैंने एप के example लिखवाई कहीं आपको सब्सक्राइब तो आपने बाहर करवा दी अगर 95 अगर 95 नहीं लग रहा तो 52 में आजओगे अगर 95 नहीं लग रहा पर पेमिंट रहे तो इसे बार चीज़ बल्लैक और वाइट नहीं यह यहां पर इदर नहीं तो इदर आपको बहुत सारी चीज़ें फोचनी पड़ेगा ने यहां जी यह चार्ट आपको हो जाएगा डवन यह चार्ट आपको बनाना का ये रजिस्ट्रेशन वाले चप्टपर में आगर आप आऊगे ना पर जिस्ट्रेशन वाले चेप्टर के अंदर बर प्रहिए खुलो कि मैंने वह भृव्त्य फिन च। development दिखा देता हूं कौन से दो यहां पर बनाना है तो थोड़ा यहां पर बना ले ना बाकी आगे ले जाओगे यहां पर अगर बच पा रहा तो यहां पर लिख देना रेपर लास्ट पेज लास्ट पेज होगा अपना तो यहां पर अगर वो चार्ट नहीं बन रहा होगा आप वहां जाके बना सकते हैं अभी तुम ऐसे बिहेवडियों कर रहे हो जैसे तुमारी क्लास कतम हो गई है अभी पंडने के लिए भी है जब आप किस उस एक्जामपल में आता हूं अब कहानी में क्या ट्विस्ट आया है अभी तक आपको क्या लग रहा था में लाइबल नहीं है क्योंकि रेडिस्ट में रजिस्टर है अब मेक माइट रिप के अंदर दो चीज़े हो रहा गई मेक माइट अगर पेमेंट हैंडल कर रहा है तो 52 में आएगा अगली चीज़ मेक माइट अगर कस्टमर को डिरेक्टली इनवाइस कार्ट ने किले तैयार हो जाए तो उसका क्या बन जाएगा एजेंट बन जाएगा तो कोई वहाँ पर क्या कहते हैं TCS नहीं है वह सारा केस हो गया अब मैं आकरी चीज़ कहा रहा हूं इस पर्टिकुलर केस में रेडिशन होटल का क्या स्टेटास है यह तो बाइचांस रेजिस्टर्ड है मैं थोड़ा एक्जामपल चेंज कर देता हूं यह तो लक्ष्मी नगर ठीटर लक्ष्मी नगर पीवी आर ठीक है तो अपने आपने रेजिस्टर कर लिया आपने मुवी देखनी थी जो मुवी अभी लेटेस चल रही है अपना वह सलारोर और सिद्की और यह भूण करने का चलो पूरे दिल्ली में कही शो तो मिलनी रहे यह लक्षमी नगर वाले सिनमाज के अंदर ही देखकर आते हैं आपने पी वियर पे ठोड़ी बुक मैं शो पर जाके बुकिंग करी बुक मैं शो पर हजार रुपे की दो टिकेट खरी दी मुझसे और हजार रुपे बु मुवी की सर्विस किस ने दी आपको लक्षमी नगर सिनमाज ने दी एक एक करके बोलना चुरू कर दीजिए अचा एक और ट्रांसेक्शन दिखा देता हूं बुक मैं शो ने इसके बदले में क्या लिए होएगी 200 रुपे की कमिशन चार्ज करी होएगी यह हो गई नाम क्या रख देते हैं मुवी सर्विस एक एक करके बताओ 95 लगेगा यह नहीं लगेगा स्वीड बढ़ाओ तो अगला सवाल आया सप्लायर कौन बन गे हमारा लक्षमी नगर सिनमाज जी एस्ट कौन पे करेगा लक्षमी नगर सिनमाज और यह हजार रुपे किसके अगर लक्षमी नगर सिनमाज मेरी अग्रिगेट अब तक न सारे एक्जांपल में मान के चल रहे थे 95 नहीं लगेगा अभी जो सारी डिसकॉशन करी 95 नहीं लगेगा तो मैं मान के चल रहा था यह बंदे ने टैक्स पे किया होगा तभी तो टीस एस आएगा आप सब रेडी हो ग लक्षमी नगर सिनमाज क्या हो अग्रिगेट अवर दस लाग या बीस लाग से कम हो हो सकता है अब यहां पर 24 ने एक और खेल किया अभी तक 24 में किसकी बाते कर रहे थे इस यो की अब इस यो को छोड़ो उसकी तो बाते हो गई उसका चार्ट फैनलाइस कर दिया अब किसकी बात कर रहे हैं परसन होई सप्लाइंग गुर्स और सर्विस थ्रू इस यो 24 ने बोला कोई भी इंसान अगर इस यो के थ्रू गुर्स या सर्विस देगा वो क्या बन होगा अम्नेटे की मैं बाति मैं अभी पहले और अम में क्या फर्क हुआ रहा पहले में बात कर रहा था पुक मैं शू की वोक में 185 में लाइबल होगा उस इस को क्यार करे कड़ा तो मैंठी में ने क्या लेनी है अगर वो दूरू सप्लाइब करे गा तो उसे यह लें मेंडेटरी रेजिस्टेशन यह 2017 में GST में लो आया अब इससे मुझे एक बात बताओ सर्विस वालों ने रहोना शुरू कर दिया अगर मैं आपको थोड़ा से रिवाइंड करा हूं सबसे पहले कौन होने लग गए सर्विस वाले में अगर रामलाल होता और वह उबर वाला एक्जामपल होता रामलाल को फरक ही नहीं पढ़ता क्योंकि रामलाल को रिशेशन वैसे ही है यहां पर जो सर्विस ज jus अदर धन 95 वाले थे न उन्होंने रोना शुरू कर दिया क्योंकि वो कह है रहे हमें क्या कर रहे हूं तुम मैंडेट्री लाइबल कर रहे हो 24 ने बोला था, any person supplying, any service other than 95 वाली, उसे mandatory liable कर जा रहा है, इन्होंने रोना शुरू कर दिया, तो इनको मनाने के लिए सरकार ने 23 में एक और entry डाली, और अब बताओ, उस 23 के entry में क्या लिखा होगा, अगर तुम service provider हो, other than 95 वाले, 95 वालों की तो बात ही नहीं चल रही, 95 वालों अगर तुमारी aggregate turnover 10 लाग या 20 लाग से कम है, तुम्हें registration लेने की जुराद नहीं है, तो crux बताओ, 24 red with 23 पढ़के crux क्या निकला, अगर मैं आज की rate में cinema की service देता हूँ, मैं ECO की through भी दूँँगा, तो भी मुझे mandatory registration लेने की जुराद, 24 ने मुझे mandatory registration दिलवाई थी, 24 न इसको diagramatically दिखाऊ, diagramatically दिखाऊ, तो person supplying goods या services through ECO, बात किसकी चल रही है, वो लोगों की जो ECO की through goods and services देते हैं, मैं दोनों को अलग-अलग divide कर लेता हूँ, एक तरफ को ना आगए, जो goods बेचते हैं, Amazon पे registered जितने भी seller है, नाइका पे registered जितने भी seller है, दूसरे को ना आग सर्विस, सर्विस वालों को दो पार्स में डिवाइड कर दिया, आप एक ऐसे supplier हो, जो 95 वाली service दे रहा है, आप एक ऐसे supplier हो, जो ऐसे supply दे रहा है, जिसमें 95 covered, नहीं है, अगर आप 95 वाली service दे रहे हो, तो आप पे 24 लगी नहीं रहा, आप तो सिर्फ कहां पे cover हो, section 22, रा अगर आप एक ऐसे service provider हो, जो 95 में notified नहीं है, जैसे मैंने example लिया, लक्ष्मी नगर सिनेमाज वाला example है, अगर 95 में आप covered नहीं हो, तो यहां पर आप पर लगा 24, बट 24 से बचाने के लिए आपको कोन आ गई 23 की notification, और क्रक्स बोलनों तो आपको भी restriction तभी लेनी है, अगर आपका aggregate turn over 10 लाग या 20 लाग से, पहले 24 में लाया था, प्रोटेस्ट किया उन्होंने तो उनको 23 में बचा लिया, तभी मैंने section wise बताया है, याद रखने के लिए तो आप सिधा याद रख लो, याद रखने के लिए तो ये भी 22, 22 का मिलब क्या होता है, aggregate 10 लाग या 20 लाग क्या लग रहा है, और 95 वाले नहीं हो तो पहले 24 लग रहा है, 24 तो बचाने के लिए क्या लग रहा है, 23 मगर लेदे के क्रक्स क्या लाग रहा है, तो क्रक्स याद रखते हैं, अगर तुम्हें कैसे पर्सन हो जो ECO की दूरू service देता है, तुम्हें mandatory decision नहीं लेनी होती, पूरी कानी बताई थी, 23 में जितने भी notification आई थी, वो सारी 2017 में आई थी, गुज़ात election से पहले, या 2019 में आई थी, लोग सबाग election से पहले, और election से पहले कोई चीज़ पार्लेमेंट में पास करने से अच्छा सरकार के बास तरीका है, सरकार को पार्लेमेंट में लेके नही 23 को यूज़ करने का दूसरा reason है, maybe it is temporary, how do we know, सरकार में temporarily बात मानी है, यानि कल को सरकार को लग रहा है, आरे हो गया इस खतम प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट जो होने थे, अब उठा के क्या करो, 23 की notification डिलीट करो, जैसे 23 की notification डिलीट होएगी, 24 में तो क्या है, इनका सवाल य 23 इस से अचा सर, amendment करो, 22 में डाल दो, मैंने का, यह हो सकता है, सरकार ने temporarily कर रखाओ, बट हमारे पेपर तो में 24 तक है न, तो हमारे लिए तो बड़ा simple है, अगर 95 की service दो, तो भी aggregate turnover का benefit मिलेगा, 95 की service ना दो, तो भी aggregate turnover का benefit मिलेगा, बात करते हैं कि, अच्छा, इस example में लगेगा, 23 बचा लेगा, final answer, book my show को बताओ, क्या TCS collect करना होगा, या नहीं करना होगा, अभी तक हम यह वहान के चल रहे थे, वो tax pay करेगा, book my show करेगा, TCS collect करेगा, आकरी सवाल यह है, क्या जब सामने वाला tax pay करने नहीं कर रहा, TCS लगेगा नहीं, तो TCS ना लगने वाल payment की तरह behave कर रहा, TCS नहीं लगेगा, जब वो payment handle नहीं कर रहा, आखरी case जब TCS नहीं लगेगा, जब supplier खुदी कौन है, तो उस case में as a TCS, as a ECO, मैं तुम्हारा TCS नहीं collect करेगा, ठीक है, अच्छा यह सारी कहानी जो भी मैंने बोली, यह किसकी बात करी, जो ECO की तरू क्य दे रहे हैं, service दे रहे हैं, जो ECO की तरू service दे रहे हैं, सवाल यह है, जो ECO की तरू goods दे रहे हैं, उनका क्या होगा, जो Amazon पे listed है, जो flip card पे listed है, वो goods दे रहे हैं, उनके ऊपर क्या लगेगी, mandatory registration, 24 में उनको क्या लेनी पड़ेगी, mandatory registration, तो अभी तक हमारा provision यह था, service के case में ऐसा हो सकते हैं, तुम ECO की तरू supply करो, बट unregistered हो, goods के case में आपको क्या लेनी पड़ेगी, mandatory registration, यह मेरा चार्ट था, जो मैं नवेंबर 23 वाले बच्चों को बना के देता था, कि service वाले register हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, मगर goods वाले हमेशा ECO की तरू supply कर रहे हैं, mandatory लेनी पड़ेगी, यहां भी amendment करते हैं, यहां भी amendment आगी है, मगर वो amendment आज पढ़ाने का time नहीं है, तो इस chart को मैं अभी आदा अधूरा छोड़के जा रहा हूँ, service वाला part तो बढ़ा दिया हैं, अभी इसको आदा अधूरा पढ़ा के जा रहा हूँ, आज की class, let me tell you, हम और 24 के साथ 23 भी आ जाता है, बीच में मुठाने, तो this is one of the most complicated topics, I would want you, जितना आज हमने पढ़ा, please revise करके आना, आज वाली चीज को कल फिर से मुझे repeat ना करना पड़े, मैं बड़ा slow चला हूँ आज, क्योंकि complicated topic है, आज जितना पढ़ा है, कल 10 मिन में revise करा देना, आज कल, please revise कर गया आना, इसको हम कदम कर देंगे, ठीक है, जी, चलिए, जिए, आज जी, good morning everyone, good morning everyone, good morning sir, करें स्ट, कल की class में हमने एक कापी ही अच्छा topic किया था, इसका नाम था, ECO, अच्छा इसलिए गहा हूँ तो उसके इंदर काफी सारी section एक साथ चलते हैं, कल की क्लास में मैंने अलग-अलग केसिस इतने सारे पढ़ाया थे कि ऐसा लग लग ला था कि बहुत सारे केसिस हो गए आज हमारा काम क्या रहेगा अगले एक घंटे के अंदर नब सारी कीजों को क्या करना है समराइज करने अगर आप केसिस बना के सोचोगे तो आप ऐसा लगेगा या बहुत सारे केसिद हैं यह याद कैसे होगे समझ लिया तो अपने आप आज हम सारी पड़ेंगे तो सारी अपनी आप होती जाएंगी तो पहले तो क्या करते हैं इक पर जल्दी से रिवाइस करके चार्ट्स बना लेते हैं फिर इलस्टेशन पड़ेंगे ठीक है जी सबसे बहले बताइए हमारा एसी को की फुलबं क्या ह इस यहींगि प्लाटफॉर्म को अंदब क्या हो गया वेबसाइट भी हो सकती है वो बाइलाब भी हो सकती है मैंने और और एलेक्रोनिक मीन्स इंक्लूडिंग डिजिटल गुड्स एंड सर्विसेस तो फिजिकल गुड्स जाएं और हम उसको ओडर या पेमेंट ऑल्लाइन करें वो भी कॉमर्स है और डिजिटल गुड्स का एक्जांपल मैंने क्या लिए था नेट्लिक्स हो गया हमारा या कोई भी हम जाबे डेटा खरिदते हैं कहीं से सोफ्टवेर खरिदते हैं वो भी क्या आजाएगा e-commerce के अंदर फिर हमने डिस्कॉस किया था एक सेक्षन जिसका नाम क्या है नाइन सब्सेक्षन पाइव नाइन पाइव कहते हैं तो नाइन फाइव लगाने से पहले दो कंडिशन से किस के केस में लगेगा सवस्सिस के केस में और कौनसी सर्विसस नोटीफाइड सर लिशकिती नोटल सर्वेश सर्विस जब ने पढ़नी है दूसरी चीज वो सर्विसस कोई भी सप्लायर दे रहा है किसके थूट ऊके तूट इसका मतलब यहां पर हमारा मार्केट प्लेस के उल्टा मॉडल कौन सा होता है जब कोई इंसान खुद अपनी वेबसाइट से एप से सर्विसेज या गुर्स देता है उस केस के अंदर प्लीज टेक केर 95 नहीं लगेगा 95 लगाने के लिए कौन सा मॉडल ज़रूरी है मार्केट प्लेस फिर 95 के अंदर हमारी चार नोटिफाइड सर्विसेज थी एक एक करके याद कर रहा हूँ वन को दो पार्ट में इवाइड कर रखा था फोन को सी थी ट्रांस्पोटेशन ऑफ पैसेंजर सर्विस सारी हमने यहापर इंक्लूड कर ली थी रेडियो टैक्सी मोटर कैब मोटर साइकिल मैक्सी कैब सब कवर कर लिया था मगर amendment के हिसाब से एक यहां पर cover नहीं होगा क्या omnibus omnibus होते हैं कोई भी vehicle जिसके अंदर 6 से जाधा passenger हो मगर maxi क्या वैसा होता है जिसमें 6 से जाधा 18 से कम हो तो हमने अलग से provision बनाया 1B के अंदर किसका transportation of passengers करोगे through a omnibus which is not a maxi क्या दोनों में फरक क्या है यहां पर हमने का कोई भी supplier अगर ECO के थरूँ ए ट्रांस्पोटेशन सर्विस दे ECO मतलब Olao या Uber का example लिया था तो उस case में Ola या Uber को क्या मन लिया जाएगा deemed supplier और GST पे करने के लिए को लाइबल हो जाएगा अगर GST ECO पे करेगा तो invoice भी कोन इशू करेगा ECO ही इशू करेगा मगर CBIC का एक बहुत ही अजीब सा circular है जो कहता है although ECO लाइबल होगा tax pay करने के लिए मगर यह जो supply हुई है यह किसकी aggregate turnover में जुड़ेगा यह driver की aggregate turnover में जुड़ेगा यानि tax pay करने के लिए तो Ola Uber को supplier मान लिया जाएगा मगर aggregate turnover के परपस के लिए अभी भी किसकी हाँ में जुड़ेगा ड्राइबर की फिर हमने डिसक्रस किया था जो ECO 95 में लाइबल होता है उसे registration के लिए क्या लेनी उसे registration क्या हो जाती है mandatory registration और याद करके बताएए 95 के अंदर जो registration होती है वो कोई separate GSTN नंबर आता है या सेम GSTN आता है यानि ओला उबर अपनी intermediary service पे forward charge में टाक्स पे करने के लिए जो GSTN यूज करते हैं उसी GSTN से 95 पे करेंगे 95 के लिए कोई अलग GSTN नंबर नहीं होता है फिर omnibus kinder amendment क्या IES को अलग क्यों कर दिया गया है यहाँ पर हमने exception डाल दी अगर हमारा supplier company है तो वहाँ पर 95 नहीं लगेगा 95 नहीं लगेगा मतलब one liable हो जाएगा वो actual supplier अगर हमारा जो supplier है एनी person other than company है तो वहाँ क्या लग जाएगा 95 और 95 लगती को लगेगा इस यो लगता है जैसे company अगर Omnibus की service दे रही है तो वहाँ पर 95 नहीं लगता है तो उस case में ECो की क्या responsibility होती है हमने एक और section पढ़ा था 52 बड़ 52 में जाने से पहले दो चीज़े और चेक कर लेना पहली चीज़ तो 95 नहीं लगा बहुत अच्छी बात है 95 लगेगा तो 52 लगी नहीं सकता है तो वह 52 के अंदर TCS नहीं काते है वहाँ दो सप्लाई हो जाएंगी मेरे से ECो को ECो से customer को और दूसी चीज़ हमने चेक करी थी ECS से पहले चेक कर लो क्या वो payment handle करता है या नहीं अगर customer directly मुझे payment कर रहा है उस particular case के अंदर TCS collect करने के लाइबल नहीं अच्छा जब TCS के लाइबल होता है 52 के अंदर होता है 52 में जाने करके दे रहा है चारों condition satisfy हो जाएंगी तो ECो को क्या collect करना है TCS collect करते ही ECो के उपर क्या कौन सी registration आ जाएगी mandatory बट प्लीज टेक केर यह जो GSTN लेगा ECो TCS के purpose के लिए यह सेम GSTN होगा या अलग होगा अलग होगा ECो अपनी intermediary service के लिए registered है या unregister है में टर नहीं करता हूँ TCS collect करने के लिए उसको मेशा क्या लेनी पड़ेगी mandatory registration और यह जो registration है यह दूसरी वाली से क्या होगी अलग अलग होता था और 10 यहां पर भी एक तरह से 10 ना बना कर हमने क्या कर दिया separate GSTN दे दिया किसके लिए TCS के लिए तो मुझे बताओ Amazon और Flipkart है जो उनके पास दो अलग अलग करा के GSTN होंगे हर स्टेट के अंदर हर स्टेट में जा पर वो काम करते हैं दो अलग अलग करते हैं एक होगा उनका नॉर्मल GSTN जिससे वो अपनी इंटरमेडियरी सर्विस पर टाक्स पर करते हैं और एक होगा TCS वाला GSTN जिससे वो और लोग क्या करते हैं TCS कलेक्ट ठीक है फिर हमारी सेकंड सर्विस कौन सी थी सेकंड सर्विस थी अकॉमोडेशन इन पर्टिकुलर होटेल जैसे भी थे गेस्ट हाउज इन एक्सेक्टर यहां पर भी 95 लगाने से पहले एक एक्सेप्शन थी क्या एक्सेप्शन थी अगर वो होटेल लाइबल पर रेजिस्ट्रेशन है तो उस पर्टिकुलर केस के अंदर 95 एप्लिकेबल नहीं होगा मगर अगर वो होटेल रेजिस्टर भी नहीं है और लाइबल पर रेजिस्ट्रेशन भी नहीं है तो क्या लग ज लग जाएगा, ECO will be liable to pay tax, invoice भी कौन इशू करेगा, ECO करेगा, बढ़ वो होटेल की turnover किस के हाथ में जुडएगी, होटेल के हाथ में, वो ECO के हाथ में नहीं, ठीक है, ECO को क्या लेनी पड़ेगी, mandatory registration, बढ़ जो mandatory registration उसने लेनी है, वो अलग से GSTN, नहीं होगा, फिर अगली चीज, अगर होटेल अलड़ी registered है, मैंने एक्जामपल लिया था, रेडिसन होटेल को बुक कराए है, होटेल अलड़ी चीजिस्टे में registered है, येस, तो अब पर्टिकुलर केस में बताओ, क्या ECO liable होगा या नहीं होगा, नहीं, 95 नहीं लग रही, तो ECO liable नहीं होगा, ECO liable नहीं होगा, तो टैक्स कुन पे करेगा, होटेल पे करेगा, होटेल टैक्स पे करेगा, कस्टमर से चार्ज करेगा, ठीक है, ECO की responsibility या पर क्या आजएगी, ECO, TCS लगाने से बएले दो चीज़े और चक करेगा, उसके अंदर physical movement को track किया, जा सकता है, तो ये services के अंदर agent वाला point irrelevant हो जाता है, क्योंकि हम ECO को agent बनाई किस के case में सकते हैं, तो agent वाला point तो irrelevant होगा, दूसरी चीज़ा मैं चेक करनी है, ECO क्या payment handle कर रहा है या नहीं, payment handle कर रहा है, तो ECO को क्या करना है, TCS collect करना है under section 52, और इस TCS को collect करने के लिए उसको same GSTN लेनी है या अलग GSTN, अलग GSTN section 24 में अलग GSTN लेना पड़ेगा, उसे mandatory registration, अचा कल मैंने case लिया था, आज कल बहुत सारी apps आगी है, booking.com, make my trip, जहां पर वो कहते है, pay at the hotel, अगर मैंने pay at the hotel वाला option ले लिया, तो क्या हो जाएगा, क्या मेरा ECO, payment को handle कर रहा है या नहीं, payment को handle, नहीं कर रहा, जैसी payment को handle नहीं कर रहा, क्या 52 लगेगा या नहीं लगेगा, नहीं, 52 नहीं लगेगा, TCS कलेक्ट करने की जुरत, नेरे वली चीज चलिए, थर्ड पॉंट याद कराईए, थर्ड पॉंट हमारा कौन सा था, housekeeping service, housekeeping service बहुत ही wide word है, जिसके अंदर हर तरह का repair, हर तरह का maintenance, सब कुछ आ जाता है, दो चीजे तो उन्होंने लिखकर ही बता दी थी, एक थी plumbing, और दुसी चीज क्या थी, car painter वाली service, यह तो लिखकर बता दी, बट housekeeping में इसके अलावा भी आएगी, अच्या यहाँ पर भी दो system थे, अगर आप registered या liable for registration हो, और दूसरा case था, अगर आप GST में registered नहीं हो, तो 95 लगेगा, 95 लगेगा, इसका मतलब liable कौन हो जाएगा, ECO, example यह था, हमने urban clap, urban clap हो जाएगा, tax pay करने के लिए liable, invoice भी कौन काटेगा, urban clap, मगर वो किसकी एगरीगेटर नोरों जुड़ेगा, urban clap की नहीं, जो हमारे घर पे काम करने आया है, तो supply आया है, housekeeping वाल है, वो registered है, जैसे मैंने का था, housekeeping की बहुत बड़ी company है, जिसका नाम क्या है, G4S, वो अगला सवाल आया, ECO के सामने, क्या 52 लगाना है, यानि, 95 से बाहर हुए 52 लगाने के लिए दो चीज़े और चट कर लेना, सबसे पहली चीच, agent, service के case में agent वाला concept नहीं लग सकता, agent का concept होता ही, किसमें है, votes वाले case में, और दूसरी चीज, हमारा क्या हो जाएगा, क्या payment हैंडल कर रहा है, यानि, अगर payment भी हैंडल कर रहा है, क्या हो जाएगा, 52 में TCS, 52 में जैसे TCS आएगा, ECO को अलग से GS10 लेना पढ़ेगा, ठीक है आपना हमारा, और आखरी point हमने पहया पढ़ा था, आखरी point वड़ा सा अलग था सब के मुकाबले, यह वो क्या था, restaurant service, restaurant service के अंदर प्लीज टेक केर, food by way of service या food as a part of service, cooked food आ जाएगा हमारा, अचा, restaurant में बैठ के खाऊ वो भी restaurant होता है, और take away order हो तो वो भी होता है, जब हम ECO के थुरू बात कर रहे हैं, तो हम dining की बात नहीं कर रहे हैं, हम किसी बात कर रहे है, mainly take away की, किसी restaurant से हमने take away order मंगवाया, तो आ गया, यहाँ पर best example है हमारा, जोमेटो और स्वीगी, अब यहाँ पर restaurant की case में हमने क्या बोला, कोई भी restaurant है, यह दो कומपनी है, यह पर क्या है, नाइन पाइब क्या लगत है, महाल लगत है है, तो अलग GSTN लेने की जुरत, एक GSTN आएगा, ठीका जी, मगर ये CBIC ने क्लैरिफाई किया, ये जो turnover है, ये Zomato Swiggy से खरीद रहे हैं, ये Zomato Swiggy की turnover में जुड़ेगा, या restaurant में जुड़ेगा, ठीका जी, एक exception थी यहाँ पर, अगर वो restaurant किसी hotel की premises में located है, और hotel के अंदर जो room है, वो 7500 पर डे से ज्यादा है, तो ऐसे restaurant से अगर हम Zomato Swiggy से order कराएंगे, तो वहाँ पर 95 नहीं लगेगा, ECO यानि की Zomato Swiggy liable नहीं होंगे, तो tax one पे करेगा, restaurant पे करेगा, restaurant पे tax, अब अगला सवाल, ECO गएगा, मैं क्या करूँ, तो हमने ECO को बोला, क्या तुम agent हो, वो कह रहा है, service के case में agent बन ही, नहीं सकते, agent का concept ही किसके अंदर आता है, वो उसके case में आता है, और दूसरी ECO को बोली कि क्या तुम payment handle कर रहे हो, आम तो और पर Zomato Swiggy payment handle करता है, yes, COD order में भी, please take care, आप से जो payment लेके जाता है, वो रेस्ट वाला नहीं लेके जाता है, Zomato Swiggy लेके जाता, COD order के अंदर, तो यहाँ पर payment handle करता है, yes, Zomato Swiggy को क्या करना पड़ेगा, 52 के अंदर, TCS collect, हो गया सारी linking हमारी, चलिए, यह तो हो गई बात हमारी इसकी, फिर हमने डिसकस किया था, ECO को registration कब-कब लेनी है, ठीका जी, फिर में चार्ट बनवा दे, तो पहले revise करा दो, ECO पहली बागता हो, ECO को ना, सबसे पहले दो पार्स पर डिवाड़े दो, कौन सा, एक वो ECO जो खुद की website से क्या करता है, अपना समान बेशता है, पहले तो यह बताओ, जितनी भी कहानी पढ़ी 95 वाली, और हमने पढ़ी साथ में 52 वाली, क्या वो अपनी website से बेशने वाली ECO पे लगती है, नहीं, example लिया था, AVJ is also an ECO, but AVJ is not a marketplace ECO, इसलिए AVJ पे ना तो 95 लगेग और goods वाला हूं, exclusively goods वाला, तो 10 लाग, 20 लाग या 40 लाग वाली, I hope 40 लाग की वो notification 10 by 2019 याद हो, condition दी न, 10 states हमने भार कर रखी थी, 4 notified goods हमने भार कर रखे थे, वो सारी कहानी determine करो, और अपनी aggregate turnover चेक कर लो, कितनी, 10 लाग, 20 लाग या फिर 40 लाग, तो मेरे पे, I am ECO, but मेरे पे ना तो 95 आ रहा है, ना पे 52 आ रहा है, क्योंकि मैं अपनी खुद की website से बेचता हूं, और example दूसरे क्या हो गए, Mama Art अपनी app से बेचता है, Fatanjali अपनी app से बेचता है, Samsung भी अपनी app से बेचता है, यह सारे लोग क्या हो गए, ECO है, बट खुद की website से बेचने वाले ECO, फिर दूसरे तरह का model कौन सा आपना है, marketplace, marketplace में खास बात ही होती है, वहाँ पर दो पार्टी नहीं होती, तीन पार्टी होती है, कौन कौन थी, supplier, customer और बीच में कौन हो गया, ECO, जो platform प्रोवाइड कर रहा है, जैसी marketplace model आएगा, सबसे पहली चीज़ चेक करो, marketplace model में, आप goods वाले ECO हो या फिर service वाले, goods वाले हो तो 95 पक्का नहीं आएगा, 95 गुट्स पर आए नहीं सकता, amazon और flip card पे, आप जो मर्जी कर लो, amazon flip card पे 95 नहीं आएगा, as long as goods भी लो रहे है, 95 कहां पर आएगा, service, और service भी कौन सी, चार notified service, तो अगर पहले चेक करो, क्या 95 का case लग रह है, section 24 में, mandatory, but please take care, यहाँ पर ECO को अलग GSTL लेने की जुरत, नहीं होती है, फिर अगला case आगया, ECO 95 में लाएबल, नहीं है, कौन सा case हो गया, कौन सा case हो गया, या तो goods वाला case हो गया, या फिर service में, वो चार notified service, नहीं है, example के रूप में, रेडिसन होटेल, अगर हमारा, make my trip service दे, 95 नहीं लगेगा, दूसरा example नहीं लेते है, G4S housekeeping service दे, 95 नहीं लगेगा, ITC बोकारा, जो कि ITC hotel के अंदर लोग गेट है, पर ITC hotel का रूम जो है, वो 7500 परडे से जाद है, क्या ITC बोकारा अगर the matter of swiggy से बेचेगा, तो क्या 95 लगेगा, नहीं लगेगा, Amazon से जित service वाले है, other than the poor notified services यहाँ पर है, यहाँ पर ECO की liability determine करने के लिए, पहले चेक कर लो, क्या ECO agent की तरह behave कर रहा है या, नहीं, प्लीज के केर, agent वाला case service में नहीं आएगा, सिर्फ किसमें आएगा, goods में, और CBIC ने क्या test दिया था, agent को बोलने से पहले, कि agent आप चेक करो, क्या सामने वाले को सिर्फ customer ढूणने के लिए बोल रखा है, या, वो हमारे भीहाव पर अपने नाम में, अपने नाम में, इंवास इसू करेगा, अगर ऐसा है तो वो agent बन जाएगा, जैसी agent बन जाएगा, उस पे 52 का TCS applicable नहीं होगा, 52 का ECS applicable नहीं होगा, मगर section 24 की एक और entry होत agent mandatory liable होता है, subject to the condition, अगर उसका जो supplier है, वो कौन है, taxable और वो taxable supplies में deal जरता है, ठीक है जी, फिर agent नहीं है सर, agent नहीं है, तो आखरी चीच चेक करो, क्या हमारे भीहाव पर payment handle कर रहा है या नहीं, payment handle नहीं कर रहा, तो 52 का TCS नहीं आएगा, 24 में mandatory action लेने की जुरत नहीं है मगर payment handle कर रहा है, तो फिर उसको 52 में TCS collect करना है, और TCS collect करना है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, 24 में क्या लेनी पड़ेगी, mandatory registration, but please take care, यह GSTN क्या होगा, आलाग हो, इसका भी बताता हूँ, registration का procedure कूछ रहे हो ना, registration का procedure भी discuss करता हूँ, यहाँ पर obviously REG01 नहीं जाएगा अब भी बता देता हूँ, ठीक है, यहाँ तक done है, comfortable है, अब मैं आगे आज यहाँ शुरू करता हूँ, फिर यह दोनों चार्ट बनवा दूगा, ठीक है, अभी इस चार्ट के अंदर एक और change करूँगा, ठीक है, अगली चीज़ हम बात कर रहे है, यह तो हमने बात कर registration requirement, ECO की, अगली बात मैं कर रहा हूँ, marketplace model में, कोई ना कोई supplier भी तो है, जो ECO की तुरू सप्लाई करता है, for example, आज मैंने एक restaurant बोला, मैंने Zomato Sigi की पर register कर लिया, तो अब मेरी बात चल रही है, any supplier, कोई supplying goods या services to a customer, बढ़ यह चीज़ किसके दुरू हो रही है, ECO की, य I am supplying goods or services through ECO, दोनों को अलग-अलग divide कर दो, goods वालों की कहानी अलग चलेगी, service वालों की कहानी अलग चलेगी, सबसे पहले section number 24 ने बोला था, 24 ने सबसे बहले क्या बोला, उसने बोला, कोई भी person जो goods supply कर रहा है, ECO की तुरू, या services supply कर रहा है, other than 95, other than 95 वालों को लाइबल नहीं किया, reason बड़ा simple है, 95 वाले suppliers को लाइबल क्यों नहीं किया, क्योंकि 95 के अंदर tax supplier पे करता है, या ECO पे करता है, ECO, 24 की language हमने क्या लिखी, any supplier, who is supplying any goods through ECO, any goods through ECO, या फिर any services other than 95 वाली, उन्हें क्या लेना पड़ेगा, mandatory registration, 95 वाले अगर आप supplier हो, आप पर section 24 लग ही न लग रहा है, 22, red with notification, 10 by 2019, 10 by 2019, service वालों पर लगती नहीं है, तो ले दे के बात यह हुई, aggregate turn over 10 लाग वाली, या फिर 95 वाला supplier हो को दिक्कत है, नहीं, इसका मतलब अगर मैंने कल जो example यह था, रामला लूम है, ड्राइवर हूँ, और Uber पर अपनी गाड़ी रिजिस्टर कर र रखा था और service other than 95 वालों इन्होंने रोना शुरू कर दिया, तो जैसी रोना शुरू करा आपको पता ही है, 24 में mandatory label करती है, सरकार, तो relaxation का लूमें देती है, 23, 23, 23, 23, 23,23, 23,23, 23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23,23 Interstate Supply Services वाला करें, Interstate Supply Handicraft वाला करें, Exclusively Reverse Charge की Supply कर रहे हो, अगर आप CTP हो, Casual Taxable Person, Handicraft वाले, यह सब को कहां नोटिफाई किया था? 23.2, 23.2 में दो नोटिफिकेशन हो रहा है, उस समय नी पढ़ाईटी अपड़ानिये में थे, पहली चीज़ उनों ने बोला, 23.2 में, अगर तुम सर्विस वाले हो, कौन सी सर्विस वालों की बात कर रहे है, अगर तुम सर्विस वाले हो, तुम पे 24 लग रहा है, मगर 23 ने बोला साथ साथ, अगर तुमारी एग्रीगेट टर्न ओवर 10 लाक या 20 लाक से कम है, तुम्हें रेस्टेशन लेने की जुरत नहीं है, तो अगर 24 को 23 के साथ पढ़ो, क्या फिर से वही कहानी आ गई, एग्रीगेट टर्न ओवर 10 लाक या फिर 20 लाक, इन शॉर्ट में ने का था याद रखने के लिए, अगर तुम्हें एक सर्विस प्रोवाइडर हो, तो आप 95 वाले हो, या 95 वाले नहीं हो, मेंडेटरी रेस्टेशन आप पर, खेल सर्फ सेक्षन का है, 95 वालों पर 24 लगता ही नहीं है, उसी दा कहां चले जाते हैं, 22 में, और अधर अधर 95 वाले जो है, सेक्षन के पॉइंट वाले से याद रखना चाहते है, 24 उनने लाइबल करता है, बट उनने बचा को लेता है, 23, तो नेट बेसिस पे वो भी कहां पर पहुंच जाते हैं, 22 के लेवल पर पहुंच जाते हैं, यानि उनको भी 10 लाग और 20 लाग के एगरी के टान ओवर, तो कल मैंने एग्जामपल लिया था, मैंने एक नया सिनमा हॉल खुला है, लक्ष्मी नगर सिनमांस, इस प्रविस प्रविडर हो गया, येस, अचा मुवी वाली जो सर्विस है, 95 में लोटिपाइड है, नहीं, तो मैं कहां पर आ गया, सिनमांस की एग्रीगे टर्न ओवर 10 लाग है, अभी 20 लाग लगा नहीं होती, उसे सर्विस वाले बच गये नहीं बनके, अगर आप दिना से सर्विस वाले हर जगा बच जाते है, इंटरसेट सप्लाई की जब बात हुई थी, तो इंटरसेट सप्लाई में भी सर्विस हाले आप कोई भी गुड्स में डील कर रहे हो, अगर ECO की तुरू बेच रहे हो, आपको क्या लेनी पड़ेगी, mandatory registration, यह हमारा चार्ट हतम हो जाता है, मगर इस साल से एक और amendment आ गई है, जो मैंने कल नहीं पढ़ाई थी, अब वो amendment पढ़ते हैं, फिर इस चार्ट को भी पूरा करनेंगे, आए जरा बुक के अंदर, come to page number, page number 4.18, registration वाले chapter में आईए, registration वाले point को tick करना चाहते हैं, पहले, 4.18 पर आईए, प्लीज, कर हमने बात करी थी, ECO की registration की, आज बात करने है, person making the supply through ECO, पढ़िये जरा, section 24 provides that, there should be mandatory registration for persons supplying goods or services other than the supplies mentioned in 9.5, so 24 ने क्या बोला, सारे goods वाले, और वो service वाले, जो 9.5 में नहीं हैं, उनको, अगर वो ECO की तुरू supply करेंगे, तो उनको क्या लेनी पड़ेगी, mandatory registration, और यहां पर कौन से ECO की बात करने है, ऐसे ECO जिसको TCS collect करने है, आप से फिर से पुछना चाहूंग होगा, ऐसा कौन सा ECO होता है, जिसे TCS collect करना है, पहली बात तो marketplace वाला होना चाहिए, obvious सी बात है, दूसरी चीज़, 95 वाला नहीं होना चाहिए, वो भी obvious सी बात है, तिसरी चीज़, वो agent की तरह behave नहीं कर रहा है, और आक्री चीज, वो हमारे विहाब पर payment है, अगर आप अ वो उसका number आपके पास आजाता है, आपका number उसके पास आजाता है, जस्टायल कहता है, आगे मेरी responsibility नहीं है, आपने अपडेश करना है, तो just dial isn't ECO, ना न तो 95 में लाइबल है, ना ही 52 में लाइबल है, तो अगर मैं just dial पे list करता हूँ, यह वाली entry मेरे पे, नहीं, क्योंकि और notification बारा मैद हो, जाब 17 जो बार बार पढ़ते हैं, वो क्या है, वो services की exemption है, there is a difference, एक होता है, goods और service को exempt करना, section 11 में, अगला chapter वही पढ़ना शुरू करना है, आज में break के बाद, और दूसरी चीज में क्या कह रहा हूँ, हमें क्या करना है, registration से बाहर, registration से बाहर कोन होता है, person, जबकी exempt क्या होता है, goods या फिर, service, ठीक है जी, तो यह 23 की बात करने है, पढ़िये ज़रा, any person making supply of services, और कौन सी services, other than 95 को लिखा, क्योंकि 95 वालों को तो 24 में cover ही नहीं किया था, तो हम अब्विस सी बात है, relaxation, benefit किसको देंगे, other than 95 वालों को, through an ECO which is required to collect TCS under 52, having aggregate turnover to be computed on all India basis, not exceeding 20 lakh and 10 lakh in case of 4 states, आप बताना कौन सी states थी, MMNT, Vanipur, Mizoram, Nagaland, महा पर 10 lakh हो गया, अच्छा, यहां पर 40 lakh की limit लिमट लिखनी जरूरी की, 40 lakh नहीं पड़ेगी, नहीं, 40 lakh या लिखनी जुरत नहीं है, क्योंकि notification 10 by 2019, 40 lakh की limit देती है, वो service provider पे applicable, तो यहां पर इनने कोई गल और 23 से तड़कती बढ़कती बिल्कुल नई amendment ठीका जी और आपको बताने की जुरत नहीं है, इसके आगे important लिखो, साथ में लिखो very important, मेरे पूरे-पूरे chances है, मेरा मानना है, यह May 24 या November 24 के अंदर आएगी, ही आएगी, क्योंकि छोटी amendment नहीं है, बहुत अच्छी amendment है, और इसी के correspondingly एक amendment और आई है, composition scheme वाले chapter में, कुछ आज से 3-4 classes बाद composition वाले chapter जब पढ़ेंगे न, तो उस समय वहाँ पर इस amendment से linking वहाँ पर भी करा हुआ, ठीक है, तभी मैं क्या हूँ, very important amendment, पढ़े जार, amendment क्या ही है, who is exemption from registration, any person who is supplying goods, please take care, क्या हमने, interstate supply में जैसे handicraft goods को relaxation दीती, क्या यहाँ पर किसी goods का जिकर किया है, या कोई भी goods आएंगे, कोई भी goods, यहाँ पर लिख लिख लिजे, any goods, यह मुझे इसले लगवाना पढ़ रहा है, क्योंकि interstate supply के case में, जो relaxation है goods में, वो सब के लिए नहीं है, सिर्क के लिए है, handicraft goods, फिर, through an ECO who is required to collect T ECS 152, having an aggregate turnover to be computed in all India bases, अब देखों, इन्होंने न, 10, 20, 40 लाग का जिकर नहीं किया, यहाँ ने बोला, not exceeding the applicable threshold limit under 20, यहाँ पर automatically 10 लाग है, तो MMNT है, तो 10 लाग, अदरवाइस 20 लाग, अदरवाइस 40, मुझे इस लेंगज में अभी थोड़ी से घड़बल नगरी है, यह मेरा personal opinion है, आपको यह यादर रफना, मेरा opinion यह है कि 40 लाग की जो limit आती है, वो काहां से आती है, यह मेरा personal opinion है, इन से ड्राफ्टिंग गलत हुई है, बट जस्ट विकोज इन से ड्राफ्टिंग गलत हुई है, मैं यह नहीं कहूंगा आपको कि एक्जाम में 40 लाग मत मान के चलो, मैं यहाँ पर applicable threshold limit बान के चलोंगा, 10 लाग या फिर 20 लाग या फिर 40 लाग, although I am just telling you, you and me are a tax student, so ultimately we should know that lawmakers जो drafting करी है, उनने क्या करी है, गलत करी है, उनको 22 का reference नहीं देना चाहिए, एक और जगा भी drafting गलत करी है, उनको जस्ट बताऊं मैं आपको, हमने अपना यह जो, कल ECO 95 वाले case पढ़ रहे थे, 95 वाले case में, hotel वाला और housekeeping वाला, आज आपने मुझे revise कराया, exception कब आती है, जब वो hotel, जो OYO के तुरू, या make my truck के तुरू सा apply दे रहा है, वो liable for registration है, यहाँ भी गधो ने बता क्या किया है, लाइबल for registration अंडर, इसको कोई bare reading करके बोले, तो कई अगर होटेल 24 में लाइबल हुआ है, अगर होटेल की 24 की किसी entry में लाइबल हुआ है, तो क्या उसे exception दोगे, नहीं, अगें, यहाँ भी मेरे साफ से सिर्फ क्या है, drafting error है, इनोंने बाइस लिख दिया है, इनोंने ध्य कि वज़ा से, I would not say कि आप अपनी interpretation बदल दो, यह drafting error है, यह होते रहते हैं, जब इनको realize होती है, 2-3-3 साल बाद ही क्या करते रहते हैं, और mostly amendment कहीं बार कैसी होती है, रेट्रो से, ठीक है, तो मैंने drafting error just highlight करा दिया आपको, चलिए, आगे बढ़ते हैं, यह हमने exemption लाइं, न service वालों में तो इन्होंने कोई condition नहीं दी, यहां तक दे देते तो बहुत बढ़िया हो जाता, मगर goods वालों को भार करने के लिए condition लगा दी, और condition आप पढ़ोगे, तो आप कहोगे, सर क्या benefit दिया, तो उमने इस तक benefit नहीं देते, उपा तक पढ़के लग रहा है, औरे तो हम ऊपर वाली condition को, ऊपर वाली relaxation को subject to certain conditions दे रहे हैं, पहली चीज़, वो person कोई भी interstate supply नहीं करेगा, ओव्यसी बात है, क्योंकि interstate supply करेगा तो 24 की दूसरी entry में आ जाएगा, तो हमने बोला, interstate supply मत करना, मैंने का, okay, interstate नहीं करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, such person shall not make supply of goods through ECO in more than one state or union, मुझे एक बात बता हो, अगर आप अपने आपको Amazon पर register करते हो, मैं कहलो, तुम अपना online business start करते हो, क्या तुम ये limitation रखते हो, कि मेरे पास हर्याना से order आएगा, तो ही मैं बेचूँगा, या order कहीं से भी आजकता है, कहीं से जिस दिन मैं online business शुरू किया था 2017-2018 के अंदर हमने अपना online business शुरू किया था, COVID से काफी 2-3 साल पहले हम online business शुरू कर चुके थे, उस दिन मैं mentally prepared हो गया था, कि भाई, अब मेरा customer, अब मेरा student कहीं से भी आ सकता है, तो उस दिन से मैंने अपने example थोड़े change कर दिये थे, मैंने ऐसे example, पहले बड़े hyper local example लेत इसलिए मुझे बताओ, आज आप एक shopkeeper हो, Amazon पर रेजिस्टर कर रहे हो, आप Amazon पर रेजिस्टरी क्यों कर रहे हो, क्योंकि आप ये सोच रहे हो, कि मेरी दुकान से तो सर्फ local sale होती है, आस-पास के गली महलने वाले लोग आ जाते है, या मैं famous हूँ तो मेरे शेहर के लोग होगा जाते हैं, मुझे ना पूरे इंडिया में फैलने हैं, और पूरे इंडिया में फैलने के लिए Amazon पर जाता हूँ, तो हम जाते ही Amazon पर पे इस लें, इन्होंने relaxation किसको दिया बताओ, एक ऐसा supplier जो Amazon प्लिपकार्ड पर रेजिस्टरी करेगा goods को, बट क्या करेगा, not more than one stator, यानि अगर मैं ऐसा दुकानदार हूँ, मैं दिल्ली में ही, मैं पीतमपूरा के customers को catering कर पा रहा, मैं South दिल्ली वाले customers को catering कर पा रहा, क्योंकि मैं East Delhi में बैठा हूँ, तो मैंने का दिल्ली में ही supply करूँगा, और Amazon को बोल दिया, सिर्फ दिल्ली वाले customer लाते हैं, औ और customer, और ऐसे बहुत सारे supplier हैं, अगर आप इच्छी देखो, आप mobile phone order करोगा Amazon से, जैसी address change करते हो ना seller बजल जाता है, कभी notice करी है यह वाली चीज, आप अपना address जालो NOIDA का, seller NOIDA के आसपस का दिखाएंगे, आप अपना address जालो कही हो और का seller बजल जाता है, तो Amazon बड़ के लिए आई है, जो Amazon flip card पे registered है, ECO पे registered है, goods में deal कर रहे हैं, मगर वो goods supply सिर्फ कहां करेंगे, not more than once, जिस state के अंदर registered है, महीं पर करेंगे, और third point देखो, क्या बोलता है, और third तो ज्यादा important है, third तो बड़ा simple है, search person should be required to have a pen, pen क्यों लेना है सर, क्योंकि pen हमने इसलिए ल बाहर कर रहे हैं, मैंने का ऐसे इंसान, जो ECO के दूरू supply कर रहे हैं, बट उनको मैं 40 लाग, 20 लाग से कम होने की वज़ा से बाहर कर रहा हूं, उनको एक नंबर और दिलवा देते हैं, इस नंबर का नाम क्या रखा, enrollment number, अगर मैं अपको थोड़ा सा याद दिला हूँ, आ उनको हमें refund देना है, तो हमने उनको बोला तो तुम GSTN मतलो, तुम्हारे लेकर अलग number निकाल देते हैं, इसका नाम क्या था, UIN, ऐसी ना, जो लोग goods में deal कर रहे हैं, और ECO के दूरू deal कर रहे हैं, उनको हमने बोला, तुम्हें registration से बाहर कर देते हैं, subject to the condition कि तुम एक स तुम्हारा PAN क्या है, तुम्हारा address क्या है, और कौन सी वो state या unit territory है, जहां पर आप supply करने के लिए तयार हो, तो मैं जाओंगा, अपना PAN बताऊंगा, अपना address बताऊंगा कि मैं लक्ष्मिनगर में हूँ, और मैं सिर्फ और सिर्फ दिल्ली के अंदर ही बेचना चाता इस यो के थूरू, and based on that common portal मुझे क्या दे देगा, enrollment number, please take care, enrollment number GSTN नहीं है, taxable person के definition के होती है, one who is registered or libelization, registration का मतलब क्या होता है, UAN, नहीं, registration का मतलब क्या होता है, GSTN, मेरा simple सवाल है, क्या ये मुझे register कर रहे है, taxable person बना रहे है, नहीं, ये मुझे सिर्क्या दे रहे है, enrollment enrollment number, ताकि मेरे पर नजर रख सके, ताकि मुझे को track कर सके, enrollment number दे देंगे, और उन्होंने बोला, such person shall not be granted more than one enrollment number in a state of union, यानि मुझे बताओ, लक्ष्मिनगर में, अगर मेरी दिल्ली में दो ब्रांच चीज है, एक ब्रांच लक्ष्मिनगर में, और दुसरी का है, CP में, क्या उनका अलग-अलग GSTN हो सकता है, येस, मगर ऐसे person को हम डील नहीं करवारे, हमने का, ऐसा person ही यहां benefit ले सकता है, जिसकी एक state में एक ब्रांच हो, in short, वो एक ही enrollment number लेगा, और आखरी चीज, no supply shall be made by that person through ECO, unless such person have been granted enrollment number on the common portal, जब तक enrollment number नहीं मिलेगा, ECO की तरुछ supply मत करना, and where such person are subsequently granted registration, कभी ना कभी तो 40 लाग क्रोस करोगे, कभी ना कभी तो 20 लाग क्रोस करोगे, जब 40 या 20 लाग क्रोस करोगे, और registration लोगे, उस दिन से तुमारा, under 25 मतले, procedure तो 25 में है न, liable 24, 22 में होती हो, 25 का reference क्यो है, प्रोसीजर 25 है, वो कह रहा है, कल को जब registration लोगे, तो आ पहली बार में पढ़ो तो ऐसा लगता है, सारे गुड्स जो वाले, जो इसी ओ की तुरू सप्लाई करते हैं, सब को माफ कर दिया, सब को registration से बाहर कर दिया, अगर उनकी अग्री के टर्न ओवर, 10 लाग, 20 लाग, 40 लाग से कम है, बट नीचे की condition पढ़ो तो ऐसा लगता है, यह किसके लिए आया, बहुत ही limited set तोफ लोगों, limited set में कोन आगे, पहली बात वो लोग आए, जो क्या कर रहे हैं, सिर्फ एक state या unit territory में supply कर रहे हैं, interstate supply उनको करना बिल्कुल भी allowed नहीं है, छीका जी, फिर अगली बात उनको भी enroll कराना पड़ेगा, register ने कराना अगर तुम enroll कराओगे, enroll कराने के लिए क्या करना पड़ेगा, common portal पे जाना पड़ेगा, common portal पे जाकर, अपना pen देना पड़ेगा, अपना address बताना पड़ेगा, अपनी state बतानी पड़ेगी, जहां पे तुम supply कर रहे हो, enrollment number आएगा, उस enrollment number के basis पे तुम supply करोगे, तुमें ए register हो जाओगे, तुमारा enrollment number खतम हो जाएगा, और तुमारा चानल जाएगा तुम्हें, तुम्हें, तुम्हें एक बात समझो, अगर आपके जानकारी में कोई ऐसा दुकानदार है, जो Amazon या Flipkart पे goods बेचता है, कल तक उसे GS10 लेना mandatory था, आज से उसका GS10 mandatory नहीं है, दस करोगे, कुछ भी नहीं करना है, या भी भी कुछ करना है, क्या करना है, enrollment number लेना है, common, but enrollment number वाला परसन, taxable person, are we clear यहापन, अचा एक चीज़ यहापन और देखना, A और B पॉइंट को एक बार पड़ो, A पॉइंट का कहता है, हमें interstate supply करनी allowed, नहीं है, B पॉइंट हमारा क्या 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 है, हम एक ही state में deal करेंगे, तो यहापर एक डाउट आता है, अगर एक पॉइंट हो, A पॉइंट कहता है, intrastate supply करो, अगर सिर्फ एक पॉइंट होता है, तो पता क्या करता, मैं अगर मेरे 15 स्टेट के अंदर customer है, मैं 15 ब्रांचिस बना लेता, 15 ब्रांचिस होती, 15 ब्रांचिस का एक ही person है, अलग-अलग person है, अलग-अलग, इतना से बाहर करा दो, हमें enrollment number दे लो, but उन्होंने point number B में क्या बोला है, such person shall not make supply through an ECO in more than one state or unity, and अगली चीज़ उने क्या बोला, such person shall not be granted more than one enrollment number, basically, इस से ये पता लगता है, कि अगर एक person की अलग-अलग state में ब्रांचिस है, क्या वो इस exception का फायदा ले पाएगा, नहीं लेता, क क्यों, I agree, I agree that interstate supply नहीं कर रहा, but सारे मिलके अपनी-अपनी state में intra करने बैठ गए, तो अपनी-अपनी state के अंदर भी तो फायदा मिल जाएगा, नहीं मिल जाएगा, yes, यानि ये फायदा सर्फ उसको दिया जा रहा है, जिसकी पहली बात तो एक ही ब्रांच है, उसको एक ह enrollment number देना है, और वो इनसान भी अपनी ब्रांच वाली state के अंदर ही supply कर रहा है, वो interstate supply, ले रहे हैं, आप बता ही जाट होगा, चलिए, अभी आपर एक बार एक चीज़ लिख लीजिए, here, here, benefit is, benefit is given to suppliers of, supplier of goods, benefit is given to supplier of goods, who have single branch and only make interstate supplies, तो बड़ा ही localized, बड़ा ही limited benefit मेरे इसाब से दिया है उन्होंने, क्योंकि सरकार का मन बिलकुल नहीं था, goods वालों को relaxation देने का, बड़ काफी समय से यह मांग उठ रही थी, जैसे service वालों को relaxation दिये इस योगे, goods वालों को भी देना चाहिए, तो सरकार ने benefit दे भी दिया इस पर, बड़ कहने के लिए दिया, क्योंकि यह सिर्फ उन लोगों की बात चल रही है, जो एक ही branch लेकर बैठे हैं, एक ही state के अंदर हैं, और सिर्फ उसी state के customers को ही Amazon फिल्पकार्ट के सप्लाई करते हैं, उनकी एक रीगेट टानोवर्दा स्ल supplier goods या services दे रहा है किसको customer को, यह supplier है, ठीक है, अभी तक मैं आपको बोलता था, पहले तो check करो, marketplace है या नहीं है, तीन party जैसे आ जाएंगी, वो कौन सा model बन गया, marketplace, पहले मैं कहता हूँ, 95 चेक करो, 95 नहीं लग रहा, 95 नहीं लग रहा, तो 52 में जाना है, 52 में जाने से, के लिए दो चीज़े और चेक करनी होती है, बताओ कौन को सी, ECO हमारा agent की तरह behave तो नहीं कर रहा, agent की तरह behave कैसे कर सकता है, goods के case में, अगर उसको invoice issue करने की power दे रखी है, और ECO हमारा payment है या नहीं, यह दो चीज़े चेक करोगे, ठीक है जीज, दोनों चीज़े satisfied है, ECO मेरा registered होगा या unregistered भी हो सकता है, अभी जो मैंने बताया, क्या unregistered हो सकता है, yes, कब हो सकता है, service वाला है तो हो सकता है, अगर aggregate turnover 10 लाग या 20 लाग से कम है, और as per the amendment जो भी हमने पढ़ी 1st October को, क्या goods वाला भी unregistered हो सकता है, yes, last attempt तक मैं बच्चों को बोलता था, goods वाला कभ enrollment number लेगा, unregistered रहेगा, और service वालों को तो enrollment number लेने की जुरत नहीं है, वो तो हमेशे क्या रहेंगे, unregistered अगर उनकी aggregate turnover 10 लाग 20 लाग से कम है, अब मेरा सवाल यह है, अगर यह supplier खुद unregistered है, इसने GST पे किया होगा या नहीं किया होगा, GST is paid only by a taxable person, taxable person means a person who is registered or liable for registration, उसे GST पे नहीं किया होगा, 52 की सारी condition satisfy हो रही है, 52 की condition satisfy करने के लिए marketplace model है, yes, 95 नहीं लग रहा, agent नहीं है, और payment को handle करते हैं, बट अब मुझे बताओ, TCS का chapter आज हमें शुरू करना है, मतलब मैंने आपको काफी सारी चीज़े बता दी है, read करना है, क्या TCS के chapter में ऐसा इनसान, ऐसा supplier, जो खुद GST में unregistered है, क्या ECO को ऐसे इनसान का TCS collect करना होगा या नहीं करना होगा, तो TCS में पांच भी exception में आज बता दी आपको, चार तो मैंने बताई थी, TCS में जाने से पहले, जो बार-बार revise कराना हो, पांच भी चीज़ी है, TCS collect करने से पहले चे गुर्स वालों के लिए exception आई, अब गुर्स वाला भी unregistered हो सकता है, सर्विस वाला भी unregistered हो सकता है, अगर यह unregistered है, तो प्लीज टेक केर, TCS collect करने की जुरद, लेरे वाली बात हमारी, तो अभी तक की जितनी कहानी है, पहले चार्ट बना ले उसका एक, फिर मैं जवाब दे दिया, तो इसका वंदर यह सारी चीज़ें हमारी दिवाग में फिट होगी, मैं आपको बता रहूं, जब हम शुरुवात करी थी GST की, ECO का टॉपिक बड़ा ही असान था, धीरे देरे सरकार ने provision amendment करते गई, amendment करते गई तो problems आती गई, further amendment करते गई, और आज क की डेट में हालत ऐसी हो गई है, कि ECO सिर्व एक नाम है, बट ECO की categories बहुत सारी है, तो पहले तो एक chart बनाते है, ECO की categories पे, page number 4.17 पे देखोगे, तो ECO की registration की liability है, बट, as I said, box थोड़ा छोटा रह गया, तो ऐसा करो, लिख दो यहां पे, refer, page number, page number कौन सा refer करें, जो last page है registration registration का, registration के last page पे space होगा, I think, दो चार्ट दिये थे, पहले बात तो जो दो चार्ट दिये थे, मैंने, group पे कहते हैं, बना लिया नहीं बनाए है, आदे हसरे, हसरी का मतलब ही क्या कि नहीं बनाए है, कोई नहीं बना ले न, में 24 के paper के बाद बना ले न, कभी ना, कभी ना, कभ refer page number 4.56, जो आखरी page है, हमारे registration वाले chapter दा, 4.55 और 4, मेरे साब से, वो चार्ट आपका 4.55 पही आ गया होगा, या थोड़ा सा आपने 4.56 यूज़ कर लिया होगा, जो 30 days और not within 30 days वाला चार्ट दिया था, तो यहाँ पर, लिखो, registration requirement for ECO, speed बढ़ाओ जल्दी से, आज न, बहुत कुछ कवर करना है, तो speed बढ़ाओ जल्दी से, ECO, पहला किस, ECO, supplying goods or services, ECO, supplying goods or services, through their own platform. दूसरा, ECO, working on marketplace model, marketplace model, that is, where suppliers are registered on platform of ECO, जब supplier, ECO के platform पे अपने आपको register करके वहाँ से supply करते हैं, तो वो क्या होगे, marketplace model, अगर ECO ये वाला case है, इस वाले case के नदर तो पहली चीज, no 95, and then no TCS under 52, पहली चीज तो, जिन्दगी बहुत आसान है, 95 भी नहीं लगता, 52 भी नहीं लगता, ठीक है, दूसरी चीज, registration के requirement में, section 24, not applicable, ऐसे ECO Q पर 24 applicable ही नहीं होता, पर मुझे बताओ, 24 applicable नहीं होता, तो 22 will apply, registration only if aggregate turnover is greater than 10 lakh, 20 lakh और 40 lakh, ये सबसे simple case हो गया, सरकार ये नहीं कह रही है कि website से काम मत करो अपनी, सरकार के रही है, अपनी website बना के काम करो, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे बाकी लोगों को उपर 22 और notification 10 by 2019 लगाते हैं, 22 read with लिख लो, 22 read with notification 10 by 2019, चिक है, अब आए ECO वाले पे, ECO वाले पे सबसे पहले चेक करो, check whether 95 is applicable or not, 95 applicable हो रहा है या नहीं हो रहा है, चिक है, तो दो case बनेंगे इसके अंदर, पहला case बनेगा, 95 applicable और दूसरा case बनेगा, 95 not applicable, 95 applicable, 95 not applicable, 95 applicable कब होता है, यहां पर bracket में लिख लेना, 4 notified services, goods के case में तो 95 लगी नहीं सकता, service में भी 95 तब लगता है, अगर supplier ECO के थुरू marketplace model में, 4 notified services दे रहा है, और I think 4 notified इतनी बार revise कर लिए अभी तक दिमाग में बस गई होगी, चार notified की notification को सिटी, 17 by 2017, चार notified services हैं, तो इस case के अंदर कहानी क्या होएगी, इस case में, ECO becomes, ECO becomes deemed supplier, ECO becomes deemed supplier and will pay GST, ECO deemed supplier बन जाएगा और GST भी पे करेगा, अब जब deemed supplier बन जाएगा GST में, अच्छा कल एक बच्चे ने चैट में भी बूचा था, क्लास के बाद भी बच्चे ने पूचा था, जब ECO 95 के इंदर tax pay करेगा, यानि Ola Uber जब driver की service के लिए पैक करेंगे, उन्हें ITC मिलेगा या नहीं बनेगा, असली मुझे बताओ, क्या कैते हैं, चलाने के लिए पेट्रोल किस ने लगा, गाड़ी किस की है, ड्राइवर की, और अपना क्या कैते हैं, ड्राइवर की गाड़ी की रिपेर, वगर किसने कराई होगी ड्राइवर ने, मगर टैक्स को पे करना है, Ola Uber को, तो क्या Ola Uber को ITC मिलेगा, नहीं, Ola Uber को ITC नहीं मिलेगा, अभी clarification दिखाऊंगा, जो 95 का tax होता है न, वो e-cash ledger से पे करना होता है, जैसे reverse charge का tax, e-cash ledger से पे करना होता है, 95 का tax भी किससे पे करना होता है, e-cash, अभी clarification दिखाऊंगा हो अले, ठीक है, फिर, section 24, mandatory registration, मगर mandatory registration के नीचे लिखेंगे, GSTN won't be separate, GSTN अलग नहीं होगा, GSTN same to same ही रहेगा, same GSTN से काम चलाएंगे, there is no need for separate GSTN, mandatory का मतलब यह है, अगर तुम अलड़ी रजिस्टर नहीं हो, तो GSTN ले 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 ला, मंगर most of the ECO, अलड़ी GST में रजिस्टर होते हैं, मगर मैंने का था, नई आप बना दो, कूबर बना दो, तो obviously वो पहले जिन से रजिस्टर नहीं होगी, उस पर क्या लग जाएगी, mandatory, चिक है, 95 not applicable, 95 अगर applicable नहीं है, तो अगली चीज़ चेक करो, ECO acting as agent, ECO acting as agent, agent का अंतब क्या हुआ, CBIC test, यहां पर bracket में लिख लेना, check CBIC test, CBIC test में आपको बहुत बार बता दिया, इसलिए मैं अब लिखवा नहीं रहा, CBIC test क्या होता है, agent है तो उस case में, TCS under section 52, not applicable, TCS नहीं आएगा, ठीक है, इस case के अंदर, section 24 लगेगा, if supplier is taxable person, TP लिख रहा हूँ मैं, supplier is TP, TP बोले तो taxable person, यहां पर मैंने 24 लगाया अबर दूसरी entry यूज करी, agent वाली entry यूज करी, यहां पर case बनेगा, ECO not acting as agent, ECO हमारा agent नहीं है, अगर ECO agent नहीं है, तो उस case में दो चीजों में डिवाइड करेंगे, ECO handles the payment, ECO doesn't handle payment, problem यह है कि यह ना आखरी page है, इसके नीचे नहीं जा सकता है, लिखो जल्दी से इतना लिखो, फिम आगे यह अगले page पर लिखवा लिखो, यहां तक लिखो जल्दी से पहले, ECO handles payment, ECO does not handle payment, अगले page पर जाना पड़ेगा उन्हें, हां जी लिख लिया, फिर मैं यहां पर आगे continue कर रहा हूं, तो फिर छो लेखाऊ, ECO handles the payment, ECO doesn't handle the payment, ECO doesn't handle the payment का मतलब, यहां पर लिखेंगे, doesn't handle the payment, TCS under section 52, not applicable, $52 TCS, not applicable, और जैसी applicable नहीं है, section 24 registration, not applicable, to TCO, ECO को जब TCSE collect नहीं करना, उस पर 24 registration भी mandatory applicable, फिर ECO handles the payment, ECO payment handle करता है, 4 hurdles cross हो गए हमारे, अब ideally तो मुझे यहां पर क्या लिखना चाहिए, TCS under 52 applicable, यहां पर एक hurdle और बता दिया है, यहां पर लिख लो, TCS under section 52, applicable, if, supplier, is, supplier of goods and services, is registered, supplier of goods and services, उसे खुद registered है, वो खुद GST पही करने के लिए liable है, तो हम उसका TCS collect करना है, जैसी TCS collect करना है, registration under section 24 becomes mandatory, but bracket में क्या लिखेंगे, bracket में लिखेंगे, this GSTN, this GSTN, will be separate, and used only for TCS purpose, यह GSTN separate होगा, और इसको सिर्फ और सिर्फ GSTN purpose के लिए ही यूज करेंगे, done, ECO का चार्ट हो गया done, ECO का हो गया तो आप अगला चार्ट बनाना है किसका, person supplying goods या services through ECO, यहां तक हो गया तो आगे बढ़ू, दूसरे वाले का space तो वहीं पनी है, चैप्टर 4 में अगर जाओगे न, दूसरे वाले का space आपको यहीं मिल जाएगा page number, यहां पर sufficient space मैंने बना दिया था, page number 4.19, page number 4.19, 9, देखे जारा, मिल गया page number, फिर दो parts में डिवाइड करों इसको, पहले डिवाइड कर देते हैं, services फिर यहां पर ले आते हैं goods, पहले services की बात करते हैं, जो persons services दे रहे हैं, इनको दो parts में डिवाइड करते हैं, पहली चीज, services दे रहे हैं, जो की notified हैं, under section 95, चार services जो 95 में notified हैं, वह गई, फिर services not notified under 95, ठीक है जी, 95 वलो की बात करें अगर, 95 वलो की बात करें तो, यहां पर section 24 not applicable, 24 लगे गई नहीं, 24 ने cover यह नहीं किया, section 22 applicable होगा, और section 22 applicable होगा, registration लेनी है, अगर हमारी aggregate turnover, 10 लाख या 20 लाख को cross करते हैं, च्रीक है, एक चीज यहां लिख लेना, even if, even if, ECO liable, tax in queue पर issue पर करेगा, but, still, services added to, और aggregate turnover, और मतलब 2% supply जा रहा है, अगर छोड़ रहा है, aggregate turnover और supply होगा, services not notified under 95, services not notified के अंदर केस में क्या करेंगे, यहां पर section 24 लगेगा, but, red with, section 23 notification, पहले 24 ने liable किया, मगर बचा किस ने लिया, 23 के notification ने, crux क्या आया, registration, only if, aggregate turnover is greater than 10 lakh या फिर, provision दोनों जगा सेम है, 95 वाले है या नहीं है, बस पर किया है, यहां पर provision directly कहां से आ रहा है, 22 से आ रहा है, और यहां पर provision किस को पढ़के आ रहा है, 24, red with 23 वाली, provision दोनों जगा सेम है, तो क्या service वाला मारा under registered हो सकता है, और अगर service वाला under registered है, और 95 वाला case भी नहीं है, तो TCS collect, अभी मैंना आपको लिखाया, ECO को TCS collect करने की जुरत, ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं, goods वाला case, यहां पर आई है amendment, और क्योंकि amendment आई है, इसको लिख लीजिए, important, इसके उपर मेरे साब से question आ सकता है, goods वाले case के अंदर, अब हम यहां पर दो parts में डिवाइड करेंगे, पहले के अंदर, पिछले batch वाले बच्चों तो मैं यहां कहा लिखवाता था, mandatory registration, अभी यहां पर change आएगा, क्या change आएगा, if supplier, has, only one branch, and makes only intrastate supply in only one state or unit territory, condition क्या डाली हमने भाई, कि supplier की एक ही branch होनी चाहिए, और वो supply कर रहा है, सिर्फ intrastate supply और एक ही state यह unit territory के अंदर supply कर रहा है, अगर ऐसा case है, तो उस case के अंदर 24, red with 23 की notification, जो latest notification आई है, 1st October से अपने के बल होई है, उस case के अंदर registration required होएगी, only if, registration, only if aggregate turnover is greater than 10 lakh, 20 lakh and 40 lakh. I would already warn you, कुछ लोगों की interpretation यह होएगी, की 40 lakh नहीं लग रहा है, क्योंकि वहाँ पर section में कौन से किसका reference है, 22, कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो कहेंगे, hypertechnical होके, बट मेरा यह मानना है, वह error है इनका, और ICI कभी इतने hypertechnical में नहीं जाता, तो इसलिए मैंने 40 lakh भी लिखवा दिया, otherwise मैंने आपको बोला है, वहाँ पर क्या लिख दिया, threshold under 22, और 40 lakh की limit कहां पर आती है, notification 10 by 2019, और वो notification आज भी कहां पर issued है, और यहाँ पर एक चीज़ और लिख लेना, I hope आपके पास space होगा, enrollment number ले ले लो भाई, registration से तो बज्जा होगे, enrollment number to be taken, till no GSTN, जब तक GSTN नहीं लोगे, यानि जब तक 20 लाग, 10 लाग, 40 लाग से काम हो, सब तक common quota से क्या ले लेना, enrollment number ले लेना पर, इस page के उपर ना देखोगे, box में मैंने एक और circular दे रखा है, ECO के लिए guidelines आई है, ECO उसको भी guidelines दी गई है Amazon Flipcard को, कि तुम्हें कैसे deal कर रहा है, उसके दर उनने guideline लिख दिया है, कि तुम चेक कर लो, तुमारे platform पे जो लोग registered है, गुड्स बेचने के लिए, या तो वो GSTN में registered हो, उनके GSTN नहीं है तो क्या नहीं उनसे दिलवा देना, enrollment, तुमारे platform पे एक भी बंदा ऐसा नहीं मिलना से ये गुड्स वाला, जिसके पास नहीं GSTN हो और नहीं enrollment number हो, या तो GSTN होगा, अगर वो 40 लाग से जाधा वाल है, और 40 लाग से कम वाल है, तो उसके पास क्या होना चाहिए, enrollment number, बिना उसके काम हम ECO पर नहीं, यानि e-commerce सरकार को एक बड़िया तरीका मिल गया है, regulate करने का असानी से, liability डाल दो ECO पर, तू चक करके बताएगा, यानि वो काम जो सरकार को चेक करना था, अब बैठ के टेंशन को लेगा? Amazon में, और Amazon को करना पड़ेगा, क्योंकि उसको इस देश में काम करना है, तो यह छोटी मुटी चीजे को करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर सरकार को उसने परिशान करा, सरकार कही कि बेटा, आज से तू 95 में, अभी Amazon Flipkart खुश क्यों है, वो 95 में नहीं है, उनको TCS कलेक्ट करना होता है, तो TCS कलेक्ट करना एक कम छुट मुश्किल लाइबिलिटी है, ऐस कंपेर टू 95 में टाक्स पे करना, इसलिए हम Amazon के उपर registration को यह डाल रहे हैं, कि enrollment number चक करना तुम्हारा काम है, कि तुम्हारे platform में जो लोग आई है वो enrolled है या नहीं, और आखरी case, अगर other cases, other cases बोले तो मैं एक ऐसा supplier हूँ, जो Pan India सप्लाई करना चाहता है, मैं Amazon को कह रहा हूँ, भाई मैं एक स्टेट में supply नहीं करूँगा, तो उस case में क्या लेनी पड़ेगी, mandatory registration, under section 34, और अगर मेरे को mandatory लेनी है तो बताओ, क्या ECO मेरा TCS करेगा नहीं करेगा, definitely करेगा, clear है वाली change, this is the कहानी आज की, एक जमाने में बहुत ही simple हुआ करती थी, आज की लेट में करेगी, तो आपको टेंशन नहीं लेना, आपने के दो चार्ट पढ़ लिए बस आपका काम हो गया, तो चार्ट हो गये, done, चलिए आप, are we ready to do the illustrations? I am to ready, are you ready to do the illustrations? Yes, I should not be the only one, question भी पढ़ रहा हूँ, answer भी पढ़ रहा हूँ, आपको मुझे इस समय करने, most of the illustrations तो मैंने यहां भी डिसकसी करनी है, तो आईए ज़रा registration वाले chapter को छोड़िए, सारी illustrations दे रखी हैं मैंने, अपना यह 95 वाले chapter के बाद, मैंने TDS और TCS को भी mix कर दिया, page number 6.8 पर आईए, यहां से एक एक करके ले station, जितनी भी चीज़े पढ़ी हैं, ECO के point of view से, supplier के point of view से, सभी यहां पर मैंने एक साथ रिक डाली है, page number 6.8, page number 6.8, आईए ज़रा शुरू करते हैं, मिल गया page, मिस्टर रामू, who is unregistered in GST, मैं साथ सा यहां पर drawing भी करता जा रहा हूं, यह रामू है, यह GST में कौन है, unregistered है, is a driver listed on the Uber app, वह Uber की app पर listed है, Uber finds customer Mr. A, Uber ने Mr. A नाम का customer ढूंडा, through the app, रामू provides the transportation service, transportation service cab की, अपने आप Omnibus मालनू, यह Omnibus नहीं है, Omnibus नहीं है, अगर cab word लिखा है, car word लिखा है, तो obviously समझ जाना 6 से कम passenger, अच्छा 6 passenger जब देखते हैं, including the driver or excluding the driver, excluding the driver, तो हम यहां पर motor cab की service दे रहे हैं, 1 B में नहीं आएंगे, किसमें आएंगे, 1 A में आएंगे, Uber ने 500 रुपे collect करें, और Ramu को pay कर दिये, मगर Ramu को उसने 400 रुपे करें, क्यों pay करें, Uber ने simultaneously अपनी intermediary service दी थी, और उसके लिए कितने चार्ज करें हैं, 100 रुपे चार्ज करें हैं, तो Ramu को बोला 500 रुपे तेरे, 100 मेरे को लेनी है, नेट पे क्या ले ले, तो चार्ज सर्वे ले ले, अब इस particular case के अंदर एक एक करके बताना है, who is liable to pay tax on whom, on which service, पहली बात तो एक supply हुई है, दो supply हुई है, दो, पहली supply कहा से हुई है, Ramu से customer को हुई है, इस supply का नाम क्या है, passenger transport service, ठीक है जी, और दूसरी service क्या हुई है, Uber ने Ramu को दिया, इसका नाम क्या रखें, intermediary service by Uber to Ramu, पहले intermediary service कहा हुई है, क्या intermediary service के अंदर supplier को हुई है, Uber, recipient को हुई है, Ramu, tax one पे करेगा, Uber under forward charge, 95 लगे या ना लगे, ECU अपनी intermediary service पे तो हमेशा क्या होता है, forward charge में tax पे करता ही करता है, अब बात करते हैं, यह वाली service के लिए, transportation service, असली supplier को हुँ है, Ramu, A recipient हो गया, मगर अब चेक करो, क्या 95 लग रहा है या नहीं लग रहा, 95 के अंदर entry number 1 एक है, transportation of passenger by motor cab, radio taxi, maxi cab, motorcycle और any other vehicle, but not being, Omni bus, Omni bus नहीं है यह वाला किस, तो यहां पर, Ramu registered है या unregister है, हमें matter नहीं करता, तो ultimately यहां पर क्या होगा, GST will be billed by Uber, under 95, on the transportation service of 500 रुपे, and Uber will be considered as deemed, tax की clarity आ गई, इसकी उपर भी, इस वाली transaction में भी tax कोन पे करेगा Uber, SECOND हाली transaction में भी tax ơi77 psych君 का पे करेगा, Uber पे करेगा, इस वाली transaction में भी चर्वराज में प्राज़ इज करेगा, इस वाली transaction में किस में पे करेगा 975 करेगा, अब एक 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 करके, liabilities की बात करते है, registration की बात Confidence करेठा है अे वहले, इस यो वाला चार्ट जो हमने बनाया था इस यो का चार्ट इस यो के अंदर कहां पर फस गए नाइन फाइव में अगर कवर हो रहे हो तो इस यो बिकम्स डीम्ट सप्लायर अकॉर्डिंगली महां पर क्या लग जाएगी मेंडेटरी रेस्टेशन हमारा आंसर में क्या लिकाम ने उबर इस लाइबल फॉर कंपल्स्वी रेस्टेशन अंडर 24 इर्रस्प्रेक्टिव अपर अगर इंटर्मीडियरी के लिए अल्रड़ी रेजिस्टर्ड हो कमिशन के नाम पे 20 लाग से अचा कवाल लेती होगी न अग कमिशन ही उसकी उसलाइस से जाद़ा तो ऊबर अड़री रेजिस्टर्ड होएगी तो इसको नहीं रेस्टरिशन यह सेम बढ़ते अब मुझे बताओ के लिए यह वाली सप्लाइज के लिए यह वाली सप्लाइज के लिए इनवाईस कोन काटेंगा तो अगर तो आगे और एक कौन से वाला है 95 वाला फोवर्ट चार्ज में जब उबर टैक्स पे करेगा मुझे बापता हूँ इंटर्मीडिय से सर्विस देने के लिए उबर के पास कोई ITC पड़े होंगे नहीं पड़े होंगे ये उबर अपनी एप को मेंटेन करने के लिए खर्चा करता होगा आगे वर्ट की सर्विस लेता होगा उबर का एक ओफिस होगा वह ओफिस रेंट पर होगा ये सर्विस देने के लिए लिए जो रामू वाली सर्विस है जिसके लिए सब्सक्राइब के लिए ITC ने क्लैरिफाई किया यह सिर्फ किस्ते पर होगा यह कैश नाइन फाइब वाला टैक्स हमेशा किस्ते पर होता है यह कैश से जैसे रिवर्स चार्ज में भी मुझे याद कराऊ को जब लाइबल करते हैं तो रिवर्स चार्ज वाला भी टैक्स हमेशा ही कैस्ते होता है यह याद रहेगा यह वाली चीज़ चलिए तो यहां देखो पड़ाओ टैक्स पेबल बाई उबर और नाइन पाइब त्रू एक्श लेजर वेरास टैक्स पेबल बाई उबर और फॉ पर देख्षए अब रामू की बात करते हैं रामु कोन है रामू सप्लाय साथ-साथ वह चार्ट भी जो बनाब जो जिहान में रखो रामू इस शप्लायर और ठाव सर्वेस और यह द्राइन फाइं हुआ पनाइट वाली तो रामू पर ट्वेंटी-4 लगेगा रामू पर क तो उबर ने पे कर रहा है but as per CBIC circular as per CBIC circular यह किसकी अग्रीगेट टर्नवर में जुडएगा तो देखो although Ramu is not liable to pay GST on cap service still 500 will be added to the aggregate turnover of Ramu and this has been clarified by CBIC circular CBIC circular के किसाब से रामु के हाथ में जुडएगा अगर कल को मगर रामु 24 में कवर नहीं है कल को रामु की एगरीगेट टर्नवर 20 लाग को क्रॉस कर गई तो रामु का कहने नहीं पड़ेगी एक बार क्लिए मुझे बताओ अगर थोड़े दिन बाद अगया आद एक पार्ट न campuses रॉसी के अंदर किया रामु के एक अगया है अभी घृ करना बंद कर देका करें करेंगा मेरा सवाली है रामु अगर Thursday में रजिस्टर भी हो जाएगा मगर उबर से जब उसको ड्यूटी आएगी उबर से जब सप्लाई करेगा अभी भी 95 लगेगा यह नहीं लगेगा वन एक के अंदर कंडिशन क्या थी कोई भी कंडिशन नहीं थी रामू रजिस्टर हो या अनने इस रामू कंपनी हो या अधर करेगी और उसको क्या पड़ेगी रेजिस्टरेशन लेने के बावजूद क्या आंसर में कोई चेंज आएगा वह यह करेगा रामू कल को ऑफ लाइन भी सप्लाई करेगा यह बहुत कम ड्राइवर होंगे जो एक्स्क्लूजिवली इस्यों किदरू सप्लाइब होती है कभी आफ लाइन के लिए GST में लाइबल हो जाएगा प्रैक्टिकली यह नहीं होड़ा कहीं उबर की किसी ड्राइवर में जाके बैठो उबर के ड्राइवर ते पूछो भाई आपने GST मेरेशन ले रखी है कैसी बात करें यहां से उतार भी देगा और उस ते पूछो क्या साल का 20 20 लाग का बिजनस कर लेते हो बहुत सारे ड्राइवर मिलेंगे हो गई यहां 20 लाग प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा वो तो यह मान के चलते हैं कमिशन कटने के बाद जो मिल रहा है आप इतना तो पता है ना कमिशन तो अलग ट्रासेक्शन हो गई है असली में रामू को 500 ले रहे हो तो अधर की अधर वाइस सीबी इसी ने सर्कुलर देगा क्या कर दिया है कि ओला टैक्स पे कर रहे हैं फिर भी एग्रीगेट टर्नोवर किसकी जुड़ेगी और वह रिजिस्टर हो जाएगा तो कल को जब ऑफ्लाइन सप्लाई करेगा तो अपना बंद कर देते हैं डिवाइस और कहते हैं ऑफ्लाइन चलते हैं बहुत बार मिलेंगे आपको भाईया आपको कितना दिखा रहा है 500 पर दिखा रहा है मुझा साढ़े चार सो देदे ना मेरी डूटी कैंसल कर दो यह करते हैं नहीं करते हैं अगर आप वह ऐसी ऑफ्लाइन सप्लाइब करता है यह यह पर पढ़िए जो उबर से सप्लाइब करेगा देर इस नो चेंज उबर के लिए नो चेंज एन आंसर बट सिंस रामु एस नॉबीकम रिजिस्टर्ट यह विल नहों सारी ड्रेवर ने क्या किया होगा अपने डिवाइस को साइड़ में फैक्क्त दिया होगा लोन ने लका होगा बढ़ी दूटी मिल रही है चल मनादली लिकलते हैं शिंबला की जूटी आफार चलते हैं उस case मेरामु को दीखे पर्शन क्या की करना पड़ेगा पाचन कि आपको भी पदाए कि क्या होगा तो यहीं पर पढ़के जाने हैं तब इतना टाइम लगा रहा हूं नहीं तो मैं बोल सकता था और रीड और इलिस्टेशन से और से बोल सकता था बट मैंने फिर से रिपिटीशन कर रहा हूं सारी जो की एक्स इस एंगेज़ इन प्रोवाइडिंग पैसेंजर ट्रांसपोर सर्वेस एन एर कंडिशन स्टेज के अरज बस में हम क्या एज्यूम करेंगे एज्यूमड एक मिन्ट के लिए लिख लो एज्यूमड पैसेंजर इस ग्रेटर दें 12 एक्जाम में दे रखा होगा मगर मैं यहां पर मेरे खुद की इलेस्टेशन से तो मैं जम से डिलवार हो ठीक है बिट्विन डेली टू चेंडिगर ए बुक्स और टिकेड विद मिस्टर एक्स विद रेड़ बस तो मिस्टर एक्स है मिस्टर ए है ए ने टिकेड बुक करी और इन दोनों के बीच में एसी ओ कोन ह रेडवर्स रेडब्स उसने पेमिट करी प्रale रेड़ बस ने हजार रुपे कुसको दे दिया एं मिस्टर एक्स को मगर रेडब्स ने उधर से चार्ज कुतने करे डेड़स रूपर चार्ज करे अपनी कमिशन की दो-दो सप्लाई हो गई पहली सप्लाई किसकी हो गई 1,000 रुपई की, X ने supply करी है किसको, A को, कौन सी service दिया है, passenger transport service इन लो, अमनी, बस, और दूसरी supply कोन सी हो गई, intermediary service, किसे किसको दिया है, Redbus अपने दिया है किसको, Mr. X को, पहले तो यह बता दो intermediary service का क्या होगा, यह बड़ा अगर कंपनी है तो 95 नहीं लगेगा क्या आम कंपनी है यह मिस्टर एक्स है मिस्टर एक्स है इन वस्केस जी एस्ट विल भी पेवलवाय रड़ बस अंडर सेक्शन 95 और रेड़ बस विल बी और अगर एक्स है अगर अगला सवाल यह है क्या अलग जी स्टेंट लेगा यह सेंग जी स्टेंट इस नगेगा और पिछले वाले में भी अगर लिखना चाऊ उबर वाले एक्जाम्पल में यहां भी लिख सकते हो तो आप साथ सब लिख लो सेम जी इसलिए क्या रहा हूं क्योंकि अभी जो फिफ्टी टू वाले एक्जामपल आएंगे वहाँ पर भी लिखेंगे तो फिफ्टी ट्विटी पॉर का रेफ्रेंस बड़ वहाँ पर क्लीरली लिख देंगे जो टीसी है सवाला जी इस चेन है व तो मुझे यह बताओ यह जो सपप्लाई है सपाई नंबर टू इंटरमडेर ववेली यह कैस से भी पह सकती है और यह क यह सिर्फ किस्ते पर होता है आप मुझे बताओ एक्स का क्या पर क्यों है सप्लायर किसका गूट kya सर्विस का सर्विस का और सर्विस को रही आपको चार्ड बनवाया अगर मैं अगर में सप्लायाइट सर्विस दे रहा हूं किसके टर्णोवर जुडएगी एक्स तो ऑल्दो एक्स इस नॉन लाइबल टूपे जी एस टी पर हजार रोपे का एग्रीगे टर्णोवर विए डिट टू एक्स की एक्स के अंदर एक्स 24 में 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 डिटरी लाइबल अब बताओ क्या होगा जैसी कंपनी बन गी तो क्या होगा नाइन फाइबल लगने की जुरत नहीं है तो अब यहां पर ध्यान से देखो मैं फिर से डाइगरम बना देता हूं यह हो गया एक्स लिमिटेड यह सप्लाई कर रहा है मिस्टर एको और यह सारी सप्लाई किस के यह हो गई सप्लाई नमबर सफ्लाई क्तने रुपैब की हैicon कि इंटर्मेडियरी सर्विस न कोई इंपैक्ट आएगा य हो तो सेम 먹을 हो इसलिप पर नाघंज करेगा आँससेटो हो जाएगा 95 नहीं लगेगा because the supplier is a company and accordingly X limited who is the actual supplier will be liable to pay tax under forward registration की बात करते हैं अब मुझे बताओ red bus पे registration की बड़ी सोच समझे जादे ना red bus पे registration की requirement mandatory आएगी या नहीं आएगी 215 मेंमें आया नहीं 95 में व्युक्र 700 जिए तो बनवा चार्ट में अगली चीज की बताओ हम किसकी बात कर रहा है सर्वेस तो युवला पाень नहीं आपने के बलो क्या अग्ली चीछ करो red bus पेमित कर रहा है buyments है पेमित हैं यह यह एस एस युह एगर payment करें तो तो अब Redverse को क्या करना है, 52 में TCS collect करना है, और अब मुझे बताओ, जैसे TCS collect करना है, फिर से क्या आ गई? यह वाली mandatory registration, बट यह वाली mandatory registration अलग है, क्योंकि यह हमें GSTN अलग लेना है, तो पढ़िए देखे क्या लिखा है, mandatory registration won't apply to Redverse in this case, it will check its registration requirement after considering 24, but at the same time, liability as a tax collector एक अलग GSTN आ गया, मैंने दो parts में डिवाइड कर दिया न, एक हो गया normal GSTN, intermediary के लिए, intermediary के लिए तो वो क्या check कर वो देखेगा, यह digits हो करके, मेरी aggregate turnover 20,00,000 होई यानि, यह तो अलग चल रहा है, इसके लिए Redverse registered भी हो सकता है, और unregistered, irrespective, अपनी forward charge के लिए Redverse registered है या unregistered है, उस पे एक extra liability आगी, point number 2, वो liability कॉन सी है, TCS, TCS under section 52, और इसके लिए उसे क्या लेना पड़ेगा, mandatory, तो यहां पर दो combo हो सकते है, Redbus अपनी intermediary के लिए पी रिजिस्टर है, TCS लिए पी रिजिस्टर है, और उल्टा भी हो सकता है, एसा हो सकता है, Redbus अपनी वाली के लिए unregistered हो, क्योंकि नए नई नई आप आई है, उसके अभी intermediary service कितनी हो गई है, करकर आके 20,00,000 से गामे सकते हैं, अपनी वाली के लिए unregistered हो, मगर TCS के लिए फिर भी क्या हो, दोनों cases possible, अभी मैं आ रहा हूँ, X Limited को मैं एक मिली के लिए रिजिस्टर मानके चल रहा हूँ, तो फिर आगे भी उसका exception निक्वाँगा, यहां तक ठीक है, done है, चल सकते हैं आगे, फिर बात करते है, X Limited की, एक करके बतो, X Limited को होन है, Supplier of Service, कौन सी सर्विस, 95 वाली है, other than 95 वाली है, 95 वाली नहीं है, 95 वाली नहीं है, 95 नहीं है, 95 नहीं है, other than 95, other than 95 होई, तो क्या लग जाएगा, 24, बट साथा कोर बचाएगा, 23 बचा लेगा, 23 बचा लेगा, in short X Limited को recession नहीं है, अगर उस intersection 20, मीचे reason बता दिया, वैसे तो mandatory लगी थी 24, बट वो in applicable हो गई, due to section 20, अब मुझे एक बापत हो, यह जो हजार रुपे की supply है, यह जो हजार रुपे की supply है, किसके गरिगर टरन ओर में जुड़ेगी, इस बार तो X Limited, 1000 विल बचाएगा, इस पर GST कौन पे करेगा, X Limited, और इस पर invoice कौन काट देगा, X Limited, और X Limited का forward charge है, वो E cash से भी pay कर सकता है, और E credit से यह सारी यह मैंने यहापर लिख दी, X Limited will be liable to do other compliance, वो E cash से भी pay कर सकता है, और E credit से भी, और मुझे बताओ, Redbus ने जो उसका TCS collect किया होगा, TCS का rate कितना होता है, 1, 0.5% CGST, 0.5% SGST, जो TCS collect किय होगा, Redbus ने, वो उसके कहां पर आ गया होगा, E cash ledger, यहापर मैंने लेखो, आखरी line के लिखी, TCS collected by Redbus would be available in the E cash ledger of X, यह मैंने answer दे रखा है, on the assumption that X Limited क्या है, registered, हमें यहापर खाली space है, कुझे एक बाए बताओ, मैंने भी आपको बोला, X Limited को check क्या करना है, 10 लाग या 20 ल मैं चाहूँगा, यहाँ पर अगला answer लिखो, what if, what if X Limited has aggregate turnover of less than 10 लाग, 20 लाग रुपर, अगर X Limited unregistered है, तो क्या होगा, बड़ा simple है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, aggregate turnover 10 लाग या 20 लाग से कम, मुहीं तो बताओ, यहाँ पर क्या हो जाएगा, X Limited would be unregistered, unregistered के bracket में लिख लो मतलब हम taxable person नहीं है, TP लिखके काट दिया मैंने, TP कोन होता है, one who is liable position या one who is registered, मैं liable भी नहीं हो और मैं registered भी नहीं हो, अगर X Limited unregistered हुआ, no GST payable, no GST payable on transportation service, transportation service पे कोई GST नहीं पे होगा, ना तो Red Bus ने पे किया, Red Bus में बोला मैं 95 में लाइबन नहीं हूँ, X Limited इसले पे नहीं किया, क्यों उसने बोला मेरी एगिरी के टर्नों और 10 लाग 20 लाग से कम है, बिल्कुल भी GST pay नहीं हुआ, अब मुझे बताव, GST pay नहीं हुआ गए, Acclimated Unresisted है, तो यह जो मैंने अभी यहां पर बोला, कि Red Bus TCS collect करेगी, क्या TCS आएगा या TCS भी इन अप्लिकेबल, No TCS, Under Section 62, By Red Bus, TCS भी है, मैंने जानबूच के दो केसी नहीं बनाए, बड़ा complicated हो जाता है, मैंने answer दे रखा है, अगर उसने TCS collect नहीं किया, अब उसको TCS वाला GST लेने की जुरत है, अब देखो X Limited एक लौता seller होगा, और भी होगे, और भी होगे, तो मैं अगली लाइन नहीं लिखने का मन कर रहा है, वो क्या है, कि 24 की mandatory decision है, नहीं लगेगी, बट मुझे बताओ, क्या X Limited एक लौता होगा, नहीं, अगर वो question कहा देना, यहीं एक लौता customer है, तो पहले मैं कहूंगा, बंद हो जा, एक customer से तुमारी आप कैसे चल रही है, वाइ लिमिटेड, having an aggregate turnover of less than 20 लाग रुपे, रंस होटेल, जिसका नाम क्या है, होटेल 5 सितारा, और वो दिल्ली की बहुत ही पहुशेरिया में है, United States of, लक्ष्मिनगर, United States of लक्ष्मिनगर के अंदे, ठीक है, X has booked a room with the tariff value of 2000 रुपे पर नाइट, with Y limited, through the make my trip app, and made the payment through make my trip, make my trip ने कितनी commission charge करी है, 400 रुपे, और उसको कितने पैसे दी है, 1600, पहले तो यहाँ पर लिख लेते हैं, यह हो गया 5 सितारा होटेल, ठीक है जी, यह हो गया make my trip, और यह हो गया Mr. A, इसने इसको कौन सी service दी, hotel accommodation service, आज की रेट में hotel accommodation service में कोई भी exemption ह है, नहीं, एक जमाना था, 1000 रुपे परड़े से वाले exempt होते थे, कम वाले, आज की रेट में कोई exemption नहीं है, exemption है, अगर hotel, अगर वो accommodation service मिल रही है, in any room which is within the premises of a religious place, तब जाकर exemption है, हम यहाँ बैमान के चल पहले है, religious place वालों को चक्कर यहां पर नहीं है, ठीक है, पहली supply हो होई, 1000 रुपे की hotel वाली service, ए ने इसको payment करी है, make my trip ने, इसको करी है, और दूसरी supply क्या हो गई, 1000 रुपे ने कितरा commission charge किया है, 400 रुपे, net payment करती, 1600 की, बट supply 2 है, एक 2000 की supply है, और दूसरी कौन सी है, 400 की, पहले तो easy वाला काम करते है, 400 वाले को ने बताओ, बताने की जु पहले रहा है, इसको, PS hotel को, यानि, वाई-limited, hotel तो उसका brand name है, असली में को सी company है, वाई-limited, ठीक है, तो यहाँ पर forward charge के इंदर कौन tax pay करेगा, make my trip tax pay करेगा, अचा साथ है, बतातो, make my trip जो यह tax pay करेगा, e-cash से पे करेगा, e-credit से करेगा, यह दोनों से कर सकता है, forward charge का tax ह है, e-cash से भी हो सकता है, अब बात करते है, supply number one, supply number one में actual supplier को है, PS hotel, यानि, वाई-limited, वाई-limited होगी न, वो हमारी, वो actual supplier हो गया, मगर अब चेक करो 95, 95 में hotel वाली entry आज करो, क्या होती है, company non-company matter करता है, नहीं, या पर क्या matter करता है, registered हो या, नहीं, तो question में देखो, क्या जैसी आप liable possession नहीं हो, अब 95 लगेगा है, नहीं लगेगा, येस, और liable कोन हो जाएगा, ECO, यहा देखो, GST will be available by make my trip app under 95, because वो क्या है, unregistered, आगे की कहानी बहुत simple है, जल्दी से बोलते जाओ, make my trip को mandatory registration लेनी है, नहीं लेनी, yes, क्योंकि 95 में liable है, तो उसे लिए, क्या GST लेने की जुरत नहीं है, same GST, अब make my trip को दो tax pay करने है, tax number one कोंसा पे करना है, hotel accommodation वाला, tax number two कोंसा पे करना है, intermediary, दोनों का invoice कौन काटेगा, make my trip, इसका invoice Mr. N.E. को देदेगा, hotel वाले का, और intermediary को किसको देदेगा, P.S. hotel, यानि, वाले को देदेगा, जो intermediary होला tax है, वो E cash से भी पे हो सकता है, और E credit से भी, बट जो hotel accommodation पे हो किस से पे होगा, E cash से भी, बात करते हैं, वाले की, वाले की फिलहाल के लिए aggregate turnover कितनी है, 20 लाग से कम है, ये जो 2000 रुपे की hotel की service है, tax किसने पे किया, make my trip ने, ब circular, और मुझे बताओ, while limited, पे 24 लग रहा है, या नहीं लग रहा है, सोच के देखते है, while limited क्या दे रहा है, goods दे रहा है, service, कौन सी service दे रहा है, 95 वाली, 95 वाली service पे 24 अप्लिकेबल ही, नहीं होता, 24 will not be applicable on by, are we clear यहां तक, question number 2, Mr. A booked the hotel with the tariff of 2000 with hotel, Radisson, ब्रैकन में लिख दिय के इगरी के टान अवर 20 लग से जाद है, question बिल्कुल same, बस यहां पर क्या आ गया, इधर डाल दिया मैंने, Radisson, और इधर मैंने क्या डाल दिया, make my trip, और इधर डाल दिया, Mr. A, same to same, यह किसको दे रहा है, hotel service, 2000 रुपे इसने make my trip को दिये, make my trip ने 2000 रुपे किसको दिये, Radisson क साथ-साथ make my trip ने कितनी commission चार्ज करी, 400, दो supply हो गई, supply number one, hotel, supply number two क्या हो गई, intermediary, supply number two बताओ बहले तो, सबसे easy वाला काम करते हैं न, पहले, intermediary service को किसको दे रहा है, make my trip दे रहा है, किसको, Radisson hotel को, forward charge में tax पे करेगा, make my trip, और क्योंकि यह forward charge का tax है, यह E, cash से भी हो सकता है और E, कोई दिक्तत नहीं है, अब बात करते हैं किसकी hotel वालों की, hotel वाली service क्या 95 में लगेगी, सोच के बताए, hotel वालों के अंदर क्या चेक करना होता था, hotel liable for recession है या नहीं, question ने खुदी बोल दिया, Radisson hotel के aggregator और कितनी 20 लाग से, तादा, तो क्या यहां पर 95 लगेगा, न नहीं, 95 will not be applicable, और इसका मतला, make my trip tax नहीं पे करेगा, कौन पे करेगा, Radisson पे करेगा, और Radisson क्या GST में already registered है, yes, already GST में registered है, तो Radisson will pay the GST under forward charge, और Radisson जब मुझे बताओ, GST पे करेगा forward charge के अंदर, तो वो E cash तो भी पे कर सकता है, और E, correct अब एक एक करके सोचते हैं, यह तो जैसी 95 से बाहर गए, तो वहां जाने से पहले क्या करना पड़ेगा, दो चीज़ और चेक करनी पड़ेगी, पहले चीज़ क्या चेक करनी है, agent, agent वाला काम, क्या, service में हो सकता है, नहीं, service वाला काम, बहुत हो ही नहीं सकता, पिर अगली चीज़ क्या चेक करनी है, make my trip, payment कि तो यहां पर क्या आ जाएगा section 52 और अब make my trip की दो अलग-अलग GSTN हो जाएगे पहले GSTN के लिए तो already make my trip को check करना है वहाँ पर उस वाली registration जो make my trip की main registration है उस पर 24 नहीं लगेगा वो 22 लगाएगा अगर अगर उसकी इंटर्मीडियरी के चार चार सवर पर इखटे करके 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 उसके अगला काम किसके लिए आ गया 52 टू टीस क्लेक्टर में अच्छा टीस क्लेक्टर में से पहले एक चेक कर लिए अगरों जिसका टीस क्लेक्टर रहे हो जीस्ट में रिजिस्टर रहे है तो हमारा टीस आएगा जैसी टीस आएगा मेक मैं ट्रिप को एक अलग जीस्टन लेना पड़ेगा टेक्शन नंबर 24 में और यह जीस्टन सर्फ किस काम के लिए होगा टीस क्लेक्ट करने बात करें रिडिसन की रिडिसन के केस में 2000 रुपे की एगरीगे टान वर जुड़ेंगे और यह जो टैक्स पे करेगा इगा इगरेवाली तीज हमारी ठीक है अच्छा एक मिंट के लिए यहाँ पर तो सारा कोश्चन ऐसा है कि मेंग माइट पेमेंट है रहे हैं वड़ा वाट पीस टिलाल दें इसके इंदर भरी देते हैं खाली पड़ा स्पेस वाल तुमें लिख दो वाट इफ वाट इफ एम एम टी डजन्ट हैंडल पेमेंट लेट संपोसर किंटेमेंट हैंडल कम अब बताइए क्या ओंगा एक न अब विख कौन पे करेगा लेट इक सब्सक्राइस करेंगा च्छों कि अबूंकि इंदर नहीं करता सब्सक्क्राइअ MMT को TCS कलेक्ट करना है या नहीं करना नहीं तो no TCS by MMT in this case. Question जैसे मर्जी घुमा फिरा ले we should be equipped to answer it. चले आगे. Illustration No. 7. फिर आगे रेस्ट्रेंट, Z Limited is a restaurant having aggregate turnover of less than 20 लाग रुबे. रेस्ट्रेंट हमारा GST में registered होगा या unregistered होगा? Unregistered. रैसे सही बता हूँ, restaurant में matter नहीं करता. Restaurant के अंदर registered होगा या unregistered matter? नहीं करता. फिर भी टाइम पस्क लें रख है. Aggregate turnover कितनी है, 20 लाग से कम है. Runs a restaurant in Lakshmi Nagar. Mr. A orders cooked food. Cooked food के relevance ही है. Food के अंदर by way of service ही है. As part of service है. Cooked food एकदम क्या बन जाता है? Service बन जाता है. वर्थ 3,000 रुपे from this restaurant through Zometo app. And makes the payment through Zometo. Zometo ने 600 रुबे की commission charge करी और restaurant को दे दिया. इधर है restaurant. इधर है Zometo और इधर है order करने वाला Mr. A. उसने 3,000 का order किया. 3,000 restaurant का स्पहुंच गया. Restaurant वाले ने क्या दी? Restaurant service दी. ये तो हो गई supply number 1. Supply number 2. Zometo ने intermediary service दी. और intermediary service के लिए commission कितनी चार्ज करी? 600 चार्ज करी. पहले तो intermediary को ने बता दो बता जल्दी से. बार-बार लिख रखा है मैंने repetition के लिए से वैसी. Intermediary service by Zometo to hotel. Forward charge can be paid through e-cash ledger. Can be paid through e-cash ledger. ठीक है जी? Now let's talk about restaurant service. Restaurant service 95 में आता है? कब आता है? हमेशे ही आता है. कब नहीं आता? यह बताता हो अगर restaurant एक होटेल में है और उस होटेल में रूम का किराया 75-100 रुपे पर डे से जागा है. क्या यह सब mention है? नहीं. लक्ष्वी नगर में नौर्माल एक restaurant है. तो क्या यहाँ पर 95 आएगा? येस. तो इस restaurant service क्यूब पर tax पन पे करेगा. जुमेटो विल भी लाइबल टू पे टाक्स अंडर 95. जुमेटो विल भी कंसिरेड अज दीम्ड सप्लायर. आगे बताओ. जुमेटो की registration requirement. 95 में जैसी लाइबल हुआ, क्या लेनी पड़ेगी? mandatory registration. और जो mandatory registration लोग है, आप वो अलग GST न आएगा है, intermediary. restaurant काना tax किसे जाएगा? e cash ledger. और intermediary विले कैसे जाएगा? e cash भी और e collector. invoice दोनों के कोन इस्यू करेगा? zomato issue करेगा. नेक्स सवाल, ये जो 3000 की supply है, tax तो इसने zomato ने पे करा, मगर ये किसकी aggregate turnover में जुड़ेगा? restaurant. although Z limited is not liable to pay tax, still 3000 will be added to the aggregate turnover of Z limited. और आखरी चीच कमेंट करतो Z limited की registration ये उपर. Z limited क्या supply कर रहा है इसी हो के तरिक तरिक गुट्स या service? service. service का chart बनवाया था भी मैंने? service के अंदर 95 वाली service या अदर दर 95? 95 वाली service. 95 वाली service को 24 applicable नहीं होता, 22 applicable होता है. फिलाहाल के लिए aggregate turnover 20 लाग से कम है, जब 20 लाग से बढ़ जाएगी, तो क्या ले लेना? registration लेना. ठीक है जी? अच्छा registration ले ली. Domino's का example आ गया. Domino's. Domino's हमें Mr. A को supply कर रहा है. किस के थुरू कर रहा है? Zomato के थुरू कर रहा है. आपने 3000 रुबे का pizza order किया. ठीक है? और Zomato ने 600 रुबे की क्या charge करी? Commission charge करी. क्या answer में? कोई बदलाब आएगा या या नहींगा. कोई बदलाब आएगा. और उस होटेल के अंदर जो रूम होता किराया का. वो कितना होता? 75-500 पर रडे से जादा. तो सरु दॉमिनोस रेस्टरेशन लेकर क्यों बैठा है? दॉमिनोस रेस्टरेशन को लेकर बैठा है? क्योंकि दॉमिनोस की सारी सप्लाई जोमेटो से आती है रेस्टरेशन के के केस में रेजिस्टर और अन्रेजिस्टर बैठर नहीं करता है. मैंने ये केस क्यों बनाए? क्योंकि यहीं पर कन्फ्यूस करेगा. आगे बढ़ते हैं. पॉइंट नमबर नाइन. बुकारा. इसका एक्जामपल बारवाल लेता हूँ. भुकारा इसफाइन डाइनि रेजिस्टरेड रेजिस्टर्ड फेविक्रेग एग्रीगेट टर्नोवर ग्रेटर थेन बीस लाग उर्पे. लोकेट इन दे प्रमाइसेज ऑफ आईटीसी मौर्या विच इस फाइफ स्टार होटेल इन डेली चीका जी रूम इन आईटीसी एव आईटीसी के होटेल का रूम आठ जार का है मगर सर न्यू येर का डिस्काउंट चल रहा है वो छे जार का है तो जस्ट बता आरूं चेक कर ले ना वा डिकलेर्ड टैरिफ मतलब है डिस्काउंट छोड़ो तो डिकलेर्ड टैरिफ है जस्ट मैंने बता दिया ऐसे इतनी डीप में जाएगा नी बट कई बच्चों को दिमाग कलता है नहीं जादा वो कैने रसर वैसे तो 75 से जादा था ब अगर आप डिकलेर्ड टैरिफ बढ़ा दोगे अपने रेस्टरंट को बचाने के लिए तो अपनी होटेल सर्वेस के लिए ठीक है वहां पर अच्छा यहां पर एक बार चलो यह तो हो गया डिकलेर्ड टैरिफ हमारा इससे जादा हो गया बुकारा ऑल्सों डिलिवर्स दा पूड थूअ ने तीन उजार रोपे का खाना और वरिया वरुकारा से बुप जलो तीन हजार का वाटो की कोशन करे बस इस बार एंग्जाम्पल में कौन आ गया हमारा restaurant के नाम पर यह गया वर्षारण बोकारा और यह सोग्या अबार्यृ क्या को payment करी जुमेटो ने किसको पेमेट करी बोकारा को असली में हमने मिस्टरे को क्या दी रेस्टरट सर्विस चेक वे ओडर भी रेस्टरट सर्विस होती है जुमेटो ने कितनी कमिशन चार्ज करी 600 रुपे मुझे बताव इंटरमेटरी का अंसर बदले गाई सेम रहेगा सेम स बताओ जो बोकारा ने रेस्टरट सर्विस दी है उस पर नाइन फाइब लगे रहेगा नहीं लगेगा नाइन फाइब नहीं लगने का मतलब क्या है जुमेटो विल नॉट बी लाइबर टू पे टैक्स अंडर और क्योंकि बोकारा फ़वर्ट चार्ज में टैक्स पे कर र टी सिफ तेले जाने से पहले चेक कर लेदें क्या जमेटो एजिंट उसकती है नहीं इसमेटो इसमें उसकित में आता है इस अर अपनी लेटिक्वाग करना है जो टी सर्विस अगर 20 लाग से जाधा है तो register होगा 20 लाग से कम है तो क्या होगा unregistered so it is possible Zomato अपनी service के लिए registered है TCS के लिए registered है और TCS के लिए तो हमेशे क्या आएगा separate GST आएगा और बुकारा की बात करते हैं बुकारा की हाथ में 3000 के टन हो रहेगी वो tax pay करेगा e cash से भी pay कर सकता है और e credit से भी pay और Zomato ने जो TCS collect किया है वो बुकारा के कहां पर आ जाएगा e cash यह हो गया सारी कहानी service की अब sir क्या रह गया goods की कहानी शुरू हो गया अच्छा goods की कहानी में मैं एक चीज़ पूछूँगा यह अब आप से क्या नहीं पूछूँगा नाइन फाइब भुट्स के अंदर नाइन फाइब लग ही नहीं सकता तो अच्छा हो जाएगा और सिंपल हो जाएगा चलिए शुरू करते हैं Samsung India makes supply of mobile phone from flip card to Mr. A payment is made by Mr. A on the flip card app and flip card ने चार्ज करें यहाँ पर लिख देते हैं Samsung India यहाँ पर है flip card जो की ECO है हमारा और यहाँ पर है Mr. A Samsung ने Mr. A को क्या दिया mobile phone ए ने payment करी 10,000 flip card ने Samsung को कितनी payment करी 10,000 मगर साथ-साथ flip card ने कितने पैसे चार्ज करें 1500 की कमिशन पहले तो 1500 की कमिशन बता तो अब बात करते हैं इसकी mobile phone के उपर 95 लगता है लग सकता है 95 ने पावरी किसके लिए दिया है तो यहाँ पर अब्विस ही बात है टेक्स कोन पे करेगा Samsung Samsung टेक्स पे करेगा ठीक है अब Samsung टेक्स पे कर रहा है यह सेमसंग बात आई अब अगली बात आई Samsung की रिशेशन की बात करते हैं सेमसंग की रिशेशन की बात करते हैं न सेमसंग इस सप्लाइंग गुड्स त्रू ईसी ओ अभी बताओ तिल लास्ट अटेम्ट अगर लास्ट अटेम्ट तक के तुम होते तो तुम क्या बोलते पहली बात तो तुम यह चैप्टर ही ना पढ़ रहे होते वैसे बट स्लेव एक ही जगा है और मैं एन्रोल्मेंट नंबर लेने के लिए तो उसको रिशेशन लेने के लिए 40 लाग क्रॉस करना पड़ेगा बिना 40 लाग क्रॉस करें वह नहीं होगा तो मैंने यहां पर देखो क्या लिख दिया सेमसंग विल भी लायाबल पर मेंडेटरी रिशेशन सिस और इसका फाइदा लेना है तो आपको क्या लेना पड़ेगा एन्रोल्मेंट इस मोबाइल फोन का इन्वाइस को निशू करेगा जो टैक्स पे करने के लाबल है यानि सेमसंग इंडिया अच्छा फ्लिप काड का पूरा रोल क्या है यहां पर फ्लिप काड ने चेक किया 95 लग रहा है नहीं फिर उसने का चलो आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से फेले फ्लिप काड चेक करेगा क्या फ्लिप काड एजेंट की तरह बिएव कर रहा है नहीं अगर हमने फ्लिप काड को इन्वाइस की शू करने की पावर नहीं दी है त और क्या Samsung India already GST में registered है yes यहां पर क्या आ जाएगा Flipcard को collect करना है TCS under section 52 और इसके लिए registration लेनी है मगर अलग registration लेनी है या same लेनी है अलग तो अब Flipcard अपने 1500 रुपे वाले tax के लिए अलग GSTN लेगा अगर उसके एगरीगे टान ओवर 20 लाग से जादा है और TCS collect करने के लिए उसका GSTN और यह जो intermediary service है इसके लिए वो invoice वगर आभ इशू करेगा यह cash से भी pay कर सकता है और यह तो मैंने answer लिखा अगर Samsung India क्या है GST में registered यहां पर एक note करो what if what if Samsung India decides to supply goods only in one state अगर Samsung India सिर्फ एकी state के अंदर supply करे then as per section 23 notification as per section 23 notification it is not liable for registration till aggregate turnover is less than equal to threshold limit जब तक aggregate turnover threshold limit से कम है तब तक registration नेने की जुरत नहीं होई है ठीक है if unregistered अगर वो unregistered होता है then no GST payable on mobile phone mobile phone के उपर flip card भी tax पे नहीं करेगा क्योंकि 95 नहीं लग रहा और Samsung India सिर्फ पे नहीं करेगा क्योंकि Samsung India क्या है unregistered है और अगर सबसे easy illustration और लास्ट में डाली है सिर्फ confuse करने के लिए इस यह पूछ सकता है क्योंकि बच्चे का दिमाग इतनी चीजों में घुम रहा होता है कोई रिलाइज ही नहीं करता है यह बिलकुल easy है जड़ा पढ़िये Samsung India makes mobile phone की supply of 10,000 रुवे फ्रॉम वेबसाइट यहां कोई complication है नहीं कोई 95 नो कोई 52 नो कोई section 24 नो यहां बड़ा simple case है अगर Samsung offline बेचे यह अपनी website से बेचे provision same है या नहीं है यह तो इस particular case के अंदर there is only one supply mobile phone undoubtedly Samsung India will be liable to pay GST under power charge यहां आपर mandatory registration 함 Samsung India पर apply नहीं करेगी उसको region तब ही लेनी है अगर उसके aggregate turnover 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 को cross clear is case यह हो गया आफरी case है है अब अगन ड्राफ्टिं की भिक्कता voluntary registered है तो technically आपकी बात बिलकुल सही है है बट मेरे साथ से फिर भी हमें 95 नहीं लगाना चाहिए बाकि लाइबल वर्ड है तो अगर मैं बिल्कुल स्टिक्ट इंटर्प्रेटिशन के साथ से जाओं अगर उसमें वॉलेंटरी रखी है हाउस कीपिंग में और अपना कौन से होटेल वाले में तो भी वहाँ पर 95 लगना चाहिए क्योंकि उन्होंने यह नहीं बोला इंडिया की कंपनी है भार की कंपनी है वर ने इंडिया में सबसेटी नि बना रखी दी और आज़की डेट में मेरे साब से अब यह जो आप है अभी बी ऊबर उएस के नाम पर आपने बड़े चौंड में बोलतो तो दिया 95 में उबर विल भी लाइबल वर ने का आम तो इंडिया में हाई नहीं नहीं तो हमने य आपके registration लेनी पड़ेगी यानि यह मेंटर नहीं करता 95 के अंदर कि वो इंडिया की एप है या इंडिया के बाहर की एप है whatever is the case तुम इंडिया में physically present हो या नहीं हो तुम्हें registration तो लेनी ठीक है यहाँ पर जो भी सारी मैंने आपको बाते बताई यह सारी CBIC अगर इस यह ना सब्सक्राइब करते हैं अगर इस यह लाइबल टुपे जीस अंडर फिटीट अब बताओ अगर इस यह ना वाला पूच रहे हैं नहीं वे तु कैसे सवाल पूच रहे हैं क्योंकि सर्कुलर में कुछ भी पूचते हैं अगर 95 में है तो वहाँ पर TCS की कोई भी requirement नहीं आएगी जवाब चाहिए यार यह ना ऐसे बैठे मत रहो इतना पूरा चैप्टर कहतम होने के बाद जब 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 जाएगी ब्रेक जब लिए अब यह जल्दी से करा दो तुम्हारे ऐसे करने से जल्दी मिल जाएगी तुम्हें रोज का पता ब्रेक कम मिलती है जवाब देद या उसको रेजिस्टेशन लेनी है अलग से या उसी से जाम चलेगा उसी से मतलब जो इंट्रमेडेरी के लिए लाइबल है उसी के लिए सेम आएगी सेपरेट रेश्टेशन लेने की जुरद नहीं होगी चिका जी आगे सप्लाई ओफ रेस्टेशन सर्विस ओन इस अंडर 95 will be included in the aggregate turnover of whom मैंने रेस्टोरेंट सर्विस दी जुमेटो के थ्रू जुमेटो लाइबल है बट एग्रीगेट टर्नवर किसके जुडएगी रेस्टोरेंट यह वो डिस्प्यूटड चीज है जो मैंने आपको बारब बोली है यह डिस्प्यूटड इसलिए है क्योंक तो आप अपनी 95 की लेंग्वज चेंज करो 95 में आपको यह नहीं लिखना चाहिए all the provisions will apply on the ECO as if he is the deemed supplier when you have said that he is the deemed supplier then treat him like a supplier because deemed supplier करते ही वो सारा कुछ बन गया तुमने यह आपर दोगलापन कर रख है टैक्स पे करने के लिए क्या करते हो deemed supplier aggregate turnover के लिए क्या बोलते हो यह और अगर आपको aggregate turnover उसके restaurant में जुड़वाना भी है तो circular is not the correct way you should do an amendment in section 2 aggregate turnover की definition that is the correct way मेरे साब से वो सही होगा aggregate turnover की definition में clarification दे दो यह circular से जुगाण मारने वाली बात है इसलिए मेरे को कोई हरानी नहीं होगी कल को यह circular को चैलेंज करवा दे कल को अगर चैलेंज हो गया और कोई हरानी नहीं है और मुझे ऐसा भी लगता है अगले एक दो साल के अंदर अंदर यह clarification सरकार चाहे तो एक के अंदर डाल सकती है क्योंकि आपने 3B के अंदर ही वह पर रिपोर्ट कर देगा और लास्ट में यह भी इंपॉर्टन है अभी मैंने आपको बताया इंटर मेडियरीयोली टैक्स सर्विस कैसे करेगा और रेस्टरेंट वाली कोंसी पे करेगा रेस्टरेंट वाली पेड कैन बी पेड ओनली एंड ओनली तूप इसमाइटिसी नहीं आएगा और अगला चीज फूब इस्ट अगर इस्टरेंट अब्सक्राइबान और अगर बुकारा यह नहीं करेगा और आप यहिए नहीं कर रहे होगे आप इंवाइस्ट किसके दवरा ही शुड होगा तो या इस्टरेंट आप कि अगली चीज़ वोट इफ दो कुट्स पड़सेंट सर्विसेश सुप्लाइड बायर रेस्ट्रेंट अंडर था सेम ओर मुझे बाह बताओ आज आप जो मैटो पे गए आपने अल्दी राम को खोला कि अल्दी राम पे चेक कर ले ना दो पे अल्दी राम जो मैटो से कुट व ले लिया और हल्दी राम का सेम और के अंदर कुग्ड फूड भी ले लिया प्रोविशन दोनों अलग अलग है बताओ कुग्ड फूड रेस्टरेंट सर्वेस है वहाँ पे 95 लगेगा और जो प्री पैकेज्ट फूड है वह सर्वेस ही नहीं है वह किसमें आ जाएगा गुड यानि कुग्ड फूड वह भी मंग वारे है और हम क्या कर रहे है प्रीपैकेज फूड यह ही वह पवर जो घीयाज्ट आप हल्दी राम ने पे किया है और जोनीवाल की है टीएर्ट प्रोट आप 9.05 में टेक्स किसमें पे कर रहा है हम यह छोटी-छोटी चीज़े रिलाइज नहीं करते हैं क्योंकि हम और डेली वेसिस पर करते हैं अब अगली बार से एक काम करना यह सारा चेप्टर इतना डिटेल में इसलिए पढ़ा है क्योंकि आप सब करते हो अगली बार से कुछ भी ऑनलाइन मंगमा हो इन्वाइस को ध्यान से देखना और अपने दिमाग में रिविजिन करना 9.05 लग रहा है यह नहीं लग रहा है या क्लियर है अभी टीडियस के चेप्टर रहा गया वर तुमारी छकले देखके लग नहीं रहा ब्रेक ले ल हां जी हालो हां करें स्टर्ट ब्रेक के बद किसने भी यहां नहीं बोला इस आपकी मर्जी आपकी श्रद्दा है चलिए हमारा अभी तक की डिसकुशन में कहां पे 95 लगेगा कहां पे टीची एस लगेगा पूरा डीटेल में डिसकस हो गया है अब टीडियस और टीचीएस का चैप्टर क्योंकि फॉर्मली हमारे स्लेबस का पार्ट है तो टीचीएस के अंदर और अभी टीडियस तो मैंने आपको बताया ही नहीं इसके अंदर काफी सारी प्रोसीजरल जीजे भी होती है वो डिसकस करनी है तो टीडियस बाद में करेंगे टीडियस तो भी मैंने ड कब करना है मैं आपको सवाल पूछ रहा हूं इससे पहले कि आप कंक्लूड करो कि को टीडियस करना है कौन कौन से हर्डल क्रॉस करने पड़ेंगे हर्डल नंबर बन इस यो कौन सा होना चाहिए मार्केट प्लेस वाला या खुद की वेबसाइट वाला मार्केट अगर एक इस यो अपनी खुद की वेबसाइट से समान बेचता है गोट या फिर सर्वेस जैसे की एवीजे हो गया जैसे की पतांजली हो गया क्या उसके ऊपर कोई प्लिकेशन आएगी नहीं क्योंकि TCS तब आएगा जब तीन परसन हो और जब इस यो अपनी वेबसाइट से बेचता है वहां पर तीन नहीं होते कितने लोग होते हैं दो लोग दो लोगों के केस में तुम काट हो गए ही किसका तो पहली चीज़ तो मैंने आपे क्लिरली ल 52 के अंदर एक लाइन लिखी दी उसने अपनी एक लाइन के अंदर ही clarity दे दी उसने का हर ECO को TCS क्लेक्ट करना है पहली बात तब अगर वो एजेंट की तरह भी नहीं कर रहा है दूसरा तब ही अगर वो क्या कर रहा है payment कर रहा है और तीसरा उसको किसमे करना है taxable supplies पे अभ net value of taxable supplies means any supply of notified services which are under 95 95 वालों को बाहर करने वाला काम ना इस लाइन ने नहीं करा वर उसने इंडिरेक्ली 95 वालों को बाहर कर दिया कैसे क्या बोलके हमें TCS कलेक्ट करना है on the net value of taxable supplies और net value of taxable supplies की definition में clarify कर दिया वो supply जिनकी उपर 95 है उन पर TCS नहीं आएगा तो मैंने crux यह पहला point कब नहीं आएगा जब हमारा ECO 95 के अंदर क्या है लाइबल है 95 के अंदर goods वाले आते हैं यह service वाले service भी सारी आती है notified चार नोटिफाइड अभी मैंने जो ब्रेक से बहले आपको चार्ट बनवाया वहां पर दो अलग parts कर दिये थे 95 वाले अलग चले जाओ other than 95 वाल मालो make my trip है make my trip के अंदर छोटे होटेल भी होंगे और बड़े होटेल रेडिसन वाले भी होंगे ब्रेक से बहले रेडिसन वाले एक्जामपल लिया था हमने अब मुझे बताओ आप make my trip के पास booking कराने आए आपने booking कर आते समय यह चेक करते हूं वह GST में रिजिस्टर है य किसमे लाइबल हो जाएगा 95 में और अगर आपने रेडिसन बुक करा दिया तो वह GST में अलड़ी रिजिस्टर है तो 95 आपली के बल नहीं होगा 95 नहीं होगा तो क्या करना है 52 तो अगर आप धिया से देखो MMT का डूल स्टेटस है कुछ सप्लाई के लिए 95 कुछ है राखि अगर MMT 95 में किसी भी सप्लाई के आ गया तो 52 में नहीं आएगा हम सप्लाई स्पेसिफिक बात कर रहे हैं जिस सप्लाई पे 95 आ गया उस सप्लाई पे 52 नहीं है मगर जब मैंने पांच सितारा होटेल की बुकिंग ली तो 95 में पे किया 52 में नहीं देल किया बड़ जब मैंने रेडिसन के लिए बुकिंग ली तो महाँ पर 95 नहीं आया तो आटमेटिकली क्या आ गया 52 ले रहे हो लिए तो सप्लाई स्पेसिफिक अलग-अलग बाते आप को करनी है जो मैंटर बोकारा वाला भी ओर्डर लेता है तो मैंटर बिलेक्ट लेटर क्या होता है 95 लगता है उस पर टी मैं नहीं आती सो दो यहां भालक बन जाता है靡िका यहां पर सप्लाई सबलाइश ब्योंच कालएक मारे जब इसी हो मारा का भी है कर रहा है एजेंट एजेंट वाला पॉइंट लिख लो यहां पर उनली एपलिकेबल पॉर गुट्स क्योंकि जो एजेंट का कॉंसेट होता है वो लगता ही किस के लिए है वाला कैस्स है मैंने कर आपको बन वापि दिया था यहां करो मा ने प्लॉस करें यहां तो यहाँ पर दो स्प्लाई हो गई मैंने मेङ हेले बॉक्स बैचने वाली iq लेबसाइट है में डिलिवरी को बोला तो 717 की सप्लाइ मैं टैस्पे करूँगा डिलिवरी क्या करेगा आपको सप्लायर को नो गया में डिलिवरी आपको नो गये तो यहां पर दो अलग-अलग सप्लाइब ठीक है जी टीस को सवाल ही नहीं आएगा जब यह उप्लायर के भीहाब पर पेमेंट कोलेक्ट नहीं कर रहा एक एक जांपल यह था मैंने जर्ज टायल का पेमेंट कलेक्ट करने की जुरद नहीं है अच्छा यहां पर एक नोटिंग भी अगर आम तोर पर को आप नहीं है को स्प्ट्रियोम्ट कर रहे होते हैं कि यहां पर कवर कि लडी पीमेंट तो क्वोन करता है के बाद इन हो सकते हैं येस अगर वो सप्लायरी जीस्ट में अन्रेजिस्टर्ड है क्या इसका टीसेस करेगा नहीं तो इसकेस के अंदर इस यो इसकेस क्लेक्ट नहीं अभी लिखवा दूंगा यह सारी चीज़ें अभी याद है दो क्लास बाद भूल जाओगे इसलिए मैं वह कौन को से हडल क्रॉ कुछने है वो नोट डाउन करा दूगा हाउ टू अप्रोच अप्रोच इन्वालविंग इसी ओ मैं आप लिखवा दूगा ठीक जी चलिए स्क्विट बढ़ाते हैं तो डी आगे बढ़ते हैं किस पर करना है लॉन ने बोला टीस करेक्ट करना है ऑन दा नेट वेल्यू टाइड करता हूँ टैक्सप्लाई का मुलब रहूँ जो एक्जेंट नहीं है यह नि मुझे बाद बताओ मैंने आप इसी ओकी तुरू सप्लाई करी बट मेक मारे डिलिवरी वाला जो एक्जाम्पल लिया मैंने किसी ओकी तुरू सप्लाई करी अमेज़न वगरा के पेच रहा हूं अगर वो जो गुट्स जा रहे हैं या सर्विस जा रही है वो क्या है इन अधर वर्ट्स अगर एक्जेंट कुर्स या सर्विस जा रहे हैं तो उस पर टीस की आपने के बिलिटी यह चीज़ नेक्स चीज़ नेट वेल्यू अब लाए मुझे एक बाए बताओ आप आप आमजोन पर जाके ऑडर करते हो मंत्रा पर जाके ऑडर करते हो हर वापिस कर देते हो आपने यह पसंद नहीं आया आ यापने क्याकर दिया वापिस यानि अब एक सेलर है मालो मैं अमज से ठीक है जी उन हजार ओर्डर की वैल्यू थी दो लाग रुपे दो लाग के ओर आए मैंने दो लाग की सप्लाई करी Amazon थे मगर इन हजार में से बीस ओर वापिस होगे जिनकी वैल्यू दस अजार रुपे थी तो अल्टीमेटली मेरे पास नेट वैल्यू कितनी आई Amazon से दो लाग के ओर आये थे जो Amazon ने मुझे देने हैं दस अजार का क्या हो गया था रिटर्न अब Amazon ने मुझे देने हैं एक लाख नब्वे अजार सवाल यह है कि सप्लाई तो दो लाग की करी फिर दस अजार वापिस आ गए PCS जो वन परसेंट का है वो दो लाग पे लगेगा यह नेट अफ रिटर्न लगेगा नेट वैल्यू को डेफिनेशन लोग पढ़ो एग्रीगेट वैल्यू आप्स अप्लाई और से एक तरह से उसे माइनस कर देंगे तो यहां पर नीचे मैंने एक्जामपल दे रहा जगा पढ़िए सप्लाईर नंबर नमबर ने एमाजॉन पर रिटर्न नेए वालो उसने सब्टेंबर के महिने में पर फ्लिप कार पर पिस्टेंबर के महिने में कितने की सप्लाई करी 15,005 और प्रॉटक्त रतना बड़ी है एक भी सेल रिटर्न ने तो अब नेट मुझे बताओ कितनी पेमिट करनी है 15,005 पर सेंट है अगें I want to ask 1% CGST 1% SGST total 1 है तो 1% IGST collect करोगे अगर Interstate supply हो रही है और अगर CGST हो रही है तो 0.5% CGST 0.5% SGST 1% किसका रहागी आगा अंसर खत्राइब वड़ा सेंपल सप्लाइर नमबर टू देखो लिपकार से स्पूरे में में सप्लाई कितने करी 25 लाग कि अलग अलग सप्लाई होएंगी कोई 50 रुबे की करी होएगी कोई तो यह तो तो अब मुझे बताओ बैठके प्लिपकार एक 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 इन्वाइस पर टीस करेगा फिलिपकार्ट गएगा मेरे पास तना टाइम नहीं है बैटके एक एक कर टीजिस करूं टोटल महीने में तुमने कितने की सप्लाइब करी पच्छेस लाग इसके अंदर हो सकता है आपके सकता है जहाँ पर छिदे कितने की हाँ गए है टो हो सकता है पचराइब आपने 30 April को समान खरीदा तो April और अपर पहले ही रिटर्न करोगे में में हमारी घडबर होगी पिछले महीने का रिटर्न आया इस बर सप्लाई कितनी हुई है 2 लाकी रिटन कितने का आया है पाँच लाग का पताई क्या क्या करना चाहिए माइनस पे माइनस वाले अबाउंड क्यों पर TCS कलेक्ट हो सकता है नहीं यहां पर Cbic ने क्लैरिफाई किया पॉर्ट नमर्स पड़ा उपर यहां यहां पर TCS सिंपल बाश्या में यहां पर TCS जब भी नेट वेल्यू नेगटिव आ रही है यानि सेल रिटरन जाद है उस महिने में और सप्लाई नहीं कम हुई है तो नेगटिव वाली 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 पर TCS नहीं आएगा यह करना इस साल भी TCS नहीं कर लेना और अगले महिने भी जाकर इसको तीन लाइक को को लेस मत करना इट विल हैव नो अप्लिकिबिलिटी क्लियर रहे वली जी आई डोंट इंग आस तक कभी कोश्चन पूछा है बट क्लारिफाई कर दिया मैंने कि नेगरिटिव भी हो सकता है अगला सवाल सर इसका मतले मुझे नेट वेली ओफ टैक्सिवल सप्लाई निकालनी है हर सप्लाईर की हर किसी का क्या करनाइhy tcs यह जो net value of rex supply करनी यह पर month करनी है यह पर quarter करनी है यह यह महिन बाद करने है यह अन पर साल करनी है टांगा स्य नुस्य गल्यान किसे होती है मंतली क्योंकि टीस तक immigrants क्रिकान मंतली होती लोजिक बड़ा सेंपल है इसका क्योंकि TCS जो करना होता है वो भी मंथली करना होता है और TCS की जो बोलते से स्केटमेंट बोलते हैं पीसेजिए जाती है वो भी कैसे जाती है मंतली अभी मैंने बता ही दिया थे वैसे अगले महीने की दस तारीफ जीकशाओ उसकता है TCS Amazon पे AVJ की ही अलग-अलग प्रांचे से रेजिस्टर्ड हो AVJ Delhi है AVJ हर्याना है AVJ UP है तिनों का GSTN क्या होगा अलग-अलग तो बताओ Amazon पे वो एक ही सेलर होंगे है तीन सेलर होंगे है तीन सेलर होंगे तीन GSTN है तो मेरा सवाल यह है यह जो Net Value of Taxable Supply है मालो AVJ हर्याना ने सप्लाई करी 15 लाग की एवी जे UP का रिटान आ गया तीन लाग का तो मेरा सवाल यह है एवी जे हर्याना और एवी जे का UP का TCS अलग-अलग काटोगे अलग-अलग कलेक्ट करोगे या एक साथ कर दोगे जब दोनों डिस्टिंग परसन है तो TCS भी क्या आएगा अलग-अलग क्योंकि भाई हम जो TCS कलेक्ट करेंगे वह सामने वाले की कैश लेजर में जाएगा और मैं रिसेशन चैप्टर में बार बार बोल चुका हूं जब 400 एविजे डेली ओर एवीजे यूपी रेजिशन लेंगे क्या उन्हुंका ईक एकेश ओर एक लिएट लेजर सेम होगा या अलग-लग होगा अलग होगा अलग अलग-अलग-अलग उम्हिस में ब्ल सेचसों एट सप्ट इस शैटwnoर है एजक्टन सब्लाइब और यह बार बार बोलने की जुरत नहीं है जब एक बार सेक्शन 25 में हमने इनको डीडीपी बोल दिया इनको कैसे ट्रीट करना है अलग-अलग ही ट्रीट करना है तो दो-तीन जो होती है मैंने यहां पर अब हमारी नई नॉलेज यह आई ब्रेक के बाद कि टीस जब कलेक्ट करना होता है इस यह को तो वह एक-एक इन्वाइस पर लग से कलेक्ट नहीं करता है वह क्या करता है पूरे महीने का एग्रिगेट देखता है पूरे महीने की सप्लाई जो उस इस कि तरह हुई है माइनस पूरे महीने जो रिटान हुआ है उस पर्टिकुलर महीने ठीक जी मुविंग ओन आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स चीज हमारी रेट्स ऑफ टीसी एस टीस का रेट कितना है वन वन मतलब पॉइंट फाइब परसेंट सीजी एस टी पॉइंट और आई जी एस टी हो तो फॉन परसेंट अब मेरा सवाल यह है तीस एस क्लेक्ट करते समय यह उने आई जी एस टी कर टीस कने आँ यह सीज्ट एस त्याव करना है कि कैसे डिटामिन होगा मैं एक्जाम्पल ले लकाओ सब्लायर है मालो सब्लायर है रेडिसल होटेल है क्यों है फ्लिपकार्ट जो कहां पर रिजिस्टर्ड है बैंगलॉर में रिजिस्टर्ड है अब मुझे बताओ इसमें टाक्स कुन पर करेगा एक्स लेमेटेड जब लोकेशन ओफ सप्लाइर और प्लेस अफ सप्लाइए दोनों हर्याना में है तो इस सप्लाइए पर क्या लगा होगा cgst और sgst लगा होगा ठीक है इन्वाइस पर cgst और sgst है तो अब मुझे बताओ जब को tcs collect करना है तो वह 1% igst collect करेगा या 0.5% cgst करेगा आपको देखना में इन्वाइस पर क्या लगा है में इन्वाइस इंट्र सेट्स अप्लाइए थी जो तुम्हारे थू हुए है अगर वह इंट्रस रेट थी उस सेटे क्या लगा होगा cgst और sgst और उस पर cgst यस्ट लगा होगा तो हमें भी क्या तरना है .5% cgst .5% sgst अब रॉबलम सब्छे क्लेक्ट तो क्या तर नहीं e co .5% cgst .5% sgst sgst को सिटेट का हरियाना का अब मुझे सवाल यह है क्या वो बैंगलॉर वाली रिस्टेशन से टीस कलेक्ट कर लेगा या वो हर्याना में आगे नहीं रेश्टेशन लेगा बैंगलॉर में बैठा एक इसी ओ क्लेक्ट करना चाहरा है यह हर्याना का सब्सक्राइब कर नहीं इसलिए प्लीज टेक्र प्लेगा यह नहीं पड़ेगी हर्याना में रसे हो सिमिलर्ली कल को एक वाइल लिमिटेड आएगा डेली वाला ठीक है जी वो डेली के किसी कस्टमर को बेचेगा तो क्या लगेगा cgst और डेली का sgst हमें कलेक्ट भी क्या करना पड़ेगा 0.5% cgst और 0.5% डेली का sgst तो और ECO को कहा रिष्टेशन लेनी पड़ेगी डेली में रिष्टेशन लेनी पड़ेगी बात सवज में आ रही है या नहीं आ रही है तो इसका मतलब प्लीज टेक क्या एमजॉन अभी मैंने ब्रेक से पहले क्या बताया अपना टैक्स पे करने के लिए अलग जी इस चिल लेता है एसी ओ के लिए अलग जी अस्ट और मेरा सवाल यह है अब टीस करने के लिए भी वह पूरे देश में एक जी इस चिल लेता है या स्टेट वाइज लेता है प्रॉब्लम समझ रहे हो क्यों कि वो उसको cgst और sgst जब collect करना है तो उस state में होना जरूरी है उसको सर प्रॉब्लम यह है registration लेने के लिए तो याद करो हमेरे पास place of business होना चाहिए लेने के लिए क्या होना चाहिए place of business तो सर अब Amazon को इक अदर एक place of business रखना पड़ेगा क्योंकि registration तब तक नहीं मिलती जब तक place of business ना हो याद हुए application के अंदर PPOB होता था APOB होता था अब मुझे बताओ अगर ECO को flip card को हर्याना में registration लेनी है तो उसके पास दिल्ली में एक ब्रांच होनी चाहिए दिल्ली में एक office होना चाहिए बट Amazon कहा रहा है मेरा तो खर्चा बढ़ा दिया तुमने बैठे बैठे मैं तो अच्छा का सा पैंगलोर से काम कर रहा था तो यहां परना registration के procedure में चोटा सा अब अगला सवाल GSTN के लिए आम तोर पर अप्लिकेशन को न जाती है और अजये रहीं कि कि अधार अधारा अधार को साथ दिन में चलेगा और अधारा तरण रही क्यों लोगई यह ऑप्ट नहीं करी यह फिसल वेरिफिकेशन में नेटरी कर दी या इट सब्रूल पोरे लग जा है तो साथ दिन नहीं होते क्या होते हैं तीस दिन वो सारा पूस जिरियानी लगा पूसारा किसके लिए नॉर्मल रिशेशन लेगे जब एमजोन अपनी इंटर्मेडिरी सर्विस के लिए जीस टन लेगा वो सारा पूसीजर करेगा अभी हम प्र प्रिस्क्राइब अप्लिकेशन आप याद रखना आरी ज्रो वन नहीं जाती क्या जाती है आज जी 07 इसका मतब क्या हुआ टीसीयस रजिस्ट्रेशन के लिए पीजिस रेजिस्ट्रेशन के लिए वी डोंट आप टॉपाईल आपने के लिए आरेग जी जिरो वन टीस्या सब्विस्टेशन के लिए में क्या फाइल करनी है आरेगे 07 अचा इंकम टेक्स में अप्लिकेशन वग्रामारे फॉर्म सिलिवर्स में नहीं आप गैस करो इंकम टेक्स में भी टीएस टीएस के लिए पर अपने के लिए और टीएस के लिए आरेजी 07 अचा उसके बाद यह एप्लिकेशन जाएगी मगर यहां देना अपनी वाली में साथ दिन चलते हैं यहां पर आज भी कितने दिन है तीन दिन के अंदर अंदर आपको और से वाला आज रिसक्राइशन रिय्टल वाली के लिए बी और आपको सब्सक्राइब कर लोगे लोगे हैं रिजी 06 तो फ्लीस लोगे ला एक जी वाला बंदा यह देखके यह जो certificate है यह TCS वाला है या दूसरा है क्योंकि ऊपर नंबर देखो गे तो दोनों के रिश्टेशन certificate में क्या होगा और EG06 अब यहां पर मैं आपको क्यों लाया यह पर 210 पंट 5100 हर्याना का आगल का यहीं इस लग सब्सक्राइब करना है etzd भी मैं क्वल फॉव्ट्वेसेश शेट कवेंव डियान को ह्रिश्ट इंव यह ребयाना में मगर हर्याना के अंदर मेरा है then it can simply mention the name of the state in part A of RE-07 and mention the name of state or unit territory in which its principal place of business is located in part number B relaxation छोटी सी है बट इंपाक्ट बहुत बड़ा है हमने बोला तुम्हें हर्याना में आकर कोई प्रिंसीब मेरा का पर है baikla atención क्रश मंञे हम दो ईसीओ करणाट का में पेटके बैठके हरमडेका में प्लेस रखे हर याना में टेसे डर ने सकता है येस बट मुझे बताओ विख्ता एक स्टेट में है मगर उसको TCS पूरे देश का सबस्ता करना है तो यहां पर एक बार लिखेलो यहां पर स्टार लगा लो पेज की नीचे लिखेलो सेच पेज ना स्टार लगा लिखो हैंस फिलिप काट फिलिप काट अधुडिक हेविंग हेड अपससिं can get TCS registration in Haryana without having a place in Haryana. इससे na ECO की बड़ी cost बचा ली नहीं तो ECO पागल हो जाता हर जगा ब्रांच खोल कोल के और वो ब्रांच किसी काम की नहीं है क्योंकि ECO का सारा काम तो online हो रहा है और website को manage करने के लिए यहीं ब्रांच बहुत है तो यहां पर एक बार डाइगरम बना लो एक यह है supplier supplier है हर्याना का यह है recipient recipient है recipient भी कौन है हर्याना का और बीच में हो रहा है ECO इसने इसको supply करी I am assuming 95 नहीं है 95 नहीं है तो इसने टैक्स पे कर दिया supplier ने CGST और SGST क्योंकि में इन्वाइस पर टैक्स कौन सा पे हुआ है CGST और SGST तो ECO को अब TCS के नाम पर क्या collect करना है TCS करना है 0.5% CGST और 0.5% क्या करना है SGST स्टेट स्पेसिफिक होता है या पैन इंडिया सेम होता है स्टेट स्पेसिफिक तो अब इस TCS को collect करने के लिए ECO has to get TCS registration in हर्याना ठीक है जी दूसरा case यहां पर एक और example ले लेता हूं माल लो supplier है सोच समय के जवाब देना इसका supplier है हर्याना में उसने ECO यानि Amazon flip card पर अपने आपको रिजिटर कर रख है customer आगे हमारे पास करनाटका का कस्टमर कहां का आगया करनाटका का हो सकता है नहीं हो सकता इस अब यह जो supplier invoice काटेगा इस पे मैं मान के चल रहो 95 नहीं है तो यह वह क्या लगाएगा इसके उपर IGST लगाएगा हर्याना में पे करेगा अपना वो तो ठीक है जी मेरा सवाल यह है इस करने के लिए वह उसी स्टेट की रिशेशन यूज करता है जिस स्टेट के अंदर कौन लोकेड़ है क्या प्राइब थैसप्लाे तो यहां पर है रोल्घ तरहर ऑल्सोएं यहर ऊल्सोऊण विलैड हर्याना में रिस्टेशन । तो ध्यान देना चÄघ करते समय वह हो को वहीं पर रिजिस्टर होनो पड़ेगा जांपेamer-स ए इसी वज़ास से Amazon को क्या करना पढ़ रहा है Amazon के supplier क्योंकि हर state के अंदर है इसलिए Amazon को भी क्या लेनी पढ़ रही है TCS के restriction हर state में हमने उसको relaxation मसी तनी दे दी कि अगर तेरे को हर state में restriction लेनी है हर state में तेरा place नहीं होना चाहिए place कहां पर हो सकता है कि कौन सा अब समझ में आए यह amendment क्यों की गई थी हमने ऐसा क्यों बोला कि बिना place का restriction देंगे क्योंकि जहां जहां मेरा supplier है मुझे भी वहां वहां restriction लेनी पड़ेगी TCS की ताकि मैं उसका TCS collect अब जब भी मैं हम बोलूँगा ना 1% तो अपने हां समझे ना 1% कब लगेगा अगर में इन्वाइस मां IGST है तो TCS भी क्या हो जाएगा IGST और अगर में इन्वाइस के अंदर CGST SGST है तो TCS भी क्या आएगा 0.5% CGST 0.5% SGST चलिए वापस आते हैं वापस आये जरा यहां पर हम में पढ़ रहे थे net value यह हमने पढ़ लिया चलिए इसके बाद page number next rate के बारे में भी पढ़ लिया अब next question यह आया सर income tax के अंदर अगर आपको यादो TDS TCS पढ़ा था तो एक threshold limit हुआ अगर ती जैसे याद दिलाओ मोंटर वहिकल के केस में TCS आता था अगर वो 10 लाग से जादा है similarly एक वो फॉरिन रेमिटेंस वाला section था उसके अंदर भी बहुत सारी वेंटमेंट आई थी सात लाग मगरा के लिमिट यानि income tax के अंदर TDSO या ECSO एक threshold limit होती थी वही लिमिट ही तो रट्टा मारनी होती थी हमें वही लिमिट तो याज रखनी होती थी उसी पे तो कोशन आता था तो सवाल यह आया सर इस यो जब collection करेगा कोई threshold limit है कि जो supplier मेरे दुरू सप्लाई कर रहा है वो 10 अजार 15 अजार 20 अजार 50 अजार कोई लि अगला सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं माल लो मैंने Amazon से सप्लाई करी Amazon से सप्लाई एक लाग रुपे की करी उसकी उपर cgst लगाया 9000 रुपे का sgst लगाया 9000 रुपे का ठीक है तो अब यहां पर tcs में भी क्या आएगा पॉइंट 5% cgst 0.5% sgst 0.5% किसका होगा एक लाग का होगा या एक लाग ठारा जार को अब अपने आप सोच के बता सब्सक्राइब यह वैल्यू प्लस टैक्स पर होगा मैंने आप से यह सवाल पहले भी कुछ होता है एग्रिगेट टैक्स नहीं जुडता जिस्ट लगाने के लिए भी टै अग्यान दे दिया ज़रा एक्जामपल करते हैं पहला केस सप्लाइर को नगें जीएस्टि में मिस्टर एकोन है रजिस्टर अगला केस ताइप आप सप्लाइब में जूम इन कर देता हूं ठीक है थाकि हमारा कोश्चन देखिए आंसर हम खुट करेंगे हमारी क्या क्या कह कितना है 900 और 900 जल्दे से बताओ PCS आएगा येस कितना आएगा 0.5% CGST 0.5% SGST 10,000 का या फिर 11,800 का PCS at the rate of 1% 0.5% on value of 10,000 आगे बढ़ते हैं point number 2 Mr. B unregistered है flip card से goods बेच रहा है और 10,000 के बेच रहा है GST चार्ज नहीं कर रहा बताओ अगर supplier unregistered है तो अभी पढ़के ITCS आएगा ये नहीं आएगा TCSE नहीं आएगा और आज से एक October से पहले ना ये वाला case possible ही नहीं था एक October से पहले ये वाला case possible ही नहीं था क्योंकि goods वालों को क्या लिए नहीं होती थी mandatory आज की रिट में ये पॉसिबल है yes मगर Mr. B के पास please take care क्या होगा enrollment number हो ये obvious है अगर वो ECO के supply कर रहा है और फिर भी goods दे रहा है तो वो कौन से वाला होगा enrollment number वाला होगा आगे बढ़ते मिस्टर सी रेजिस्टर है या अन्रेजिस्टर है services दे रहा है कौन से वाली जल्दी से बताओ 95 आएगा तो TCS आएगा नहीं यहां पर भी TCS applicable नहीं होगा ओला खुद 95 में क्या करेगा tax pay करेगा यह तो आपको पता ही है डी अन्रेजिस्टर है supply कर रहा है other than 95 through book my show मिरको service other than 95 से कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत किस से डिओन है क्या अन्रेजिस्टर हो सकता है यह तो हमेशा दी एक्सेप्शन थी अगर एक्रीगा टानोवर 20 अपर लेने की जुरह नहीं है अचा सर्वेसा लोगो भी अन्रॉल्मेंट नमबर लेने है कि आज क्लास शुरू करी जो एन नहीं लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई है गुड्स वालों के लिए इसके लिए आई है सर्विस वाले तो हमेशा से ही उनको बीस लग का बेनिफिट मिलता ही था चिक है फिर इस पर्टिकुलर केस के अंदर आंसर इस नो GST और TCS भी नहीं आएगा फिर बढ़ते हैं यह रिजिस्टर है यह क्या दे रही है एमाजन आप से गुड्स बंगर गुड्स कौन से है एक्जम्ट गुड्स है तो बताओ जल्दी से अभी टीस किस पर लेक करना है वेल्यों आफ टैक्सिबल सप्लाइज सप्लाइज में प्रिंटिंग के बाद में रिलाइज करी प्रिंटिंग के बाद जानेगा तो अपना जो वन परसेंट अप्लाइज करेंगे किस पर करेंगे यहां पर गलती से चत्टिसों लिख रखाए चत्तिसों मिस्टेक है मैंने बाद में रिलाइज करी प्रिंटिंग के बाद जानेगा चत्तिसों और आगे 20,000 कर जाना चत्तिसों गलती से टैक्स का मूंट लिखा हो गया टीसी एस टैक्स के मूंट पर नहीं आता इसे किस पर आता है इन्वाइस की वैली पर ठीक है जी र क्लैरिफिकेशन है मैंने उपर क्लैरिफिकेशन दे रखिया अगर आपको ध्यान से देखो यह टेबल थी जो मैंने नहीं पढ़ाई थी टेबल पढ़ लोग मैंने का था क्वेश्चन के थुरी पढ़ाऊंगा अगर सप्लायर अन्रजिस्टर्ड है टीस नहीं आएगा सब्सक्राइब तो यह वाला पॉइंट इंपोर्टन है आर्सीम वाली सप्लाई के उपर रिवर्स टीस नहीं आता लॉजिक लगाऊगे अपने अव्याद हो जाएगा एच रजिस्टर्ड है बट कॉम्पोजिशन वाला है कॉम्पोजिशन का चैप्टर पढ़ा नहीं है तुम्हें कोई एचेसन देखने ही जोड़ा था नहीं तुम अपनी पूरी टर्णोवर पर कितना पे कर दो वन परसेंट कुछ केसे में पांच भी होता है अभी चैप्टर नहीं पढ़ा तो मैं आपको कितना बोल रख है वन हां इतना फायदा वन परसेंट टैक्स पे करना है वन लुक्सान ही है आईटी से आपको नहीं मिलेगा अचा कॉंपोजिशन मेंडेटरी यह ऑप्शनल है इसलिए आपको यादो कि जब नहीं रेशिशन लेते हैं आरी 01 के पार्ट ए में बताना पड़ता है कॉंपोजिशन लेनी है या यह यादा रहा है यह ठीक है जी अ अब फॉम्पोजिशन भी नहीं कर सकता और यह नहीं कर सकता और यह जो सकता था यहाँ पर पर इस प्सिबल और नॉट यस पहली बात तो लिखो, इस पॉसिबल इस पॉसिबल आफ्टर पुनेस अग्ट 2023 की अमड्मेंड में अप लोग ने चैप्टर पड़ाई नी अभी तक तो मैंने रिस्क्शन बताई नीथि जस्न नॉलज़ के लिए बतानु नेवेंबर 23 तक a composition dealer was not allowed to supply any goods and services through ECO now they can supply goods through ECO but they are still not allowed to supply services इसलिए मैंने example भी किसका बनाया अचा अब एक composition dealer है flip card से supply कर रहा है flip card कह रहा है TCS collect करूं doubt यहां पर इसलिए आ रहा है क्योंकि TCS का rate भी क्या होता है 1 और composition को पे भी कितना होता करना होता है वन मैंने का वन इसको पेह करना है उसका वन ही क्या लेलू मैं TCS करूं या ना करूं CBIC ने बोले टेंशन मतले यानि प्लीज टेक केर वेन दा परसन इस रजिस्टर्ड इस नॉर्मली रजिस्टर्ड यह इस रजिस्टर्ड ऑला रजिस्टर्ड आँ तो टी केंश आएगा की यह वाने ख़ु सेल ओप लेंड बड़ा तेलो सैक्योल्टी को लेंड क्या होता है कि अगर नेट करना है नेट वैलियोफ टैक्स अपलाइ जब सप्लाइव ही नहीं है तो टीचिस यह तो यह वाला गुगल कर बीशामं अब देदेगा तो सारा प्रोविजन ही क्या हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं टाइम ऑफ कलेक्टिंग टीस अच्छा दो चीज़े होती है एक होता है इन्वाइस कार्ट करना जब मेरे पास और आएगा मैं इन्वाइस कार्ट दूगा और पेमेंट बाद में आएग आच्क क्या होगा दिक्कती होईगी इन्वाइस कटेगा जैसे ही इन्वाइस कटेगा प्रे मईने में मैं अच्छी लगती इन्वाइस कटेगई मुझे और चाहिए जो हमें करें। में बीडियों पता क्या होता था Most of the section में at the time of credit or payment which time पेज़ी अरट ना पेमेट ना करो टीजिश कार्ट लो ओंठा के यहां भी यह पेमेट करो ना करो सामने वाले ने इंवास कार्ट दिया है तो उसका TCS का कर लो अपर है क्लेक्ट कर लो तो नीचे मैंने आप लिख दिया क्लेटिकेशन टीस तो बीजिस तो इस तो बीक्रेक्टेट वंस्ट सप्लाइइव थे तू इस यह इंडेशन ने बोला बाद में कशलेक्टर करेंगा जैसी इंवाइस इशू हो गया टीस आएगा यह नहीं आएगा मन्तली पेकरने ंगले मेने की 10 तारीक ते ऌने की साथ इंकम टेप्स में जमा मंन्तली होता है Thousand यहां पर प्लीज टेक केर, यहां पर रिटर्न नहीं होती है, यहां पर स्केटमेंट होती है को से GSTR 8, और यहां पर सिंग है बल्कुल, दस तारीक तक अगले मेने की जमा कराओ, और 10 तारीक तक या फाइल करो, GSTR 8, ब्रक ही अगने मेंट्ट फालतूंत हुशा रहा है जमां करूं मन्तली लिद्ट करो अगरे मैंने की मिनाचा अलग होती यह जब एक बंद खुद टैक्स करें जिस्टीरा मेने की 11 भीais तरी अगले मैने की 20 तारीक पॉर्टरली भी हो सकती है यहां पर हम उसकी में रिटर्न की बात नहीं कर रहे हैं यहां पर किसकी बात कर रहे हैं PCS की अगले मैने की दस्तारिक तक जमा कराओ और स्टेट्मेंट फाइल करो कौन सी GSTR 8 अब मुझे बताओ स्टेटमेंट के अंदर वो क्या बताएगा क्या बताएगा पहले क्या बताएगा डिटेंट ओट्वर्ड अधूर्ड सप्लाइद उप गोड़ने के दस्तक जमा कराना है और अगले महिने की दस्तरी की क्या फाइल करना है GSTR 8 अच्छा कल मुझसे लाइव में किसने डाउट पूचा था सर अगर TCS सामने वाला पे ना करे तो तूपर देखो TCS पे नहीं करोगे अचाने बिट समय लेत करोगे तो क्या लगेगा इंटर्स्ट एट अट आठ दे रेट ऑफ अथारा परचेट इंकम टेक्स में बहुत में लेट कातने यह टीजिस लेट जमा कराने का इंटरस्ट होता था लेट काटने का होता था 1% per month और part of month और लेट जमा कराने का होता था 1.5% per month और part of month income tax में जो rate होता है न वो पर month चलता है यह 18% per month होगा 18% per month होगा नहीं तो obvious ही वात है यहां लिखा नहीं आप अपने मानलो कुन सा है यहां पर पर एनम होगा तो जितने दिन का डिले होगा न मानलो 10 तारीक के बाद करा 11 तारीक से जब तक जमा कराया वहां तक के डिज निकाल लो divide by 366 इस साल ली पिर एप्ली से के इस साल का वरा कोशन आएगा 23-24 में 24 कौन सा है लीप यह ने जितने में आए सप्लाई बाद में करी दूसरे वाले के सप्लाई पहले करी पैसे बाद में आए पैसे जंबर जी आते रहें क्या देखना है तब क्या किया होगा हमने इन वाइस किया हो तो मैंने ऐसी जबर्दस्ती यहां पर बना दी और करेंगे सप्लाईर के कहां पर चला जाएगा यहां पर ध्यान देना आटोमेंटिकली इस नहीं जाएगा आटोमेंटिकली जाएगा माल लो इस यो ने गलती से अपने जी स्टी आर एट को फाइल करते समय मेरा जी सिन गलती से लिख दिया तुमारा लिखना था जी सिन पंदर डिट का होता है ना एक बिट इधर की दुर ही क्या किसी और किसी और किदर हवाले हो सकता है अच्छा म तुमने मेरा जी स्टेंट डाला ना मेरे कॉमन पोर्टल पर टेबल बनेगी उस पर रिफ्लेक्ट होगा मैं चेक करूंगा क्या यह सही आया है गलत आया है तो अप्रूब करूँगा जैसी अप्रूव करूँगा मेरे एक लेजर में आ जाएगा अगर मुझे लगता है यह क्या जाता है वो जाता है और आखरी चीज़ अगर एक इसफ्यों करेश कर लटीस यह कभी हिस के जिपलाईर की संभांग सकते हैं वह को मेरे हैंollen को सब्सक्रीके अब टेंटेटल of the volume of the goods and services supplied through it और ECO के डिटेल देनी पड़ेगी TCS तो कब आएगा जब ECO involved है मुझे बताओ आप और मैं offline transaction कर रहे हैं कोई marketplace वाला involved नहीं है या 52 लगेगा नहीं 52 सिर्फ तभी लग सकता है जब कौन involved है ECO तभी लग सकता है अब अगला चीछ बढ़ते हैं TDS TDS के section कौन सा है 50 वाल एक बाद जल्दी से TDS का concept याद करा हो income tax म काटते थे तो 10 लेते जमा कराते थे TDS की return फाइल करते थे TDS का certificate issue करते थे वो TDS का जो आपने मेरा deduct किया वो मेरे 26 AS में आ जाता था और income tax मुझे क्या मिल जाता था उसका याद है यह सारा कुछ यहाँ पर भी इन्होंने यह किया इन्हों के कहा मालो यह मिस्टर ए मिस्टर यह सप्लायर इसने लाक रुपे की सप्लाई करी चाहिए वो सप्लाई गुड्स हो चाहिए वो सविस्टर और उसके ऊपर 18,000 रुपे का टैक्स है 99,000 का CGST हो सकता है यह 18,000 का क्या हो सकता है IGST यह कौन है recipient आइडली यह 18,000 रुपे टैक्स को पे करने सरकार को सप्लायर को वो recipient से चार्ज कर रहे और सरकार को पे कर रहा है सरकार ने का इस बंदे पर विश्वास कर गया तो और मुझे बताओ चोरी कर गया तो सरकार हर किसी की regular assessment करती है या आम तौर पर self assessment करती है self assessment तो सरकार ने का वही सेम चीज़ जो income tax में हुई थी divide and rule सरकार ने recipient को कहा जब त इस एक लाग ठारा जार में से क्या कर ले ना TDS काट तो मुझे बताओ what is the difference between TCS and TDS देखा जाए तो TCS भी काटाई जाता है बट TCS ECO काटता है इसलिए उसका नाम TCS है क्योंकि ECO तुम्हें payment करनी रहा तुमारी payment collect करके दे रहा है तो TCS का concept GST में कब आएगा जब ECO involved है TDS का concept ECO involved ना हो तो भी आ सकता है येस अगर सरकार बोल दे 51 में मैंने तुम्हें coaching service दी तुमसे मैंने GST भी collect किया क्या सरकार तुमको TDS के ले लाइबल कर सकती है येस करना चाहे तो कर सकती है येस और नो ठीक है जी मगर अब सर इंकम टाक्स में तो ना TDS के अलग-अलग section थ बहुत सारे section थे और सर हमने तो पहले सी mood बना लिए chapter छोड़ने का तुमारी लाइन आखरी में complete कर देता हूं करोगे चलो अच्छी बात है करोगे तो मैंने बहुत मेनत करी थी PDS के अंदर मैंने अलग-अलग जाका पढ़ाई थी छोड़के मत जाना फोड़के जाना है त क्योंकि यहां पर कहने के लिए तो 51 में हमने क्या बोल रखा है रेसिमेंट को लाइबल करेंगे बड़ प्लीज टेक केर यहां पर सिर्फ एक ही तरह के रेसिमेंट लाइबल है आए जरा इसी चैप्टर की स्टार्टिंग में पेज नंबर 7.1 पेज नंबर 7.1 वू इस ला का डिपार्टमेंट या एस्टैबलिश्मेंट दूसरा कोन है लोकल अथॉरटी थीसरा कोन है गर्मेट की एजेजिसी और फोर्थ कोन है नोटिफाइड परसन अभी तक तीन लोगों को नोटिफाई कर रखा है पहला कोई भी अथॉरटी जो पार्लेमेंट की किसी एक में बनी है या लेजिसलेचर के अक्ट में बनी है और उसके अंदर 51% से ज़ादा इक्विटी किसकी है गवर्मेंट की है दूसरा कोई भी सुसाइटी है जो गवर्मेंट ने बनाई है और सुसाइटी रिशिशन इन्प लोगों ने टीडियोचा आटना है अब मुझे बताो मैंने तुम्हें कोचिंग सर्विश दी क्या 51 में तुम्हें सरकार लाइबल करेगी नहीं मैंने अगर अपने किसी क्लाइंड को सर्विश किया उसको लाइबल व्हों कर रहें अच्छा इन लोगों को का डिवारे किया है अगर यह रेसप्लाइब थो डिटाइब रेसप्लायर रेसी पेंट सो देविल only if TDS will come, only if recipient is any of these persons, अगर recipient इन में से कोई है तभी TDS आएगा, अधर्वाइस TDS नहीं आएगा, अजी दोनों TDS लगेंगे, GST वाला TDS भी लगेगा, इंकम टेक्स वाला TDS लगेगे, दोनों लगेंगे, इनका डाउट यह है सर, इंकम टेक्स वाला TDS और GST के दोनों आएंगे, या नहीं आएंगे, जस्त मैं आपको नॉलेज के लिए बतारू, हमारा ना, क्या कहते है, जो अभी TCS पढ़ गया, ECO वाले केस में, इसके अंदर एक इंकम टेक्स का TDS का सेक्शन भी है, और वो सेक्शन पिछली बार तक स्लेबस में था, इस बार से हटा है वो, ECO के केस में, इंकम टेक्स में भी TDS कटता है, मगर वो TDS मैंने आपको नहीं पढ़ाया, क्योंकि वो सेक्शन से हट गया है, मेरको तो प्रॉब्लम यह आ ग इसलिए उन्होंने शुकर है क्या किया, पिछले साल तक क्या किया, इंकम टेक्स वाला TDS स्लेबस में नहीं था, इंकम टेक्स वाला TDS स्लेबस में था, इस बार क्योंकि GST में TCS जाला, तो शुकर है इनको किने समाज़दारी थी, इंकम टेक्स में वो TDS सेक्शन क्या हो ग और उसमें GST कभी है दोनों अलग-अलग लौ चल रहे हैं अलग-अलग चीजे चलते हैं ठीक है अच्छा यह सारे परसन ही आद हो गए उसके अंदर टैक्स को एड मत करना इसका मतलब मैंने अगर आपको सप्लाई करी वह थाइलाग रुपे से कम है तो उस पर इवन इव आप एक लोकल अथॉर्टी को आपको टीएस काटने की जुरत नहीं है पहला डिफ्रेंस टीएस का क्या है टीएस के अंदर कोई कर रख है अगले एक साल तक हर महीने में आपको सप्लाई दूगा हर महीने उस्प्लाई देता हो वो 30,000 की देता हूं तो एक इन्वाइस कितने का 30 का मगड़ टोटल कॉंटाक कितने का तीन लाग साट अजार का टीएस आएगा या या नहीं आएगा प्लीज टेक केर तो तुम्हें याद ना हूँ उन्हें तो शाद मैं याद होगा उनके लिए एक्जामपल ले लेता हूँ 194C था इक के इंकम टैक्स के ंदर उसके अनदर होता था configurate исп okay का भी टाइम लगाया है था ठैक है पढ़ देना जाकर पास्ट में टाइम में जाना जाना है पीसे पास्टम आसे पर ने 194C था, वहाँ पर contract तो work का TDS होता था, वहाँ पर threshold बता कैसे होती थी, या तो individual contract की value 30,000 से ज़ादा है, या पूरे साल की payment एक लाग से ज़ाद है, वह individually भी देखना होता था और पूरे साल का बना था, यह section कुछ हद तक उसके जैसे है, फर्क है है, यहाँ पर individual matter नहीं करता है, इंडिविजुल इन्वाइस जितने मर्जी का हो, contractual, total contract मेरा अतुमायरा साथ, जो अलग लग सप्लाई करूँगा, वो कितने का है, धाई लाग से, ठीक है जी, अच्छा, TCS का रेट कितना होता है, 1, 1 मतलब 1 CGST, 1 SGST, नहीं, 0.5% CGST, 0.5% SGST, प्लीज टेक केर, TDS का रेट होता है, 2%, TCS 1 नहीं होता, TCS 1 होता है, TDS कितना होता है, 2, तू का अलब क्या हुआ, 1 CGST, 1 SGST, अलब कितना होता है, 2, अगली चीज बताओ, TDS का जो रेट है, 2%, वो वेल्यू पर अप्लाई करोगे, वेल्यू प्लस टैक्स पर अप्लाई करोगे, अच्छा, वेल्यू कौन सी होनी चाहिए, वेल्यू ऑफ टैक्सिबल सप्लाईज, यहां पर अल्रड़ी लख रहा है, इ अगला सवाल, मैं एक सप्लाई कर रहा हूं, तुम गवर्मेंट डिपार्टमेंट हो, और उस सप्लाई पर रिवर्स चार्ज लगेगा, तो सप्लाई टैक्स पे करेगा या रेसिमेंट पे करेगा, रेसिमेंट, भई टैक्स ही तुमने पे करना है, तो तुम मेरा TDS ओर नहीं, यहां पर भी TDS अपनी के फ inventions रहा हूं, और आखरी सवाल, मैं composition dealer हो, मैं तुम्हें supply कर रहा हूं, और reverse でも давate tax pay करना है, sorry, reverse charge नहीं है, मैं composition dealer हो, तो भी कर TDS आए गा या नहीं आएगा, यह तो भी TDS आए गा, तो composition dealer येलियन पस्तुम ten नहीं है यह चीज़ इंपॉर्टन है दो केस ऐसे हैं जहां पर TDS बिल्कुल नहीं आएगा इस इंपॉर्टन कौन से केस है पहला वेर गुड्स आर सप्लाइड बाइवन पीएस्यू तू अनदर और दूसरा वेर गुड्स आर सप्लाइड टेक प्लेस बिट्रें वन टैक्स चांज कर लें तो कि यह ऑगया यहां पर कर लेते हैं ए रजिस्टर पर गुड्स करें कितने के करें तीन लाग फिस्ट कितनें यह शूर फचाट तर और पचथर यस अगर अगर रेटिश्वाइड को और में जळा हो और रो थो एजीन हर केसट में हमारा रैसीपेंट कौन है रैसीपेंट एक टी एस यू माले लेदे PSU TDS काटे की yes 2% कितना 2% 3,00,000,000 का या 3,00,000,000 का 3,00,000,000 का B unregistered है कैसी unregistered है TDS applicable नहीं होगा same question मनाएं मैंने TCS वाले C registered है बट service कोई सी दे रहा है exempt exempt service दे रहा है तो TDS applicable नहीं होगा D registered है taxable goods भी दे रहा है taxable service भी दे रहा है goods दो लाग के service दे लाग की है अच्छा दोनों individually डाइलाग से कम है मुझे individually देखना है combined देखना है combined contract की value total कितनी है डाइलाग से जादा है तो TDS आएगा 3,00,000,000 का है ठीक है E taxable goods दे रहा है दो लाग के service दे रहा दे लाग की दे लाग की service है कौन सी exempt goods कोन से है taxable डेड़ लाग को नहीं देखना सिर्फ किसको देखना है दो लाग और दो लाग क्या डाइलाग से कम accordingly TDS नहीं आएगा अगला question taxable goods हैं तीन लाग के exempt service है डेड़ लाग की कर रहे है supply ही नहीं है तो TDS नहीं आएगा फिर TCS को collect करने की date क्या होती थी अगले महिने की 10 जमा कराने की और क्या फाइल करना होता था GSTR 8 ठीक है यहां पर क्या है अगले महिने की 10 तक जमा कराना है तक जमा कराने की यह दिए यहां पर बस GSTR 8 की जगा हमने क्या कर दिया GSTR 7 तो 2 GSTR याद रख लेना 7 किसकी होती है 7 TDS वाले की और 8 किसकी होती है इसएउ वालो की दोनों एक ही काम करते हैं दोनों जिसका TDS काया है यह जिसका TCS कलेक्ट किया है उसकी डिटेल देते है उसकी इन कंले बताते है और अब बताओ उसने अगले मेने की 10 और जो आपकी स्टेट्मेंट है GSTR 7 या GSTR 8 वो भी कैसे फाइल करो अगले मेने की 10 अच्छा जैसी वह फाइल करेगा उसके बाद बताओ क्या होगा उसके बाद मेरे पास यहां पर दिखेगा reflection of TDS amount as e-cash ledger same to same तरीका होगा मेरे को reflect होगा lift auto populate होगा मैं अपने common portal पर जाओंगा check करूँगा मैंने कोई supply PSU को करी दिया या नहीं करी ऐसा तो नहीं गलती से आ गया अगर okay है मैं क्या कर दूँगा validate कर दूगा और जैसी validate करूँगा तुमने मेरा TDS काट है वो मेरे कहां यहां पर आ जाएगा e cash लागा तो अब यहां पर इन्होंने घडबढ़ कर दी पॉइंट नमर फाइप पड़ो रेसिपेंट इस रिक्वाइड टुड़ के समय नहीं किस क्यूपा है पेमेंट नो इस इंपॉर्ट दोनों में डिफरेंस है वाली तीस और TDS में फरक है है फ जब supplier कई कर आ है इनवाइस कारता है payment कब आई है मेटर नहीं करता है TDS कब काटना होता है जब सामने वाले को पेमेंट करी है मटर यह एक important point है दोनों के अंदर क्या है डिफरेंस है तो मुझे बताव सामने वाले को payment करनी है अभी सामने वाले ने मैंने सामने वाले को सिर्क पेमेंट करी है अडवांस दिया है कि अडवांस पे भी डिट्यस आएगा या नहीं आएगा यह और मैंने अगर उसको पेमेंट बाद में करी है तो यह वाली चीछ ठीक है नेक्स चीज हमारी क्या हो गई मैनर ओव डिपॉजिट यह तो हमारा क्लियर यह अच्छा एक छीज मताने की जुरत नहीं है वह यह हमें TDS काですね कि या लेनी होतीयाfly सपरेट यह सेपरेट लेनी होतीय है स्पया बंडिपाट्मेंट हो सकते अपनी सप्लाइपले असyear क्ले लायबल हो क्या को यह इस त्यस्टेशन वाले चेप्टर पे जाने की जुरतनहीं है तुर्फ आपको पॉइंट नीचे आखरी पॉइंट है बाद में पढ़ लेना पॉइंट नमबर सिक्स के बाद पॉइंट नमबर सेवन है यह रहा एनी परसन लाइबल टू डिलक्ट टीडियस उसे क्या लेनी पड़ेगी की mandatory registration और आप से पूछना चाहूंगा यह जो TDS काटने वाले को mandatory दिलवा रहे हैं इसकी same GSTN चलेगा या अलग GSTN आएगा तो इसको registration को apply करने का जो तरीका होगा वह आरीजी 01 वाला होगा या अलग application होगी अलग same to same application registration procedure exactly same same copy paste मारा मैंने वही आरीजी 07 जाएगी तीन दिन के अंदर अंदर क्या आ जाएगा और यहां पर भी वह पॉइंट है क्या पॉइंट है अगर तुम किसी नई स्टेट के अंदर जाकर रिशन लेना चाहते हो उस स्टेट के अंदर तुमारा प्लेस हो बिजनस हो यह जरूरी नहीं है मैं बैंगलॉर में हो सकता हूं बढ़ क्या हर्याना में टीडियस के रिशन ले सकता हूं yes same to same copy और और कुछ रहें हमारा है यापर यह वाला एक्जांपल भी हो गया एक चीज़ हो रहें यहाँ पर बस एक एक्स्ट्रा चीज़ा यह भी इंप्रोटन लिख लो जो टीडियस में नहीं है टीडियस के अंदर है जो इंपर्टन चीज़ें वह मैंने आपको हिलाइट करा द कि सैलरी का टीडियस कार्ट है तो फॉरम 16 आता है अनुल बेसेश पर किसी भी और सेक्शन में टीडियस कार्ट है तो फॉरम 16 A कौंसा है ज्यान देना मेरी रिटर्न टीडियस की किस में जा रही थी ? GSTR 7 और TDS certificate किसमें आएगा GSTR 7A और यह मैं खुद नहीं करूँगा यह automatically common portal लेगा जैसी मैंने TDS के return file करी automatically 7A आया इस 7A को मैं क्या देदूँगा जिस बंदे का TDS काटा है मैंने 5 दिन के अंदर अंदर आ जाएगा उसको TDS certificate देदूगा तो जैसे इंकम टैक्स में TDS का certificate होता है form 16 और form 16A यहाँ पर भी टीडियस का certificate है GSTR 7A बस पर किया है PCS के अंदर कोई TCS का certificate यह प्रॉब्लम है यह भी होना चाहिए था यह नहीं होना चाहिए था यह नहीं होना चाहिए था बट एट एक का कोई provision नहीं है इकैश, इकैश एट वाले और टीडियस वाले अलग GSTR लेंगे इनके दो लेजर खुलेंगे पला को इसे वाले लाविबिलिटई और एकैश क्रेडिट से क्या तुम अपने TDS TCS को पे कर सकते हो नहीं तो यहाँ पर एक point दोनों जगा common है जो भी अपनी TDS और TCS की payment करेंगे न वो किसे करेंगे e-cash से in fact इनका e-credit ledger होता ही नहीं एक credit ledger क्यों नहीं होता क्योंकि credit ले नहीं सकते क्योंकि तुमने यह registration अपना tax pay करने के लिए नहीं ली तुमने यह registration किसी और का TCS या किसी और का TDS जमा करवाने के लिए ले रहे वाली चीत विद्धाट हमारा TDS का provision हो गया done मैं आपको आज की class के बाद अभी मतलब class कदम हो गई आपको और खाली पेज कहां दिखेगा खाली पेज है नहीं ल extraction कि इस चेप्टर के starting में इस चेप्टर से पहले वाला जिरबार रहे वह प widow चुरूँ हो रहे है उससे पहले दो चीज्च भी अभी मैं, just अभी भेज देता हूँ मैं, साथ साथी मेरी आज कोई क्लास नहीं है, एक चीज भेजूँगा, जो सारी कहानी मैंने बताई, कैसे 95 से घुमते घुमते 52 पे जाते हो, stepwise लिख ले ना, क्योंकि अभी दिमाग में fresh है, बाद में भूल जाओगे, दूसरी चीज, TDS और TCS का comparison लिख के दे रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि exam में question आएगा, differentiate between TDS and TCS, ऐसा question नहीं आएगा, बट वो difference इसलिए जरूरी है, ताकि जब आप TDS, TCS पढ़ोगे ना, सारे provision same है, बस उन 5-6 points जो अलग हैं, उन पर focus कर ले ना, TCS कर लिया, तो TDS क्या हो जाएगा, automatically हो करेंगे, तो हमने chapter 2 और 3 के question में को discuss कर लिया थे, जो registration वाला chapter है और जो TDS, TCS वाला है, इसके कल पहले question discuss करेंगे, and then we'll start with the next chapter, जिसका नाम क्या है, exemptions, ठीक है जी, चलो, हाँ जी, जी, good morning everyone, चलिए, कल हमारा chapter number 7 था, basically TDS और TCS वाला कलम ने खतम कर लिया था, class के last पे मैंने आपको यह चार्ट दिया था, एक बार read कर लेते हैं, इसको चार्ट बनाना का हैं, वो भी मैंने आपको बता दिया था, चार्ट हमें page number 6.14 पे बनाना है, ठीक है, 6.14 पे आपको खाली space दिखेगा, वहाँ पर बना लेना हूँ, चैप्टर number 7 से जस्ट पहले और चैप्टर number 6 के बाद, दो चीज़े मैंने दी थी, एक तो जो हम बार-बार discuss कर रहे हैं, हमारे steps कौन-कौन से हैं, before we apply section 52, कौन-कौन से steps आएंगे हमारे, सबसे पहले चीज हमें SEO चेक करते हैं कि SEO कौन-से वाला है, दो दरह के SEO होते हैं, एक जो अपनी website से बेचते हैं, दूसरे कौन से marketplace, TCS का concept हमेशा कहां पर आएगा, marketplace पे, पहले चीज़ चेक करती है, marketplace वाला TCO है या नहीं है, अगर खुद की website वाला है, वहाँ पर ना तो कोई TCS आएगा, नहीं वहाँ पर क सवार में सोचेंगे, सर्विस वाला है, तो चेक करेंगे क्या, सर्विस इस 95 वाली है या नहीं है, 95 कितनी सर्विस में लगता है, टोटल, चार, चार सर्विस कौन सी notification में है, 17 by 2017, देखो, अगर 95 लग गया, तो 52 का सवाल नहीं उठता, मगर 95 नहीं लगा, और हम 95 के अलाव concept है, वो goods और service दोनों के लिए होता है, या goods के लिए होता है, goods के लिए, तो यहाँ पर goods वाले ही आएंगे, service वाले issue यहाँ आए नहीं सकते, अगर agent की तरह भी behave नहीं कर रहे है, तो आखरी सवाल क्या बूचेंगे, कि क्या वो हमारे भीहाफ पर payment handle कर रहा है या, नहीं, ज जिस supplier का TCS collect करने वाले हो, उसलिए GST पर एक किया होना चाहिए, यानि वो GST में क्या होना चाहिए, रेजिस्टर होना चाहिए, क्या supplier ECO के दुरू supply करें, अन्रेजिस्टर हो सकता है, यस, कल की class में हमने देखा था, service वालों के लिए exception है, और goods वालों के लिए भी, अब 1 October दो जावते इसे exception create कर दी गई है, अगर वो रजिस्टर चेक, whether the supplier is registered, if he is not registered, then no TCS, if he is registered, then an TCS, अचा, registered जो supplier है, उसका भी चेक कर लेना, वो tax pay कर रहा है यानि, ऐसा हो सकता है, supplier registered हो, मगर उसकी supply exempt हो, yes, कल हमने पढ़ा था, TCS आता है, on the net value of the taxable supplies, तो अगर हमारी supply at the end, हम हमारी exempt supply है, तो उसके भी TCS नहीं आएगी, अचा, ऐसा हो सकता है, supplier registered है, supply भी taxable है, बड़ वो reverse charge में है, yes, क्योंकि reverse charge के अंदर, recipient को tax pay करना होता है, तो supplier का TCS हमें collect, नहीं करना, ये सारे hurdle क्रॉस करने के बाद, final conclusion के आएगी, हमारा TCS अल्टर 52 आपके, ठीक है, लिखके ना, ताकि exam के समय असानी हो, अभी तो याद है चीज़े, exam के समय याद होनी जरूरी है, फिर कल TDS का concept भी कर लिया था, TCS कोंसे section में होता है, 52, TDS किसमें होता है, 51, TDS की बात करे, TDS income tax में तो बहुत लंबा scope होता है, उसका, बहुत सारे लोगों को TDS काटना होता है, पड़ा था, government के department होने चाहिए, local authority होनी चाहिए, PSE होनी चाहिए, government agency होनी चाहिए, कोई भी ऐसी authority, जिसमें 50% ही का उससे लगा holding, central government की है, या कोई भी society, which is owned by central, basically government department type के recipient होने चाहिए, तब भी वो TDS काटेंगे, तो मैं आगला पन लिखा, कोई भी goods and service चलेंगे, कोई भी supplier चलेगा, मगर recipient कौन होनी चाहिए, specified, अचा, TCS के case में क्या होता है, supplier कौन हो, registered होना चाहिए, क्या goods and service matter करते है, yes, goods सारे आजए, या service हमें कौन से वाली चाहिए, services other than 95 वाली, मगर इस बार important चीज़ क्या होती है, TCS के लिए, recipient कोई भी हो, मगर वो supply किस के थू होनी चाहि चाहिए, जिसको मर्जी हो, TDS में matter करता है, recipient कोन होना चाहिए, specified recipient, ठीक है, थर्ड चीज हमारी आई, क्या TCS collect करने के लिए, कोई threshold लिमिट थी, या नहीं थी, नहीं, मगर TDS में लिमिट थी, yes, कितने थी, धाईलाग, धाईलाग invoice की value थी, या contract की value थी, contract, अगर मेरी इस सम कारने की जुरत नहीं है, TDS is applicable, if the contract value is more than धाईलाग, जब हम धाईलाग चेक करते हैं, वो including GST है, excluding GST है, excluding GST, GST उसके अंदर add नहीं है, ठीक है जी, अचा, आगे आए थे हम, next नहीं हमारी, दोनों लोगों को TDS और TCS काटने के बाद जमा कब कराना है, अगले मेने की 10 पार अचा, जैसी जमा कराएंगे, एक-एक statement भी फाइल करनी है, statement दोनों की अलग है, TCS वाले की क्या है, GSTR 8, TDS वाले की क्या है, GSTR 7, मगर दोनों को ही अगले मेने की 10 तारिक तक submit दरना है, दोनों ही, जिसका भी TDS के TCS collect किया है, उसकी retail देंगे, उसका GST in देंगे, उसकी supply की value देंगे, etc, based on that, दोनों ही cases में, चाहे मेरा TDS कट है, चाहे मेरा TCS collect हुआ है, वो जो भी TDS के TCS है, वो मेरे कहां पर आ जाएगा, E-cash ledger, बट इससे पहले की E-cash ledger पर आये, मुझे उसे validate करना पड़ेगा, वो common portal पर दिखेगा, मैं उसे validate करूँगा, जैसी validate करूँ के अंदर एक नहीं चीज होती है, क्या TDS certificate, जैसे income tax में form number 16 और 16 नहीं थे, वैसी GST के अंदर कौन सा है, GSTR 7A, और आप generate करोगे, common portal पर आटमेटिकली generate हो जाएगा, जैसी आप GSTR 7 फाइल करोगे, GSTR 7 का फाइल करोगे, अगले महिने की 10 तारीक को, उसमें 5 तिन और और आप जिसका TDS काट है, उसे क्या देत होगे, TDS certificate, प्रेक्टिकली ना TDS certificate का कोई काम नहीं है, क्योंकि वो जो TDS काट है, वो आपकी common portal पर वैसी reflect हो रहा है, जब वो automatically आई रहा है, मैं खुद ही validate करके उसे e-cash ledger में लेके जा रहा हूँ, क्या TDS certificate का कोई रोल है, नही बट traditionally income tax में चला आया है, तो यहां पर भी उन्होंने क्या किया, TDS certificate बना, एक और डिफेंस हमारा हो गया, TDS और TCS collect कब करना है, यहां पर ने TDS लिख दिया, गलती से यहां पर क्या आना चाहिए था, TDS, TDS और TCS collect या deduct कब करना है, रूल अगल है, TCS के इंदर, क्या रूल होता है या नहीं होता है, तो collection पहले भी हो सकती है, collection बाद में भी, मगर हमें TCS कब collect करना है, TCS has to be collected at the time of invoice, TDS की बात करें, TDS में प्रोविजन बिल्कुल्ट है, यहां पर invoice या supply के समय नहीं करना है, at the time of payment, जब payment करेगा recipient उस समय उसे TDS काटना है, अच्छा payment आम तौर पे supply से पहले आती है या बाद में आती है, बाद में आती है, आम पर, पहले supply होती है payment, बाद में आती है, बढ़ क्या advance हो सकता है, या नहीं सकता है, तो आप से बूर चाओंगा advances पर TDS काटना है, या नहीं काटना है, तो यह मैं at the time of payment, क्लिक रहे है वाली जीज़मारी, यह हम माल लो हमारा supplier जो है, PCS की बात कर रहा हूँ, supplier का नाम है X Limited, हमारा recipient है जिसका नाम क्या है, Y Limited, supplier भी हर्याना में है, और recipient भी कहाँ पर है, हर्याना में है, supplier ने recipient को supply करी क्या लगाया होगा, CGST और SGST, consistent का SGST लगाया होगा, हर्याना का, अच्छा यह supply जो हुई है, वो ECO के ट्षी तरू हुई है, ठीक है थlausieg है थाडर पार्टी, US取 Aquí is a click confirm। मार् tरू हए अब जैसी, issue कीतरू हुई है, आप जैसी, yeah, eocy Inner लेजरी की तरह," emission wp से जाया, TCS 2C1 percent में होगा है," अब यहां पर मुझे बताओ, इस case में , और फुलिए तो कि यह सब करेंगे प्रोप ना पर नहीं होती है और ऑढ इस लिए को रिश्टेशन पर लेनी पड़ेगी हरियाना में लेनी पड़ेगी अचा इसे को रिश्टेशन लेनी में section 52 वाला वो अलग होता है या सेम होता है अलग होता है इसके केस में REG01 नहीं जाता REG01 नहीं जाता है इसके अदर एक फॉर्म होता है REG07 जाता है तीन दिन के अंदर अंदर आपको अगर हमारा सप्लायर अगर हमारा सप्लायर एक्स लिमिटेड का है और वाई लिमिटेड का है एक्स लिमिटेड हो गया हर्याना में वाई लिमिटेड है डेली के अंदर एक्स लिमिटेड ने वाई लिमिटेड से क्या चार्ज किया होगा अगर यह सप्लाई ECO की तरह हुई है तो बताओ इस केस में ECO TCS जब कलेक्ट करेगा तो सप्लाईर है उस स्टेट में रिजिस्टर होके महर्याना में रिजिस्टर होकर वो TCS कलेक्ट करेगा किसका पहले मैं सिंपल केस लेता हूं मालो यह वाला यह हो गया सप्लाईर अपना है हर्याना के इंदर फिर हो गया कौन सा रेसिपेण्ट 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 गवर्याना में है और यह जयाँ पूरा चेप्टर पड़ लिए हमने अभी तक मुझे एक वाल बताओ POS का मैं पूरा रिवाइस करने को अच्ते का देखते हैं पर नगी है यह देखते हैं यह सारी चीज़े देखते हैं तो अभी मैं अलगरा केस लेता हूं पहला कि तो पहला किस लेता हूं पी ओएस भी कहा पर है हर्याना में तो एक एक करके बताओ पी ओएस हर्याना के अंदर है रेसिपेंट भी हर्याना के अंदर है तो इसने क्या चार्ज किया होगा कि समय वह क्या करेगा और एक मिन्ट के लिए यह मानके चलते हैं पी ओएस हर्याना के अंदर नहीं है पी ओएस डेली के अंदर चला गया ऐसा हो सकता है रेसिपेंट हर्याना के अंदर है तो क्या लग जाएगा आइजिस अब सोच के बताओ यहां पर रेसिपेंट जो है टीडियस काटेगा सप्लायर की स्टेट में है सप्लायर हमारा हर्याना में है सप्लायर हमारा हर्याना में है रेसिपेंट हमारा हर्याना में है आर अब इस पर्टिकुलर case के इंदर मान कर सलते ह爱 या नियुक्तित रुटेलिक गशिए के सिर्वध ऑद पर तो चाहिश रएवट इना धर अर्याना होस hopes उसका एप हिस आफ इस GU ना अगर गुद्गाओं में झाकर रेच्टरेट कालों होंगा थो घ्रियानाया जूंटभाट्रिकति एक डेली के इंदर है यह चार्च जिया करेगा स्टी और स्टीर रॉपल्म में high chyba प्रापलम यह में जो क्या है प्राप्लम यह रेखेज पिंड गभन्मेंटiran डिपार्टमेंट जिसको TDS काटना है वो खुद कहां पर है डेली मगर TDS किसका काटना है 1% CGST और 1% हर्याना का तो आप प्रॉब्लम यह है इसको जाकर क्या करनी पड़ेगी हर्याना में रेश्टेशन लेनी पड़ेगी तो फिर भी प्राइवेट सेक्टर वाले हैं सरकारी सरकारी लोग जा जाकर क्या रहे हो कि हम डेली में बैठकर पहले कहां जाएं हर्याना में जाकर सप्लायर का क्या करें तो यहां नहों ने एक exception दे रखिए टीडियस की जड़ा एक बार रीड करते हैं आकरी पॉंट हमारा कल रह गया था ग्लास खतम करने के बाद रिलाइज हुआ मुझा है पेज नमबर 7.5 पेज नमबर 7.5 युनीक केस वन टाक्स डिड़क्शन is not required. Please read carefully. It lays down that where the location of supplier and place of supply are in the same state and unit territory. बताये जल्दी से location of supplier and place of supply same unit territory और state में होंगे तो इसका मतलब क्या लग रहा होगा? CGST और उस state का SGST लग रहा होगा. And which is different from the state or unit territory of the recipient. डिड़क्टर किसी और state के अंदर बैठा हुआ है. तो उस case में there will not be any TDS. Please take care. TDS कब नहीं आएगा? Logically सोचो. Place of supply और location of supply किसी एक state में उस state का हर्याना का CGST, SGST लग रहा है. मगर recipient किसी और state के अंदर बैठा है. तो recipient को यहां आकर registration ना लेनी पड़े. इसलिए हमने वहाँ पर provision नहीं क्या डाल दिया. There will not be any TDS. मगर इस चीज का दियान रखना मैंने तीन illustration बनाई है. सोच समझ के जवाब देना. पहला case supplier हर्याना का है? recipient हर्याना का है? POS भी हर्याना का है? TDS आएगा यह नहीं आएगा? Yes. POS और location of supply दोनों हर्याना के हैं. क्या लग जाएगा? SGST और CGST. SGST कोंसी का हर्याना. recipient को दा हर्याना में बैठा है यह नहीं बैठा? Yes. recipient क्या करेगा? TDS काटनेगा. 1% CGST, 1% SGST. अगला case supplier का हर्याना? recipient का हर्याना? POS का हर्याना? Delhi. अचा location of supplier हर्याना? POS का है? Delhi. क्या लगेगा? IGST. IGST लगेगा? बढ़ ध्यान दो. recipient का उसी location में या नहीं है? उसी state में है. क्या recipient को किसी और जगा जगा पर registration नहीं है या हर्याना में लेना हर्याना में? तो क्या TDS आएगा या नहीं आएगा? Yes. बस फर्क है TDS क्या आएगा? 2% वाला IGST. और तीसरा case देखो. Supplier कहां पर है? हर्याना. POS कहां पर है? हर्याना. तो क्या लग जाएगा? CGST और SGST. बढ़ रैसी बढ़ का मेठा है? Delhi. क्या उसको हर्याना लाकर कष्ट देकर registration दिलवाएंगे? नहीं. अकॉर्डिंगली यहां पर हमने बोल दिया there will not be any. ठीक है जी? clear है? तो यहां पर इसको डियाग्रमेटिकली बना दो. यह है location of supplier हर्याना. किस चीज़ को डियाग्रमेटिकली बना लो? location of supplier हर्याना. यह है हमारा government department. government department हो गया हमारा क्या? recipient. लेट से यह बैठा है डेली के अंदर. और POS माल लेता हूं मैं कहां पर है? हर्याना में. POS हर्याना के अंदर है. तो यहां पर लिख लो here. CGST and हर्याना का SGST. H SGST लिख लेना. H मतलत है हर्याना का SGST. Here. government department. Government department would have to. Take TDS registration. In Haryana. But. To save the pain. To save the pain for government department. Section 51 said. No need for three years. Section 51 का. तुम आराम करो. तुम टेंशन मतलो. Ideally. मेरे हिसाब से पता क्या है? यह provision temporary है. बहुत जल्दी डिलिट हो जाएगा. क्यों? क्योंकि आज की rate में. क्या government department बिना हर्याना में प्रमाइसेज लिए? recession ले सकता है? Yes. 2017 में जब यह provision आया था ना, यह exception आई थी. उस समय ना, यह exception नहीं थी कि तुम्हें वहाँ पर premises नहीं लेना. तो उस समय नोंने exception क्यों create करी थी? कि government department को जाकर एक नहीं आप रिमाइसेज लेना पड़ेगा, etc. बाद में जब अमेंडमेंट करके हमने यह बोली दिया कि बिना प्रमाइसेज का रिमाइसेज ले सकते हो, और ECO वाले कस्ट लेते ही हैं, तो government department क्यों नहीं राले हैं, उनको भी exception नहीं मिलनी चाहिए, तो मेरे इसाफ से यह exception है, हो सकता है by the time आप CA final तक पहुंच हो, यह exception डिलीट हो जाए, क्योंकि मुझे बहुत हाई चांसेज लग रहे हैं इसके डिलीट होने के, reason being, last year जो amendment आई थी कि बिना premises हुए, आप हर्याना में जाके क्या ले सकते हो, TDS की रिस्टेशन, उस amendment को लाने का reason ही क्या था, यह वाला case था, बड़े इन्होंने अभी फिला लि ठीक है जी, क्या लगेगा, CGST लगेगा और हर्याना का SGST लगेगा, अब यहाँ पर जो ECU है, वो बैंगलोर में है, कली मैंने case बताया था, क्या ECU के case में 52 में ऐसा benefit है या नहीं है, नहीं, ECU के case में ऐसा benefit है, नहीं है, ऐसा benefit नहीं है, तो here, TCS will apply, TCS will apply, and to collect TCS, ECU will have to take registration, will have to take TCS वाली registration, in the state of हर्याना, और ECU को ज़्यादा कश्ट नहीं, तो हमने यहाँ पर कह दिया था, ECU के वास place of business ना भी हो, तो भी हर्याना में रिस्ट्रेशन मिलेगी, उसको यह नहीं मिलेगी, ठीक है, तो कल मैंने जो चार्ट भेजा था, नोट डाउन कर लिया किताब में नहीं किया, अगर कर लिया है, तो एक पॉइंट और डाल लो उसके अंदर, और इस पेज को refer कर ले ना, 7.5, पहले यह नोट डाउन कर लो, उस चार्ट के अंदर ना, एक पॉइंट और डलवा है, आप बैंगलॉर में बैठे-बैठे, IGST का TCS कलेक्ट नहीं करते हैं, इन शॉट TDS और TCS कलेक्ट करने के लिए उस स्टेट में जाना जरूरी है, जहां पर कॉन लोकेटेट है, सप्लाइब, वहां जाना जरूरी है, आतो रही है, मगर दिक्कत इसलिए नहीं आ रही है, यहां पर IGST का कार्ट सकते हैं, बैठे-बैठे, वह अपने POS देख लेंगे न, इस सप्लाई का जो POS है, उसी साफ से प्रेटवारा कर देंगे, एक बार यहां पर देखो, जो मैंने नोटिंग के लिए दिया था, इस नोटिंग के अंदर न, एक तो यह कर ले न, यह EDS का रेट होता है 2%, ECS का रेट होता है 1%, ठीक है, एक तो यह दिफरेंस और आखरी दिफरेंस इस वे न, सेवेंथ डिफरेंस यहां पर डाल दो, नोट EDS, इफ, लोकेशन ओफ सप्लाईर एंड पी ओएस इन स्टेट वन, किसी एक स्टेट वन के अंदर, एंड, रेसिपियंट इन स्टेट टू, अगर रेसिपियंट अलग बैठ है, मगर POS और लोकेशन ओफ सप्लाईर स्टेट नमबर वन में है, तो वहाँ पर TDS हमने माफ कर दिया, ताकि उसको स्केट वन में रेसिपियंट ना लेनी पड़े, जबकि यहाँ पर नो सच रिलाक्सेशन, अगर ऐसा सेम केस ECO में है, तो नो सच रिलाक्सेशन, ECO will have to, ECO will have to take ECS registration in स्केट नमबर वन, ठीक है जी, विद दैट हमारा TDS और TCS का चैप्टर हो गया, जो चैप्टर नहीं आए है, उनको लेकर मैंने क्या किया है, CA final के questions, जो अभी चैप्टर नहीं आए हैं, जैसे TDS हो गया, CA final के questions को adapt करके आपके लिए डाल दिया, तो अभी अगर आप TDS, TCS देखोगे, तो हमारी बुक में सिर्फ ये 5 questions दे रखे हैं, that's it, मगर आगे मैंने कुछ questions क्या लगा दी है, CA final से जो पास्ट यर के questions थे, वो adapt कर दी है, obviously आज से 3-4-5 attempt बाद जब इंटर के questions हो जाएंगे, तो मैं ये हटा दूँगा, बट अभी आप पहला बैचो जिनके लिए ये chapter है, तो ये मैंने CA final के question लगा दी है, CA final के question का अवलब ये नहीं कि CA final के question बहुत मुश्किल है, it's just that वो chapter पहले CA final में था, अब वो गहाँ पर आगए CA intermediate में था, ठीक है जी, एक बार नज़र डालते है, point number one, whether the rate of tax of 1% notified under section 52, 52 TDS का है या, TCS का है, TCS का, is CGST और SGST और a combination of both CGST, combination of the both, क्योंकि CTS का rate के तरह होता है, 1, TDS का rate के तरह होता है, 2%, बहुत ही simple question, आगे, is every e-commerce operator, is every ECO required to collect tax on behalf of the supplier, इसका आंतर क्या लिखोगे, जो exceptions है, exceptions 4 थी, कौन कहुंसी, 95 वाला, जिसको 95, अब एक्जाम में अपने आप language बना लेना है, any ECO is liable to pay tax in respect of the services, notified under 95, दूसरा कौन सा करना है, दूसरा कौन सा करना है, जब टैक्स, मैंने पूरा चार्ट कल बनवाया था, वो जो मैंने स्टेप्स बनवाया थे, वहीं आंसर करने है, और दूसरा क्या है, एक ECO जो कैसे भीव कर रहा है, agent, CBIC का टेस्ट लिख देना, वेर ECO is authorized to issue the invoice, थर्ड चीज मारी क्या थी, जो हमारे बिहाफ पर, supplier की बिहाफ पर payment collect नहीं करता, फूर्थ आप लिख सकते हो, ECO जो अपनी website से बेचता है, फिफ्ट लिखना चाहो, ECO अगर supplier कौन है, unregistered, इस तरह से कुछ exceptions डाल दो, और के दो false, every ECO is not required to collect TCS, ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं, state whether the provisions pertaining to the tax collector source under section 52, will be applicable if P10 limited sells watch through its own website, क्या अपनी website से हो तो आएगा, नहीं, आप लिखो कि the provision of section 52 is applicable, only if a supplier other than ECO, supplies goods or services other than 95 through the ECO, in case ECO खुदी सेल कर रहा है, the TCS provisions will not be applicable, ठीक है जी, there is onus of filing monthly and annual statements by ECO, examine the technical veracity of this statement, मैंने भी annual statement के बारे में discussion नी करी, मैंने चुडवा दिया था, मैंने का था फाइनल के साथ discuss करेंगे, हमारा returns वाले chapter के साथ discuss करेंगे, मन्तली के बारे में बात कर लिए थी, TDS वाले को भी मन्तली फाल करना होता है, TCS वाले को भी मन्तली, TCS वाले की स्टेटमेंट के होती है, GSTR 8, और TDS वाले की GSTR 7, TCS की बूछी है, अगले महिने की कहुंसी तारिक, 10 तारिक, बस यह लिख या जेंगे, इस टेटमेंट इस नौरेक्ट, अगले महिने रहे हैं, जाएक एक एक करके चेक करते हैं, बेच किया रहे हैं? वाच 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 वोले तो गुड्स, 95 वोच अगल होगा, नहीं, अचा मार्केट प्लेस मॉडल है या नहीं? हम क्या अपनी वेप्लेस से बेच रहे हैं, किसी और वेप्सेट से तो मार्केट प्लेस मॉडल भी हो गया, टिक गुड्स हैं, तो बेसिकली 95 भी नहीं लगेगा, अचा कोशन में कहीं पर भी गिवन है, वो हमारा एजेंट है, नहीं, और क्या हमारी आप रभी तक यह लिख है, पेमेंट हैंडल कर रहे हैं नहीं, तो हम इसने अपने आप आंसर में इंक्लूड कर लेंगे, मतलब कि अगर पेमेंट इंक्लूड कर रहा है, तो यह वाली चीज हो जाएगी, और वाचिस के बारे में कोई एक्सेमिशन नहीं लिखी, तो अपने आप अपने कोई एक्सेमिशन नहीं मानने, तो पहले उपर प्रोविजन लिखोगे, जिसने में इसका आंसर दिखा जैता हूँ, साथ साथ आपको, 7.4 का आंसर इन्होंने, यह तो क्या करते हैं, इस यह वाले एक ही लाइन के अंदर, सारा कुछ एक्स्प्लेन करने की कोईशिश करते हैं, प्रोविजन अफ लॉव में, आप अगर चाहो तो अपनी लेंगज में लिखो के जरूरी नहीं है, एक ही सेंटेंस में पूरा प्रोविजन आ जाना चीजिए, तो इन्होंने क्या लिखा, As per section 52, Every e-commerce operator not being an agent, shall collect an amount calculated at such rate not exceeding 1% as may be notified by the government on the recommendation of council, यह लिखने की जरतनी है, क्योंकि आज की rate में रेट कितना है, 1% ही नोटिफाइड है, on the net value of the taxable supplies made through it, where the consideration is to be collected by the operator. Now, आप एक्जाम में यह exact same language लिखो पॉसिबल ही नहीं है, आपको keywords क्या लिखने है, जो important है, every e-co not being an agent, who is required to collect consideration on behalf of the supplier, shall be required to collect e-cs at the rate of 1% provided जो supply करी है, वो 9.5 में नोटिफाइड नहीं है, ठीक है जी बस इस नहीं लिखो, मैंने कमल को वो भेजा था है, चार्ट स्प्रिंट के लिए, तो इवर कमल से बात करो, जैसी उसकी दुकान खुटी है, और उस चार्ट में ना कुछ एड्स लगी है, वो अमने टेलिग्राम पे डाले, वो एड्स हटा देगा, सिर्फ चार्ट से नहीं है, मुझे और इतनी ही चाहिए है, बाकी उंगले मैं ने गुरूप पे डाल जी है, तो जो हमें में चीजे चाहिए न, वही आंसर में होनी चाहिए, यह ICI क्या करेगा, ICI बिल्कुल वही लैंग्वर्ज जो स्टड़ी में कॉपी पेस्ट कर देगा, इससे यह मत मान के चलना, तुम्हें भी लैंग्वर्ज लिखनी है, प्रैक्तिकली वह लैंग्वर्ज लिखना पॉसिबली नहीं है, बट कीवर्ड होने चाहिए, अगर तुमने यह नहीं लिखा, Every is your not being an agent, अगर तुमने यह नहीं लिखा, तुमने यह नहीं लिखा, 7.10, मनिहर एंटरप्राइज़ रजिस्टर्ड इन डेली, इस एंगेज़ इन दी सप्लाई ओफ वेरियोज गूड्स एंड सर्विसेज एक्स्क्लूजिवली तू गवर्मेंट डिपार्टमेंट एन एजन्जिस, क्या इस कॉश्चन में कोई ECO involved है, नहीं, ECO नहीं है, तो क्या TCS आएगा? नहीं, सेक्शन 52 भूल जाओ, TCS नहीं आएगा, अचा, यहां पर हम बेज किसको रहे हैं? गवर्मेंट डिपार्टमेंट को, रेसीपेट हमारा गवर्मेंट डिपार्मेंट होता है, मनेहर, GST में registered है, and persons notified under 51, it has provided the information related to the supplies made, their contractual values, and the payment due against each of them in the month of October, अचा, TCS के अंदर कोई threshold limit होती है? नहीं, TDS में threshold limit होती है? कितनी? 500,000,000 अभी, जो मैं supply कर रहा हूँ, उसकी value है, यह contract की value है? ऐ अगर आम यहां से देखो, काटना है यह नहीं काटना थाई लाग की थे तरेशोर्ड के लिए पेमिट नहीं चेक कर नहीं है क्या है लुए एन्वाइज्टर लुएत के समय और ते इन्होंने बहुत अच्छी काम किया क्या किया है मैं कोस्चन करने के लिए लिए और करने के लिए और दे सकता था क्या इनुए्स अक्तोबर में हुए मगर पेमेंट डवेंबर में उनपर प्रखाट से इन्वाइस सप्टेंबर में हुए बट उनकी पेमेंट कब करी हमने ऑक्तोबर में उनके टीडियस इसमें आएगा ऑक्तोबर इन्वाइस रेल्वेंट है ठीक है अच्छा अब डाइलाग के लिमिट चेक करते हैं वह इंक्लूजिव ऑफ जी एस्ट है एक्स्क्रूडिंग द रखा होगा पहले से तो 18% का रेट है अब यहां पर एक एक करके शुरू हो जल्दी से कल्कुलेटर निकालो दो लाग साथ हजार डिवाइड बाइए एक सो अठारा इंटु हंड़र बताते जाओ जल्दी से मुझे क्या क्या है क्या हमारी वेल कॉंट्राक्ट वेल्यु ड सप्लाइज अंडर कॉंट्राक्ट एक्स्क्रूडिंग जी एस्टी लेस देन वर्किंग नोट में यह आंसर नहीं लिखोगे तो मार्स नहीं मेलेगी ठीक है आगे बढ़ते हैं सप्लाइब कार रेंटल सर्वेस्टू मुनिसिपल कॉर्परेशन ऑफ डेली रेसीपेंट त यहां पर भी टीडियस नहीं लिखेंगे अगर मैं आंसर साथ साथ खुल लूँ तो पहले यहां पर उन्हों निकाली बेल्यू निकालने के बाद और यहां पर टीडिएस आ रहा तो ठीक है नहीं तो निल लिख दिया निल हर चीज के साथ सथ क्या आएगा माराइब वर्कि machinery to PSU located in उत्तराखंड PSU को दिया PSU याद करो specified deductive में आता था येस पैसिफाइड डिड़क्टि अंदर PSU आता था वो तो सही है मशीन कितने की है पांच लाग नबबे हजार तो पांच लाग नबबे हजार PSU उत्राखंड मैं मान के चलतों गुड्स भी वहीं पर डिलेवर होंगे होंगे फड़ा सा याद करों POS में section 10 के इंदर गुड्स का पर होता है wherever the movement terminates for delivery तो हम यहां मान के चल रहे हैं में डिया उत्राखंड तो इस इन्वाइस पर क्या लगा होगा तो मैं भी क्या डिड़क्त करूंगा हमें भी क्या कर डिकन चाहिए आई जी एस्ट तो हम 25,000 रुपे का 2% IGST लेंगे 25,000 का 2% IGST कितना हो गया प्लीज टेक क्या गलती क्या कर होगे 5,000,000 का 2% कर दोगे 5,000,000 का 2% नहीं आएगा टीडियस कब काटना होता है जब पेमेंट के रही गई है जो जब बाकी पेमेंट करी जाएगी टीडियस बाकी उस समय आएगा इस इस सम्थिंग विच विच चेकिंग ओनली फॉर थ्रेशोल्ड परपस बदेट एडियस विल बी अप्लिकेबल ऑन दी अमांट ऑफ चिक जी आगे बढ़ते हैं चलिए सिक्स वर्टी नाइन डिवाइड एक्स ओठार राइं टू हंडड कितना हो गया पांच लाग पचार्ट अगर्ट अगर्ट अभी जो फेस्ट वेस्ट वेस्ट ना उन्हीं के लिए ब्लाक इन वाइज लिए अभी में जो हैं वो कलर भूप बार लिए चार पर पांच के लिए पंदरा के लिए और उसमें एड्स लगी है एड्स हटा देगा मेरे आप से आगे भी करोंगे दस तेप से लिए मैं एक्चली कल भूल गया अपना प्रिंटिंग वाले को बोलना कि आपके चार्ट निगाल के रख दे सेरे सरे जब घर से निकला तब मुझे याद आया तो कोई नहीं अभी जब पढ़ेंगे तब देख लेंगे तो 649 हमने बैक कैल्कुलेशन करी कितना बना पांच लाग 50,000 पांच लाग 50,000 जब हमने किया तो 5,500,000 तो यहां पर एक चीच चेक करो हमने सोसाइटी जो है ने क्या लिख रख है एस तो अब हम 50,000 रुपे पे टीडियस काटेंगे बड़ चेक कर लेते हैं इस इन्वाइस पर लगा क्या होगा फिर से चेक करो हम कहां के है डेली के यह सोसाइटी भी कहां की है डेली की तो अब एक्जाक्ट पी उएस निकालने की जुरत नहीं है क्योंकि सर्विस बताने रखी हमें नहीं तो चाहता तो पी उएस भी आप से निकलवा लेता बट अभी हम मान के चलेंगे लोकेशन ऑफ रेसिपेंट को क्या मानेंगे पी य सेक्शन 12 सबसेक्शन 3 के डिफॉल्ट रूल क्या होता था पी यह सब सर्विस का लोकेशन ऑफ सर्विस रेसिपेंट तो हमारा डेली में प्यूस है और लोकेशन ऑफ सप्लायर भी कहा है डेली में इस इन्वाइस पे क्या लगा होगा cgst और sgst और अब बताओ tds के नाम पे भी हम क्या काटेंगे वन परसेंट cgst और वन परसेंट चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं नेक्स्ट पॉइंट हमारा इंटीर डेकोरेटर ऑफ आंध्र भवन लोकेटेड इन डेली सर्विस कॉंट्राक्टर्स एंटेर इंटेर इंटेर इंटीर डेकोरेटर सर्विस कॉंट्राक्टर इंगर रिजिस्टर ओनली इन आंध्रपदेश अच्छा यहां पर ना पहले तो एक चीजी यह देखनी पड़ेगे कि कल हमने exception पढ़ी थी वो ध्याननी रामिर को exception हमारी क्या रही location of supplier कहां पर है यहां पर डेली में POS कहां पर है यहां पर डेली के अंदर मगर recipient हमारा कहां पर है आंध्रप्रदेश में कल हमने TDS में exception पढ़ी थी अच्छे से कि अगर हमारा recipient कहीं और located है POS और वहां पर है तो इसको यहां पर TDS काटने के लिए हमने क्या रखा है मना कर रखा है तो वह वाली exception यहां पर use करिया और finally यहां पर बोला है TDS applicable नहीं होता अगर recipient डेली में होता तो काम चल जाता बट हमने यह ध्यान नहीं दिया recipient को डेली में नहीं है recipient डेली के बाहर है जबकि POS और application of supply रखा है डेली के अंदर है accordingly यहां पर TDS applicable पॉइंट नमबर सिक्स सप्लाइओ प्रिंटेड बुक्स एंड पोस्टल कार्स तु वेस्ट डेली पोस्ट ऑफिस आउट अउट ओफ दी कॉंट्राक्ट ऑफ 9,72,000 कॉंट्राक्ट ऑफ बुक्स हैं जो सात लाग की है और बा है उसको हमें TDS पॉर्पस के लिए कंसीडर नहीं करना क्या थ्रेश्वर्ड में भी कंसीडर करना है नहीं थ्रेश्वर्ड भी धाई लाग के अंदर में कंसीडर नहीं करना तो 2,72,000 की बैक कल्कुलेशन करोगे कितना निकल के आया 230,509 अकॉर्डिंगली धाई लाग से कम परपस के लिए exempt वाली पर TDS PCS नहीं आता है अगे बढ़ते हैं maintenance of street lights in municipal area of East Delhi the maintenance contract entered into with the municipal corporation of Delhi also involves replacement अच्छी बात कलम ने ना exemption वाला chapter पढ़ दिया था अभी ये वाली entry मैं exemption से link करा दूँगा कलम ने government वाली exemption पढ़ दी तो the maintenance contract entered with the municipal corporation of Delhi involves replacement of defunct lights and other spares however the value of the supply of goods is not more than 25% of the contract and it is an activity relation to a function which is entrusted to a municipality under 243 W अगर कोई local authority या पंचायत कोई भी function करती है जो आर्टिकल 243 G में है और आर्टिकल 243 W में है तो वो तो 7 to B में supply नहीं होएगी और अगर यही काम पंचायत और मुझे अपने खुद ना करके government authority करे तो उसको क्या अगर रखा था एक्जम इसकी बात नहीं हो रही हमने पीछ प्यॉर लेबर कॉंट्राक्ट हो यहां पर प्यॉर लेबर है नहीं या फिर अगर यह एक composite supply हो जिसमें material का component 25% से जाधा नहीं है तो question में ध्यान से देखो यहां पर हम Municipal Corporation of East Delhi को help कर रहे हैं constitutional function में उसके अंदर हम goods भी दे रहे हैं और goods की value 25% से जाधा नहीं है तो question आपको आपको खुद बताएगा नहीं आपको खुद पता करना पड़ेगा क्या यह supply taxable है या exempt है exempt है और आगे बताओ अगर exempt है तो क्या इस पर TDS आएगा नहीं अच्छी बात है कल मुझे बोलना पड़ता कि बाद में पड़ेंगे अब हमने कल पड़ी लिया था तो फाइनल ची कि मैंने कुछ CA final के resources से निकाला और बहुत अच्छा question आई है ठीक है अगला question बढ़ते है 7.11 देखिए Will your answer be different if money or enterprises is registered as a composition dealer अगर composition dealer होगा composition dealer का भी TDS काटते हैं yes no change in answer even if we are a composition dealer there will be TDS कोशन बतल जाता हूँ Will your answer be different if he is a unregistered person? Unregistered person है तो TDS और TCS दोनों नहीं है Will your answer be different if money or enterprises ने जो भी उपर वाली supply करी है सारी reverse charge में है Yes अगर supplier में reverse charge वाली supply करी है उसका TDS या TCS तो आईसे किसी भी तरह से वो चीज पूच सबता है चलिए 7.12 आस्मा लिमेटेड है सप्लाइड गूर्ट सुअ लोकल अथॉरिटी 7,56 जिसके इंदर 12 परण का GST included है back calculation करके बताओ 756 divided by 118 मत करना इस बार 112 इंटू 100 कितना हो गया 675 शे लाग पचात्तर रहार रुपे Determine the amount of tax to be deducted at source also determine the interest liability if the amount of TDS deducted on 15 October 2014 is deposited on 20 December पहले तो उसने वोला TDS का मोट निकाल लो निकाल लेते हैं कितना हमारा एता हमारा कितना है उसने इसने ताइम पर आपन सब्सक्राइब कराया पहले तो नेवेंबर को कब तक जमां कराना था तो लेट होंगे तो तो पर मन्त यह पर एनम इंकम टेक्स में पर मन्त होता है यहां पर क्या करेंगे तेरह पांत सो इंटू अठारा पर्षेट डिवाइड बाय त्री शिक्स्टी सिक्स कर देंगे और थो जबिस पच्चिस अगला साल है चौबिस पच्चिस तो हमारा थेज़़ लीप यह रहे ना चौबिस पच्चिस तो हमारा नॉर्म है और कहां से कहां तक निकालेंगे हम सब्सक्राइब यहां से लेकर बीस दिसेंबर दोजार चौबिस वोटामटे कितने दिन होगे जए दिगिन लेते हैं 11 से गिनना शुरू करना 10 को इनिकलोड मत करना जब भी इंटरेस्ट लगाते हैं अगले दिन से लगता है तो हमारा लगब लगब 20 दिन तो इसमें हो हो गए और दिसेंबर में कितन दिन हो गए 20 दिन हो गए तो हमारा लास्ट में फॉर्मला क्या हो गया मैं आंसर यहां से लिकाल लेता हूँ हमारा आंसर हुआ यहां से यहां 40 दिन हो गए 40 दिन 13500 इंटू 40 divided by 365 इंटू रेट क्या आ गया 18% तो आंसर क्या आजएगा 266 इस क्योंकि जब अपना टैक्स पे करो तो अगले मेने की भीस तारी क्यूटेट होती है मगर यहां पर अपने टैक्स की बात नी चल रही किसके बात चल रही है टीडियस और देखते हैं एक क्वेशन 7.9 कर लेते हैं यह भी थोड़ा सा अच्छा है शोपी और रिजिस्टर्ड Supplier of Jaipur is engaged in the supply of various goods and services exclusively to government department, agency, local authority and other person notified under 51. Question TDS का है, TCS का है, TDS का है, हम सप्लाई करके, you are required to briefly explain the provisions relating to TDS under section 51 and also determine the amount of tax if any to be deducted from the following receivables given below. तो सारे cases independent है, एक दूसरे से लेना देना कुछ भी नहीं है, assuming that the amount of tax if any to be deducted, sorry, assuming that the payments as per the contract were made on 31st October, the rates are given as 12% चलिए, एक एक करके शुरू करते हैं, supply of computer stationary to PSU located in Mumbai, total contract value कितनी है, 272,000, पहरे दो देखो हम कहां पर है, जैपुर, हमने goods कहां पर दिलिवर करे, Mumbai, इस transaction में क्या लगा होगा, IGST, अचा यह 272,000, exclusive है, inclusive है, inclusive, inclusive में 272,000, divided by 112 into 100, कितना हुआ, 242857, अब मुझे बताओ, क्या यहाँ पर TDS आएगा या नहीं आएगा, नहीं आएगा, क्योंकि, the value of the contract is less than, दाएगा, सर नीचे वाला भी तो गिलने, add कर ले, उसने उपर clear कर दिया, यह cases, independent है, एक जूसरे से लेना देना, तो नहीं है, तो पहले point के अंदर हम क्या लिखेंगे, answer 7.9, खोल के बैठा हूं यहाँ पर, पहले हमने बोला कि यहाँ पर पहले वाले case के अंदर TDS नहीं आएगा, इस तरह से आपको table बनानी है, यहाँ पर TDS नहीं आएगा, reason चाहो तो यहाँ पर लिख दो, but I would recommend, यहाँ पर reason लिखोगे ना, कहाँ बेज दिया करो, working order, okay, चलिए, आगे बढ़ते है, second part, second part is supply of air conditioner to GST department located in Delhi, GST department भी क्या government का department हो गया यहाँ, yes, हमने उसको क्या बेजे, इस ही बेचे, total contract value 2,55,000 किया, बट ब्रैकट में देखो क्या लिखा है, तो अब हमें यह back calculation करनी है, नहीं, घट्टा मत मार लेना क दो पच्छपन, हाई लाक से जादा है, येस, हाई लाक से जादा तो TDS आएगा, जड़ा चेक करते हैं, हाई ये डेली और हम कहां पे है, जैपूर, POS मान के चलता हूँ, मैं डेली है, तो क्या लगा होगा, IGST, और मुझे बताओ, जहाँ पर POS है, वहीं पर ही recipient के location है, ज आंसर is, yes, TDS के applicability आएगी, IGST 2% का, दो लाक पच्छपन अजार पे 2%, अचा, 9.10, sorry, 7.10 और 7.9 में एक परग है, 7.10 में contract value अलग थी, इस महीने में पेमेंट अलग थी, जबकि यहाँ पर पेमेंट नी बता रखी, तो सारी की सारी पेमेंट किसमें हुई है, इसी महीने में और उपर question में देखोगी न, तो उसने clearly बोल भी दिया, assuming that all the payment were made on, इसलिए मैंने यहाँ पर 2,55,000 परी क्या लगा दिया, TDS लगा दिया, जबकि नीचे वाले question में क्या किया था, value check करते थे contract value, TDS किस पर apply करते थे, payment, ठीक है, आगे बढ़ते है, supply of generator renting service to municipal corporation of Jaipur, again municipal corporation of Jaipur ह हो गया, अच्छा हम भी कहां पर है, Jaipur में, वो भी कहां पर है, Jaipur में, तो अब यहाँ पर there are high chances QSB कहांँगा, Jaipur में ही होगा, ठीक है, चलिए, टूटल contract value कितनी है, 3,50,000, inclusive of GST, तो back calculation करो, 3,50,000, divided by 112 into 100, कितना बन गया, 3,12,500, क्या यह यह डाइलाक से जादा है, yes, और अब क्या अलगा होगा, CGST और SGST, तो TDS के नाम पर भी हम क्या करेंगे, 1% CGST, 1% SGST, ठीक है, बस एक चेक करना, जहां पर गलती हो सकती हो, और हमसे गलती होई भी, वो यह है, कि अगर recipient किसी और state में है, और supplier की location और POS अलग state के अंदर है, तो वहाँ पर TDS की applicability, ठीक ह हमारा हो गया, done, अब आते हैं, इससे पहले वाले चेप्टर पर, इससे पहले वाला जो चेप्टर है, चेप्टर नमबर 6, इसके अंदर, obviously, अभी तक हम सारे question reverse charge वाले नहीं करें, तो जो हमने कर रखी है, मैं आपको सिर्व वह वाले करवाता हूँ, question number 6.2 देखिए पहले A2Z Private Limited has received sitting fees amounting to 1 lakh रुपेस from A2Z Private Limited for attending the board meetings, कौन किसको payment कर रहा है, हमारी जो A2Z Private Limited है, उसने payment किसको करी है, विवेक गोयल को करी है, इसका मज़ना विवेक गोयल ने क्या दी होगी, service, कौन सी service दी है, sitting fees किसके लिए होती है, non executive director के लिए, जब भी sitting fees होती है, मैंने वहाँ पर executive होती है, वो board meeting attend करने के लिए क्या लेते है, sitting fees, वैसे तो इसी ने indication दे दिया, जो हमारा director है, वो कौन सा, non executive, मगर ये बात हमारी confirm होगी अगली line से, अगले आंदे को क्या कह रहा है, Mr. Vivek is not an employee and the company deducts TDS under 194J, और इससे confirm हो गया है, नहीं हो गया, yes, अगर executive director होता, तो TDS कौन से section में करता, 192, 194J में TDS करता income tax में, इसका मतल है, हम non executive director है, what is the taxability of service, and secondly, who is the person liable to pay GST, अचा ये जो हमने पढ़ा था, ये हमने chapter 2 के अंदर ही cover कर लिया था, जब employer employee की बाते कर रहे थे, क्या पढ़ा था हमने, executive director के case में GST नहीं आता, क्यों नहीं आता, executive director और company के विच मे तो पहले answer में क्या लिखेंगे, non executive director, services by non executive director to company are subjected to GST, schedule 3 will not be applicable, okay, first part of the answer हो गया, secondly, उसने बोला है, साथ साथ ये भी बताओ, who is the person liable to pay GST, अब बताओ, second part का क्या लिखोगे, it will be covered under reverse charge, notification number, notification 13 by 2017, services by a director to a body corporate are covered under reverse charge, final conclusion लिखो, final conclusion क्या है, in the given case, who will be liable to pay tax, recipient को होन है, A to Z, private limited, that is the recipient will be liable to pay GST, छीके जीक, आगे बढ़ते हैं, question number, 6.7, question number 6.7, Mr. Vicky Franklin, an unregistered famous author, received 3 करोड रुपेस of consideration from Shiv Bhawan publication located in Indore, ये है Vicky Franklin, ये एक author है, इसको पैसे मिले किस से, शिव भवन publication से, located in Indore, for the supply of services by way of temporary transfer of a copyright covered under section 13 of copyright act, याद हो, अगर आपको, हमने वहाँ पर पढ़ा था, IPR की service, अगर permanent transfer कर दोगे, तो supply of goods होगा, बट अगर temporary transfer करोगे, या उसकी enjoyment allow करोगे, तो उसे क्या बोलेंगे, supply of service, वहाँ पर reverse charge entry पढ़ी थी, याद है कौन सी पढ़ी थी, दो entry पढ़ी थी in fact, पहले हमने किस की पढ़ी थी, music composer, photographer, वहाँ तो क्या लगेगा, mandatory reverse charge, author के case में बैसे तो reverse charge लगेगा, बट author चाहे, तो forward charge में tax pay कर सकता है, subject to three conditions, पहली बात author खुद GST में registered होना चाहिए, author ने साल चुरू होने से पहले-पहले declaration फाइल कर दी है, वो declaration एक साल तक withdraw नहीं हो सकती है, और author अपने invoice पे भी declaration देगा कि मैं forward charge में tax pay कर रहा हूँ, ये सारी condition हमने chapter two में पड़ी थी, अब आगे बढ़ते है, question के अंदर क्या बोल गाया, provision revise कर दिया, he finished his work and made available the book to the publisher, but has not yet raised the invoice, Mr. Vicky Franklin of the view that ABP, Shiv Bhavan Publications, SVB sorry, is liable to pay GST, उसको लग रहा है कि recipient वो GST पे पे करेगा, provided by him, SBP does not concur with his view and is not ready to deposit the GST under any circumstance, दोनों में लडाई होगी है, वो कह रहा है recipient को, publisher को, तू GST पे कर और publisher कह रहा है, मुझे तो पे करना ही नहीं है, तू पे कर, you examine whether the view of Vicky Franklin is correct, further if the view of Vicky Franklin is correct, then what is the recourse available to Mr. Vicky Franklin to comply with the requirements of GST law, पेहले तो इसका answer कैसे करोगे, क्या Vicky Franklin जो कहा रहा है कि recipient को tax pay करना है, वो सही है या गलत है, default rule क्या होता है, पहले तो बाई default क्या होता है, reverse charge, तो हम बोलेंगे by default Vicky Franklin का view सही है, क्योंकि services by an author to publishing house, किसमें होती है, reverse charge, but आगे दे रहा है, if he is correct, मगर सामने वाला नहीं मान रहा, तो क्या इसके पास कोई तरीका है या नहीं है, yes, इस क्यास तरीका है, notification 13 माई 2017 कहती है, कि author चाहे, तो forward charge में खुद tax पे कर सकता है, subject to these conditions, jobby condition हमने repeat करी, वो लिख दो, विर्की फैंक्लिन अभी unregistered है, उसे क्या लेने पड़ेगी, GST में registration, उसे एक declaration पाइल करने पड़ेगी, साल चुरू होने से पहले, वो declaration एक साल तक विड्रॉ नहीं हो सकती, और जब वो author publishing house को invoice काट के देगा, उसमें clearly mention कर देगा, वो खुद forward chargement tax पे कर रहा है, तो इस तरह के question exam में आएंगे, जहां पर वो provision के जरिये ही आप से पूछाएगा, कि आपकी क्या advice होनी चाहिए, ठीक है जी, ऐसा ही same question ये है, 6.8 का point 2, कमल जैन ने unregistered author ने ये किया, same to same question है, दो बार आ चुक है एक्जाम के अंदर, ठीक है, ये भी होगे, दन हमारा, एक 6.9 का part 1 कर लेते हैं, 6.9 का part 1, सिद्धी builders registered in हर्याना, rented out 20 residential units, owned by it in Sanskriti society to Rudra Technologies, पहले तो बताओ supplier कौन है, supplier है सिद्धी builders, उसने बेचा या rent किया है, रेंट किया है, यहनि सर्वेस दी है, किस चीश की रेंटिंग करी है, residential units की, और किसको करी है, Rudra Technologies, संस्कृति सोसाइटी तो सोसाइटी का नाना, उसका उसने ने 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 ना, ठीक है, फिर, an IT based firm registered in the state of हर्याना, for the accommodation of its employees, अच्छा, अभी यहाँ पर एक exemption दिमाग में आनी चाहिए, क्योंकि exemption और reverse charge एक साथ है, याद करो RRR, क्या थी, renting of residential dwelling for use as residence, unregistered को दी तो exempt, registered को खुद के personal purpose के लिए दी तो exempt, registered को खुद के लिए नी दी, employees के residents के लिए दी, तो क्या हो जाएगा, taxable और reverse, चाहरा चेक करो यहाँ पर, renting हो रही है, yes, किसकी हो रही है, residential dwelling के हो रही है, और employees की residence के लिए हो रही है, yes, renting of residential dwelling for use as residence, resident बताओ कोई है, रुद्र technologies, GST में registered है या unregistered है, registered है, registered हो गया, क्या रुद्र technologies अपने लिए यूज़ कर रही है, employees के लिए, employees के लिए, employees की residence के लिए, तो final answer, क्या यहाँ पर taxable होगा या रही होगा, yes, पहले तो आपको answer को समझाना है, कि क्यों exemption applicable है, नहीं है, exemption का provision लिखकर, फिर उसको यह समझाओ के exemption नहीं है, फिर जब आपने taxable बोल दिया, तो अगला सबल क्या है, किसको pay करना है, का answer is pay किसको करना है, reverse charge, तो दोनों चीज़े आपको बतानी पड़ेंगी, पहले यह exempt नहीं है, और दूसरी चीज़ यह किसमे है, reverse charge, यह भी हो गया, done, और इसके अलावा बाकी सारे जो parts है, वो अच्छा, 6.12 भी कर लेंगे है, अभी तक की knowledge के साथ है, 6.12 भी हो जाएगा, बहुत ही simple question है, मुझे 9.5 का और कोई question मिला ही नी, एक ही question मिला 9.5 का, और मैंने जाके ना जाएगा, CA final को खंगाला नी, कि उसके अंदर अभी तक कोई 9.5 का कोई question साथ ICI के पास है ही नी, एक question मिला मुझे बस मैंने वो डाल दिया, Harish Chandra of New Delhi makes a request for a motor cab to super ride for traveling from New Delhi to Gurdgaon, उसने cab book करी, cab कहां से book करी, super ride नाम की एक app से, after Harish Chandra pays the cab charges using his debit card, he gets the detail of the driver, Joravar Singh and the cab's registration number, super ride is a mobile application owned and managed by Perry India Limited, तो हमारा ECO basically कोन हो गया, Perry India Limited, जो है ना super ride होता है, आप का brand name है, brand name को मारो को ली, हमारा ECO कोन हो गया, Perry India, और यहाँ पर recipient कोन हो गया, Harish Chandra, और असली में driver कोन आया, Joravar से, यह हो गया supplier, यह हो गया recipient, यह हो गया ECO, अच्छा, खुद की app से बेच रहे हैं, यह marketplace है, marketplace है, service कौन सी है, the application facilitates the potential customer, provide cab service under the brand name of super ride, कौन सी service हो गई, cab service, वियाद करो, इन रेडियो टेक्सी, इन एनी मोटर कैब, इन एनी मैक्सी कैब, इन एनी मोटर साइकल, या एनी अधर वहिकल अधर देन ओमनी बस, no condition on the supplier, जो रावर सिंग रजिस्टर्ड है, यह अन्रिस्टर्ड मेंटर नहीं करता, जो रावर सिंग कंपनी है, अधर देन कंपनी मेंटर नहीं करता, यहां पर 95 लगेगा, तो फाइनल आंसर बताओ, GST कौन पे करेगा, कौन पे करेगा, ECO, basically, Perry, India, हमने तो इस से काफी complicated question करे थे, मैं तो ऐसे जो illustration कर आई थी, उसमें यह भी कहा रहा था, कि अब मुझे एक एक करके याद कराई दो, Perry, India Limited, ECO है, 95 में liable हो गया, क्या section 24 में mandatoryization ले लगेगी या नहीं लगेगी, yes, mandatoryization ले नहीं पड़ेगी, separate GST लेना पड़ेगा, या same GST लेगा, same GST लेगा, जब वो cab service को GST पे करेगा, वो E cash ledger से पे करेगा, या E cash और E credit दोनों यूज़ कर सकता है, 95 का tax समयचा किस से पे होता है, E cash ledger से, फिर अगली चीज, मान लो 1000 उपे की cab charges थे, tax तो किस ने पे किया, Perry, India ने पे किया, मगर किसके aggregate turnover में जुड़ेगा, जो असली supplier है, वो section 24 में liable होगा या नहीं होगा, सोच के देखो, supplier of service 95 वाले, उन पे 24 applicable ही होता था, वो section 22 में cover होगा, तो अगर चाहूना, इस ही में से 5 questions और बन सकते हैं, मगर I don't think ICI इतनी deep में लेकर जाएगा, मैंने आपको तयारी कराई है, बिल्कुल उपर वाले लेकर, कि भाई अगर ICI case scenario बना दे ना, उसी में से 5 questions पूछ ले, तो मैंने आपको 13 illustration वैसी करा दी है, जब आप असली में questions देखोगे न, RTP वगरा के अंदर, आपको लगेगा यह तो बच्चों वाले questions पूछ रहे हैं, क्योंकि ICI आम तोर पे question को 3 marks के लिए, 2 marks के पूछने के लिए, सिर्फ एक ही चीज़ पूछता है, बड़ वो चाहे तो उसी में से सारा कुछ निकाल करता है, तेका जी, इसके भी अभी तक जो question कर सकते थे, हमने कर लिए, Well, that was part 1 of our GST amendments and transition batch for May 2024, उमीद है अगर आपने आँ तक वीडियो देखिए, आपको वीडियो से काफी value edition मिल रही होगी, और अगर आप यहां तक पहुंचे हैं, तो आप से फिर से मैं ही request करना चाहूंगा, सारे efforts के लिए, पूरी team की मेहनत के लिए, आप प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ताकि YouTube के algorithm को पता लग जाए, आपको यह वीडियो पसंद आ रही है, और साथ साथ अपने आप जितने भी friends हैं, जो आपकी जैसे stage पर हैं, जो May 24 के लिए news labels में cover up करने हैं, उनके साथ ये वीडियो को share जरूर कीजिएगा, मिलते हैं part 2 of this transition वीडियो, जिसके अंदर बाकी के topics की discussion जो बचे हुए हैं, वो discuss करेंगे, take care, bye bye, all the very best.